कई लोग बहुत मुस्तैद होकर बैठे हैं, कई यों की तो गोद में जूतेचर पर लगए हैं, यह बहुत अच्छी सुरक्षा के वस्ता है, और उन पुलिस कर्मियों का मैं बहुत आभारी थी, जिनोंने उधर का कुछ बलबा शांत किया और खुद भी शांत हो गए, वरना मैं तो उत्तर प्रदेश में ये खाकी वर्दी देखे, आँखें तरस गई थी महराज, क्योंकि जब से हां आई जी पांडा ने उतार लिया, मैं तब से जब ये किसी खाकी वर्दी पुलिस वाले वो देखता हूँ, मैं समझ जाता हूँ, ये खाकी वर्दी में गोपिया हुम रही है, लेकिन आपने अच्छा काम किया, एक साहब ने मुझे देखकर सीटी बजाई, हो सकता है काफी पहले वो बजाना चाह रहे थे, लेकिन देख ली देखे, लेकिन अच्छा है, मैं आपके सौंदर बहुत हो प्रणाम करता हूँ, लोग काफी संख्या में हैं औ और ऐसे बैठे हैं, जैसे बैठने ही आए, चलिए मैं आपसे दूरता हूँ, और चार पंतियां पढ़ता हूँ, बहुत सारी प्रेम मुहबत की बात हुई, सुमन दुबे बहुत बढ़िया सुना के गई और हमारे जिया सहाथ, मैं तो हासिवें का शायर है, अगर प्रेम क तो शब्द दू, तो चार पंतियों आप तक पहुचाता हूँ, हासिवें का शायर प्रेम को क्या शब्द देगा, कि इश्क में इतने कुएं हैं, मुझे मालूम न था, इतने काफी हैं, बात कुएं से शुरू हो रही हैं, कि इश्क में इतने कुएं हैं, मुझे मालूम न था, तेरी उल्फत में धुएं हैं, मुझे मालूम न था, तेरे काफी पे मैं सररक के शाम बैठा था, और एक पंति में हात से आया हो तो ज्चूम जाएं आगे से पीछे पर, कि इष्क में इतने कुए हैं मुझे मालूम न था तेरी उल्फत में धुए हैं मुझे मालूम न था तेरे काभे पे मैं सरक के शाम बैठा था तेरी जूल्फों में जुए हैं कि यह सर्वेस अस्थाना बैठा है एक बार जूए हो डर्ग भाग पदाई देता हूं भाई बर्मा जी हमारे अधर बैठे हैं और मेहिंद्र भेई साथ बहुत बढ़ी हां कमेसा मेलना मुशायरा आपने किया है और बड़े नाम यहां बैठे हैं वसीम बरेलवी साहर प्रहात इंदोरी जी और इधर कुमार विश्वास आसी शनल और सर्वेस भाई मैं दिल्ली से आया हूँ आपके बीच राजिनीत की नगरी से चार पंतिया राजिनीत के नाम पढ़ता हूँ पिछले दिनों यहां बहें अची की सरकार थी किया आप सब जानते हैं उन्हें अटल जी ने अपना दिल्ली से समर्थन दिया था उस समर्थन पर मैंने चार पंतियों में टिपड़ा की ती और कि पढ़ता हूँ राजिनीत निकालता हूँ आपकी जोली में कि मैंने कहा अटली जी आपने ये सोचा कैसे कमल पे हाँ थी कि सवारी होनी चाहिए मनु आदियों ने बड़ी देर में विचार किया भाज़ पाओ बस पामे आरी होनी चाहिए आटली जी बोले ये तो देश की परंपरा है नर के मुकाबले में नारी होनी चाहिए और अंतिम पंति में तर्क लगे कोई के खात समर्थन करें क्या तल्य जी बोले ये तो देश की परंपरा है नर के मुकाबले में नारी होनी चाहिए देश की कमान को कुँआ रहा है समाल रहा उत्तर उपर देश में कुँआरी होनी चाहिए मैं समझ गया ये सब बस्पा वाले हैं वर्मा जी बहुत खामोस बैठें ऐसा कुछ नहीं हो आपनी सिंद्र है और अब तो साब ना कुवारा है ना कुवारी है एक सरदार जी की बारी है नई सरकार आई मैंने टिपणे की कि संसद में बागी मंत्रियों पर हंगामा हो रहा है लोगतंत्र का ड्रामा हो रहा है आपस में चल रहे हैं जोरदार मतभेग और उधर मनमोहन सिंग सोनिया जी से पूछ रहे हैं कि मैडम पगड़ी नीली बांद हुए सके ये राजिनीती जी विडमना है राजिनीती एक वियापार बन चुकी है कैसे कैसे लोग आते हैं कैसे परचार करते हैं मैं परचार का छंदे का आपको सुनाता हूँ कि सपावा ले बोले की मुलायम जी को लाया हूँ मैं कैसे परचार हुए होंगे निकाये चुनाओ कि सपावा ले बोले कि मुलायम जी को लाया हूँ मैं बसुपा में मायासी दिवानी देख लीजी है माल लुक रहा है खामोशी से मत सुनों देखो साथ मुझे खामोशी में पढ़ने की आदत नहीं है पिछले दिनों मैं मुंबई गया साथ मैं कविताएं सुना रहा हूँ एक आदमी बिल्कुल हस नहीं रहा है मुस्करा नहीं रहा है बिल्कुल भाई साथ की तरह मैंने का भाई साथ मैं असाने की कोशिस कर रहा हूँ आप हसी नहीं रहे बोले खुद क्यूं हस हो बड़ा आदमी हूँ अमीर हूँ आदमी रखे हुए फिर मैंने का आप ताली भी नहीं बजा रहे हैं मुने खुद क्यूं बजा हूँ अमीर हूँ आदमी रखे हुए थोड़े दिन बाद उसकी शादी भी मैं समझता हूँ आप लोग इतने अमीर न हो जाएं बात पहुंचे तो आपका समर्थन आना चाहिए कि सपावाला बोला कि मुलायम जी को लाया हूँ मैं बसपा में मायासी दिवानी देख लीजिए और जनता दल बोला कि मैं दल दल में फसा हूँ लालू बी पीसी कोई निशानी देख लीजिए कांगरेसी बोला कि वी देशी माल लाया हूँ जी कांगरेसी बोला कि वी देशी माल लाया हूँ जी एक बार इटली की रानी देख लीजिए कांगरेसी बोला कि वी देशी माल लाया हूँ जी एक बार इटली की रानी देख लीजिए अब भाजी पाई बोला डवानी देख लीजिए या बार बार राजा हिंदुस्तानी देख लीजिए राजनितिक पार्टियों के चुनाव चिन से एक्षन सुनाता हूँ यह मैंने एक तो बालीका से हाथ मिलाने को कहा वो बोली कि भाग जा तू कांगरे से आई दी मैंने कहा फूलो देखे प्रिये मत भूलो करो राबरी बनाने की कसमों तुझे खाई है और एक पंक्ति एक पार्टि को समर्पित करता हूँ उसके चरित्र को आप समझ जाएं तो बताएं वो इशारा कि मैंने कहा फूलो देखे प्रिये मत भूलो करो राबरी बनाने की कसमों तुझे खाई है फूलो देखते ही वो कुमारी बोली ब्रमुचारी शादी तो करेगा नहीं तू तो भाजी पाई उसके बाद से जब भी कोई कुमारा अद्मी मुझे दिखाई देता है मैं समझ जाता हूँ यसकि वो नहीं गई और या फिर यह भाज पाई राजनीती में कैसे कैसे लोग आ गए सहाब सब लोग इतने पढ़े लिखे नहीं आते लोग वर्मा जी की तरह मुझे तो बताया गया बहुत पढ़े लिखे हैं लेकिन कैसे कैसे लोग राजनीती में आने लगे मैं तो दिल्ली रहता हूँ संसत की स्थितियां देखता हूँ शुद्ध व्यंग आप तक पहुचाता हूँ कली भै आपको सनप्पित करता हूँ कि कोई यहां डाकूली यह चाकू है लडाकू कोई जीत के चुनाओ नाओ जैसे तन जाते हैं धूल में खेले ना कभी भूलू से इस्कूल गए बिना पढ़े लिखे सिक्षा मंत्री बन जाते हैं मैंने कहा बिये बिना पिये रखते हैं आप पिये बिना कैसे फाईलो को निपटाते हैं और एक पंक्ति का बियंद जीवन की सर्वसेष्ट पंक्ति पढ़ता हूँ आप सब के सामने जो कविता समझने वाले लोग है वो एक पंक्ति के बियंद को पैचाने कि मैंने कहा बिये बिना पिये रखते हैं आप पिये बिना कैसे फाईलो को निपटाते हैं वे बोले कि काम हम अंगूठे से चलाते हैं जी पहले चूसते थे अब लगाते हैं दिखाते हैं मैं समझ रहा हूँ बिल्कुल बिल्कुल कई लोग दुबारा पढ़ने के लिए कह रहे हैं मैं समझ गया यह सब सप्लिमेंटरी से पास हुए हो मैं एक गीत पढ़ देता हूँ हमें की थोड़ी से देश और दुनिया में क्या-क्या घटनाएं घटी उन घटनाओं के चित्रहार आपको दिखाना चाहता हूँ गीत के साथ आप सब की तालियों की ताल होगी तो आनंद आएगा मैं गीत पढ़ता हूँ और भरपूर आनंद ले आप कि देखो कुरुसी की बलिहारी ओ जमाना बदला जाए जब तक सारे नहीं बजाएंगे मैं यही लाइट दोराता रोंगा कि देखो कुरुसी की बलिहारी ओ जमाना बदला जाए हुआ फील गुड फेले अटाइजी हो गए पानी पानी भारत उदय करतले डूबा कहते हैं एडवानी इटली वाली पढ़ गई बारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुरुसे की बलिहारी ओ जमाना बदला जाए पहले अमुरी का रहता था सबसे आइखा आइखा और फिर एक बार हाथ उठे कि पहले अमुरी का रहता था सबसे आइखा आइखा लेकिन उसकी छाती पर जब से लादिलद बैठा करता फिर ता सबसे आरी यो रमाना बाए रचा बाबा मुझे तो याद आता है कि इसी तरह गर पुरुस पुरुस को वर्माला पहना ही तो परिवार नियोजन के सब मसले अलो जाए कि पहले अमुरी का रहता था सबसे एंठा एंठा लेकिन उसकी छाती पर जब सेला दिल नद बैठा करता फिरता सबसे यारी और जामाना बदला जाए देखो पुरुसे की बल्यारी और जामाना जो लोग हाथ बानके बैठे हैं अभी भी उनके लिए कुछ पंतियां परता है कि जो नरताली नहीं पीटते उनको पीटे नारी कि जो ज्यादा ताली पीटेगा हम होंगे आभारी पीटो शर्मा और तिवारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुरुसे की बल्यारी ओ जमाना बदला जाए सब कवियों की इच्छा सोता ताली खूब बजाए और लिफाफा दिये बिना सईयों जग खिसकर न जाए माई ये मामला वर्मा जी बहुत पोने में बैठे हो इधा लाए कि सब कवियों की इच्छा स्रोता ताली खूब बजाएं और जहां ऐसा हो जाता है वहाँ इस कुमार विश्वास की हालत क्या होती है कि सब कवियों की इच्छा स्रोता ताली खूब बजाएं और लिफाफा दिये बिना सहीं हो जग खिसक न जाएं कभी से कर दे हमें विखारी ओजामाना बदला जाए, देखो कुल से की बलिहारी ओजामाना बदला कई लोग बीच बीच में उठ रहे थे उसाब, कभी इधर से, कभी उदर से मैं ये पंतियां पढ़ता हूँ और दावे के साथ कहता हूँ कि किसी की उठने की हिम्मत हो ये सुनने के बाद तो मैं उसकी हिम्मत देखना चाहता हूँ और अपने कहने के सलीगे पर आपकी दाथ देखना चाहता हूँ कि मेरी कविता सुने बिना जो बीच में उठ कर जाएं कि मेरी कविता सुने बिना जो बीच में उठ कर जाएं राम करे वो अपने घर में गुसा पलो सी पाएं कोई जाना चाह रहा है बाइस आप तो कह रहे हैं अपन सबेरे तक नहीं जाएंगे कि राम करे वो अपने घर में गुसापलो सी पाएं डूबे उनकी लुटी आथारी और जमाना बदला जाए तेको कुरुसे की बलिहारी और जमाना बदला जाए पासवान का ब्रम तूटा और वापस आगए बूटा बिहार की इस्थिति की पासवान का ब्रम तूटा और वापस आगए बूटा उखर गया अब की बिहार में लालू जी का खूटा रबडी बना रही तरकारी और जमाना बदला जाए देखो कुल सेंगे वलियारी यो जमाना बदला जाए कि लालू बोले सीम रहकर नौनौ बच्चे जाए अटल बी आरी पीम होकर बाप नहीं बन पाए और अगली पंती दक्षिन की हो है याटल बी आरी पीम होकर बाप नहीं बन पाए अम्मा बन गई एक कुलारी यो जमाना बदला जाए कि खो कुल सेंगे वलियारी यो जमाना दुबारा पढ़ने से यार व्या थोड़ी हो जाए गा कि लालू बोले सीम रहकर नो नो बच्चे जाए अटल बी आरी पीम होकर बाप नहीं बन पाए अम्मा बन गई एक कुलारी यो जमाना बदला जाए अपनी बी बी नहीं सुाती दूजी पर लल चाए सर्वेश अस्थाना को समर्कित कुछ पंपना है ये इसकी किसमत है ब्यार के समय भी नहीं पुला था ये अजीब प्रेम है ये बोतल बहुत काम आती है जिन्दगी में साथ ये बोतल बहुत काम आती है बच्चा पैदा होता है पैदा होते ही उसके मूँ में दूब की बोतल इसकूल जाने लगता है तो पानी की बोतल लेके जाता है लगता के और बड़ा होता है तो दोस्त लोग बियर के बोतल पकड़ा देते हैं और थोड़ा बड़ा होता है तो दोस्त विस्टी बोल पकड़ा देते हैं विस्टी जैदा हो जाए तो गुलुकोस की बोल है। यह बोतल पर बोतल मानना है कि जोड़ता हूँ कि अपनी बीबी नहीं सुआती दूजी पर लल चाए अगर मोनिका मिल जाए तो सब द्लिंटन बन जाए लेकिन मिलती नहीं विचारी ओ जमाना बदला जाए वे तो पुर्जिगी वलिहारी ओ जमाना बदला जाए अंधिम पंतियां मैं आप सब के लिए पढ़ता हूं जिस मन से आपने मुशाहरा सुना है कभी सम्मेलन सुना है कि लंदन देखा पेरिस देखा और देखा मुरी का मगर ये महमूदाबाद के आगे सब कुछ लागा फीका अपने लिए वजा दो तारियो जमाना बदला अब अब आगा अब नहीं पढ़े या बैट जाएं कि राक्टर सुनीन जोबी से दर्फास है कि वह एक रचना उता है कि मैं अब बहुत बहुत आभार आपने बहुत मन से सुना और बहुत प्यार मुहब्बत की बात हो गई इससे पहले मैं सुचता हूँ राजिमी छोड़ता हूँ और थोड़ी देर मुहब्बत पे आता हूँ एक भाई ने इधर यू करके सुल्मान खान स्टाइल में अपनी शर्ट फेकी थी आए आगे लोग सुझाओ देते हैं आदमी को यहां बहुत सारे लोग ऐसे बैठे हैं पिछले दिनों मैं बाबा राम्देओ जी के यहां गया एक करिसमिलन किया था वहां मलिका शेरावत भी आई थी मैं सोसता रहा क्या कहा होगा मलिका शेरावत ने बाबा रामदेओ से मलिका जी का नाम शुनकर जो बुज्गों के चेहरों पे राणा काई है मैं बताता हूँ क्या कहा होगा व्यंग आपकर पहुंचे मलिका जी ने कहा होगा बाबा आपने लुंगी लगाई पूरे देश में प्रसिध्धी पाई गांधी जी ने लंगोटी लगाई पूरे संसार में प्रसिध्धी पाई बाबा मैं पूरे ब्रम्हांड में नाम कमाना चाहती लोग सुझाओ देते हैं कि आग्मियों को प्रेम करना चाहिए मुहबत करनी चाहिए और ऐसे ऐसे लोग सुझाओ देते हैं जिनकी खुद की शाधी भी नहीं होती है और उनकी थो छोड़ो उनके बाद की भी शादी दूनल, वो कहते हैं मैं तो कहता हूँ प्रेम एक ऐसा रोग है जिसमें जैलो पैथी काम आती है नहोमियो पैथी काम आती है, बस सिंपैथी काम आती है ऐसे लोगों के लिए मैं चार पंग्तियां पढ़ता हूँ वी रोधावास की जो टी सीदी सलाह लेते हैं प्रेम से आस निकालता हूँ विशे बिलकुल टर्ण करता हूँ कि अंधे हमें शहर का रस्ता बतारहे हैं जा कहने अंधे हमें शेहर का रस्ता बता रहे हैं लंगडे हैं जो वो हमको चलना सिखा रहे हैं वो हमको महोंबत की पोथी पढ़ा रहे है और एक पंक्ति में भर पूर हास हाथ फिर खुले कि वो हमको महोंबत की पोथी पढ़ा रहे हैं जो अपनी प्रेमिका से राखी बंधा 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 रहे हैं मेरे प्यार की कानी भीतर से है बुढ़ापा बाहर से है जवानी नजरों से तेरी नजरे कैसे मिलाएं जानी कि नजरों से तेरी नजरे कैसे मिलाएं जानी तेरी दाए आख कानी मेरी वाई आख गाने तेरी दाए आख मैंने कुमार विस्वास से पूछा मैंने का भाई बड़ा कवी बनना चाता हूँ क्या करूँ बले बड़े कवियों की किताबें पढ़ा मैं बच्चन जी की मदुशाला लाया पढ़नी शुरू की बच्चन जी चल बसे काका आससी की किताबे लाया पढ़नी शुरू की काका जी भी चले गए कल शाम को मैं कुमार विश्वास के घर गया मैंने का कुमार भाई आपकी कोई पुस्तक पढ़ना चाहता हूँ यह बहुत तेज आदमी अंदर गया और पत्नी की उठा लाया बोला इसे पढ़ो वो भी कविताएं लिखती है मैं समझ गया कि अगला पत्नी से कितना प्रेम करता है मैं मोबाईल पे बात कर रहा हूँ बोला किस से बात कर रहा हूँ कर देना रहा हूँ अगर आपको लगे कि एसे अंतर आपने प्रेम में कभी सुने नहीं तो एक एक संबोधन एक एक अंतर पर आपके ठाके आपकी मस्ती आपकी तालियां चाहता हूँ प्रेम से हास निकालता हूँ और ओगीत परता हूँ कि मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है खेल प्रिये जीया साथ प्रेम में क्या मुश्किल है कि मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है खेल प्रिये तुम ए में फस्ट डिवीजन हो मैं हुआ मैं ट्रिक खेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है नाम लेते ही बाबा उट खड़े हुए येतना भी मुश्किल नहीं है बाबा लेकिन जाईए पता नहीं आदमी कब बीज से अचानक बीज से कोई भी उठता है तो दूख होता है कभी को अच्छा है मैं अंतर बता का कि तुम फोजी अप सर की बेटी मैं तो किसान का बेटा हूँ तुम रबडी खीर मलाई हो मैं तो सत्तू सप रेटा हूँ तुम एसी घर में रहती हो मैं पेड के नीचे लेटा हूँ तुम नई मारूती लगती हो मैं स्कूटर लम रेटा हूँ इस तरह अगर हम चुप चुप कर यापस में प्यार बढ़ाएंगे तो एक रोज तेरे डैडी अमरी सुपूरी बन जाएंगे सबहदी पसली तोड मुझे भिजवा देंगे वो जेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है खेल प्रिये तुम अरब देश की गोडी हो मैं हूँ गदहे की चाल प्रिये तुम दीवाली का बोनस हो मैं भूखों की हर ताल प्रिये तुम हीरे जडी तस्तरी हो मैं अलमुनियम का थाल प्रिये तुम चिकन सूप बिरियानी हो मैं कंकरवाली दाल प्रिये तुम हिरन चोकडी भरती हो मैं हूँ कछुए की चाल प्रिये तुम्ह चंदनवन की लकड़ी ओ मैं हूँ बबूल की छाल प्रिये मैं पके आमसा लटका हूँ मत मारो मुझे गुलेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है ठेल प्रिये ये पंतियां आप याद करने और घर में इस्तिमाल करें कभी जगणा नियों कि मैं शनी देओ जैसा कुरूप तुमको मलकंचन काया हो मैं तन से मन से कासी हूँ तुम महा चंचला माया हो तुम निर्मल पावन गंगा हो मैं जलता हूँ आप तंगा हूँ तुम राज धाट का शांती मार्च मैं हिंदू मुस्लिम दंगा हूँ तुम हो पूनम काता जो महल मैं काली गुफा आजनता की तुम हो वरदान विधाता का मैं गलती हूँ भगवनता की तुम जट विमान की शोभा हो मैं बसकी ठेल अंपेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है ठेल प्रिये तुम नई विदेशी मिक्सी हो मैं पथर का सिलबटा हूँ तुम एके सेंतालिस जैसी मैं तो एकदेसी कटा हूँ तुम चतुररा बड़ी देवी सी मैं भोला भाला लालू हो तुम मुक्त शेरनी जंगल की मैं चिडिया घर का भालू हो तुम व्यस्त सोनिया गादी सी मैं बीपी सिंग साथाली हूं तुम हसी मादुरी दिख्षित की मैं पुलिसमेन की गाली हूं गर जेल मुझे हो जाए तो दिलवा देना तुम बेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये च्यार नहीं है कि मैं धाबे के धाचे जैसा तुम पांस सितारा हो तल हो मैं मुए कादे सी ठर रा तुम रेड लेवल की वो तल हो तुम चित्रहार का मधुरगी तुम एक सिदर्सन की जाड़ी हूँ तुम विस्व सुन्दरी सी महान मैं ठली आचाप का बाड़ी हूँ तुम सोनी का मोबाइल हो मैं टेली फोन वाला चोंगा तुम अचली मान सरोवर की मैं सागर तटका हूँ भोंगा दस मंजिल से गिर जाऊंगा मत आगे मुझे धकेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है खेल प्रिये कुछ राजनी से अंतर सुनाता का कि तुम जया परदा की सारी ओ मैं शेखरवाली डाड़ी हूँ तुम सुसमा जैसी विदुशी हो मैं ललू लाल नारी हूँ तुम जया जै टली सी कोमल मैं सिंग मुला या मुसा कथोर तुम हेमा माली निसी सुन्धर मैं बंगारू की तरैंपूर तुम सत्ता की महरानी हो मैं विपक्ष की लाचारी हूँ और अंतिम पंति पर आगे से पीछे तक भर्पूर्पूर्फा जाता हूँ तुम सत्ता की महरानी हो, मैं विपच्छ की लाचारी हूँ तुम हो ममता जये ललिता से, मैं क्वारा अटल बिहारी हूँ तुम हो ममताजे ललितासे मैं कौारा अटल भिहारी हूँ तुम संसर की सुन्दरता हो मैं उतियार की जेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है बार बार हाजरी इसलिए लगा रहे हैं कि मुझे बत भूल जाना है लेकिन दोस्त मैं आप से कहता हूं कि तुम्हारी शान घट जाती की गुस्सा या रुत्बा घट गया होता जो गुस्से में कहा तुमने वही हसकर कहा होता है यह आवाज उदर से ना लगाएं तो ज्याद में कह लेंगे लेकिन फिलाल मैं आपके सामने हूँ लोग कहते हैं वाट्सॉप आ गया ट्विटर आ गया इंस्टाग्राम आ गया फेस्बूक आ गया कविता हैं कौन सुनता है कोई आके यहां देखे राम नीला का यह पावन मंच नौरात्री के इस परवोपर सुरुवात में हम यहां हैं कविता सुनने वाले कितने सारी लोग यहां साली मारवाज में हैं मैं कविता की दस बंक्तियों में पैरवी करता हूँ क्योंकि इस समय तक जो लोग बैठे हैं और अधनिया रेखा जी बैठी हैं तो निश्चित तोर पर कविता कुछ न कुछ सुनना चाहत नहीं होना चाहिए वह कविता है जो मानस बनकर घरगर घर गाई जाती है वो कविता है जिसको गाकर आरति सजाई नहीं ओन रही होना चाहिए है It is a गाकर आरती सजाई जाती है, वो बंदे मातरम कविता थी, सब गोरे आग बबूले थे, वो कविता थी जिसको गाकर से नानी फांसी जूले थे, ये कविता मंदिर में जाकर गाओ तो भजन बन जाती है, दरवारों में जाकर गाओ कविता चारन बन जाती है, रंगों के बीच अगर गाओ कविता होरी बन जाती है मा का स्वर मिल जाता है तो कविता लोरी बन जाती है मत पूछो कविता की उलान ये स्वाभिमान बन जाती है और एक पंक्ति में कविता का जो सम्मान हिंदुस्तान में है वो कहीं दुनिया में नहीं है मैं सिद्ध करता हूं आप तालियां बजाना कि मत पूछो कविता की उडान ये स्वाभिमान बन जाती है कविता ही है जो सवा अरब का राश्टगान बन जाती है ये राश्ट कहीं न सो जाए रातों में जागा करते हैं इसकी खुशाली की खातिरिये मननत बागा करते हैं ये बच्चे भी वैठे हैं इससे समय तक वो बहन की विदाई हो रही तो छोटा वाला भाई दोड़ के बाप के पास गया बोला पापा पापा दीदी रो रही जीजा जी नहीं रो रहे तो बाप ने समझाया बेटा दीदी तो केवल गेट तक रोएगी वाँ जो लोग समझ रहे हैं वो तालियां बजा रहे है बाकी लोग समझने की कोशिश कर रही है यह मुझे रावन बता दिया चेतन जी इतनी बारिस आजकल हो रही है गुजरात से मैं अभी लौटा हूँ आज दमन से जितनी भैंकर बारिस गुजरात उत्तर प्रदेश और मद्यप्रदेश में हो रही है यही हाल राद असेरे तक तो रावन को जो है वो मारना नहीं डूबाना पड़ेगा जलाने की जलाने की वजाए डूबाने की नौबत आजाएगी इतनी बारिश हो रही है रावन को कोर्ट जाना पड़ा जज ने कहा गीता परहांत रखके खसम खाओ जो कहोगे सच कहोगे सच के सिवा कुछ नहीं कहोगे रावान ने कान पकड़ लिये बोला मिलोट जिन्दगी में एक बार सीता परहांत रखा था फूरा खांदान खत्म हो गए अब मैं किसी गीता विता प्यात रखने वाला नहीं हूँ यह नई उमर की लग्कियां लेखा जी कॉलेज के जमाने में किताबों में फोटो रखती है सल्मान खान का विराट कोहली का बाद में इनकी शादी किसी जेठा लाद से हो जाथ साउधान रहना चाईए देखो अभी मानिया सोनिया जी वो चितंबरम जी से मिलने तीहाड जेल गई लौटके आई तो बच्चों ने पूछा राऊल जी ने, प्येंकाजी ने कि ममी आपको जेल जाके मिलने की क्या ज़र्वत थी कि चितंबरम जी से सुनिया जी ने कहा कि बेटा अगर मैं नहीं जाओंगी तो कल को हम लोगों से मिलने कौन आएगा तालिया खमजोर है आप ती अच्छी बात पोचे देखो समझदार वाली बात अच्छा है जिंदा बात क्या कहने यह देखो असली भाजबाई की पैचान यह जाए otcom किये रिवाल गया our यह कोई बात नहीं तो मैं किवाल आनंद देने मैं चार पंक्तिया सुनाता हूं ताल से सुनोगे तो और अच्छा लगेगा कमाया की जो हसा थी वो प्यासी चली गई वन टू थ्री फॉर ऐसे करेंगे कि माया की जो हसरत थी वो प्यासी चली गई वन टू थ्रे अभी भी कुछ लोग ऐसे ही बैठे हैं जैसे पहले थे इतने कवी सुनने के बाद इन में कोई परिवर्तन नहीं आ है मैं इनसे कहता हूँ जो हाथ बांद के बैठे हैं कि पसीने की करो पूजा गरीबी भाग जाएगी जरा सा मुस्करा दो बदनसी भाग जाएगी जो चेहरे पर हसी होगी पढोसन गाल चूमेगी आप बैया ने ताली बजाई है पहली बार इस से इनके चरित्र का भी पता चलता जो चेहरे पर हसी होगी पड़ो संगाल चूमेगी जो मू लटका के बैठोगे तो बीबी बाग जाएगी कि माया की जो हसरत थी वो प्यासी चली गई जीती तो इस उम्रती की उदासी चली गई मोधी के फिर से आने से ये फायदा हुआ दिली में केजरिवाल की खासी चली गई परिवर्टन तो हुए हैं ऐसा नहीं अगर ये तालियां दस गुना कर दो तो मैं आपका आनन्द सो गुना करने का वादा करता हूँ जिनको ज़्यादा अच्छा लगा करें, वो हाथ उठाके तालियां बजाएं, जिनको कम अच्छा लगें, वो हाथ नीचे कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इधर वाले वीसी प्रोग्राम में हैं न, आदमी विपक्ष से भी कुछ मतलब नहीं है, कुछ लोग विरोध में जाते हैं, गाउतों वो रोज सबीरे रिखा जी, लोटा लेके निकलते हैं, मैदान की तरफ, तो मैंने उनसे कहा कि भी, तुम्हारे घर में भी सोचाले बना है, और अनुदान से बना है, फिर यह आप लोटा लेके रोज सुबो क्यों जाते हो, वो ले जोगी जी हम विप पक्षबती भाई, उत्तर प्रदेश में योगी जी की सरकार आई, उन्होंने एंटी रोमियो स्कॉट लागू किया, मैंने उनसे पूछा भई, एंटी रोमियो क्यों बनाया, तो उनका जवाब सुनना, सियासत से हसी कैसे निकलती है, मैं इशी के लिए मसूर हूँ, सुनन योगी जी से एंटी रोमियो पर मैंने पूछा उनका जवाब सुनना, के चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूँगा, महभूब की गलियों से गुजरने नहीं दूँगा, इक रोमियों से योगी जी ने बात ये कही, जो मैंने ना किया, तुमें करने नहीं दूँगा, जो ने वासадно है और चार सुना लूँ मैं और चार सुनौँ कि मेरे मतलब की ताली अभी था करने का नया कानून मना मोटर वहकिल वहां से असी निकालता हूं कि जद्ञा कि सब लोग ताल दे सकते हैं गा सकते हैं मैं समापन का कभी हूँ इसके बाद कोई और मौका नहीं मिलेगा आपको ऐसे करने का काली बजाने का कि ज्यादा की जरूरत थी पे थोड़ी खरीद ली रोटी नहीं मिली तो पकोड़ी खरीद ली बढ़ते हुए चालान के आलात देख कर हमने तो कार बेच के गोड़ी खरीद मोधी जी ने नोट बंदी की मैंने उससे भी आसी निकाली कि मरदों के लिए मोधी जी कथीम निकालो 1, 2, 3, 4 मरदों के लिए मोधी जी कथीम निकालो मीठा तो बहुतो चुका नमकीन निकालो अच्छा किया जो नोट बदल डाले आपने बीबी को बदलने की भी इसकीम निकालो इस मामले पे पूरा भारत एक है कोई मतलिक नहीं है मैं एक हास्य का गीत पहले पढ़ देता हूं मोधी जी की सरकार दुबारा आई तो मैंने एक गीत को थोड़ा सा परिवर्तित करके आपके सम्मुक प्रस्तूत करता हूं अरे विपक्ष ही है सब एक ही पक्ष है यह चाहें विपक्ष में हो चाहें पक्ष में हो भारत तो सबका पक्ष है ना तिरंगा तो सबका पक्ष है ना यह भी भारत के ही है इनका भी जंडा तिरंगा ही है यह भी हमारे ही लोग है कोई अलग नहीं है, आनन दो, मैं भी किसी पार्टी का व्यक्ति नहीं हूँ, और हों भी तो कोई गलत बात नहीं है, सब अपना आनन दो, मैं तो केवल हसाने के लिए आप से बातें कर रहा हूं, लाकि तनाओ बिलकुल बिलकुल, कि सारे दलों में मचा है हाहा कार रसिया जो हम के सुनोंगे तो ज्यादा मज़ा आएगा और आदी लाइन हमारे साथ गा भी सकते है कि सारे दलों में मचा है हाहा कार रसिया फिर से मोदी ने बना ली सरे कार रसिया ये लाइन सब किये कॉंगोरेस्ट के लोगो यह मैं सुनना यह भी बाजपा वाले हैं यह भी बाजपा वाले हैं लेकिन हाँ कोई बात obtain कोई बात अच्छे कामों के लिए सब बाजपा वाली ही हो जाओ बुरे काम हो तो चाहन जिदर चले जाओ कि सारे दलों में ताल से सुने, सारे दलों में मचा है हाहाकार रसिया, फिर से मोदी ने बना ली सर, कॉंगोरेस के लोगो, जो बोया वो भोगो, राहुल बाबा चुइंगम खाओ, बैठके देखो पोगो, कॉंगोरेस के लोगो, जो बोया वो भोगो, राहुल बाबा चुइंगम खाओ, बैठके देखो पोगो, सिंधिया दिगगी राजा, बज गया सब का बाजा, चिदंबरम से कहें सोनिया, लूंगी डांस दिखा जा, एक पंक्ति पर समर्थन देना, पूरा चुनाव एक पंक्ति पर था, कि चिदंबरम से कहें सोनिया लुंगी डांस दिखा जा युवर आजो कोले डूबा चोकिदार रसिया फिर से मोधी ने बना ली सर जोरदार रसिया सोच रहे हैं अन्ना सूख के हो गए गन्ना धर ना देते देते देखो सीयम बन गया मुन्ना धर ना देते देते देखो सीयम बन गया मुन्ना खाली फिरे का धया डूब गई है नया चंद्रा बाबू आंध्रा में करते हैं धया धया चंद्रा बाबू एक पंक्ति पर फिर आनंद लेना कि चंद्रा बाबू आंध्रा में करते हैं धया धया गायल नागिन जैसी ममता की फुफकार रसिया फिर से मोदी ने पना ली सर जोरदार रसिया तेजस्वी कुसवाहा दोनों हो गए स्वाहा यार कि तेजस्वी कुसवाह तालियों में वो गर्माट नहीं है जो मुझे आनंद कि तेजस्वी कुसवाहा दोनों हो गए स्वाहा हार गया गट बंदन माया करती करंदन खुशी स्मृती रानी रोय सोनिया रानी ऐसी चाल चली की सारे हो गए पानी पानी जो सी अडवानी को भेज दिया हरी द्वार रसि जो सी अडवानी को भेज दिया हरी द्वार रसिया फिर से मोदी ने बना ली सरकार रसिया अमरीका था खीजा आज ही लोटे हैं कि अमरीका था खीजा नहीं दिया था बीजा अब कहता है जी जा जी आकर खा जाओ पीजा अब कहता है जी जा जी आकर खा जाओ पीजा ये गुजराती भाया, ऐसा दाओं चलाया, नोट की बंदी करके भी ये तीन सो सीटें लाया, नोट की बंदी, और अगली पंक्ती पर हाथ उठाना, आनन्द देखना, कि नोट की बंदी करके भी ये तीन सो सीटें लाया, अब की नस्बंदी करने को है तहिया, अब की नसबंदी करने को है तैयार रसिया फिर से मोधी ने पनाली सर जोरदार रसिया अमिशा हकी माया ऐसा लठ गुमाया अमिशा हकी माया ऐसा लठ गुमाया जीना ठोक के तीन सो सत्तर का कर दिया सफाया वो गए गाल गुलाबी मिल गई देश की चाबी जनता कहती मोधी भाईया घर ले आओ बाबी एक छोटा मोधी कर दो तैयार जरूरत है इसी जी के बाद क चोटा मोदी कर दो तैयार रसिया वर्ना लालू जी से ले लो इक उदार रसिया फिर से मोदी ने बना ली सरेकार वावावावावावाव एक पढ़ दो दोस्तों बेठियेंगे तो एक कविता और सुना देंगे और मेरा निवेदन है कोई जाए नहीं बबू बैठो ना कश् कश्मीर पे बहुत जवर्दस कविता लिखी है अभी आपने नहीं सुनी होगी एक हफ्ता पहले हम लोग बनारस में थे और इस कविता ने जो जादू किया है मैं चाहता हूं कि यहां के लोग भी सुने एक कश्मीर पे बहुत सार्थक कविता है उससे हम समापन करेंगे हो गई है लेकिन हिंदुस्तानियों को हम सबको कश्मीर से किस भाशा में बात करनी चाहिए मैं कुछ बोलना चाहता हूं कश्मीर से बात करना चाहता हूं समर्थन करना तो सत प्रस्षत करना सब के हाथ करना क्योंकि मैं बहुत उमीद से सुना रहा हूं कि शायद मैं कहीं स खुरा सा सायोग देंगे तो मुझे भी अच्छा लगे जाओं। स्वर्ग में रहके भी कंगाल नजर आता था दूर जो करती थी धारा का इशारा न रहा तेरा हम दर्द अब वो चांद सितारा न रहा। मेरे कश्मीर कंगे जिसे लगालू तुझ को मेरे कश्मीर कले जैसे पूरा कश्मीर उतारता हूं साब कि वैश्णों देवी के जैकारे लगा करते हैं कश्मीर क्या है सारा सुंदर ये आप तक पहुचाता हूं कि वैश्णों देवी के जैकारे लगा करते हैं रिसी कशप यहीं आसीस दिया करते हैं यहीं बरफानी अमरनाथ रहा करते हैं कष्ट सहने को ही रगुनाथ बसा करते हैं संकरा चारे ओकलहन की निशानी भी है जगमगाता हुआ डल जील का पानी भी है हर तरप चाई हुई इसके घटा मंगल की रहमतें बिखरी हुई आज भी हजरत बल की गोद में अपनी अकीदत से उठा लू तुझको मेरे गजमीर कले जैसे लगा लू तुझको तालियां कमजोर हैं कुछ लोग हमोस मेरे कश्मीर कले जैसे लगा लू तुझको चपे चपे पे यहां फूल खिला करते हैं चप्पे चप्पे पे तेरे फूल खिला करते हैं ऐसे परवत हैं फलक से जो मिला करते हैं आसमानों से यहीं बर्फ गिरा करती है गंद के सर की हवाओं में फिरा करती है है जा फुरान यहां से वो के बागान भी है सौल पश्मीन खुश्क मेवे यो पकवान भी है सब प्यार दिखलाई पड़े सब कुशिकारों की तरहे अमन का नूर नजर आए सितारों की तरहे स्वर्ग से बढ़ के भी नायाब बना दूं तुझको मेरे कश्मीर कलेजे से लगा लूं तुझको मेरे कश्मीर कलेजे जरूरी बंद पढ़ता हूँ सुनना कि निशात बाग के फूलों की कसम खाते हैं रेखा जी समर्पित करता हूँ आपको कि निशात बाग केवल एक सत्तर सालों में एक ऐसा प्रधान मंत्री आया जिसने तीन सो सत्तर हटाने की हिम्मत की असली उट करता हूँ भारत के इस हिम्मत के लिए इनिशात बाग के फूलों की कसम खाते हैं जो निभाए हैं वसूलों की कसम खाते हैं वहाँ दैशत का कोई नाम नहीं होगा अब हूजिल जागे थोड़ा तेरा मन्सूबा तुझको आबाद न कर पाई तेरी महबूबा उर्यत जैसे नाब लोग दुरंगे होंगे हर तरफ सिर्फ तिरंगे ही तिरंगे होंगे पुर्यत जैसे नाब लोग दुरंगे होंगे हर तरप सिर्फ तिरंगे ही तिरंगे होंगे सदा आबाद रहे तू ये दूआ दू तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगालू तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगालू तुझको कि चैन देंगे तुझे मुहमागी मुरादें देंगे तुझको पत्थर नहीं हाथों में किताबें देंगे चैन देंगे यही बात कहनी चाहिए आज कश्मीर से चैन देंगे तुझे मुहमागी मुरादें देंगे तुझको पत्थर नहीं हाथों में किताबें देंगे जो भी उजड़े उन्हें आबाद किया जाएगा कश्मीरी पंडितों को हक दिलाया जाएगा जोपड़ी मुझे को हवेली की तरें लगती है तेरी बेटी मेरी बेटी की तरें लगती है मेरी धरती तेरी धरती पे हैं इंसान सभी हिंदु मुसलिम नहीं भारत की हैं संतान सभी एक तावाला यही राग सिखा दूँ तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगा लूँ तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगा लूँ तुझको आजा चले मैं तीरंगे के छुपा लूँ तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगा लूँ तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगानू तुझे को मेरे कश्मीर कले जैसे मैं बहुत शुक्र गुजार हूँ और बहुत बधाई भी देता हूँ इस मेराथन मुशायरे और कभी सम्मिलन के लिए जो विश्व रिकॉर्ड बनाने का संकल्प लिया नदीम साब ने, संजय भाटी जी ने और सिकंदर हयात गडबर भाई बैठे है हिंदी उर्दू के बड़े नाम इस डैस पर है दादरी में निश्ची ते एक बड़ा इतिहास लिखा जा रहा है मैं आप तक पहुचने की कोशिश करता हूँ बात पहुच जाए मेरी तो फिर आपकी तालिया, आपका शोर, आपकी महबते भी यहां तकानी चाहिए मैं हसाने का काम करता हूँ मुस्कराहतें बाता हूँ दुनिया में और कहता हूँ कि भीड में दुनिया के पहचान बनाए रखना घर में खुशियों की एक दालान बनाए रखना अपने होटों पर यह मुस्कान बनाए रखना और इस दिल में हिंदुस्तान बनाए रखना उत्तर प्रदेश में भी सरकार ने बंते ही ऐलान किया कि एंटी रोमियो इसकॉट लागू किया जाए महबत करने वाले प्रेम करने वालों को पकड़ा जाए उनको बंद किया जाए मैंने मुक्यमंतरी महोदे से पूछा कि यह ऐलान आपने क्यूं किया यह कानून क्यूं बनाया उनका जवाब सुनना मेरी बात आप तक पहुँच जाए तो मैं सियासत से हसी कैसे निकलती है यह आप तक पहुचाता हूँ योगी जी ने जो जवाब दिया मुझे एंटी रोमियो पर उस पर मैं कुछ बोलता हूँ कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूँगा यह उनका जवाब है आप सब चाहें तो मुझे ताल के साथ भी सुन सकते हैं कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूँगा मेरे साथ है कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूँगा महभूब की गलियों से गुजरने नहीं दूँगा मैं भूब की गलियों से गुजरने नहीं दूँगा इक रोमियों से योगी जी ने बात ये कही जो मैंने ना किया तुम्हे करने नहीं दूँगा जो मैंने ना किया तुम्हे करने नाल के साथ सुनेंगे तो और अच्छा लगेगा और यह समर्थन आप दस गुना कर दें तो मैं आपके आनंद को सो गुना करने के अबादा करता हूँ दिल्ली की सरकार आई दिल्ली की सरकार जब केजरी वाजी जी की आई तो मैंने फिर चार पंक्तियां कहीं सुनना आप राजनीस से स्यासत से हसी कैसे निकलती है कि धरने पे बैट बैट के धन नंतरी हुए कुछ लोग समझ रहे हैं तालियां बजा रहे हैं मैं उनका शुक्र गुजार हूँ बाकी तक भी मेरी बात पहुँचेगी तमाल का देश है हिंदुस्तान बहुत अद्बुत देश है सो नंबर डायल करो पुलीस आती है सो रुपे दो चली जाती है अद्बुत देश है दिवारों पर लिखना मना है ये बात भी दिवार पर ही लिखके बतानी पड़ती है देश में रहना है आधार बनवा लो नहीं रहना है उदार ले लो मोदी जी ने कहा ना खाऊंगा ना खाने दूँगा तो विजय मालिया नीरों मोदी पैक करा के लिए बात आप तक पहुंचे तो बताना कि धरने पे बैट बैट के धन नंतरी हुए वा वन तू थरी फोर वो आम आदमी के हरदय तंतरी हुए हम चीक चीक करके संतरी न बन सके वो खास खास करके मुख्य मंतरी है कि किस किस के दिल में लोग यहां कब से बसे हैं आलो कुनात नाना के सब पेच कसे हैं यह देख करके खुश हुए इमरान आसमी सारे बुजर्ग लोग ही मीटू में फसे हैं सारे बुजर्ग लोग ही मीटू अच्छा लग रहा है तो मुझे बताएं आपके हाथ उठें मुझे बताएं कि आप तक बात पहुंच रही है एक और ताजा घटना पर सुनाता हूँ मैं बहुत ताजा ताजा कहता हूँ कि एक दिन उन्हें दुनिया बड़ी रंगीन मिलेगी हर्मोनियम बजाएंगे तो फिर बीन मिलेगी हर्मोनियम बजाएंगे तो फिर बीन मिलेगी जो लोग जवानी में भजन गाया करेंगे उनको ही बुडा पे में जैसलीन मिलें उनको ही बुडा पे में जो लोग अभी भी उद्धास बैठें हैं उनके लिए मैं कहता हूँ कि पसीने की करो पूजा गरीबी भाग जाएगी पसीने की करो पूजा गरीबी भाग जाएगी जरा सा मुस्करादो बदनसीबी भाग जाएगी जो जो मू लटका के बैठोगे तो बीबी भाग जाएगी इस देश में कहां तना हो जाए कहां जगडा हो जाए कुछ पता नहीं सा मैं बना सके यहाँ तो पन्डित अपस में लट रहे मैंने एक से पूछा कि वही पन्डित हो कि आपस में क्यों लट रहे हो तो दूसरे ने बताया कि जब इसे पता था कि मैं लेसन और प्याज घंद नहीं खाता हो तो मैंने चिकन में डलने की जरू nawr दू zehnरा अज तब मैंने कहा कि नौरात का ब्रत छोड़ के रमजान हो गए फुश्बू लगा के इत्र की दूकान हो गए इसलाम में है चार बीबियों की इजाज़त ये सुनते ही पंडित जी मुसल्मान हो गए आनंद लूआ मैं असाने का काम करता हूँ क्योंकि मुल्ला के न पंडित के अर्मान में रहता हूँ साहिब मैं गरीबों के इमान में रहता हूँ पूछा जो मैंने रब से अपना पता बता दे बोला कि मैं लोगों की मुस्कान में रहता हूँ वाह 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 क्या कहना राक साब वाह वाह इसका चुनावाने वाला है एक संकेत मेरा समझेए अबाम कि ऐसा नहो की रंग में ये भंग जमा दे आपकी खामोशी में मुझे मज़ा नहीं आए रहा कि ऐसा नहो की रंग में ये भंग जमा दे इस बार एलेक्षन में न चूना ही लगा दे लगता है नोट बंदी जी अश्टी को देख कर ये जेटली मोदी को केटली न थमा दे नोट बंदी की नोट बंदी से भी हाँ से सुनना साओ कि मरदों के लिए मोदी जी कितीम निकालो मीठा तो बहुत हो चुका नमकीन निकालो अच्छा किया जो नोट बंदी डाले आपने बीबी को बंदने की भी इसकी निकालो अज़े असल में असल में देखिए मैंने जिस भरोसे पर बड़े भाई से गुजारिश की थी और जैसे उन्होंने मेरी बात की लाज रखी माफ कीज़े आपने उस तरह से सुना नहीं एक बार ज़रा मुझे बताओ कि डाक्टर सुनीर जोगी को सुनने के लिए माहौल कैसा होना चाहिए ये माहौल चाहिए मुझे कुछ और हुक्म हुए है बड़े शायर बड़े कवी सब मन्च पे हैं मैं रंग बदलना चाहता हूँ किसी गीता से ना कुरां सयादा होती है ना बाद्शाहों की दौलत सयादा होती है रहमतें सिर्फ बरस्तिय हैं उनी लोगों पर जिनके दामन में बज़र्गों की दुआ होती है इंसान क्या जिसमें कि स्वाभिमान नहीं है वो गीत क्या जिसमें कि कोई तान नहीं है मंदिर की मूर्तियों से दुआ मागने वालो माबाप से बलकर कोई भगवार नहीं कहीं संविधना इतनी मैलाएं बैठी है, बेटियां बैठी है मैं चार पंक्तियाUNG इनके लिए कहता हूँ कि मेह fluids कूमकूम रोली का तिवहार नहीं होता मेहिदी कूमकूम रोली का तिवहार नहीं होता रच्छा बंधन के चंदन का प्यार नहीं होता उसका आंगन हरदम सूना सूना रहता है जिसके घर में बेटी का उतार नहीं हो बेटी और बेटे में अंतर क्या है? कि इस धर्ती पर मात्रशक्ति का मान नहीं जा सकता है नर के मन से नारी का सम्मान नहीं जा सकता है बेटा घर में हो तो बेशक चूला ठंडा रह जाये बेटी घर हो तो भूखा महमान नहीं जा सकता है हमने उन बेटियों को मारना जलाना शुरू कर दिया صاحب कहां तक पहुँच गई हमारी संस्कृती तब मैंने बेटियों के नाम कुछ पंक्तियां लिखी वो आप तक पहुचाता हूँ कि बेटियां भगवान का सबसे बड़ा वर्दान है वो चीजें पढ़ता हूँ जो कहीं विश्यों के इस तर पर कोडेबल हो कि हम बेटियों के लिए भारत क्या सोचता है कि बेटियां भगवान का सबसे बड़ा वर्दान है बेटियां घर की पुरानी खिर्कियों को खोलती है बेटियां घर में हो तो घर की दिवारें बोलती है बेटियों ने घर का हरदम नाम ही रोशन किया है वक्त पर बनकर के मीरा जहर का प्याला पिया है हाथ में तलवार लेकर लक्षमी बाई बनी है इंदिरा बनकर समूचे विशु के आंगे तनी है मदर टेरेसा बनी करुणा का सागर हो गई है जाके नासा में सितारे आस्मा में बो गई है ऐस पन सौंदर इसे सारे जहां को जित लाई साइना बन खेल के मैदान में भी किलकिलाई सुनलता मंगेस कर सुर्के समंदर डोलते हैं अरे मूर्ख है जो बेटियों को बेटों से कम तोलते हैं बाप की पगड़ी है मा का रेश्मी परिधान है बेटिया भगवान का सबसे बड़ा बरदान है मैं कुछ कते पढ़ता हूँ, कुछ मुक्तक पढ़ता हूँ, आप तक पहुंच जाए बात तो मुझे बताना, कि हमारे हाथ में जो फूल है पत्थर न हो जाए, महले की किसी बेवा का दामंतर न हो जाए, कि अपना घर बनाने में कोई बेघर न हो जाए, और पिता की उमर के लोग बैठे हैं, आपको आपके पिता की यादों तक ले चलता हूँ, चार पंक्तियां आप तक पहुंचें, इस्तक्बाल इस्तक्बाल इस्तमंदर मा की ममता की भी गहराई न छूपाया, और आगे की दो पंक्तियां अगर अच्छी और सच्छी लगें, तो सब की हाथ उठा कर दुआएं भी चाहता हूँ, कि समंदर मा की ममता की भी गहराई न छूपाया, अजारों छंद लिख तुलसी की चौपाई न छूपाया, मुझे बच्पन में पापा ने छूआई थी जो कादों से, जाजों से भी उड़कर मैं वो उचाई न छूपाया, जाजों से भी उड़कर मैं वो उचाई न छूपाया, हिंदुस्तान कहां है? कहीं गीता महकती है, कहीं कुरान जिन्दा है, यह हम संस्कृती का देश है, हासे हिंदू, मासे मुस्लिम, तब कहीं देश एक होता है, कहीं गीता महकती है, कहीं कुरान जिन्दा है, भले हों चीथड़े तन पर, मगर एमान जिन्दा है, अमीरों की तो नजरों में वो पेरिस और लंदन है, किसानों और मजदूरों में हिंदुस्तान जिन्दा है, एक और बुराई हमारे घरों में आने लगी है, मैं इशारा करता हूँ, कि गरीबी बेबसी दो सो रुपए में दाल लेती है, मुसीबत कैसी भी हो, खुद को ऐसा धाल लेती है, पिठाता है गरीब इनसान सर पर बाप को मा को, अमीरी प्यार करती है तो कुट्टे पाल लेती है, इश्वर कहाँ है, भगवान कहाँ है, सब धर्म अपना अपना पता बताते हैं, एक पता इस फकीर का भी सुनना शायद आपको ठीक लगाए है, इर्शाद, कि जिसे ख्वाबों में पाना हो, नदिम भाई इतनी मेहनत किये, आपने इस मुशायरे कभी समिनन को विश्व लेबल पे पहुचाने के लिए, मैं पूरे पांडाल से चाहता हूँ कि इस बार इतना बड़ा काम जो हिंदुस्तान क्या दुनिया में कई हुआ नहीं, उसके लिए इन सब लोगों के लिए एक बार तालियां बजाएं, पूरा पांडाल एक बार, निश्चित तोर पे हम एक इतियासिक छण में हैं, कि जिसे ख्वाबों में पाना हो, वो सो जाने से मिलता है, मेरा चहरा शहर के एक दीवाने से मिलता है, वो ढूडते फिरते हैं मंदिर और मस्जिद में, वो खोजे से नहीं मिलता है, खो जाने से मिलता है, वो खोजे से नहीं, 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 व से मिलता है मेरा चहरा शहर के एक दीवाने से मिलता है वो जिसको ढूड़ते फिरते हैं मंदिर और मस्जिद में वो खोजे से नहीं मिलता है खोजाने से मिलता है वाह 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 कविता मिशन भी बन सकती प्रोफेशन के साथ साथ कविता मिशन कैसे बनती है शायरी मिशन कैसे बनती है मैं चार पंगतियां पहुचाता हूं आप तब पहुचें संजे भाई स्वागत स्वागत इन वेदन है किसी इंसान का कल्यान कर देना क्या कहना फिस के बच्चे ने फ हम लोग फिस है ना इसलिए पानी में रहते हैं जबीन पर तो सेलफिस रहते हैं तब कहना पता है कि निवेदन है किसी इंसान का कल्यान कर देना है जिसकी जिन्दगी अभी शाप वरदान कर देना अगर हस्रत है अपने बाद भी संसार को देखो तो सांसें बंद हो जाने पे आँखें दान कर देना और हर सरकार कहती है कि भुरुन अत्या मत करो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटियों का सम्मान करो लेकिन कभी किस तरह बात कहता है स्वागत स्वागत मैं चार पंक्तियां पढ़ता हूँ और आखरी पंक्ति पर दादरी का जन्मत संग्रह देखना चाहता हूँ कि वो अपने कैमरे से जिन्दगी के सीन लेता है, वो अपने चाहने वालों के दुख़डे पिहन लेता है, कभी भूले से बेटी गर्भ में तुम मार मत देना, वो बेटी मारने वालों से बेटा छीने ता है चुष करते हैं लोग फोटो खीचके चले जाते हैं उसे फेस्बुक पे डालते हैं कि एकसीडेंट हुआ उन्हें बचाने की कोशिचे बहुत कमλοग करते है हम् हम रोज मंदिर जाते हैं, रोज पूजा करते हैं, भगवान से कुछ कहना चाहते हैं, लेकिन भगवान भी मुझसे कुछ कहना चाहता है, मैं एक गीत के दो बंद पढ़ने की अजाज़त चाहता हूँ, लीक से अठके थोड़ा पढ़ने का मेरा मन हो रहा है, आप अपनी मर्जी से तो जो पढ़ना है वो पढ़िये एक गीत की बहुत फरमाईश है सेक्डों लोगों के फोन और मैसेज मेरे पास आचुके है मुश्किल है अपना मेल प्रिये जो आपका बहुत शाकार गीत है उसके लिए बहुत सारे लोगों ने फरमाईश की हुई है तो आप अपनी मर्जी से पढ़के उसको जरूरे एक बंद पढ़ना देगा उसका मैं ये पहले दो बंद पढ़ना चाहता हूँ जो कुछ मैं अलक लीक से हटके कहना चाहता हूँ फिर जैसा आपका हुक्म इश्वर हमसे क्या कहना चाहता है कुछ जरूरी काम हमें पूजा तक जाते जाते छूट जाते हैं हमसे इश्वर क्या कहता है साहिद कुछ लोगों को अच्छा ना लगे लेकिन मेरे कथ्छे पे बार जरूर विचार करिएगा अगर आपके खून में एक गूंध भी सम्वेदना है तो आप थिल हो जाएंगे ये मेरा बदा है स्वागत कि कहा है मुझे से ईश्वर ने सुनना साहब समर्खन करना तो पूरे मन से करना कि कहा है मुझे से ईश्वर ने कि सब को जा के बतलाना मैं मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर में नहीं आना सुनना साफ शिरकत करना तो एक एक आदमी की शिरकत चाता हूँ कि कहा है मुझे से इश्वर ने कि सब को जा के बतलाना मैं मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर में नहीं आना तुम्हारे घर के पीछे ही मलिंसी एक बस्ती है जहां पर जिन्दगी महंगी है लेकिन मौत सस्ती है जागे जागे दादरी एक बाद तुम्हारे घर के पीछे ही मलिंसी एक बस्ती है जहां पर जिन्दगी महंगी है लेकिन मौत सस्ती है वहीं पर एक बेवा दाने दाने को तरस्ती हो जो धूखी रात को सोए तो इंसानों पे हस्ती है उसी के साथ बैठा हो जो फुरसत हो तो आ जाना अगर मुझसे मुहबत है गले उसको लगा जाना कि जो परसाद लाए हो उसे आकर खिला जाना मैं मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर में नहीं हूँ शहर का बीच चोराहा जहां शोरूम होते हैं जहां फुट पाथ पर ठक करके रिक्षे वाले सोते हैं वहीं स्कूल के बाजू में लाला जी का होटल है कई बच्चे शहीदों के वहां का प्लेट धोते हूँ उन्हीं के साथ बैठा हूँ जो फुरसत हो तो आजाना अगर मुझसे मुहबत है गले उनको लगा जाना किताबे दे के उंगली ठाम के स्कूल ले जाना मैं मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर में नहीं आना मंदिर में नहीं हूँ लूरी बाते थी जो मैं कहना चाहता था छबें कहीं लोगों के भीतर सम्वेद्तिना gioEs मुरी रहे तност खंत। यह खुक्री मुश्कातर सब आई में नद्रीरन फरुक सोबस्तिन उस गीत के घुमिका में मैं दो मुक्तक पढ़ता हूँ, प्रेम भी बहुत सचाता है साथ, प्रेम में भी बहुत आनंद है, चार बंगतियां में पहले पढ़ता हूँ, स्वागत, विरोधा भास देखना साथ प्रेम में, कि अंदेह में शहर का रस्ता बता रहे हैं, वाह, व वह, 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 क्या कहना क्या कहना रोमंटिक पत्मी कहता है गोरी तेरे नेना जादू भरे धार्मिक पत्मी कह देती है ओम जे जग्दी सरे प्यार में क्या क्या मुश्किल होती है लोग सुझाओ देते हैं कि आदमी को प्यार करना चाहिए महबबत करनी चाहिए और ऐसे ऐसे लोग सुजाओ देते हैं जिनकी खुद की शादी भी नहीं होती और उनकी तो छोड़ो उनके बाप की भी शादी नहीं होती तो मैं कहता हूँ कि है आइसों में डूबी मेरे प्यार की कहानी भीतर से है बुड़ापा बाहर से है जवानी नजरों से तेरी नजरे कैसे मिलाए जानी तेरी दाई आख कानी मेरी बाई आख कानी तेरी दाई आख ये प्यार की मुश्किले है एक लड़की प्यार में मेरी तकदीर हो गई मैं राज़ा बना वो हमारी हीर हो गई खत इतने मैंने प्यार के इजहार में लिखे कि वो रद्दी बेच बेच के अमीर हो गई इस गीत के लिए नदीम भाई कह रहे है बहुत लोगों तक वो पहुँचा है और एक फिल्म आई थी अभी उन्रा कश्यप की मुकावाच उसमें वो गीत भी था मैं उस गीत के कुछ बंद पढ़ देता हूँ और मैं गानता हूँ आप ठक गए हैं बहुत सुनते सुनते कुछ लोग नहीं ठके हैं वो केवल हाथ हिला के बता रहे हैं कि वो नहीं ठके हैं यह अच्छा है एक गीत सुनाता हूँ अगर आपको लगेगी प्रेम में ऐसे संबोधन ऐसे अंतर आपने कभी सुने नहीं तो एक एक अंतर पर एक एक संबोधन पर आपका प्यार आपकी दुआएं चाहता हूँ स्वागत स्वागत कि मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है खेल प्रिये तुम एमे फॉस्ट डिवीजन हो मैं हुआ मैट्रिक खेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है अंतर देखना कि तुम फोजी अपसर की बेटी मैं तो किसान का बेटा हूँ क्या कहना तुम रबडी कھی रम लाई हो मैं तो सक्तू सपूरेटा हूँ वाँ तुम ऐसी घर में रहती हो मैं पेड़ के नीचे लेता हूँ तुम नहीं मारूती लगती हो मैं इस्कूटर लंब्रेटा इस तरह अगर हम चुप चुप कर आपस में प्यार बढाएं ये तो एक रोज तेरे डैडी अमरीस पूरी बन जाएं वाँ अंतर सुनना कि तुम अरब देश की घोड़ी हो मैं हूँ गदहे की नाल प्रिये ये हाथ से कभी का सुन्दर वरलन है ये अंतर आप याद कर लें और शादी शुदा लोग घर में आरती की जगें इस्तिमाल करें कभी जगड़ा नहीं हो सकता कि तुम अरब देश की घोड़ी हो मैं हूँ गदहे की नाल प्रिये तुम दीवाली का बोनस हो मैं भूखों की हर ताल प्रिये तुम हीरे जड़ी तस्तरी हो मैं अलमुनियम का थाल प्रिये तुम चिकन सूप बिरियानी हो मैं कंकरवाली दाल प्रिये तुम हिरन चोकड़ी भरती हो मैं हूँ कच्छवे की चाल प्रिये तुम चंदनवन की लकड़ी हो मैं हूँ बबूल की चाल प्रिये तुम नई विदेशी मिक्सी हो मैं पत्थर का सिलबता हूँ तुम एके सैंतालिस जैसी मैं तो इकदेसी कट्टा हूँ तुम चतुररा बड़ी देवी सी तुम नई विदेशी मिक्सी हो मैं पत्थर का सिल बट्टा हूँ तुम एके सैंतालिस जैसी मैं तो इकदेसी कट्टा हूँ तुम चतुररा बड़ी देवी सी मैं बोला भाला लालू हूँ तुम मुक्तशेरनी जंगल की मैं चिरिया घर का भालू हूँ तुम विस्त सोनिया जादी सी मैं अमर सिंग साथाली हूँ तुम हसी माधूरी दिक्षित के मैं पुलिसमेन की गाली हूँ गर जेल मुझे हो जाए तो दिलवा देना तुम बेल प्रिये मुश्किल है जिमें धाबे के ढाचे जैसा तुम पास कितारा हो तल हो मैं महुए कादे सी ठर्रा तुमरे डिलेबल की बोतल हो तुम चित्रहार का मधुर गीत मैं कर्शिदर्शन की जाड़ी हो तुम विस सुन्दरी सी महान मैं ठिलिया चाफ कबारी हो तुम एपल का मॉबाइल हो मैं टेलिफोन वाला चूंगा तुम मछली मान सरोवर की मैं सागर तटका हूँगा दस मंजिल से गिर जाओंगा मत आगे मुझे धकेल प्रिये मुश्किल है अपना मुझे भारत में उतारो तुम देल में चले जाते हैं इसी बात है मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ आपको हिंदी दिवस की अंतराष्ट्री हंदी समीति का एक अईसा उच्षो नहीं हंदी का बहुत सौप इसकी चर्चा पुरे भारत में नहीं पूरी धुनिया में रही कि असा हंदी दिवस ऐसे कालिकम जो हंदी अंतराष्टी समीति करती है अधर्णिय नंदाल जी याधर्णिय आलोग जी और इससे सब चुड़े हुए रोगों शांगीता जी बहुत से लोग हैं इनके नाम में दूँगा तो बेरे काविपाट का समय जाएगा मैं उन सब का बहुत अभिननन करता हूँ और चाहता हूँ आप एक बार तालिया बजाता हूँ विश्चित तौर के जो आने वाला समय है वो दुनिया के लिए हिंदी का समय है और जिरुस्तान का समय है आदमें को पोजिटिब रहना चाहिए जैसे घजिन सुगंची जी बहुत पोजिटिब आल्या अभी हम ओटल में सूप पी रहे थे शूप में मक्खी पड़े मने गादमा घजिन भाई आपके सूप में मक्खी पड़ी बुझे पड़ी रहे जो ससुली कितना पी रहे कि आगने को पॉजिटी बढ़ना है कि मेरे स्वागत में आपने जो घरबोर तालिया बढ़े हैं लेकिन इससे तो पहले वाली ठीक ऐसा गड़ा कि आप तक गए या च्या हम करती रहे हैं हर्द से ठीक आप जाए कि आपके दोनों हाथ कभियों के साथ हमें चाहिए और जो लोग इदर स्क्रीन के कविताथ आनंद ले रहे हैं उनसे भी मैं कहता हूं कि मैं किवन सुनने लाइक नहीं देखने लाइक नहीं तो अच्छा है इतनी भूरी नहीं है इतनी आपने बना रखी अपनी चॉइस की बात होती है जो इसकी नहीं बहुत श्यांदार स्रेश्ट का वेपाट दिया इसके बाद हमारे डॉक्टर सुरंड दुबे लेक डाइमंड का लेवन में भी खुश्चूर्ती हो सकती है या अच्छना पांडा की उन्होंने भी बहुत अच्छा सुनाया मैंने उनसे का इतना अच्छा लिखती हो इतनी सुन्दर लिखती हो कैसे उन्हीं मुझे जी ने कहा सकता साथ सकता बितास इसलिए मैं सकते हाथ अपने साथ चाहता है जो लोग आप अधीजी बाद के लेखे हैं उनके लिए प्लता हो वो शेयर मैसिल के लिए भी जरूरी है और जिन्दगी के लिए बीजरूरी है ओपिन हार सरदरी के बार एक बोर्ट लगा था जिस पर सेर्द देखा वो शेयर जो लोग समझ जये हो वो बताएं ओपिन हार सरदरी के बार देखा था कि खूल लेते भी नगर हस बोल कर यारों के साथ तो हमें रग कोना पर ताके आप आगें आपको में कभी लोग कहते हैं तानिया बजाओ इसलिए कहते हैं कि उन्हें आपके पास की चंता है और आपको देनी नहीं बनी बातिशक की चुपता है इसलिए जेर रिंट्टे से कभी कविता परोएं किसी में चाय पानी करें और इसलिए करवाएं अब लाना भी मैं रिचाता कि इधर के लोग भी खैड़ी लेकिन कहुत बढ़ियां कहां कराव हो जाए हर्दे में जिदन देखो अपने अपने भी लोग जैस्ट मस्त कोई खा रहा है कोई स्प्रीन में देख रहा है बादिया आपस में बात कर रही है इतनी मैलाएं सुपैट्षन मुझे भी ये गाच कर रही है बात करने की जुद्धी चितनी छम्ता मैलाओं में हैं पूरी दुनिया में किसी और अलोगी बात कर रही है और वो गच्छे आं लगे हुए थी अलोगी तो ये आंघ इना है इन अलोगी दिए नहीं कर सिद्यों किला तो आंग से आवाज आंवा जाए हुए पद्या अभी में बश्यत आए नहीं पार सुम्य हो जाओंगा जब मुझे लगेगा सभी takes प्राइल ले रहा हुआ है जादा आगे जादा बहुत दिक लोग है भारत में ऐसा होता है यांको कैस अभी बहुत दिक है तो हमने परिक्षण कर रखा है आगे बैठे लोग कौन से होते हैं बड़े-बड़े अधिकाली होते हैं इसमें मत आगा है इस प्रेम से होते हैं ने बहुत अच्छा प्रवंदाश कर रहे हैं और भी खुछ लाइए अच्छा कांग करूंगा ऐसी बिद्न बाद आए उसका आपकी व्यवस्था करी मेरी अभी व्यवस्था ना बढ़े इसे लोगों को बहुत बहुत देता है कि आज के समय में कोई किसी को पानी पहने ना था थोगा सा ध्यान भर होता है और कुछ नहीं है आंगे दखें लोग तालियां गम बजाते हैं कि उल्लास पे तब रहते हैं वो तालियां तब बजाते हैं जब पीछे वाले ताली बजाते हैं हसके निपकिते हैं पर वह वह प्रते हैं कोई ताल भार कोई लेचलो अपनी थोड़ा सा ये पौन लोग आंगे पेच्छा बड़े प्रूशेर बड़े डॉक्तर बड़े दोख है अगर अगर दस बैसे बज्यों किसी बारे में किसी मज़ूर किसां से पूछो कितनी बैसे बज्णिंगी तो म वो टांगे की बीश भूबाद है कि उसे यह दिखना है कि मैं ज्यादा पहा इखाओ और आम इसे समझ भूश के आपरेज देख के कांदर परूँ तांगे गिने का और तांगे गिनने के बाद चार का भाग देगा हिवाई देखा इपको और अगर रही वो राउल नादी की तरह और ज्यादा पहा इखा विए तो गूगर के सर्च करके तैंक पॉम करें कि भैस के कि इतनी पाइए हो और गलती से विए आप पूंट नहीं तो आपको बताएगा कि भाई साह्म नो दसंदों साथ पाँच जैसे हैं कुझे तालीवी बजाते में समझ जाता हूं ये तो दसंदों साथ पाँच भाई है कि तना होता है मैं बना रसकिया तो पंदीत आपस में लड़ रहा है वो तो दूसरे ने बताया जब इसे पता था कि मैं डैसे नौर क्यारी में खाता हूं तो मैंने चिकन में डालिए की कि अधाया है वह साथी हूं नौरात का पर छोड़ के अंजान हो गए नौरात का अंधान हो गए खुश्मू लगा के इत्र की दुब्राव गए इसलाम में है चार वीडियों की इजाज़व ये सुनते ही पढ़िशी मुसल्वाद है कि अश्यान नहीं है कि अध्याना में थाइज ने को इस विवह सुने की जगे कोई सोने की जगे वोजी साब आपने बाहर दोन लगा रखा है यहमारे यहां बैटी बेले सोने पर दोन मिलता है यह ला नंबर है प्रटादी ने जगे जगे हाँ से विक्रा पराया था मेरे चैनल पादि हुई पहली बाध को ठीके आदिती से क्षादपी यहां और मैं पहली बार श़पर्ण गया थी ने बहुत सुंदर साली को देखा मुझेड़ घर जहना किया में पहले साली भर में नष्मणाई थी तो रहाना है अब भी आपकी चाली बजा रहें तो तहीं तो अब इस लोग हस नहीं रहे यह देखिए जो हसी है वह आपके स्वास्त का डरो मिटर अप्टर जेर साथ बैठे हैं पास्ता डरो मिटर है अगर आप हस नहीं रहें ऐसे ही बात करें तो या तो आप बीमार हैं या बहुत जल्दी है तो अगर देखते रहो कौनसा आदमी नहीं हस रहा है अच्छे पर लोग इसका प्रूगर अच्छा पर आसान तरीका यह समझने के लिए यह नई उमर की अप्रिये सल्मान भीषान का विराज भली का ताथ में की शादी किसी के चालाज से हो जाए है अगर देश है बड़ा मज़ेदार देश की सो नमबर डायल करो पुलीस आती हैं सो रुपे दो चलिया है अज़ड़ाय बहुत सुनित आए ऐसा होता है इसा है अँस्तान में ऐसा नोचे अभी मेरी इनवर्सरी थी तो मर्संडीश खरीदी थी मर्संडीश को यह तो मैं मर्संडीश के शोरूम में गया तो कि ऐ 6 वो रुपे कम पड़ने कूrien को मैं तो मैंनेड़ी वालों से का मनें डेलिफ़ी दे तो गोड़ेरी नहीं कपनी का निया मैं कोरा सफीर दिश्टरी डीबिंजडी नहीं प्रब्स नहीं नहीं दो कि मैं वापस Eat, मैं वापस हो Voast मेरे कमरे में बहुत सारे बच्छा थे और मेरा कूल पीते हैं कर जैसे ही मेरी साधी ने कमरे छोड़े हैं तो में बच्छा को कड़ दीज्ञा कि भई वापस भी जा रहे हैं मुझे छोड़ की जा रहे हैं तो उसने का यहां लोक तो कंठरी थे आए कि अधिया अधिया लेकिन पैडाओं की जो शक्ती है इस वर्में उने दी वह अधूर पती पत्री पाइटी में डस्क खेक खने पिने में आराम को पती दोस्तों के साथ ख़़ाता तो पती ने उसे कि इशारे से बुड़ाया तो पत्री ने का वापस जा मैं जो उगली की पावर चेक है तो जितने यहां पत्री बैसे हैं जिनर में एक उता हिंको यद्धों जरुआ है तुम जी की पावर जाए तो प्रेम भी हसाने का जान करता है भाशा बतली साहब आजकर वियार में किसी मैंने फोन किया तो आपने फोन लगाया है वह अभी गुड़ता है खाने में जस्त प्रक्रा थोई देर इंतबाए तो नहीं हमें प्रेम इसे हास निकालता हूं बहुत सारे रंग में राजनीत के बीच भी रहता हूं फुरी फुरी जल्कियां देता हूं तो मेरे साथ ताल आपके साथ सुनेंगे तो और अच्छा लगेंगे मैं ने काथ की पसीने की करोब पूजा जरी भी भाज जाएगी जरासा मुश्कराद और बद्वसीवी भाज जाए या फस्ते हैं तो उन्हें लगता है सब ठीक चलता है इस पसीने की करोब पूजा जरी भी भाज जाएगी जरासा मुश्कराद और बद्वसी भी भाज जाएगी जो चेहरे पर हसी होगी प्रोशन डाल चुनेगी जो मूँ लटका के बैठोगे तो भीवी भाज जाएगी अलंद लेना मैं करता चुरू करता हूं सब आउगे सकते हैं आठीटा इंदा सकते हैं मैं इसको बहुत्सो को आश्यका बला उप्सो बनाते जाना चाहिए और मेरा धावा है मैं आपको बित्रू नचाब हुए अभी मैंने फूरू ही कहा हुए और बढ़िया वाला तुमे अधर्वेते बैक बैक तिन नंकरी हुए वारे आदमी के जैसे बहुत आते हैं आपके जाना नंकरी हुए वह आम आदमी के हैं दय पंकरी हुए हम चीक चीक करके संतरी न बन सके वह थास खास करके हुए जो खास खास करके हुए वंकरंप शीक करके चाहिए चार मंतिया प्यार से दुआए एक लागी त्यार में मेरी तक्दीर हो गई मैं आचा बना वो हमारी हीर हो गई तक इतने मैंने प्यार के जहार में खे वो रज्दी बेच बेच देच के लागी तक्दीर हो अगरी लाइन आख हमरे साथ जा भी सकते और वो जो ऐसे बजाते हैं उसे ताली में नहीं नहीं कहते हैं आज तो जूजू आजे में उसे नहीं हैं और नुडल्स जो भी करने के बार राम्देयों जी ने मैगी जो निकाली है वो खरीद खे़ाई हैं अजिसे खाने मुझे वानुम नहीं का स्वामी राम लिए निकाले है एक नाख बंद करो उसको श्रुद में पैठेचा सब्सक्राना है कि आदमी हमेशें टेंसन में बैठा है बिल्कुल ऐसे वे को तरना टनाव है क्या कि तरना फिर थे फिर फिर वह उने का फिर जाना शाथाओं वने का बूल जाओ उसका नाम नहीं यहादा पर जगें पर अधिया और भगवान की पेंशन देगा दो कि मैं मंदिल गया और मंदिल जाते हुए विठारी में तो विठारी को मैंने सो कर दो दिया तो उसमें आप बगवान को वारी जोडि सलामत रखिए अगर पुरानी बाद है लेकिन मैंने का मैं तो अभी क्यों रहा हूँ वने बाबुजी में चप्पलों की जोड़ी की बाद है इस अगर विटे क्या व्याद है इस अगर चुनाओ खाल के क्यू बैचाथ है हर आदी आता है इस उसरे को नो लेके चला है हर आदी तिल्कुल ऐसाही दुखी आदी बैचे सामर पर करें का दिशन यह ने जिन यह दुनिया खटन हो जाएगी बने का उलिया कि तुम पूठ जायेगी तुम स्भू कर फटन दुख कर च्टन हो जाएगी वोने नहीं एक दिल दील एसर चले जाएंगे चले जाएंगे मैंने का हां मिरी चेंसली जो सबसे आखरी में मलेगा उसको लेकर पून जाएगा शाहा भगवान के लगार के जाते हैं वगवान करक्षब होगे क्या चाहिए वोले और जीना चाहता हूं कि में अपने कोते की वाणान farmers आज की साम पुरी शिर्दत से जी पिल्कुल सारा तनाव छोड़ के बैढ़िए तब आपको आनंद आएगा यही इवाइब करता हूँ मैं तरह क centrale करता हूं मैंने कहा कि मुल्ला के ना पंदित के अर्मान में रहता हूं ला mogę साहिब मंें गरीबों की इमान में रहता हूं उच्छा जो मेने रख शेМыर्प रपाना भधा बता दे बोला कि मैं लोगों कि मुष्वान जओ जरे बाई अच्छा असाथी है साथ मुझे जब सम्मान मिला अपसीरी तो लोगों ने कहा कि मिठाई खिलाओ जगे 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 मशीने लगे हैं एक दपाव और हिंदी में सुनने के लिए भला जरू है आप वो तो भुगत को भारत में भी यह हो गया है कि मैंने मिठाई के लिए अजीराम को फोन लगाए तो आवा जाए रशीन की रिकोट है अजीराम में आपका फ्रागया था है निटाए के लिए एक दपाए प्रेवरी कर दपाई है प्रवाजाई लड्डू के लिए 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 तो किलो के लिए तीन दपाई वो गलती से मेरे तो तीन वाला बचल दप गया मैंने का यह तो लपला हो जा मैंने प्रिसीवर ही रख लेकिन वो पलच के पांच मिट में फोन आ गया किसी महीला अपने असली वाली महीला है अभी अभी आपके हाँ से सो किलो लड़ू को अड़र दिया गया है माल तयार है कहां भी जुआ है हमें हासे कभी हूँ आनंद लेना आप आप समझ जाएं मैंने का मैडम मैंने तो कोई फोन किया ली हम घर में नौ भाई बहने बड़े वाले से बात करने के दियर गया है हुआ है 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 अब आप इस लोगे से बात करने के लिए नहीं होगा है और जबत्त स्थाइब अग्मिना मिले वाटी जें तो आप इन दाओंगा वाटांगा पामिना यारे करने के लिए ता है प्रेम उसे चार पंगिया सुनाता हूं आखी लाइन आप गाएंगे तो भी अच्छा लगे प्रेम अलग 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 अब मां लिए ये प्रेम किसी सर्दार जी को हो उनकी भाशा देखा कि ये दिल तुम्हारे त्यार में हम भारे मिलेंगे कि ये दिल तुम्हारे प्यार में हम हअर देखा कि ये दिल तुम्हारे प्यार में हम हार मिलेंगे सौधे हुई तो भरमे पंच प्यारे दीवें दरना हुई तो स्ञांच बुरुद्वारे बहुत लोगे, पहले तो बाहिती जिन्दगी ये सेहरं में जब मुझे लगेगा कि आप ठकने लग गए तो मैं थोड़ा समझे रहा हुआ कि पहले तो जा रही थी जिल जी असेत में मैं हल चलाता फिर लहाता फूखी रहत में जब से हुआ है प्यार लग रहा है इस तरह तुम बन के भैस दुग गई हो अब मनें ने पहीं होदो अब है मोगा बात कर रहा है तो मुझे दुगेजी है पूछा पीड़ चलेकि किस से बात कर रहा हुआ मैंने का बीबी से बुले आजह रही हो गए इस की ले भीबी से बात मैंने का हाँ मेरी पूछ को दो है तो नहीं है तो पट्री इस सब नहीं करती जर्का सारा काम उस्से करना किया जाव पुछा चोटा वरतन सा मुझे करने करते हैं मैं कभू तो क्या करो मैंने का कुछ मुछ करो दो-चार घरों काई मैं तो मैंने इनसे का मैंने का देखिए अच्छा एक गूरा था वाँ तो मैंने का फुरेंजी बिल्कुल आपके जो बटबेटरी जी शगल है बिल्कुल आप पर गई तो इन्होंने मुछ से कांपे का आप गिदे बोलो या लोकरानी का है मेरे जब पुस्ते हैं तो प्यार का सिल्सिला चल रहा है मैं चार फंदिया और सुना था सब्जी वादे वो प्रेम हो जाए तो हो सकता है कुसी को ही हो सकता है उसकी वाशा देखिए कि चाहत का तेड़ी हरगरी अंदाजा रखूंगा अभी मैंने बढ़िया वाला दीश दूश किया है जाए नोग्त सम्लों साथ कि चाहत का तेरी हरगर तुस लोग ऐसे बैठें जैसे तुद को मुखने आजा मोरू ही अनातरी दूश कि चाहत का तेरी ता तेरी हरगरी अंदाजा रखूंगा इस दिल पक्ला हर वरी तरभा रखूंगा ये बहुत कई तेरी सब जीवाने में पानी चीड़क चीड़क के तुझे ताजा रखूंगा कि अच्छार कि अच्छार के तुझे आप तालीब जाएंगे अशे तालीब जाएंगे खड़े होगे और जाये आदमी प्याप होगा आदक अदक आदमी में प्रयाव को गया अब देखिए मदूद जी बैठे ही हमारे आदरनी असर्दे मदूद इनको मारूर हो जाए कि आई हो उड़ा पे में ये मन नीत की तरह आनंद लेना आप मैंने अभी अभी लिखिए बैठे लिगे भगल के बैठा था मैंने का इनको कि आई हो पुरहा पे में मन के नीत की तरह इस उम्मूर में लगती हो शीला जीत की तो आई हो पुरहा आप जो पुर्दिया जो लोग समझ जाए उनके हाँ देखे आदेखे कि आई हो पुरहा पे में मन के मीत की तरह इस उम्मूर में लगती हो शीला जीत की तरह मैं करूँ मेरी जान कोई बाबा नहीं हूँ समाँआ कि मैं करी हूँ मेरी जान तोई बाबा नहीं हूँ पर चार तंदा मैं हनी प्रीट चार नांदियां और सुनाता हूँ हमारे यहां योगी जी की सरकार जबाई तो रोने वो एंटी रोगी वो इसको चाहिए पता ही होगा उससे भी मैंने हास निकाना मैंने उसे फूशा जिस आपने है कि आपने यह उसी रो में है तो उनका जबाब रहा है कि बादाजा कर लिया है वो तया है यह तो जमत्रसा माम ठाला है लगाना कर रहा है कि यह यह जबाब हो कि महभूम की गनियों से गुझर ले बदूदूर venom मैं भूब की गलियों से गुजरने नहीं दूगा चाहट के समंदर में उतरने नहीं दूगा एक जोगी जी ने बाखिये कही जो मैंने ना किया तुम्हें करने नहीं दूँगा जो मैंने ना किया तुम्हें रखता बेठें और सारे दॉप्तर या हो दूप्तर को प्रेम हो जाए जो बादा जो कर लिया है वो तुझ से निभाओंगा तु है करीब दिल के नहीं भूल पाओंगा इत्ड़ निकास बात ये कही शादी के बाद भी तुझे सिस्टर भुला अठाल लग रहा है कि इतने लोगों को अच्छा लग रहा है इसा विल्योप लेकिन अब इन अच्छा आपके लिए और सबसे अच्छा है आप आर सीडी में उखला हूँ है कामर्सियर प्रेश है बार कुछ सीडी और किताबे हैं हमारी और मैं तो खहरे जैसा पताया दंडाल दी रहे गरीब अनास दच्छों का तुस्काम करता हूँ तस चलाता हूँ पैसे मेरे खबनी जाता हूँ यह जो है उसी तुस्काम करता हूँ और बड़ी सचाई से करता हूँ तो आप ने उस चैरिटी में कुछ लोगारं दिया और अपने लिए लीजिए जोस्तों के लिए लीए सब कुछ आपके लिए हसी बड़ी मुश्य स्याती है दिल में अफाबों के ताजिये सजा के रखे हैं दिल आपकी थाके बचाके रखे हैं जी में आता है कि पूछू हसाने वालों से यह अपने आशू कहां पर सब्सक्राइब मशीने के खशाकी ऐसा बस द्रश्ची होनी चाहिए आप कि हसी कहां से मिल रही है तो एक हमारे बित्र विदेश गए अमेरिका आगे मशीन खरीद के लाएं जूट बोट उपने पर खपड़ मांती थी मशीने आगे ही तर्ट नाम करें कि पहले दिन ही बच्चे ने का पापा आप उने समझाया की बेटा भूज नहीं बोलते जब मैं तुम्हारी उमर का था तो गभी जूट नहीं बोलता था है कि इसमें उस बाद की उठीया गुलाया था इतनी ज़र में मां बोल पड़ी को ने आप पड़ी गया है बेटा किसका है हर जगे हसी है मुझे यह लुकाप रखे और फिके इसे भी हसी दिखती है इसमें भी है सब्सक्राइब हुआ है एक हिंदुस्तानी आदमी एक चाइनी लाजमी एक अमेरिकन आदमी बैक कोफी पी रहे रेस्टोरेंट तो अमेरिकन ने कोफी पी केसी दाना प्रश चाइनीज ने कोफी पी के उटा तक प्रश दिया तो इंदुस्तानी में सोचे आप तुमने त्रेदा क्यों रचा में कि ने तूम बघा भूद जार तूमने सीधा अधिक और तूमने उटा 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 लुकिन अगर आदमी फंस जाए तो समझो हिंदुस्तानी यही ने लागना ही लागना लुप कर विसमी से खाव मुझे आपको प्राइब अगर अगर आपको घर हो इंदुस्तानी उने बता बता कुरें तो ने पिरा कि रखा हिंदुस्तानी ने जवाब दिया वहिया जिनके हाथ हो तारी बजा जो नहीं हो तो जो कि शब्द है कि यही शब्द है जो आप तक जाते हैं और आपके भीतर से हसी निगाए हमको यक्तिंग नहीं करते हैं हम कोई अपकी गुलूदी नहीं करते हैं ऐसा कुछ बोलते हैं कि वहां बैठे आख्री आदमी के पास हसी आती है यह शब्द कीता कर यह हिंदी कीता कर यह कविता कीता कर देख का लिए अच्छी वाज़ी अच्छी वाज़ी ने बहुत बढ़ियां सुनाया मगुद जी की मा कविता और स्रेश कविता है गजेंदी की देशबक्ति की कविता है कविता बड़ी चीज है लोग उससे कहते हैं इस तो आगे बड़े आईस्टार बोटनों के सम्मेलन मैं समझता हूं कि इसके आगे कुछ नहीं है जो अंतरगाश्टी हंदी सम्मेलन गुआ है इतनी की चारेयर सुखे अक्से लोगों जैसे लोग एक साथ करी जोटे नहीं बरी आसानी से शादीयों में एकने सजे लोग नहीं में पिल्कुल यह समझी जिए फोरा सा उम्मर का ऐसा नहीं और ना भूले यहीं लगते हैं कि इसी की बाराथ में लेकिन संच में पूजा का काम है मैं मदूद्धी हमारे अत्यक्स हैं मैं दस पंकियां पहले मुझे ध्यान आगी मैं कविता की पैर्वी करता हूँ जो लोग कविता के समझदार लोग हैं और मैं दो वहीं ने भी आया था किसले हैं हिंदी सक्किये कारिकमों में अंतर आश्टी इस हैरों में संजीव अत्रवाल जी बैठे हैं हमारे धरमपाल जी सबस्तिर बाहदुर जी सब लोग यह बैठे जिनके घरों का मैंने नमक खाया है जिनके घरों से मुझे इसनेह मिला है संजीटा जी बहत लोग है अहृस्तन से बहुत दो रहे हैं मैं इस मौके पर शिद्ध क surface कि आजिए ध्यूस करता हूँ उनके इंग कंगा से बाहर है ऑंके उनका नॄ तरह सुनेह मिला मिला करता है वह बहुत प्यार से उन्हों ने हमें रखा और प्यार से अभरा ख्यानत हमें बहुत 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 क्या है और कविता कि इसने बोरी को शब्दबान से मारा था कभी कुई कहले कि दमता नियों को मैं वकाता हूं वह रखिया है औम लकुट कि आफुरा चिसले दो बा सॉने दिनकारजी में अधरन अर। शाहर कुने। क्ला बकुल मिता के सबुर। त्यात पदूलने पे कविता है इसको पर पाल ना स से भले शूले थे कविता मंद्य वे जाकर घाओ तो भजन बन जाती ज़ान इसकों करदा जाती है वे अगर वह में सृही ऑना की अगर किए समैंच होनि रराओं-ख्याय गार्फ शौह्या गल्णते। प्लमान भरत में है आपका ध्यान शायद न दाया मैं पताऊ मैं पूछो कविता कि उरान। यह स्वाभिमान पड़ती है करिता ही है को सवह अरफ का राश्यवान परताहust रश्जिताइब घंडर्मन अभिनायग जहेग जिसकी धूर्णी वजबी सुभू हो जाती है टो बुषो कविता के उवायं यो सवाय हैंれ एक भंदमांक है हैं यह दिए कभीरा सुला के वंसा जिनका बंदन करिए और दोलों हांग था करके जिंदी का चर्दन हो और अंग में आपके मस्तर पर जागों का चर्दन करने लिए एक दीत परता हूं इस दौर में और उसके बाद नंग देंजी को सुने के चुद्ध स्वासिता गीतने तन इसनाता हूं में आप को इसमें ठाके मिलेंगे और खूप सारी हसी मिलेगी आप मेरे साथ रहे हलाकि लाको लोगों के सामने कविता पढ़ने का आदि हम इतने कम لوगों जुझे बहुत कम मिलते हैं तहम इता हैं यह कि अप के यह जो तो आप मेरी तो सुल हो में तो इह जहने वाला था अगर आप गोंदों के तुम नहीं क्या भूल नहीं हूं मुझे सबता रहा हूं आपको बैरी चीज तो ऐसा लग रहा किसे पूरा हिंदुस्तान यहां बैठाया अलगलग कांथ के लोग है अलगलग आशाजात के लोग है अलगलग लोग है एक लगू भारत हमारे से ले लाग इतने सारे लोग होते हैं कि बहारत में बढ़े कभी सम् सब्सक्राइब अधस्याज लाग लिए असको का उसने पर रहे हैं लेकिन जब यहां सब्लों बहुत प्यार में और टाव दे रहा है हम ऐसा लग जैसे हमें पाणों के साफमें कर्द आपा इससे नगा चंछा वीपित है आसने कभी नहीं है मैं शुरूब घृत हूँ कि देखो कुरसी की पर लिहारी यो जमाना बदला जाए ये घारावाई जीट है रोज इसमें संदूतों रहे हैं और समोते हैं जब पर सारे भी बजाएंगे तो यही लाइन जोआता है देखो कुरसी की पर लिहारी यो जमाना आप गलत है ता कुरसी की पर लिहारी यो जमाना बदला जाए तरवी कत्याथ यह बहुत है धर्ना देखे देखो सीम्वंवंग्यम ना जिनी धर्ना देखे देखे को सीम्वंग्यम ना अन्ना राले गर्मे बैटे तूस रहे हैं गणना सारे चेरे हुए मदारी ओ जब आना बढ़ा जाए देखो गुर्जी की पहे बिहार में तोड आदू जी का निकल गया दीवाला नितीस बाबू बढ़ गए हैं बीजेटी के नगलाला कि वड़ बढ़ं लेट भी जेटी के नगलाला रोए भी साधी पहतारी ओ जो गुर्जी की पलीहारी ओ जाना है याद देखो तो सेखी बलिहारी योज़ा जो नरताली नहीं पीटते उनको पीटे नारी जो जाना ताली पीटते उनको पीटे नारी जो जाना ताली पीटेगा हम हो गेगा भारी पीटते उनको तो सेखी बलिहारी योज़ा जाये सब कभियों की इच्छा सोता ताली फूब बजाएं और निपापा जी ए भिनासयो जब किसकता जाएं कि अब को उठे मेरे बीच में तो यह पंत्रियां सुनकर जाने की हिम्मत कर सके तो उसकी ना कि मेरी करिता तुले बिना जो बीच में उठतर जाएं मेरी करिता तुले बिना जो जीच में उठतर जाएं राम करे वो अपने घर में बुचा पोसी पाएं कि अब करे वो अपने घर में बुचा पोसी पाएं भूमे उनकी लुटिया तारियो जावाना जे को तुलसी की बलिहारियो जावाना बदना जाएं कहता जिसके होकर राहु लगादी पुरे अकेले और दिग्वी जय अंकतिक में आसा रांके चेले तभी मुआपे में बीमारी यो जाभादा बदना जाएं बेदो बिसे की बलियारी बापु आसा राम सोचते राधे मां आजाएं बापु आसा राम छोड़ सोचते राधे मां आजाएं बापा राम रही मजेब में हनी हनी चिलाएं ते राधे किलाब आद्हारी हो सभाना बदना जाएं ते बदना जाएं ते बापु आद्हारी हो सभाना बदना जाएं तो मेरे दूस्ट किसंद के विष्क्रों के मुझे भी बताने को पूस्ट है, तो मैंने का मुझे दुगाव कोडी मिला है। लेकिन में पूस्ट जवाब दिये, तो मुझे जवाब अगा जमर्कन चाहता हूँ। सबका अभी भी मुझे मजा निया, आएगा तो मैं सबको बिल्कु उगल मुझा आपने बंदे आप दिस्चिंत रहे। टाइनी ख़गाव कम है, चोंकि लोपियं गंदे में तोगर अगला कुलता हूँ। मैंने जो तरीका निकालो, एकलेख़ बोला कि तुम भी पुरस्कार लौतादो। मैं बोला की जो टोटे हैं समुझो बोल दिवादो खाली है फुरी अलमारी तिर्फो दिन से की बनिहारी ओ जबाना बदला जाए कर्वी कषिया धरी हमारी ओ जबाना बदला जाए जब जब मैं सुरे सुवेजी को देशता हूँ ये पक्ति मुझे आ रहा थी कि मोदी और प्रम्प का दुनिया में फैला हंगामा मोदी और प्रम्प का फैला दिन्या में हंगामा लेकिन आज हमारे सबने बैते हैं ओबामा लेकिन आज हमारे सबने बैते हैं ओबामा ही लिकी एकरता से जाए मोदी और प्रम्प के बन्दी की बड़ी हिम्मत का दाना चाहता हूँ कि मोदी जी फिर्णोट के बंदी से हिम्मत दितला दो कासमेल से धारा 370 ही हतला दो कि मोदी जी फिर्णोट के बंदी से हिम्मत दितला जो कासमेल से धारा 370 ही हत वादो पर दाओ किसमत पर आजिको सम्मत कि मोदी जी फिर्णोट और दूसरा तरीका भी आपको अच्छा लाएगा कि पाकिस्तान में हिंदुस्तान की जिन्दाबाद करा दो मोदी रहूल की शाथी इस्लाम भाद करा दो पाकिस्तान में हिंदुस्तान की जिन्दाबाद करा दो पाकिस्तान में हिंदुस्तान की जिन्दाबाद करा दो मोदी रहूल की शाथी इसलाम भाद करा दो पाकिस्तान की जिन्दाबाद करा दो पाकिस्तान की जिन्दाबाद करा देखा देखा देख लिया अमुरी का पुरे अमेरिका ने गया हूं टैलस जब जब आता हूं मुझे मेरे पाकिस्तान की जिन्दाबाद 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 क आप तो आपके असली हाथ तो छोड़ो प्राष्टिक वाले हाथ ही थाथ लेकिन सच में बड़ा अगदूत और धौदिस मरणी है कारकम किया है आपने और जो दूसरे दौर में बचते हैं वही असली लोग हो है क्या हुआ प्राष्टिक जो ख़़ा हसने ख़़ा तमाशा देखने रवस्ता देखने या खाने पीने वाले हैं वो सब निकल गए अब लोग बचे हैं वो सब अच्छे लोग है वीने जी और हमारे रमता जी सब लोग बड़े ये पुरी की पूरी युस्टन की पीम बैठी ह चार जी बागो शपने जी संगेता जी अर्म जी अमारे राक्षाथ सब लोग पुरी पेचाने पेचाने लोग अधा है तब ही मैं सोच गना था कि सीजिया इतनी कम क्यों पर रहें लेकिन ये सब लोग है जिनका इसमे बचे बिला है शब्दों से ही आज से निकालना होता ह है हसी आए लेकिन बहुत धीर बंधीर शायरी कर दी सज्दा जी ने भी और लगवत चानिस मिजट पढ़ने के बाद उससे कहा कि पांच मिनट में खतब करो फ्लाइट पटड़नी है तो मैं पांच तो ने मैं तो सबेरे पांच वज़े तक पटने के लिए तो कल भी जाती यूदु पर चुछिश करता हूँ कविता के धेर सारे घंग मेरे पास भी पहुत सारे कलर्स मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि मैं कि वह हसा हूं जाब फानुप हां तो सब्सक्र वक्रिक शुनना चाहते हैं जैसा आपका मन हो मैं सक्थी मान भरने की कोशिश करता हूँ सब की मान भरने की कोशिस करता हूं हम हस्ते हस्ते बिदा देगे कि फिलाल मैं शायरी जहां से खतम की हमारे पंकेश भाई ने मैं शुरू करता हूं शायरी में वावा करनी मोथी वावा क्या कह ठिया है मने कुछ नहीं कहा हुए सेकिन वावा के जलूरी है वावा तो जैसे हमन करते हैं तो बात में स्वाव बोल जाए मन तो खुर यह पड़ को याद होते है अल्डी जी ने का है स्वाव तो वावा स्वाव कि हमारे हाथ में जो फूल है पथर न हो जाए अहाँ बावा लगे की पूंच रहाए और जो लोग चले गए अब इंकी बावा तालियों की जिम्मधारी भी आपके ही करने है कि हमारे हाथ में जो फूल है पथर न हो जाए मुहले की किसी बेवा का दामन पर न हो जाए दरख्तों को अगर काटो इजाज़त लो परिल्णों से कि अपना घर बनाने में कोई बेघर न हो जाए एक शेर पहुचाता हूँ एक कताब कर और आपके पिता की यादों तक आपको ले चलता हूँ कि समंदर मा की ममता की भी गहराई न छूपाया क्या बात है वाव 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 इदी मेरा रंग है जिसका मौका का मिलता है बदमान हो थोड़ा ठसाने के लिए कि समंदर मा की ममता की भी गहराई न छूपाया हजारों छंद लिख पुलसी की गहराई न छूपाया मुझे बच्पन में बापा ने छुआ ही ती जो काधों से जहाजों से ध्यूर करने वो हुँचाई आपादे जहाजों से ध्यूर करने वो हुँचाई न मैं ऐसा ही लगता है कि जिन कंदों पर हमने वैच कर बच्पन बुदा रहा है वो कंदे उस जहाजों से उस आस्मान की उचाई से कही बड़े उचे कि जहाजों से ध्यूर करने वो हुँचाई न छूपाया इश्व कहा है अल्ला कहा है रगवान कहा है सब धर्म अपनी अपनी याच्छा करते हैं इस फकीर इस करमकार की लिए पता आपकर पहुचाता है कि जिसे पावो में पाना हो वो सो जाने से मिलता है मेरा चेहरा शहर के एक दीवाने से मिलता है वो उसको गूलते फिरते है नंदिर और मस्जिद में वो कोजे से नहीं मिलता है ठोजाने से मिलता है कविता समा सुधार का भी कामी गरती है इस तरह की भी बहुत सारी परुदिया बैने कही है एक वानीजी के तौर पे चार पंदिया कहता हूँ कि निवेदन है किसी इनसान का तल्यान कर देना निवेदन है किसी इनसान का तल्यान कर देना है जिसकी जिन्दगी अभिशाथ वो बरदान कर देना अगर हस्रत है अपने बाल भी संसार को देखो तो सांसे बंदो हो जाने पे आँखे दान कर देना और चाह पंदिया कहता हूँ गंता जी में भून अत्या पे बहुत अच्छी करता लिखिए मैं एक पंदी में तमाम सरकारे जो कहती है करनिया धनियो जिना बेटी बचाओ बेटी बढ़ाओ कि वो अपने कैमरे से जिंदगी के सीन लेता है वो अपने चाहने बारों के दुख़़े बीन लेता है कभी भूले से बेडी गर भूले तुमार मत देना वो बेटी मारने वारों से बेटा चीं है और यह जो हमारा सणुम हैं ये जो मिलन है उसके नाम कहता हूँ कहीं आख कि तुम्हारे संग पल बीते वो जिंदा बाद हो जाएं क्या बात है वह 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 क्या बात है कि हमारी आख में जो पाब है आबाद हो जाएं शैर से शैरी कैसे निकलती है वो बताता हूं कि हमारी आख में जो पाब है आबाद हो जाएं जो पल बीते तुम्हारे संग जिन्दाबाद हो जाएं अगर इतुबाद तुम मुझसे महवत से दे मिलो तो हम दोनों बने संग मिलाबाद हो जाएं तो हम दोनों बने संग मिलाबाद सहर से विशायरी निकलती है बहुत सारे र्ग है कविता कि एक र्गॉंग मैंने ये भी कहा जब मैंने वो फच्चों की संसा शुनु की वो भी एक संबेद्धना का र्ग 叫ई एक क्विक्ड़ा सुनाता साथ कई बार मंदिर जाने के राह में बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो पीछे छूट जाते हैं जो मंदिर जाने से ज्यादा जरूरी होते हैं उन कामों की याद में एक दो बंदा पूदा है कि अलग देवर करता है इश्वर हमसे का कहना चाहता है कि कहा है मुझे सही इश्वर ने प्रिकार करना तो पूरे मंद से मर्दी हुई संवेदनाओं को जीवित रखने का काम पर भी होता है मुल्ना ने गीता पर नि तो सबको सज्मा हो गया हम गए मस्जिद तो हम पर भी मुगदमा हो गया नफटों के दौव में चौपाय भी बाठे गए गाई हिंदू हो गई बत्रा मुझे और उनको पता ही नहीं क्यों क्या होगी तो यह जो नफटों का दौर है जो सम्वेदन हिंदा का दौर है कि एक्सिडेंट होता है सबक पर हम लोग आते हैं उसका मुबाई उठा के भाग जाते हैं परस निकाल के भाग जाते हैं सम्वेदनाओं को जीवित करने का नाम बचाय रखने का नाम परिता है कि कहा है मुझे सभी इश्वर में कि सब को जाके बतलाना मैं मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर में नहीं आना मैं मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर में नहीं आना तुम्हारे घर के पीछे ही मलिंसी एक बस्ती है जहां पर जिंदगी महगी है लेकिन मौत सस्ती है तुम्हारे घर के पीछे ही मलिंसी एक बस्ती है जहां पर जिंदगी महगी है लेकिन मौत सस्ती है वहीं पर एक बेवादाने दाने को तरस्ती है जो भूखी रात को सोए तो इंसानों प्यहस्ती है उसी के पास बैठा हो जो पुर्सक हो तो आजाना अगर मुझसे मुहबत है गले उसको लगा जाना कि जो परसाद आए हो उसे आकर खिला जाना मैं मंदिर में नहीं हो आज मंदिर में मंदिर में मंदिर में नहीं हो आज मंदिर में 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 का होटल है कई बच्चे शहीदों के वहां का प्लेट धोते हैं उन्हीं के साथ बैठा हूँ जो खुर्सक हो तो आ जाना अगर मुझसे मुहबत है गले उनको लगा जाना किताबें देखें उंगली ठांके इस तूर ले जाना मैं मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर को मंदिर मंदिर में नहीं हूँ बड़ी लंबी कविता के कुछ अर्स्त है जो बहुत सारी चीजे हमसे बाते करना चाहती है और आप उनको सुन नहीं बात तो यह संवेद रहें जीजित बची रहें इसको कोशिश भी कविता को करनी है हमें भी करनी है लेकिन मैं थोड़ा सा परताम करते हूं कि मैं असाने बाला करती हूं तो चार कंथिया मैं दूसरे जंप आता हूं बहुत नहीं में किसी के हूरे और हमगूर होते हैं कि मुकद्दले किसी के हूरे और अंगूर होते हैं हमारे फाब रोटी के भी चकना चूर होते हैं कि मेरी चाहत की लाइन पर ये सेटिंग कौन करता है कि मयरी चाहत की लाइन पर ये सेटिंग कौन करता है तो आधी रात को तुम से शेटिंग कौन करता है करता है कि अपने बाबु मैंने को इतनी शांदार जैके कुद नहीं केवन पहनते हमें भी पहनते सच में बता रहा हूं बार बार सुप्रिजी लाते हैं एक दो बढ़िया सुदर सी जैके कम्नियों को देखे जाएं सकता गजेंजी ने जो पहन रख्यों मैं तो आज मुझे भी दी उन्होंने लेकिन मैंने का थी कि वापस न मागने बीचुने तो मैं अपना कोट पहन के आया चाहत दूतियां और सुनाता हो दूतियां मोधी जी ने नोट बंदी की उस नोट बंदी से भी हास मैंने लाजी हर रखना से आसी हर जग्या से निकाल सक मर्दों के लिए मोधी जी की निकाल रहो मीखा तो बहुत हो चुका नम्खी निकाल रहो अच्छा किया जो नोट बदल डाले आपने बीबी को बदलने की जिस नोट बदलने की जिस जब मोधी जी की सरकार करें तो मैंने एक हासी ही की जिए जैसे गरिमा मान रख्तितों से जो अंतरास्टी इसकर पर इतने लोग कोई हैं उनसे हसी निकालना बड़ा अथनकार है बाद इतने हैं कि वो नराज हो सकते हैं दुबेजी ने ऐसी कविता सुनाई उससे भी हासी जब दुबेजी के सुनाया कि उमर्जी का सेरावर थोड़ी देर के लिए बाबा राम देउजी से योग सिखने गई और सुवामी राम देउजी की एक आँख खुल नहीं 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 तो मैंने दुबेजी को आगाज किया मैंने का ये बात अगर उसके पके बक्तों ने पूली कि इसे की बहुत है ये एक छोटा सा दीर बोदी जी पर और फिर ब्लोज करता हूं कि कौन रिसका तो हो गया बनता था रसी आँ कि बढ़े नहीं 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 कि कितने लाजी निके लखे हैं विगाओ कि लिगल टाने के बाद रावु शनी ने रावु गानी को पक्त लिपा रेंट रिपेस तुझे लिए वोले इतना नुप्सान तो अम नी किसी कर नहीं लगता कि कान्गरेस का तो हो गया बनता था रसी आ प्रेको अमोधी ने बनानी सरे था रर्रसी आ बनता था रर्र सी आ कान्गरेस के लगो वे खाली ने जहे घ Cathedral?" अन्ट अटाली बजागो फिल बैट सरे पाम रे सके गोगो, गोगो याओ फोगो, राहुल बाबा जीनन खाओ बैठके देखो खोगो कलमा नी तैनाजा, बढ़ गया सब का बाजा, विदम बरम से कहे सो मिया धुंगी डंस भिताजा विदम बरम से कहे सो मिया धुंगी डंस भिताजा, तुमें सिर्फो गया मौनी सर्दार रसिया देखो मोदी में पजानी सर्दार रसिया, जोलतार रसिया सोच रहे हैं अन्ना, जूप के हो गए कन्ना, मुझको जरने पर बैठा कर, सीयम न गया गंदा सिर्फी सुम्रती रानी, रोई सोन्या गानी, ऐसी चार चली की सारे हो गया पानी पानी, जोसी घरवानी को देख दिया हरी द्वार रसिया, देखो मोदी में पजानी सर्दार रसिया कौन रे सिकातो हो गया बनता भार रसिया, देखो मोदी में पजानी सर्दार रसिया, जोरुदार रसिया जे गुजराती पाया, ऐसा दाओं चलाया, जा पानी को पीता देकर बुलेट में रिले आया घबराए ओबामा, बन ना जाए सुगामा, ऐसा ना हो पैंक दार्गे पहना दे पाजाए दुपया डॉलर पर हो जाए ना समा रसिया, देखो मोदी में बना जी सर्दार रसिया, जोरुदार रसिया खरी चीन की ख़़िया, गूबन पैर रिखिया आकमन कर नहीं सोच रहा था वक्त लाओं में तो इसलिए अमला नहीं किया कि असर ना हो कि इंदर ममला करें और अमिर साजा के हारी सर्दारी पलट जा कि खरी चीन की ख़़िया, भी आज अगर धुबन तुरुआया तो बहुत लोगों ने अभी शाब को चित्री लिखी कि भाई शादी वाला भी तुरुआते हो क्या कि खरी चीन की ख़़िया, दूबन जाए लुपिया, जो तो समय चंगू मंलू होती है छे ख़़िया, जो तो समय चंगू मंलू होती है छे ख़़िया, मिया पिलावन दखलू कि मिया पिलावन दखलू, हमें के समझो उद्लू, पासमीर की जगैं मिलेगा बाबाजी का चिलू, पासमीर की जगैं मिलेगा बाबाजी का चिलू, शे रोटे राने है भौँ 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 बेकार रसिया, पे रोटी में बढानी सरकर रसिया, जो तार रसिया, अमरीपा था पीजा, नहीं दिया था पीजा, अब कहता है जी जा जी या कर खा जाओ पीजा, राम देव की माया, ऐसा पेख गुभाया, पेख गुभाया, पेख गुमा कर तौंगरेश का तोकर दिया सपाया, ये स्वा देशी का प्रचार रसिया, और बेच रहे बन्यन अच्छार रसिया, देखो वोदी ने बना ली सरिपार रसिया, अदिमत बरताओं। गायत क्रियर गःया, पेहती गंगा मईया, अब तो जागो भारत माता करती गःयादया को गए गाल गुलाबी मिल गई देश की चाभी जंता कहती मोधी भईया घर ले आओ खाभी एक चोटा मोधी कर दो गईया रसिया और ना लालूजी से ले लो गईया रसिया देखो मोधी ने बनाई सेरिकार जसिया जोरिकार जसिया कॉंगरेर सिपाक्तों हो गया रसिया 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 हो गया मैं आपके ही छेलाई ही से गईया अभी अभी मैंने मन चुके नई कगिता का इस मुख़ा लिखा है नई कगिता का इस मुख़ा सुनाता हो जो मैंने मन चुके लिखा कि ओ नीली छत्री वाले कि ओ नीली छत्री वाले इस दुनिया के रखवाले करना है इतना कर दे खुशियों से छोडी भर दे दुनिया में सम्मान रहे जनगरमन का दान रहे ओ जोंपर मुस्कान रहे और दिन में हिंदुस्तन रहे कि सर्दार जी ने आपको ऐसा कौन सा करशन दिखरा देश ने भी पीछा छुडा लिया आपको पीछे लगशे लगशे कितने लोग मुझे सुनना चाहते हैं एक बार दोनों हाथ उठा कर मुझे बताएं अब इन्हें तालियों में तब्दिल करें कवी सम्मिलन कैसे सुना जाना चाहिए यह अब तक मुझे लगा नहीं मंच की भी सहभागिता चाहता हूँ जैन जी बहुत कविता प्रेमी हैं और बहुत मन से बैठे हैं इस नौजवान की तरफ केवल परदेश नहीं बल्कि पूरा देश देखता है इंदुस्तान को ऐसे साथ के लिए सबसे पहले पढ़ता हूँ और दीरे दीरे में हास्टे का कविन हूँ तो मैं बहुत सारे रंग कविता के आपके बीच लेगा कवियों के पास कोई हर्मोनियम तबला नहीं होता है शब्द होते हैं वो शब्द अगर आप तक पहुंच जाएं तो आप एसास बाबू जी हमारे बैठे हैं इश्वरी ने शतायू करे दिलगायू करे क्योंकि हर पंती पर वो खड़े होकर दात दे रहे हैं बहुत शुक्त शांदार मन से आप सुन रहे हैं ये जिन्दा दिली इनके लिए मैं कहता हूँ कि किसी गीता से ना कुरां स्याता होती है ना ब चौधरी साहब को याद में रखिएगा ध्यान में और मेरी पंक्तियां सुन ताल से भी सुन सकते हैं तनाओ में बैठने की बिल्कुल जरूरत नहीं है चुनाओ के परिणाम आ चुके हैं जो ओना था हो चुका जिनको रोना था वो रो रहे हैं बाकी लोग सपत लेने में कि चौधरी साहब को देखा तो भारती ये परिधान मिला ये जो पुर्ता धोती टोपी ये परिधान आजकल नहीं दिखाई देता महानगरों में तो विल्कुल बेता हैं सबकी ताल हो ऐसा सुनें आप अगर जिंदाबाद से ज्यादा है आप ताली बजाएंगे तो हमें लगेगा कि ये जिन्दी की जिंदाबादी हो रही है कि चौधरी साहब को देखा तो भारती ये परिधान मिला उनके राज में सता किसानों को सचा समान मिला उनके राज में अगर लगेगी कभी सच कह रहा है तो फिर मोबाइल थोड़ी देर छोड़ते हैं इसे भी भी कि उनके राज में सदा किसानों को सचा समान मिला दो ती कुरता तो फी जैसा सादा वेश नहीं मिलता उनके अंतर मन में हर दम हिंदी हिंदुस्तान मिला नहीं पिडी को उन जैसी सादगी उन जैसी इमानदारी और उन जैसा किसान का और एक आम आदमी के प्रेम का जो भाव है को सीखने की जरूरत है आज चोधरी साथ एक पाट साला की तरह इस विद्याले का कारकम है तो हमें उनके जीवन से बहुत कुछ सीखने की जरूरत है और यहां जो वातावरण है वो पूरा गपूरा उनके रंग में रंगा हुआ है किसान लोग यहां बैठें आशिम भाई ने भी बहुत पाट किसानों पर चार पंगतियां कहता हूँ जो बिल्कुल ताजा मैं बैठकर मुबाईल पर लिख रहा है सुनना परताब भाई कि किसान वक्त की रफटार बदल सकता है किसान वक्त की रफटार बदल सकता है आए अपनी पे जीतहार बदल सकता है किसान अपनी ताकत जिस दिन समझ जाएगा दो पंगतियां आँगे वाली समालना कि किसान वक्त की रफटार बदल सकता है आए अप पे जीतहार बदल सकता है खुदकुशी करते समय आख से जो टपका हो वो एक आशू भी सरकार बदल सकता है तो किसानों के आशूओं को आसानी से नहीं लेना चाहिए सरकारों को समझना चाहिए कि जिस देश के किसान की आखों में असू होंगे वो देश कमी खुशाल नहीं रही है लाजेस्थान बदल गया बावुजी बिलकुर नहीं हिंदुस्तान भी बदलेगा इस्चिंत रहूं सब बदलेगा मैं तो बनारस गया कहां जगड़ा हो जाए कहां बवाल कुछ पता नहीं तो पंडित आपस में लड़ रहे हैं मैंने एक से पूछा भई पंडित हो कि आपस में क्यों लड़ रहे हो तो दूसरे ने बताया कि जब इसे पता था कि मैं लेसन और क्याग नहीं खाता हूं तो मेरे चिकन में डालने की दो आनंद में आप बैठना, मैं थोड़ी देर हसाता हूं आपको पताब भाई बहुत बज़ेदार आदमी है, हसी के जादूगर आदमी है, लेकिन मैं थोड़ी देर इस विस्तता में जैन जी के चेरों पे भी मुस्कान लाना चाहता हूं, देखना चाहता हूं जैन भाई, हसना बहुत जरूरी है, ये नई उमर के बच्चे बैठे, चोटे-चोटे बच्चे, वो बहन की मिदाई हो रही तो छोटा वाला भाई दोड़ के माप के पास गया, बोला पापा पापा दीदी रो रही, जीजा जी नहीं रो रही, तो बाप ने समझाया कि बेटा दीदी तो केव मुझा है, जीजा जी को तो जिदगी भर रो रोहीं, जीजा जीको तो रो रोहीं नहीं है, नौरात का व्रत्छ और च्षर आदूमिं अपने जुगार में लगाई उसांप, बताया गया है तो उत्तरपुदेश का दमी शुबह उत्ता है, तो सबसे पहले देखता है जी न मित्र रह मिस्रा जी उन्होंने दो महीने पहले जेंदाई ट्रेन का कन्फर्म टिकट लिया अजमगर से इल्हाबाद वो आजमगर का युद्या हो गया इल्हाबाद का प्रियाग हो गया विस्रा जी बिनठ फुट हो गया नौराप्त का व्रत छोड़ के रमजान हो गए पुश्बू लगा के इत्र की दूकान हो गए इसलाम में है चार बीजियों की इजाज़त ये सुन्ते ही पड़ी की मुसल्मान हो गए आर के संग कभी जीत भी मिल सकती है लगे रहो तो प्रभू की प्रीτι भी मिल सकती है कई बाबा तो इसलिए धुनी रमाए हैं कि इन्ही भगतों में हानी प्रीव भी मिल सकती है हर आदमी अपने जुगाए उत्तर प्रदेज में तो राजनीत से भी हसी लिकालता हूँ कैसे निकलती है मैं बताता हूं बस सब लोग ताल देना आनन से सुनना कोई तनाव नहीं जो कुर्सियां खाली रह गई हैं उनकी तारियों की जिम्मेदारी भी आपके पंदों के नहीं उमर की लड़कियां आजकेल किताबों में फोटो रखती हैं सलमान खान का विराट कोली का बाद में इनकी शादी किसी जेठागाल से हो जाती है उत्तर प्रदेश में आते योगी जी ने जो है वो एंटी रोमियो स्कॉट बनाया प्रेम पर प्रतिबंद प्रेम नहीं करने देंगे पता है ना आप सब को मैंने पूछा भी एंटी रोमियो क्यों बनाया जवाब सुनना और हंस्ते हंस्ते सुनना कोई तनाओ का मामला नहीं है योगी जी ने जौ बताया मुझे कि क्यों इंटि रोमियो लगाया प्रतिबंद इन भी तक तो सरकार ने ऐसे किया अगे के चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूगा जवाब सुनना एंटी रोम्यो क्यों लगा जाए। के समंदर में उतरने नहीं दूँगा के समंदर में उतरने नहीं दूँगा महें भूब की गलियों से बुजरने नहीं दूँगा इक रोमियों से योगी जी ने बात ये कही जो मैंने ना किया तुम्हें करने नहीं दूगा जो मैंने ना किया तुम्हें करने नहीं अगर ये तारियां आप दस गुना कर दो तो मैं आपका आनंद सो गुना कर सकता हूँ मैं दुबारा पढ़ता हूँ ताल के साथ चुना बाबुजी जंदा बात इश्वराब को 100 साल का उमर और आगे था खमाल की बात है ये जंदा दिली इस उमर में खमाल है दुबारा पढ़ता हूँ इसी मूट से सुनना कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूँगा वन टू त्री फो कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूँगा मैं भूबू की गलियों से गुजरने नहीं दूँगा लिक्रोमियों से योगी जी ने बात ये कही जो मैंने ना किया तुमें बरने नहीं दूँगा जो मैंने ना किया तुमें अभी जी इनों लोग हाथ बांगे बैठे हैं पीछे वो सुनने कि पसीने की करो पूजा गरीबी भाग जाएगी जरा सा मुस्करादो बदनसीबी भाग जाएगी हसते हुए लोग नहीं मिलते आजका कि पसीने की करो पूजा गरी भी भाग जाएगी जरा सा मुश्करादो वत्सी भी भाग जाएगी जो चेरे पर हसी होगी पडोसन गाल चुमेगी जो मूँ लटका के बैठोगे तो भी भी भाग जाएगी है दुखिया आदमी के-साथ कोई रहना नेर्य चाहता है दिल्ली में केजरिवाल जी की सरकार आई है आपको पता है दिल्ली पुलीज हमारे हवाले करदो 24 गंटे ठीक कर दूंगा मन गाद दिल्ली पुलीस भी आपके बारे में यही मांग कर रही है वर्ट नंपर डाइल करो पुलिस आती है बिल्कूर नहीं plays दिवारों को मना है यह बात पी दिवार पर लिक्के बतार है कि देश में रहना है अधार बनवाल केद्रिवाजी की सरकार बनी फिर चार परिपिया कि धरने पे बैट बैट के धन नंतरी हुए कि धरने पे बैट बैट के धन नंतरी हुए कि धरने पे बैट बैट के धन नंतरी हुए वो आम आदमी के हरदय तंतरी हुए हम चीख चीख करके संतरी न पन सके वो खास खास करके मुख्यमंतरी हुए ब्रस्टा चार खतम कर दो क्यों खतम कर दें बड़ी मुश्किल से तो पाल्ट बोस्के बड़ा किया है और आसानी से खतम भी नहीं हो सकता साब ने एक उधारन देता हूं कि वालासी के लिए आसानी से खतम नहीं हो सकता अदालत में तो वकील बहस कर रहे हैं अदालत में दो वकील बहस कर रहे हैं बोले जशाब कानून की किताब के पेज नंबर 15 के आधार पर मैं अपने मुखिल को बाइजद बरी करने की दर्खास देता हूं तो जब साम ने कहा कानून की किताब पेश की जा, किताब आई तो जब साम ने फुरन पेश नंबर 15 देखा देखा, इशारा था कि कानून की किताब के किसी धारा के आधार पर नहीं, पेश नंबर 15 के आधार, बाइजद बनी किया जाया, तो जब साम ने पेश नंबर 15 देख दो दो हजार के दस नोट रखे थे जब साफ को अच्छा लगे मुश्कराते हुए किताब दराज में रखी और कावकी साथ इसी तरह के दो सबूत और पेस्किये जाएं अनद लो कर दो के अपने करें कर दक का अगया कि अधायं कर あदा भागा कबी को अपने कहने का तरीकल बात सब हुए आप तक पहुंच जाये तो आप अनन्द लेना रास्तां नीकालो अनुन से बता रहा हूँ आपको मैं ट्रेनिंग दे रहा हूँ मैं इसके पहले वाली और जहन जी का आप बिल्कुल लिश्चिंत रहो जहन जी कहीं नहीं जाएंगे इतने बड़िया आदमी है इतने बड़िया कविता प्रेमी है कि सब कभियों को सुने बगएर वो कभी नहीं जाएंगे इतने बड़िया मैं फिल छोड़ के कौन जाएगा मैं असाने का काम करता हूँ क्योंकि मुल्ला के नापंडित के अर्मान में रहता हूँ साहिब मैं गरीबों के इमान में रहता हूँ पूछा जो मैंने रफ से अपना पता बता दे बोला कि मैं लोगों की मुश्कान दे वाह क्या पात है वो भगवान राम चंदर जी को हिच्कियां आ रही है तो सीता माता ने पूछा कि प्रभू आपको हिच्कियां क्यों आ रही है तो भगवान राम ने कहा कि सीता चुनाव आ रहे हैं हो सकता है बीजे पी दुबारा याद कर लिए हूँ बातों में ही बाते चुकती है धालियां मजा खेरो उलाश में बैठो आप तनाओ में लेए चार पंक्तियां और सुनना आप आनंद लेना आनंद लेना जद्दू बहुत मन से आप सुनने हैं मैं आपको बहुत बहुत प्राम करता ह किसी का जो खरा था कहीं खोटा तो नहीं है जिसको बड़ा समझे थे वो छोटा तो नहीं है जब भी कोई बुजर्ग भजन गाने लगता है लगता है कहीं ये भी जलोटा तो नहीं है लगता है कहीं ये भी जलोटा आनंद लेना लोग सबाद सुनावाने वाले इशारा सम जाए तो सबके हाथ उखे एक बार जो मैं कहना चाहता हूं पांच राज्यों के चुनाओ प्याम आए आप इशारा समझना कि ऐसा नहों की रंग में ये भंग जमा दे इस बार एलेक्सन में न चुना ही लगा दे लगता है नोट बंदी जी अस्ती को देखकर ये जेटली मोदी को केटली लाए ये जेटली मोदी कभी का अपना और एक बोर्ट तो बाजपागद है अगा बाज़ा जाला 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 भाई साहब की देखो बहुत बर्या संचालन किया आदनी अच्छा संचालन किया है अगली बार और भी बड़ा कभी सम्मेलन हो एक बार आप हाथ उठा के तालियां बजाएं ये भावना है लोगों में की आयोजन होने चाहिए और अच्छे होने चाहिए और जो कुछ भी मदद करनी है वो इस ट्रस्ट को करिए चौदरी साब की समर्तियों में जो भी काम किया जाए उनके लिए करिए हमारे उपर भी सब उनी किछाया है ये आपकी भावना है उसके लिए धन्यवादे लेकिन जो भी देना है वो हमारे भाई को दीदिए ताकि और अच्छे बड़े आयो जाए चुन्ना मोदी जी ने नोट बंदी की मैंने उससे भी हसी निकाल निकाली बुझे तो हर जगे हसी दिखती है बुरा मत पाणों असाना कोई बुरा काम मेंगा रास्ता निकालो तो निकलता है वो फिल्म आई एक पदमावती संजे लिला भंसाली की उस पर प्रतिबंद लग गया तो संजे लिला भंसाली ने रास्ता निकाला पदमावती का पदमावत कर दिया प्रतिबंद हट गया किया ना लेकिन ये खब वियार कहँई तो वियार के लोगों ने मुक्हमंत्री को चिच्च्चि लिखी की मानने है कि मुक्हमंत्री महॉदै नितीश कुमार जी है कि जब पत्मावत्ण कर के प्रतिबंद हट सकता है हम मात्रा यह करने कि मर्दों के लिए मोदी जीक थीम निकालो मीठा तो बहुत हो चुका नमकीन निकालो अच्छा किया जो नोट बदल डाले आपने बीबी को बदलने की बीशीम निकालो तो बदलने की इतर इतर करते हैं एक बार जाए एक बार पुझी मैं प्राम करता हूं कि आप धेंग से रखियो यही प्यार है यही आशिर्वाद इससे बड़ा कोई आशिर्वाद दूसरा हो बस यह आशिर्वाद यह सारे हाथ जो है वह जैन जी के साथ होने चाहिए नौजवान के साथ लोगे जब मेरी पहली बार शादी हुई टंशन में मत रहो देखो पहली बार शादी हुई मैं पहली बार संसुराल गया तो बहुत सुंदर साली को देखा बहुत सुंदर साली देखी तो सास से बहुत जगड़ा किया बहुत जगड़ा किया मैंने कहा जब आपके घर में रस्मला तो मेरे को नहीं बड़ा क्यों पक्राइब आनंद लें इतनी इतनी बेटियां बैठी है मैं इन सब का विनंदन करता हूं मेरे घर नंग्नी बेटी ने जनम लिया तो मैंने कहा कि मेहदी कुम-कुम रोली का तेवहार नहीं होता मैंने बहुत रंगों की कविताइं लिखी है एक रंग ये भी दिखाता हूं जो लोग शायरी सुनने वाले कविता सुनने वाले लोग हैं उन तक भी पहुँशता हूं कि मेहदी कुम-कुम रोली का तेवहार नहीं होता रक्षा बंधन के चंदन का प्यार नहीं होता उसका आंगन हरदम सुना सुना रहता है जिसके घर में बेटी का होता हूँ बेटी और बेटे में अंतर क्या होता है मैं एक पंगती का अंतर बताता हूँ कि इस धर्टी पर मात शक्ति का मान नहीं जा सकता है नर के मन से नारी का सम्मान नहीं जा सकता है बेटा घर में हो तो बेशक चूला ठंडा रह जाए बेटी घर हो तो भूखा महमान नहीं जाए हमने उन बेटियों को मारना जलाना शुरू कर दिया फिस के बस्टे ने फिस के पूछा कि मां हम लोग पानी में क्यों रहते हैं जमीन पर क्यों नहीं रहते हैं तो फिस ने का बेटा हम लोग फिस है ना इसलिए पानी में रहते हैं, जमीन पर तो सेलफिस रहें। कई बार मैं कविताओं को पूजा की तरह लेता हूँ पूजा जैसी एक कविता का एक है सुनाता हूँ पहले आपको मेरे ध्यान में आ गया मात्रिशक्ति को बैठे देखकर कि बेटियां भगवान का सबसे बड़ा बर्दान है बेटियां भगवान का सबसे बड़ा वर्दान है बेटियां घर की परानी घिर्कियों को खुलती है बेटियां घर में हो तो घर की दिवारे बोलती है बेटियों ने घर का हरतम ना मही रोसन किया है वक्त पर बनकर के मीरा जहर का क्याला पिया है हाथ में तर्वार लेकर लक्षमी बाई बनी है इंदीरा बनकर समूचे विशो के आंगे तनी है मदर टेरेशा बनी करुणा का साधर हो गई है जाके नासा में सितारे आस्पा में बो गई है अयस बन सौंदर इसे सारे जहां को जीतलाई साइना बन खेल के मैदान में भी खिलखिलाई सुनलता मंगेस कर सुर के समंदर डोलते हैं अरे मूर्ख हैं जो बेटियों को बेटों से कम तोलते हैं बाप की पगड़ी है माता रेश्मी परिधान है बेटियां भगवान का सबसे बड़ा बढ़ान। दुरा, बत्तिरस को प्रान देता एक मीरा का तबुरा, सरस्वती जी आज जग में ग्यान की देवी बनी है, लक्षमी जी सारी दुनिया के कुवेरों परतनी है और दुर्गा शक्ति का वर्दान बन्कर छा रही है, बेटियां ही हैं जो सारी सर्ष्टिफों महका रहे हैं बेटियां धर्ती का गौरों हैं गुरों की खान हैं बेटियां भगवान का सबसे बड़ा वर्दान हैं हम घर की महिलाओं का बेटियों का बच्चियों का सम्मान करें तब कहीं हमारे घरों में खुशाली आ लिया सरदार से पुछा क्या पढ़ना है तो इसने का ये भी बेकारी पढ़ना है ये तो चाहता ही नहीं कि मैं कुछ अच्छा करू सरदार का मामना बड़ा खतरना है हाँ गड़ी तो नहीं हमें वो हाथ दिखा रहा किसमें घड़ी लेगे कमाल का सरदार है मैं आपको बता है कमाल का सरदार ये प्रताब फोल्दार जहन भाई रात को बारा बज़े ये आदमी खिर्की पे खड़ा हो गया और खिर्की पे खड़े होके रात को बारा बज़े जो कविता लिखी उससे बढ़िया कविता नहीं हो सकती है आनंद की रात को बारा बजए क्या लिखा रात को बारा बजए खिर्की से सड़क पर देखा तो सड़क पर कोई नहीं था क्या बढ़िया कविता है अगली नाइन पर ठाके देना कमाल का दिखा दो तीन दो तीन बंद में आज से सुना दे असना चाहते है ज़्यादा ग्यान की दरवत तो नहीं है ने दुनिया में जो गटना हैं गटनाओं का एक चित्रहार दिखाता हूँ ठागों के लिए आपि आओ आओ के देखो कुरसी की बलिहारी ओ जमाना बदला जाए क्यों बाबुजी बजा रहे यही हमारे समर्शन में वाकिसाब की रोग में लग रहे हैं कि देखो कुरसी की बलिहारी को बॉठे कर ले हैं हैं इतनी दुखी कियो हैं मुहacı आपको पता हैं बड़ा होके फोटोग्राफर कौन मनता है वही जिसे बच्पन से ही दूसरों के घर में ताक जाकर भी आनंद मेरें चोटी-चोटी बाते हैं ने बुरा बत बांदा कि देखो कुरसी की सब लोग तालियां बजाएं थुड़ा मन से जल्जी से आपको हसाने के कि देखो कुरसी की बलिहारी ओजमाना बदला जाए कर दी खटिया करी हमारी ओजमाना बदला जाए धरना देते देते देखो सियम बन गया मुन्ना अन्नारा ले गणमें बेठे चूस रहे हैं गणना सारे चेले हुए मदारी ओ, जमाना बदला जाए देखो कुर्सी की बल्यारी ओ, जमाना बदला जाए इस चुनाव में भी जェ पिका निकल गया दीवाला ताजा ताजा कलीवाला है बाप उठ रही है बाप निकल रही है ज्यादा पाश हाथ मतला ना जल्वी सकते है कि इस चुनाव में भी जे पी का निकल गया दीवाला राहुल बाबा जूम के गाते उलाला उलाला पंजा पड़ गया कमल पे भारी ओ जमाना बदला जाए देखो गुरसी की बलियारी सुद्ध हास अब आत उठा के बजा रहे हैं इती देर से में सहरा था सुद्ध नहीं रहे हैं कि जो नर्ताली नहीं पीट थे उनको फीटे नारी जो ज़्यादा ताली पीटे गाम होंगे आप हारी पीटो सर्मा और तिवारी ओ जमाना बदला जाए देखो यह जो लोग उठके जा रहे हैं इनके लिए भी कुछ कहता है मैं चोड़ूंगा किसी को ने कि मेरी कविता सुने बिना जो भीच में उठकर जाएं आनंद लेना कि मेरी कविता सुने बिना जो भीच में उठकर जाएं राम करें वो अपने घर में गुसा प्रोसी पाएं कोई जाना चाह रहे है किराम करें वो अपने घर में गुसा प्रोसी पाएं ढूबे उनकी लुटिया थारी ओ जमाना बदला जाएं देको कुर्शी की बलियारी ओ जमाना बदला जाएं पैंतालिस के होकर रहू लगादी फिरे अकेले और धिवी जए अंकल निकले आसा राम चेले लगी बुड़ापे में बीमारी ओ जमाना बदला जाएं देको कुर्शी की बलियारी ओ जमाना बदला जाएं अच्छा लग रहा है तालिया बजा कर बताओ कि सच में अच्छा लग रहा है कि देको कुर्शी की बलियारी ओ जमाना बदला जाएं इस दुनिया में पैसे की माया है अलख निरंजन कि इस दुनिया में पैसे की माया है अलख निरंजन सादू संत भी बेच रहे हैं चवण प्रास ओ मंजन की बलियारी ओ जमाना बदला जाएं कर दी खटिया करी हमारी ओ जमाना बदला जाएं जनता पूछ रही मोदी जी पंदरा लाक न आएं कि जनता पूछ रही मोदी जी पंद्रा लाख ना आए पैसा ना देना था तो फिर खाते क्यों खुलवाए लॉजिक तो है तालिया बजा के समर्षन हो ना जी ये परिवाद कि पैसे ना देने थे तो फिर खाते क्यों खुलवाए जुमलों से कर गए उशियारी ओ जमाना बदला जाए देको कुरसी की बलियारी ओ जमाना बदला जाए खाएंगे ना खाने देंगे ये सैंकल्प उठाया इसलिए तो पैक करा कर बाग जाए सब भाया कैसी की है चोकी दारी गर्दी कटिया करी हमारी ओ जमाना बदला जाए लंडन देखा पेरी सदेखा देख लिया अमरी का बहुत सारी बातें की जा सकती हैं लेकिन जिसमन से यहां बिल्कु सादे लोग शौल ओरे हुए जिने ये भी कुछ लोगों को नहीं मालूम पता भाई की कविता पे तालीबी बजानी चीए इतने सुझे हैं जिन्दगी में मैंने पहली बार देखा तुम्हारा सात्मा चक्कर है इतने में आदमी का ब्याह हो जाओ कहां गुम रहे हैं सरदार यहां बैठा तुम्हां गुम रहे हैं यह सब ज़्यादा मैं करना नहीं जाता हूं मैं सारी दुनिया में जाता हूं जे अंदाई बहुत सारे देशों में लेकिन जिस मन से यहां भानगरों में धन कविता सुनता है लोग पैसा दे देते हैं कव तर कविता पॉस्टी मैं आपको कुछ पंपियां समझते तरता है कि लंडन देखा पेरी से देखा देख लिया अमरीका लेकिन आज बड़ोत के आगे सब कुछ लागा फीका अपने लिए बजाए दो तारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुर्सी की बलियारी ओ जमाना बदल जाए कर देखटिया करी हमारी ओ बहुत बहुत धन्यवाद और अंतिम चार पंग्तियां कहता हूं कि भीड में दुनिया के फैचान बनाए रखना घर में खुश्यों की इक दालान बनाए रखना अपने होटों पर ये मुस्कान बनाए रखना और इस दिल में हिंदुस्ता आपके होटों कर हमेशा मुस्कान रहे और दिल में हिंदुस्तान रहे यही मैं कामना करता हूं यही प्रातना करता हूं और करम को आगे बहाता हूं भाई अजास सत्रु यहां राजस्तान से आए राजस्तान का आदमी कमाल का आदमी है साथ अभी अभी सरकार बदली है तो सवारी यह वा तो टोपी पड़ी नीचे तो मैं उठ से उत्रा और मैंने टोपी उठाई तो बुंडी दिखी आदमी की तो मैंने थोड़ी रेथ हटाई तो आदमी कमर तक दिखा तो मैंने और रेथ हटाई तो और आदमी दिखा मैं और रेथ हटाने लग गया तो आदमी बोल पड़ा अरे बोले भाई साथ हाथ से काम नहीं चलेगा गर से फावडा लेके आओ क्योंकि मैं भी उट पर बैठा हूँ तेज नराइम को समर्पित कुश्पंग कि आसी है नहीं कि समर्पित तो करनी पड़ेगी कि अपनी बीबी नहीं सुहाती दूजी पर ललचाएं अगर मोनिका मिल जाए तो सब क्लिंटन बन जाएं लेकिन मिल दी नहीं वे जारी ओ जमाना जेगो गुर्जिगी बलिहारी ओ जमाना बदला जाएं लालू बोले सी हम रहे कर नौनौ बच्चे जाएं लालू जी तो इतना अभवी राजनेता है खाने पीने के मामले में कि गोबर को सून कर बता सकते हैं कि भैस्ट्यूमर कि तुनी है कि लालू राजिगी तका हास कि लालू बोले सी हम रहे कर नौनौ बच्चे जाएं अकल भी आरी पीम होकर बाप नहीं बन पाएं अम्मा बन गए एक कुवारी ओ जमाना बदला जाएं देगो गुर्जी आज विदे गिवस है इस पर वो को आप मना रहें मैं एक टिपणी करता हूँ सुप्रीम कोट के आदेश के बाद भी अफजल को अब तक फासी नहीं हुई छोटा भाई लटका दिया बड़ा भाई पहले था उसको मौका देना चाहिए था मैं उस जेल में गया जहां अफजल बंद है जेलर ने कहा जोगी जी अफजल का वजन बढ़ रहा मैंने का गलत बात है आतंक वादियों का वजन बढ़े किसका फोटो उसके कमरे में लगा रख रहा है बोले जी सरदार मनमुहंस मैंने का एक बार नरेंद्र मोदी कर लगा दो अंडर्डेट शुरू हो जाए मैं टिपड़ी करता हूँ आज वीजे दिवस के उसर पर जिसने संसर्थ पर हमला करने का चुर्म किया तमाम राजनेता कहने लग गया कि साब हरजल को फासी नहीं होनी चाहिए किसी प्रदेश के मुख्यमंत्री तक ने कहा तम मैं टिपड़ी करता हूँ मुझे नहीं पता कि आपका कितना समर्थन होगा लेकिन मैं पमार जी जैसे बड़े कभी को पंग्पियां समर्पित करता हूँ अशोक चारण के लिए आप समर्थन करें तो आपके हाथ उचेंगे तो यह आवाज दुनिया तक जाएगी की देश क्या चाहता है कि सजा हुई फासी की और आधे अधूरे मन से समर्थन मत करना साथ कोई नहीं बोलता अकेले कवी हैं जो सरकारों के खिलाप बोलने की हिम्मत करते है कि सजा हुई फासी की अफजल की फाई निपटा दो जो अफजल का पक्छ ले रहे उनको भी लटका दो भारत माता है एक बार सखते हाथ उस जाए नेरे कथन पर कि सजा हुई फासी की अफजल की फाई हिपटा दो जो अफजल का पक्छ ले रहे उनको भी लटका दो भारत माता है दुखियारी योजमाना बदला जाए ये को कुरसी मैं सारी दुनिया में जाता हूँ बहुत सारे देशों में बार बार जाता रहता हूँ जिस मन से आपने आज कविताएं सुनी है हम लोग चर्चा कर रहे थे कि अनराई लोग है अलोग जी कह रहे थे बच्चे हिंदी नहीं जानते बच्चे हिंदी के पात्रयाले हिंदी के लेख्षकों को नहीं जानते आज के बाद आलोग जी आप यही बच्चे हिंदी सीखेंगे यही बच्चे चाहेंगे कि हिंदी की कविताओं में अगर इतना रस है तो सब को हिंदी सुखनी चाहिए कि इने नहीं आती है ये परंपड़ा देश में नहीं होनी चाहिए कि भारत में हिंदी नहीं आती हो जिस मन से आपने कभी समिलन को सुना है मैं आप के लिए कुछ पंग्तियां पढ़ता हूँ मैं समर्कित करता हूँ कि लंदन देखा पेरिस देखा देख लिया अमरीका लंदन देखा पेरिस देखा देख लिया अमरीका एन आर आई कॉम्पलेक्स के आगे सब कुछ लाजा भीका अपने लिए बजा दो तारी योज़ब बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत सुक्रिया चार पंकियां पढ़ता हों रही इतने बुजर्ग लोग परिवार के लोग बैठे हैं कि इनसान क्या जिसमें की स्वाविमान नहीं है वो गीत क्या जिसमें की कोई तान नहीं है मंदिर की मूर्तियों से दूआ मागने वालो माबाप से बढ़कर कोई भगवाने हम अपने वज़र्गों का माबाप का समान करना सीखे और भीड में दुनिया के पहचान बनाए रखना घर में खुशियों की इक्तालान बनाए रखना अपने होटों पे ये मुस्कान बनाए रखना और इस दिल में हिंदुस्तान बनाए रखना वो हिंदुस्तान जो दिलों में बनाए रखने का काम करते हैं वो देश के बड़े कभी हरियों पमारती होते हैं उनकी किताबें हैं, उनकी कैसेट सीडी शायद आज भी होती है, जो भी उनकी सीडी से कैसेट से कमाई होती है, तबी सम्मलन से उस सब वो गरीब बच्चों को पढ़ाने के लिए मदद करते हैं, और अच्छी बात है, देश में ऐसे काम होने चाहिए, और पीछे वीडियो सी शादी नहीं की, परिवार नहीं बसाया, पूरा देश उनका परिवार है, हम सब कभी जितना प्रेम को करते हैं, इकलोते कभी हैं, बड़े कभीयों में जो नई पीडी को बहुत प्रेम करते हैं, बहुत आगे बहाते हैं, और कानून के प्रोफेसर, कानून की सबसे बड़ लोग ज्यादा जानते हैं वोज कि वो ऐसे कवी हैं जो जहां से चाहें वहां से शुरू हो सकते हैं उनका जो स्वर है उनका तेवर है मैंने कहा ना लाखों के लोग उन्हें प्रेम करते हैं मैं एक टिपड़ी करता हूँ कि 55 साल की आजादी में 15-16 पुछान मंत्री हो गए लेकिन दूसरा हर योम पमार पैदा देखा उनका कद इतना है दिन करके वो ऐसे बनसज है कि उनके लिए किसी लालबक्ति किसी तमगे क जरूरत नहीं है वो जिस गारी में बैठ जाते हैं वो गारी अपने आप लालबक्ति के महत्तो जैसी हो जाता है यह उनका कद है मेरा सहयोग किवल तालियों से ठाकों से करें आवाज तो बोलने के लिए मैं अकेला काफी हूँ लेकिन आप मिस्चिंत रहें कि मैं आपको पहरी से ठाकों से पूरा भर दूँगा हला कि मैंने इतने कम लोगों में वैवाओ कभी कविताएं नहीं सुनाई लाखों लोग होते हैं बड़े-बड़े कविसमिलन होते हैं बड़े उत्सों होते हैं लेकिन मैं एक टिपड़ी करता हूँ लखनो इस तहजीब की नगरी म कि जब हम लाखों लोगों के सामने कविताएं पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है जैसे हम कौरों के सामने कविता सुना रहे हैं कौरों संख्या में अधित थे ज्यादा थे लेकिन जब लोग कम हैं और अच्छा सुनते हैं बीच बीच में तो ऐसा लगता है कि जैसे हमें पान बने हुए उनके लिए एक शेर पढ़ता हुओ जिन्दगी के लिए भी ज़रूरी है महफिल के लिए भी ज़रूरी है Open Heart Sardarri के बाहर एक बोर्ड लगा था जिस पर एक शेर लिखा था Open Heart Sardarri के बाहर लिखा था कि खोल लेते दिल अगर हसबोल कर्यारों के साथ जिनके हाथ अभी भी बने हैं वो सुन लें कि खोल लेते दिल अगर हसबोल कर्यारों के साथ तो हमें ना खोलना पड़ता यूँ आउजारों के साथ उलास में बैठो आनंद में बैठो अब कोई तनाव है नहीं मिलकुल तनाव मैंने, मैं तो भाई साथ भी एक सुफे पे तीन ठसने की ज़रूत थी नहीं है मैं जानता हूँ, मैं संकर समझता हूँ आदमी का अब वो आनन्द में थोड़ी बैठ है को कस्ट में बेचारे और मैं हाथ से कभी हूँ, किसी को कस्ट में देख नहीं सकता आप अगर चाहें, तो मेरा वासन ले सकते हैं जैसे स्वामी प्रसाद मोरिया जी के जाने के बाद भाई साथ ने उनकी कुरसी फोरे रखी हिंदुस्तार या कुरसी को छोड़ना नहीं चाहता बस मौका मिले इतनी प्रेम की बाते हुई सुमन जी बैठी है, बहुत बड़ी आगीज सुनाया उन्होंने मैंने उनसे पूछा, इतना अच्छा लिखती हो, इतनी सुन्दर लिखती हो, कैसे बोली, इश्वर ने मुझे अपने हाथों से बनाया है और मैंने का, मुझे क्या गूगल से डाउनलोड जा मैंने कूई बनाया यह लखनव है, मने का, एक बलब लगाना हो, तो कितने लखनवियों की जुरत होगी बोली, 18-19 लगेंगे, मने एक बलब लगाने में 18-19 बोली, हाँ, यह लखनव है एक बल्व लगाएंगा बाकी 17 कहेंगे वावा हुजूर क्या बल्व लगाएंगा कि मुझे वावा हुजूर दिखना भी चाहिए दिखना चाहिए तो फुरा बूर राजी कि गुमूर तक मैं आपको लाना चाहता हूं बहुत अच्छा संचालन कर रहे हैं बहुत प्रेम की बहुत सारी बाते हुई हलांकि एंटी रोमियो स्कॉर्ट यहीं से वो पड़ रहे थे ना कि वो हथेली पर नाम होना चाहिए मैंने का ठाने में भी होना चाहिए योगी जी ने आते ही पहला फर्मान जारी किया प्रेम प्रतिबंद एंटी रोमियो स्कॉर्ट जो कुटे हैं उनसे पूछो जो कुटे हैं उनका पूछो उन्हें विचारों को पार्क से लफरत हो गई हो मैंने चार पंकियों में वो शब्द दिये उसे मैंने पूछा योगी जी से की एंटी रोमियों क्यों लागू किया तो उनका जवाब सुनना सब ताल से सुनेंगे तो अच्छा लगेगा जो लोग मोबाइल पे रिकॉर्ट कर रहे हैं वो मोबाइल रख के सुने मेरा करूँगा कि मुझे कितनी देर और क्या सुनाना है योगी जी से एंटी ओवियों पर मैंने पूछा उनका जवाब मैं ताजा ताजा लिखता हूं कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूँगा मुझे जब लगेगा कि आप बहुत अच्छा सुन रहा हैं तो मैं बहुत अच्छा वाला सुना हूँगा अब भी मैं भी प्रियास कर रहा हूँ मैं भी प्राक्टिस कर रहा हूँ आप भी सोच रहे हैं पता नहीं कैसे सुनाएंगे दोनों असमंजस में चार पंक्तियों के बाद दोनों का असमंजस खतब हुजाए कि चाहत के समंदर में उतर ने नहीं दूगा जब तक सारे ठाली नहीं बजाएंगे मैं यही लाइन दोडाता रहुए चाहत के समंदर में उतर ने नहीं दूगा मैं बूबू की गलियों से गुजरने नहीं दूंगा मैं बूबू की गलियों से गुजरने नहीं दूंगा चाहत के समंतर में उत्तरने नहीं दूंगा इक रोमियों से योगी जी ने बात ये गई जो मैंने ना किया तुम्हें करनों ना किया और आगे बढ़े मैं कुछ लोग खुद को मुगले आजम और मुझे अनारकल निस समय ने बड़ी ने बड़ी है ये नई उमर की लड़कियां कॉलेज के जमाने में किताबों में फोटो रखती हैं सल्मान खान का विराट कोहली का बात में इनकी शादी किसी गेठालाच से हो जाएक अब मेरी जब पहली बार शादी हुए रहा है और वहीं वहँतु बार में जी सप्षुराल गए तो बहुत सुंदर सावी को देखा मैं इने बहुत सुंदर साली की तो सास से बहुत ख़गरा किया बहुत ख़गरा किया मैंने का जब आपके ढर में सबस्द Krário nuanced मेरें बहुत आई ब्नाट की पकड़ाß हर आदमी अपने जुगार में हर आदमी अपने जुगार में हार के संध अभी चीत भी मिल सकती है अगर दिल ना पड़ सके चेरा ना पड़ सके तो किस बाद के बाद मुझे तो हर आदमी की मुस्कान भी बताती है कि खिस्याट वाली है या ने पता जलता है असने की मुस्कान भी मैं असाने का काम करता हूं को कि मुल्ला के ना पंडित के अर्मान में रहता हूं मुल्ला के ना पंडित के अर्मान में रहता हूं साहिब मैं गरीबों के इमान मे लोगों कि निवर दिखता है, sino LEGUM, म일ें अंदूंत। सब्सक्राविक और n फिश्व fill और मईंद लिए मैं नोगों को सीवी लिए किते हैं आश्य कुछ सब्सक्राइक. बाब लूप्ले कृश्व, सभ गढ़ोusa βघेशई दितोमें जुष। तुसरे को मितनाओ में रखता है। तुसरे को मितनाओ में सोचता है कि अंसे भी करूँ। अगुद देश है साथ बाई साथ तमाल का देश है। सो नंबर डायल करो पुली साथ दिये सो रुपर इस नो चली जाए। तुमिनाओं का लाव लुखे। डिवालों पर लिखना मना यह बात की दिवाल पर लिक्के बताने करता है। सब्सक्राइब कर दो को अदय सकती है। कि हागे संद अभी जीत मिल सकती है लगे रहो तो प्रभु की प्रीथ मिल सकती है कई बावा को इसलिए धुझी रमाए यह वक्तों में अभी प्रीथ की दूखान हो गए इसलाम में है चार विप्लों की इसादर यह सुनते ही पड़िक जी मुसल्मान हो करें यह जी है नफम बाएफ यह अग्राइव शोगे आपने पौट लगा रखा है कि महारे आप में पार्डन किलता है मेरा नंबर आये तो उखाली मैं तिल्गी से आया हूं केजरी वाज़ी की सग्डार है आज जानते कैसे मुख्यमंत्री बने जब वो बने तो चार पंगिया मझे वहां से निकाली सुनाता तस वही प्रेम बनाय रखी जितना समर्थन बनाएंगी मैं उतना आणन्द बनाता च कि धरने पे बैठ बैठ के धन नंतरी हुए तुनों आत कादे में इस बार कर हो दरने पे बैठ बैठ के धन नंतरी हुए वो आम आदमी के हैं नंतरी हुए हम चीक चीक करके संतरी न बन सके, वो खास खास करके मुख्य बन सके ते रिवाल जी नेगा दिल्ली पुलिस दो जिल को हम वो दे रोप ठीक कर देगे नेगा दिल्ली पुलिस भी यही बान कर देगे कर देगे विश्किल से ने पानपूर्स के बढ़ाएं और आसानी से प्रतम हो भी नहीं सकता मैं उलानों के ता हूँ अदालब में दो वकील बैस कर रहे हैं जैसाब कानूर की किताब के पेज नंबर पंद्रा के अधार पर कानूर की किसी भारा के आधार पर भाषा देखवा जैसाब में फॉरंड पेज नंबर पंद्रा परणटा दो दो हजार के दस लोट रख्टे थे जैसाब में मुश्कराते हुए कि अधार दराग में रख्ती और का लगील साथ इसी तरह के दो सबूत और पेस्ट वीचिए अधार आधार ने अपने पहर जमार रख्टे शमय बगल रहा है साब हमारे मुझर्ग लोग बैठें आधार वारे नाम करेंगा रोशन जग में राज दुदारा तुझे चन्द सेपना कहूं या सुरट सुना होगा हमें घाना मेरे ढिटा जी ने घाना आखा जाताना गाता शिया के他 लिक बदाा चन्त ज्क हमारा जघमी सता आता छंतेग मुझे मम्हारे बच्चे कह रहे लिए उत कह रिए हमारे बच्चे ए σंद सकं एले करे देम आधाई हो ड़ी हम मोदी जी ने नोट बंदी की, मैं चार बंदिया नोट बंदी से आशे मिकाल जबाँ कि मरदों के लिए मोदी जी कथी मो निकाल लो कि मरदों के लिए मोदी जी कथी मो निकालो मीखा तो बहुत हो चुका नमतीन निकालो अच्छा किया जो नोट बदल डाले आपने बीदी को बदलने की विश्किन जितने लोग पाली बजा रहे हैं सब की भावना में समझ सकता है प्रेम में भी हाथ से छुपा होता है प्रेम अगर जो बेकि प्रेम करता है उसकी भाशा अलग-अलग होती है जिस तरह कुछ दूश्टी है उसका प्रुषे साहन होता है जयो साहिज इतना नहीं कुछ पांते करता हूं जार पंटिया प्रेम करता है तो जो ख्यांत तुमत बेकान करता है बहुत अच्छा प्राद लिख्या था, बहुत अच्छा, इसे देश भी समालना है पाकिस्तान को इन इताना है, ख़भारत भादा की जै भी कर्वन थी है, लेकिन कुछ खाते हैं भी तेरो वर्ला कमाते हैं, अपनी देश, अपनी जय जय अच्छी बाद, अच्छी माथ, बह वह पुश्ट लोगों के जुम्में सपु तुक्तु खौवपयों जादी करें जादी करें मैं जे तो हरज़ेगे हशी दिखती है, हरज़ेगे ठाके दिखती है, यह मैं कहीं से हशी इखा लेता हूँ मैं तो मंदिर गया, बार बिखारी बैठे थे, मैंने सो रुपए उनको दी, तो बिखारी ने दुआ दी, बाबुजी तुम्हारी जोडी सलामत रहे, मैंने कहा लेकिन मैं तो भी दुवारा हूँ, बाबुजी मैं चप्लों की जोडी की बात करें, तो लग फ़ह में किसी को दीर हो गई, मैं राचा बना, वो हमारी हीर हो गई, तो इतने मैंने कार के जहार में लिखे, वो रग दी बेच बेच के अमीर हो गई, यह भी प्रेम, यह प्रेम अगर किसी सर्दार जी को हो जाए, अले गलत व्यक्ती को प्रेम हो, उसकी भाशा देखना है, कदार जी कोई हो गई, को प्रेम हो जाए, उनकी भाशा देखना है, यह दिल तुमारे प्यार में हम हारे मिलेंगे, अभी मने बढ़िया वाला नहीं सुरू किया, यह दिल तुमारे प्यार में हम हारे मिलेंगे, मत्मे दिरोखी सागले चटकारे निलेंगे, शादी हुई तो घर में पंच प्यारे मिलेंगे, और ना हुई तो शाम दे गुरु द्वारे, यही होना है, यह प्रेम किसी किसान को हो जाए, और उसकी भाषा देगा, कि पहले तो जा रही थी जिन्दगी यसे तुमें, मैं है चलाता फिल रहा था सुखीरे तुमें, जब से मिली हो तुम तो लग रहा है इस तरह, तुम भाइके मैं सुखुश गई हो तुम को प्रेख तुमें, प्रेम किसी सब्सक्राइब को हो जाए, उसकी लाशा देगा, कि चाहत का तेरी मैं सदान दाजा रफूंगा, चाहत का तेरी मैं सदान दाजा रफूंगा, इस दिल का खुला हर घरी दरवाजा रफूंगा, ये बात कही पेलिता से संजी वाले ने, पामी चिलक चिलक के तुझे खाजा रफूंगा, बहुत सारे गीतों के लिए मोले आदेश दिया गया है, मैं क्या सुनाओ इस तो गुदा में हूँ, लेकिन मैं लखनओ में हूँ, बहुत बहुत क्यारी लोग है, सब कुछ सुना लेकिन आपकी तरफ से कोई चीपढ़ी, कोई अभदर बात, कुछ निए सुनी मैं इसके लिए लखनओ के लिए, और सेरों में इस तरह के सरीकिमत, लोग नहीं होते, मैं लखनओ के लोग, मैं लखनओ पर एक नजम पढ़के आप से किदा चाहूं का भाद, इसके पहले, आप आनंद में ढूबेगे, तविता बडी चीए साथ, राज साथ बड़े शायर हैं, जहाँ जहाँ शायरी हैं, वहाँ वहाँ राति दोरी हैं, कहाँ जहाँ पर इसका नहीं हो यहाँ जो राज साथ हम सब को बहुत क्यार करते हैं, और हम सब भी उनको पहुत धिल से लगाते हैं, अस्वस्तता के बाद भी हो आपके फ्रेम्टे, इंडोर से चल चल जमा आ जाते हैं, वह बनी बाद हैं, और मुनवर साथ का से रहनी कलंदर संगे मर्मर के मकानों में नहीं मिलता, मैं देशी घी हूँ बनिये की दुकानों पर नहीं मिलता, सभी बैलों का जो रिस्ता है हिंदी और उर्दू में, तहीं दुनिया की दोज़ना दुकानों में। कि अभी बैलों के सायों के वरिस्ता आपने साविक वरिस्ता यहां दिखाई दिखाई दिया। कविता बली चीजिये, लोग उससे कहते हैं, वर्स्टॉप आगया, टिकर आगया, फिस्बूक आगया, इंस्ट्रड्राम आगया, कविता कौन सुनता है। मैंने लखनों के वैफिल दिखाना चाहता हूँ। इस फ्रीष्ट्रन में कराते हैं। इतने लोग यहां भौत भरा हुआ हैं यह कविता की पांड़ी दसमंतियों में पहर भी करता हूँ। आप समझ जाए, जो लोग समझे होने बताए, कि वो कमिता थी जिसने बोरी को शब्दबान से मारा थी। क्या था। इए गम्लोड ना पहरा। वो कमिता है जो मानस परकर घरघर गाई जाती है। वो कमिता है जिसको गाकर आंती सजाई जाती है। वो बंदे मातरम कमिता की सब गोरे आत पबूले थे। वो कमिता है जिसको गाकर सेना निपासी चूले थे। वो कमिता है जिसको गाकर सेना निपासी चूले थे। ये पूल दोगे ल Mitte नटर्वारें करूं दो शुमाग्या ता उन्ध कि है मार्चा सौर्द जाना मां ऐसाफिर गजान ग तू है करिशान में लांपर आफरे पूम्म दोगष्ण कुमिता ही है जो सवा अरभ का राश्यान बन जाती है ये राश्ट के कुछ हाले की खांटे लिए मंदन करते है ये अजिए और दोनों हाँ पाकर करके कंशा करें हुआ है अभी पाविंट बड़े लोग कि देद्ट में बड़े वजीरों दें मंत्री में तर्थे खालोघ स्पॉश्डार किने लगे सबसेरें किताब में का थंक संभित हम संचि लुक्तर में के साथ हो वो शब्द के सादक है हम लोग, ठाके जिना भी दुनिया के लिए जरूरी है, यह तने तनाव में बैचे लोग, शादी के बाद को तनाव प्रवन होता है, और तनाव, जिवन में तनाव ही तनाव, इसके लिए थोड़े ठाके भी जरूरी है, असाना पड़ता है, एक शेर म मुझे आजाता है कि शादी के लिए आसरा बस इतना समझ लिए, सलफास की बोली है, और शूचे लिए, और शादी के बाद भी मेरी किस्पत पे थोड़ नहीं, बस भाले है, पत्री दुगाए जैसी है, बस साले को रुच्पाई है, पंकट है, जब मैं बैच्पाई हुआ चलर था, और मेरे कमरे में बहुत सारे मच्छा थी, और मेरा कून छूचते रहे, लेकिन जिसके मने शादी नहीं सारे मच्छा थोड़ पे चाहने का, तो मैं लेको पकड़ करके पुचा मनने का, वजे चोड़ ती कि आ रहे है, और हम लोग दो पर्मानने जारु कि तो पर पेला शादी सुदा है, उसकी पेचान है कोorte के मन्म शूर्च करें। लेकिन कोई पंदी है उसकी पेचान है कोसी बन्म शूर्च करें। moments, लोग बाद लोगों ने पहा होगी है। उसकी भूमिका में दो मुखते है। यह थोड़ा हुलास से सुनते हैं तो अच्छा लगता है। यह लगता है कि दी और अच्छी दो होगे। अच्छी दो बैठे हैं अच्छी ही होगे। अच्छी दो बैठे हैं अच्छी ही होगे। कि अन्दे हमें शेर का रस्ता बता रहे हैं। अधियोडा वास देखना। कि अन्दे हमें शेर का रस्ता बता रहे हैं। लगड़े हैं जो वो हमको चलना सिखा रहे हैं। वो हमको महबत की पोथी पड़ा रहे हैं। एक पंपी में हाश्य हो तो सब क्या हाथ है। कि वो हमको महबत की पोथी पड़ा रहे हैं। जो अपनी प्रेविका से राखी पढ़ा रहे। जो रखी पड़ा से। आपकी तानिया बता रहे हैं। यहां भी काफी रख्षा रहे हैं। वो तो नहीं है। क्यार में इंतर क्या होता है। मुश्किल क्या होती है। मैं चार पंपी आपको इंतर की बता है। क्या है आंसुओं में दूबी मेरे प्यार की कहानी। भीतर से है बुडाता। बाहर से है जवानी। नजरों से तेरी नजरे कैसे मिलाएं जानी। कि नजरों से तेरी नजरे कैसे मिलाए जानी तेरी नाहिया कुकानी कि मेरी चाहत की लाइट पर यह से कि कौन करता है मेरी बालों पर छुप छुप के यह मैं कि कौन करता है तो अपने फोन का रिचार्च उससे कराती है तो आदी रात को तुम से एक्षे कि रुटा है तो अजरे में क्या क्या मुश्किले होती है लोग प्रेम करते हैं शादी देवरी बाल अगर आपको लगें ऐसे हंतर ऐसे सब्देन आपने कभी सुले ना माँ तो वो अनुषजी में सुनाता हूं यो फिल्म में नहीं लिए ग कि मैं अपनी धूस ओडाना नहीं चाहता किसी फिल्म में हो तो यदि मैं सूआ फ्की हो इसे मचिला है अपना प्रेये ये प्यार नहीं है खिल प्रीये अ FRE 시청े तुम एमें बस्ट की बीजन हो मैं उआ मैं तिक पेल प्रिये मुष्किल है अपना पेल यो तार नहीं है चेल अंतर देना कि तुम पहुजी अब सर की वेथी मैं तो विसान का बेटा हु तुम रभडी की रमलाई हो मैं तो सक्षु सक्षु रेका तुम एसी घर में रहती हो मैं पेल के पीचे लेका तुम नहीं मारूती लगती हो मैं इस्कूतर नंब रेका इस तरह अगर हम चुप चुप कर आपसुमें प्यार बढाएंगे तो ये तो रोज तेरे ही अमुरी स्पूर को जाए तुम आपसली तोर मुझे भिजवातेंगे वो जेल प्रिये मुश्किन है अपना फिल प्रियुदार आग आई रेकरे मुखाती तुम सारव अदेश की घूरी हो मैं उत्तदहे की चाइपनी यंतर आप याद कहने नो यंदर क्यार्थी की जगे इस्तिमार करतें अधिलाइन आप शुमतुवे को देखकर सुने और अधिलाइन पांगे जितेंगे वो अंतर सब्सक्राइब में यहीं समाज यहीं से बने उठाए कि तुम अरमदेश की घौरी हो मैं उत्तरह की नादिप्रिये तुम दीवा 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 बोनस हो मैं भूपों की हर ताल प्रिये तुम हीरे जड़ी तस्थरी हो मैं अलमुनियम का ताल प्रिये तुम चिकन सूप मिर्यानी हो मैं कनकरवा की ताल प्रिये तुम हिरन चोकरी भर्ती हो मैं उकश्वे की चाल प्रिये तुमने चंदना वाल की लखरी हो मैं उब भूर की चाल दिये जाता देख मैं परके आफसान अठिका हूँ मतमारो मुझे बुले प्रिये उसी रह अपना मेल प्रिये प्यादी सुन्ग करिता सुन्ग करिता देख मैं शरीदे हो जैसादू कדओं तो तुम को मलगांचन काया ऑग तुम्हे से वालसे उतुम्हे ठृच्छे से पालगेहु कुम नियरमल-पास गंगा हो मैं जलता भॉप पकंगा हुँ तुम राजधा का श्ञत्लिसव के मतभू में घृמה हुं जानी कुफा अजन्ता की, तुम्हो वरदान विदाता का मैं नती हुभू। तुम्हो बदी की शोगा हुँ, मैं मस्कीध ये लाशना बेल-पे श्किलाए अपना वे फिके का मजी मैं घुए। तुम्हाई वीदेशी निक्सी हो मैं पद्धर का सिल बत्ता, तुम एके से तालिस जैसी मैं तो इकदेसी कच्चा हूँ। तुम चकुररावणी देवी सी मैं वोलाबाला लाली हूँ। तुम मुक्षेवणी जंगलकी मैं ची याघर का खाली हूँ। तुम यस्क सोनिया गादी सी मैं अमर सिंग साखाली हूँ। तुम हसीना देली दिश्टी मैं कुई सुमय किसी कादी हूँ गर जेल मुझे हो जाए तो दिलबाते ना तुम बेल भी ये बुश्किल है अपना है और तुम कि मैं धावे के नाचे जैसा तुम पास सितारा होतन हूँ मैं महुए का देशी थार ना तुम रड़ बल की होतन हूँ तुम चित्रहार का मदुरीत मैं कसी धरसर की जारी हूँ तुम दिस्व सुन्दरी सी महान मैं ठिलिया चाप कबारी हूँ तुम एपल का नोभाइल हो मैं तेली फोन भाला चूँगा मैं मच तुम चित्रही मान सरोवर की मैं साधर तकाऊंगोंगा दस मंजिल से गिर जाऊंगा मत आगे मुझे दखेल प्रिये मुष्किल है अपना भेल प्रिये तुम जया पुर्दागी सारी हो मैं शेखरवागी डाली हूँ तुम सुस्मा जैसे कि दुषी हो मैं लग्लू लाला नारी हूँ तुम जया जेख टीसी कुमल मैं सिंह लुडायं साधर को तुम हे मामाली से सुंदर मैं बंगालू की तरेवो तुम सत्ता की महराणी हो मैं पच्छ की लाचारी हूँ तुम हो माया और मताजी मैं ग्वारा अग्ड़ियारी हूँ तुम सत्ता की महराणी हो मैं उपच्छ की लाचारी हूँ तुम है के लिए देखाए में पस्ते जीजन हो मैं उडा आमें अटरीक लिए उसक्छ की लाचारी हूँ तुम्ति लोगो और सुनना चाहते हैं आप साथी मुझे बतारे पालियरताबी आपके पो पहले से अज्टी अएंटी अजर के अजर के आख पाली आएंगे झाली के बाद पाली नायओ बाद आख में जाताव वह ज़पके बाद बुदर में इकुड़ा है चोटे मागू को डेश बहुत अच्छा कंड आध Bowser मैंसा हुं इसे सथ्चे मैयने में समाष्यवा इसलिए की रोता प्रदम एक युद्ट पढ़ता हूँ वारा कुर्ट मो ऱंद कि सबनार्थ को मैंभी की अ कलम से कि acá सीtha है तर्वे परकुषफ नियुक्रण है क्या थेयुक्ता अनुद के लिए मैं आपको शुनाता हूं कही जट्रों रहा कि अ है अनन्द का दीता है कि आ है कि तरफ सिरे फटार अब में बाती हम बीड़ा है। कोई कॉंगरेस का वो थुड़ी देर को इस्तिफा करते है अज में पाली को जा लोपी कोई तो लोगमत में इस्विधा है लांकि कॉंगरेस के इतनी सीठें भी नहीं आई इतने नानुम जी के बच्चे है कि आपको सोचो के कि में कॉंगरेस का ये बाइट पार मुझा तक फिर आसिदी आओ पाउ संम्माज का फिर आट की का जो हमागी कोई इसक्तों हो गया बटताना तारसिया आधि मैं आप पार बोलें किन आखको मैं बोलें थि आज दोगी सिपधार थिका राश्या ते खोड़ कॉंगो रेसे के लोगो, जो वो यावो भोगो, राहूर बाबाजी हम खाओ, बैक्य देखो भोगो अगर समर्दों क्याता है, तो बहुत नहीं बोलना चाहता हो इदर माले लोग तुछा खामों से, साथु बाबाबा मर्यारदी अगठे तुछ कि कॉंगो रेसे के लोगो, जो वो यावो भोगो, राहुत बाबाबा च्रिंगन खाओ, बैठके देखो लोगो, करमाणी ऐ राजा, बज गया सब का बाजा, चिदंबर्म से कहें सोनिया, लूली डांस दिखाजा, तुम्हें ढूगो गया, मौनी सरदार रसिया, देखो, बोदी ने बनादी सारी, जोनदार रसिया, सोच रहे हैं अन्ना, सूप के हो कै गन्ना, मुझको धर में परवैठा कर सी अंपन गया, पुझको धर में परवैठा कर सी अंपन गया, मुझको अंपन गया, मुझको अंपन गया, मुझको धर में परवैठा कर सी अंपन गया, अपन गया, ईसा ना हो चलाया, जापहनी को गीता लेकर ट्रिट परह, अईसा ना हो चलाया, जापानी को कीता देकर द्रेट पेल आया धबराये को बामा बना जाए शुदामा ऐसा ना वो प्रण उतार के पना देवादा कि पार प iemand के पहना से नहीं तो पेंटा रखें पहना देवादा natur भाड याज शुदां dimension तो रहे थे दादाजी ने समझाया में का उता हुँ आगे। तूबन जाए पुठिया गोतो सब है चंगू मंगू होती है छेप्थिया मिया पिलाव अल्लू हमें नसम्छों कुल्लू का सबीर की जगय मिलेगा बाबादी का अजन दूबन यह मिलेगा बाबादी का फुल्डू शेरो के आगे हैं अभ्ण पिकार रस्या देखर मोंधी में बतादी सर्माज जो नुतार रस्या अमरीका था जिजा नहीं दिया घापीचा अब कहता है जिजा जिया तक खागाउ अब कहता है जी जादिया कर खाजाओ पीजा रामदेव की माया ऐसा पेट गुमाया पेट गुमाकर कौनों देशिका तो कर दिया सभाया अब वो कर रहे स्वादेशी का प्रचार रसिया तेफों मोदी ने बना ली जरी जो मुर्दार रसिया इलना डिया कहती दन्गाम यहा नहित्री जादिमक आप सब्सुक्त में वह इसे नावरी है एक विक निवी जकर सेंगा मैञ विक का ओदो जागो बना कर्ति ढहिएया अब तो जागो recursos ऑद को तो जागो कित दो धूद . दोगेला अंगुलाभी मिल नहीं देश की चाभी जनता कहती मोदी मिल्या घरने आवो भावी देने छोटा कोदी कर दो तैयार रसिया पर नाना लूजी से लिलो इक पूदार अब नहीं हार रसिया देखो दोगिंए पर माली से लिए आधी अधी बुर्श कोई जेगी रेंट से हासे कैसे निकले राजीश से हासे कैसे निकले सवासे हासे कैसे लिएक लेकिन मैं कुछ मेरे दिल की कुछ पाते करके आपसी विधा चाओका राज साब यहां बेठें तो मेरा भी मन करता है कि मैं कुछ शाहिरी करूं कुछ अच्छी बात है कि बस चार-चे प्रंक्तियां पढ़कर श्यायद आपको अच्छा लगेगा तो बीस-पच्छी कर दो और फिर उसके बाद रहां जी के मूट पर आपको रहा है कि शाहिरी ने आपको पता नहीं कि बाबा करना होता है और बाबा करने होती है बले कुछ अच्छा कहा हो नहीं अपने लिए क्या अपने शात्रा को गुश्य ही तो मैं चार प्रंदियां पहले सुनाता हूं राज कि मुकदर में किसी के भूरे और और फूर बूलों होते हैं हमारे फाब रोटी चक ना चूर होते हैं अबरे फाब रोटीन के भी चकना चूर होते हैं हमारे फाग रोटी के भी चक्चकना चूर होते हैं जवासन हजब बोली खाके भी को नाम रहता है सियासतार चूते खाके भी रश्रुदी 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 क्या हमारे हाथ में जो पूल है पत्थर नौटी हमारे हाथ में जो पूल है पत्थर नौटी किसी बेवा का दामतर नौटाए तरक्तों को अगर काटो इसासत लोग परिंदों से कि अपना घर बनाने में कोई बेगा बनाने में इससे बढ़िया सुनाता हूं हमारे तमाम फुद्रों लोग पैठे हैं आपको आपके पिता की यादों तक ले चलता है कि आसा दो सबसे अच्छा है आप थोड़ी कम मिल नहीं है कि समंदर मां की ममता की भी गहराई न छूपाया हजारों छंद लिक तुल्सी की चौपाई न छूपाया मुझे पठ्चपन में बापा ने चुपाई थी जो काथों से जहाजों से भी उलकर में हो पुचाई जहाजों से भी उलकर में हो पुचाई कि जिसे अफ़ाबों में पानावों वो सोजाने से मिलता है कि जिसे अफ़ाबों में पानावों वो सोजाने से मिलता है मेरा चेहरा शहर के दीवाने से मिलता है वो जिसको फूरते फिरते हैं मंदिल और मस्जिद में वो फोजे से नहीं मिलता है करतारे कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ मैं एक पंटी में पुरूरत्या के खिराफ रखनों में चल्मत संग्रे देखना चाहाँ एक पंटी का अंगुलत पढ़ता हूं मैं वो भाई आपके कारता हुए कि बेटी ओं के निए निए बेटी रक्षाना संख्लत ती वो अपने कैमरेसे जिदनदगी के सिहन लेता है वो अपने चाहने वालों के दुख्डे पहीं लेता है हूँ अगर कोई खामोस रात मियों दुख्रों अगे दिल की बंगे है राशाब का देश्वतूं वो अपने चाहने वालों के दुखड़े पील लेता है कभी भूले से बेटी गल में तुम्हार मत देना वो बेटी मारने वालों से बेटा चीन लेता है चीन में पुल रोली का प्वार नहीं होता रक्षा बंधर के चंतल का प्यार नहीं होता उसका वाधर हर्द है जिसके घरने में घर में hoo कि भल बना कि बेटी पुरानी घिंटियों को खोलती है बेटियां घरे होता हुट धर के मांने की मिसमा, वाल आप बडबन कर तरह कि प्याला प्याला है हाँ दिन कलवाओं रेका नक्ष्मी बाई बनी है इंदिरा बदकर सभूचे विश्व के आगे तरी है मदरग देरेसा बनी कवणा का साजर हो गई है जाके नासा में सितारी आसमा में हो गई है और बॉल गई है इसा सारी जहां को जीत लाइं सायना पर खेज के मैदान में भी जिए सबस्क्राइब होते है और बूर्थ है जो पेटियों को पेटियों को में तोसे कम ने वाब की पगणी है मां का रेष्वी परिदान बेटिया भरवाट का सब्सक्राइब प्राणों के लिए अब्राश से तकड़ा गई है मुर्ख काली दास के विक्योत्मा से मुंतिपाई और इक रतना वली ने राहत कुछी को दिखाई गारणी में वित्वता से घ्यान को आगे बढ़ाया और सीता ने जहां को धर्मपतनी का बताया एक राता के बिना है एक कषणका की साथुना वक्तिरस को प्रावन देता है मीला का धुक्ति रचाहिए व्यां प्लीक्यां और तुर्दा के मार्ना शयक्तिका हुद्प्राण लितनी आवित्तिजिक वे पुनिकात टार्य। अब है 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 लू el रख लो हर गूंकर हम नुमकरें पारिया खें करेंग्ट करेंग्षा में हमुजए सामान करें। साङ्पने मुझरों का हम भुजरा की जोलिस होलिफ हरें, मुझरों का हुआर्ग का शामान करेंrov, ग्रश्ट का पंधिए। जवान है। कि शाम हमें जोथ। वाण। इंसान क्या दिस्मे कि वाग्यार नहीं है, वीद क्या दिस्मे कि कोई तान नहीं है, मंदिर की मुर्थियों से दुआ मागने वादों, मावाब से बढ़ करते हैं। यह आमारे वादों नहीं कर सकते हैं, तो दुनिया में किसी धीरत रुथा कोई फायदा आपको कि विली हमादा पादे है है। मेरा मत था कि मैं नखनौ उपर नखनौ माद। थाके तो मैं बहुत बेर लेकांग करते हुए यह आपी एक त्री लोगियों के सब लिखे हैं लेकिन कभी की अपनी सिमाएं है कहता है को मन पाता है पर देखें कोई तरह कुछ है अब लोगी पर दूगा आप बहुत अच्छा कभी खत्म लिए तो आप्मिया सब अब लोग करता हुए आप यह यह जी लिखाय सब लिखाय क्या क्या सुनाएं राज सापको भी सुनाएं मैं लखनौ में हूँ इसलिए लखनौ की नजब की कौपी आके सांदे रहा हुए मैं देखकर पढ़ता हूँ क्योंको ममाइल में और लखनौ आया हूँ को मैं समर्पित करता हूँ क्या साथ कि हजारों शेरों में उंचा खराना लखनौ का है पहली बार पढ़ रहा हूँ का दात देना तो दिल खोल के देना मुझे लगे कि मैंने लखनौ में लखनौ पर पढ़कर मुझे दखती दें कि हजारों शेरों में उंचा घराना लखनौ और अ के जमाना लखनौ मादा समγαने लखनौ के नमाबी दौर में इसकी निरानी शान कि ट्यारे। वो मेले और तमाशेते की दुनिया होस्कूती थी दमक्ती जग्मदा तीसी अवक्ती शाम होती थी नवावी शहर है जिसको की लक्षमन में बसाया था यहीं हजरत महले हुसना अपना दिखाया था यहीं बेगम ने गज़नों की शमा जमकर चलाई दी यहीं बारातरी में शाह सजाई ती यहीं परकास की बुल्फी यहीं लाजा की ठंडाई यहीं है भूल भूलिया किसी ने राह ना पाई यहां ज़त्ति वर्वों की कतारे चर्मदाइब आती है यहीं पर शांद को चग्रत की हुरे मुष्कराथी है गिलोरी पाई की खाकर यहीं आशिक पहते है यह यहीं आकर खुद्रवों के खाकर यहीं आरे घृत्ति ने यहीं आकर कि जनता मत्रियों की राह करती है यहीं पर ठास्वर होते हैं रुकवाये जाते हैं वर यहीं पर आई भी है यहीं पर अनुर्टा किनारे अभी गोगती के हैं हनुमान का मंदिर किनारी है अभी तक इस शहर का एक जल्वा नवाबी है कि हिंदुस्तान से बाहर किना कवावी है बताओ आग का ऐसा की भी और देखा है यहीं अम्बेदकर उद्यान नुलिया पार्फ होता है नवाबों के शहर की आज भी शाही कहानी है पुरा में दौर से एकर अभी तक राज थानी है सुनो जोगी यहीं पर एक अध्मिस्तान बस्ता है मिया इसका डव में पूरा देखा है अध्मिस्तान बस्ता बहुत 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 शुक्रिया नमस्ता शेयने कई लोग बहुत मुस्तेद होकर बैट रहे हैं कई यों की तो गोदों जूतेशा पर नगत रहे हैं यह बहुत अछी सुलक्षा कर श्ता है और उन पुलिस कर्मियों का मैं बहुत आभारी थी जिनोंने उधर का कुछ बल्बा शांत किया और खुद भी शांत हो गए वरना मैं तो उत्तर प्रदेश में ये खाकी वर्दी देखे आँखें तरस गई थी महराज क्योंकि जब से हां आई जी पांडा ने उतार लिया मैं तब से जब भी किसी खाकी वर्दी पुलिस वाले को देखता हूँ मैं समझ जाता हूँ ये खाकी वर्दी में गोपिया भूम रही है लेकिन आपने अच्छा काम किया क्या वेंगे साब वाव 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 एक साब में मुझे देखकर सीटी बजाई है हो सकता है काफी पहले वो बजाना चाह रहे थे लेकिने के लिए मैं आपके सौंदर बहुत हो प्रनाम करता हूँ लोग काफी संख्या में हैं और ऐसे बैठे हैं जैसे बैठने ही आए चलिए मैं आपसे जुड़ता हूँ और चार पंकियां पढ़ता हूँ गहुत सारी प्रेम मुहबत की बात हुई सुमंदुबे बहुत बढ़िया सुना के गई और हमारे जिया सहाथ मैं तो हासे बैठन का शायर अगर प्रेम को शब्द दू तो चार पंकियों आप तक पहुचाता हूँ हासे बैठन का शायर प्रेम को क्या शब्द देगा कि इश्क में इतने कुएं हैं मुझे मालूम न था इतने काफी है बात कुएं से शुरू हो रही है कि इश्क में इतने कुएं हैं मुझे मालूम न था तेरी उल्फत में धुएं हैं मुझे मालूम न था तेरे काधे पे मैं सर्रक के शाम बैठा था और एक पंक्ति में हास से आया हो तो जूम जाएं आगे से पीछे पर कि इश्क में इतने कोय हैं मुझे मालूम न था तेरी उल्फत में धूए हैं मुझे मालूम न था तेरे काधे पर में सररक के शाम बैठा था तेरी जूलफों में जूए है ये सर्वेस अस्थाना बैठा है वाँ देख बाल जुए होडर ना बहुत पदाई देता हूं भाई बर्मा जी हमारे अधर बैठे हैं और में बढ़े नाम यहां बैठे हैं वसीम बरेलवी सहार प्रहात इंदोरी जी और इधर कुमार विस्वास आसी शनल और सर्वेज भाई मैं दिल्ली से आया हूं आपके बीच राजनीत की नगरी से चार पंतियां राजनीत के नाम पढ़ता हूं पिछले दिनों यहां बहें जी की सरकार थी आप सब जानते हैं उन्हें अटल जी ने अपना दिल्ली से समर्थन दिया था उस समर्थन पर मैंने चार पंतियों में एक टिपणी की थी और टिपणी की सवारी होनी चाहिए कि मैंने कहा अटली जी आपने ये सोचा कैसे कमल उपे हाँ थी की सवारी होनी चाहिए मनु आदियों ने बड़ी देर में विचार किया भाज़पा और बसपा में यारी होनी चाहिए अटली जी बोले ये तो देश की परंपरा है नर के मुकाबले में नारी होनी चाहिए और अंतिम पंति में तर्क लगे तो एके खात समर्थन करें क्या कले जी बोले ये तो देश की परंपरा है नर के मुकाबले में नारी होनी चाहिए कि देश की कमान को कुवारा है समाल रहा उत्तर उप्रदेश में कुवारी होने चाहिए कि अधिया कि अधिया कि अधिया कि अधिया कि यह सब बसपा वाले हैं बर्मा जी बहुत खामोस बैठें ऐसा कुछ नहीं हो आप लिश्चिंत रहें और अप्तों साब ना कुवारा है ना कुवारी है एक सरदार जी की बारी नई सरकार आई मैंने टिपणे की कि संसद में बागी मंत्रियों पर हंगामा हो रहा है लोकतंत्र का ड्रामा हो रहा है आपस में चल रहे हैं जोरदार मतभेग और उधर मन मोहन सिंग सोनिया जी से पूछ रहें कि मैडम पगणी मीली बांधूने सकें ये राजिनीती की विडमना है राजिनीती एक व्यापार बन चुकी है कैसे कैसे लोग आते हैं कैसे परचार करते हैं मैं परचार का छंदेक आपको सुनाता हूँ किस सपावा ले बोले की मुलायम जी को लाया हूँ मैं कैसे परचार हुए होंगे निकाए चुनाओ किस सपावा ले बोले की मुलायम जी को लाया हूँ मैं बस उपा में मायासी दिवानी देख लीजिए माल बुक रहा है खामोशी से मत सुनों देखो साथ मुझे खामोशी में पढ़ने की आदत नहीं है पिछले दिनों मैं मुंबई गया सहाब मैं कविताएं सुना रहा हूँ एक आदमी बिल्कुल हस नहीं रहा है मुस्करा नहीं रहा है बिल्कुल भाई साथ की तरह मैंने का बैसाब मैं असाने की कोशिस कर रहा हूँ आप हसी न आदमी रखे हुए। फिर मैंने का आप ताली भी नहीं बजा रहे हैं, मुने खुद क्यूं वजाओं। अमीर हूँ, आदमी रखे हुए। थोड़े दिन बाद उसकी शादी भी। मैं समझता हूँ, आप लोग इतने अमीर न हो जाएं। बात पहुचे तो आपका समर्थन आना चाहिए। कि सपावाला बोला कि मुलायम जी को लाया हूँ, मैं बसुपा में मायासी दिवानी देख लीजिए। और जनता दल बोला कि मैं दल दल में फसा हूँ। लालू बी पीसी कोई मिशानी देख लीजिए। कांगरेसी बोला कि विदेशी माल लाया हूँ। कांगरेसी बोला कि विदेशी माल लाया हूँ। एक बार इटली की रानी देख लीजिए कांगरेसी बोला की विदेशी माल लाया हूज एक बार इटली की रानी देख लीजिए भाजी पाई बोला डवानी देख लीजिए या बार बार राजा हिंदुस्तानी देख लीजिए राजनितिक पार्टियों के चुनाव चिन से एक्षन सुनाता हूं कि मैंने एक तुबालिका से हाथ मिलाने को कहा वो बोली कि भाग जा तू कांगरे से आई है और सांसे गुमान से तू साइकिन से गुमता है ऐसा लगता है तू सपा का अनुयाई है मैंने कहा फूलो देखे प्रिये मत भूलो करो राबड़ी बनाने की कसम तुझे खाई है और एक पंक्ति एक पार्टि को समर्पित करता हूं उसके चरित्र को आप समझ जाएं तो बताएं वह शारा कि मैंने कहा फूलो देखे प्रिये मत भूलो करो राबड़ी बनाने की कसम तुझे खाई है फूलों देखते ही वो कुमारी बोली ब्रमुचारी शादी तो करेगा नहीं तू तो भाजी पाई उसके बाद से जब भी कुमारा आदमी मुझे दिखाई देता है मैं समझ जाता हूं यह उसकी उसकी हो नहीं गई और या फिर यह भाज पाई राजनीती में कैसे कैसे लोग आ गए सहाब सब लोग इतने पढ़े लिखे नहीं आते लोग वर्मा जी की तरह मुझे तो बताया गया बहुत परहे लिखे हैं लेकिन कैसे कैसे लोग राजनीती में आने लगे मैं तो दिल्ली रहता हूँ संसत की सितियां देखता हूँ शुद्ध व्यंग आप तक पहुचाता हूँ कली भई आपको समपित करता हूँ कि कोई यहां डाकूली यह चाकू है लडाकू कोई जीत के चुनाओ नाओ जैसे तन जाते हैं धूल में खेले न कभी भूलू से इस्कूल गए बिना पढ़े लिखे सिक्षा मंत्री बन जाते हैं मैंने कहा बिये बिना पिये रखते हैं आप पिये बिना कैसे फाईलो को निप उटाते हैं और एक पंक्ति का ब्यंद जीवन की सर्वसेष्ट पंक्ति पढ़ता हूँ आप सब के साथ ने जो कविता समझने वाले लोग है वो एक पंक्ति के ब्यंद को पैचाने कि मैंने कहा बिये बिना पिये रखते हैं आप पिये बिना कैसे फाईलो को निप उटाते हैं वे बोले कि का महा मंगूठे से चलाते हैं जी पहले चूसते थे अब लगाते हैं और दिखाते हैं वाँ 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 मैं समझ रहा हूं बिल्कुल बिल्कुल कहीं लोग दुबारा पढ़ने के लिए कह रहे हैं मैं समझ गया यह सब सप्लीमेंटरी से पास हुए हैं मैं एक दीट पढ़ देता हूं हाँ हम एक दीट थोडी से देश और दुनिया में क्या-क्या घटनाएं घटी, उन घटनाओं का एक चित्रहार आपको दिखाना चाहता हूँ गीत के साथ आप सब की तालियों की ताल होगी तो आनंद आएगा दो-तीन तालियों के लिए बहुत भेनेवाद आए मैं गीत पढ़ता हूँ और भरपूर आनंद ले आप कि देखो कुरुसी की बलिहारी ओ जमाना बदला जाए ऐसे मैं सुनना जैसे संतोसी माता की कता होगा कि देखो कुरुसी की बलिहारी ओ जमाना बदला जाए करदी खटिया खड़ी हमारी ओ जमाना बदला जाए कि देखो कुरुसी की बलिहारी ओ जमाना बदला जाए हुआ फील गुड फेल अटल जी हो गए पानी पानी हुआ फील गुड फेल अटल जी हो गए पानी पानी भारत उदय करथले डूबा कहते हैं एडवानी इटली वाली पड़ गई बारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुरुसे की बलिहारी ओ जमाना बदला जाए पहले अमुरी का रहता था सबसे लेकन उसकी चाती पर चश्च बादल्द बैठा करता फिरता सबसे रार यो रमाना र३ा वह वाबा क्या हुष रूए वाबा क्या करने हैं पिर प्लूज करता वाबा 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 बाल भाल estimate भाल बाल मुझे तो याद आता है कि इसी तरह अगर पुरुस पुरुस को वर माला पहना ही तो परिवार नियोजन के सब मसले अलो जाए कि पहले अमुरी का रहता था सबसे एंठा एंठा लेकिन उसकी छाती पर जब सेला दिल नद बैठा करता फिरता सबसे आरी ओ जमाना बदला जाए देखो पुरुसे की बल्यारी ओ जमाना जो लोग हाथ बानके बैठे हैं अभी भी उनके लिए कुछ पंकिया पड़ता है कि जो नरताली नहीं पीटते उनको पीटे नारी कि जो ज़्यादा ताली पीटेगा हम होंगे आभारी पीटो शर्मा और तिवारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुरुसे की बल्यारी ओ जमाना बदला जाए सब कवियों की इच्छा सोता ताली खूब बजाए और लिफाफा दिये बिना सईयों जग खिसकल नचाए कि अभा भाभा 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 ना ये मामला वर्मा जी बहुत पूने में बैटे हो इदा आए कि सब कवियों की इच्छा स्रोता ताली खूब बजाएं और जहां ऐसा हो जाता है वहाँ इस कुमार विश्वास की हालत क्या होती है कि सब कवियों की इच्छा स्रोता ताली खूब बजाएं और लिफाफा दिये बिना सईयों जग खिसक न जाएं कई लोग बीच बीच में उठ रहे थे साब कभी इदर से कभी उदर से मैं ये पंतियां पढ़ता हूं और दावे के साथ पहता हूं कि किसी की उठने की हिम्मत हो ये सुनने के बाद तो मैं उसकी हिम्मत देखना चाहता हूं और अपने कहने के सलीके पर आपकी दाथ देखना चाहता हूं कि मेरी कविता सुने बिना जो बीच में उठ कर जाएं कि मेरी कविता सुने बिना जो बीच में उठ कर किता जी खत्रे में पड़ जाएं कि मेरी कविता सुने बिना जो बीच में उठ कर जाएं राम करे वो अपने घर में गुसा पलो सी पाएं कोई जाना चा रहा है बाईस आप तो कह रहे हैं अपन सबेरे तक ली जाएंगे किराम करे वो अपने घर में गुसापडो सी पाएं डूबे उनकी लुटिया थारी ओ जमाना बदला जाए तेको कुरुसे की वलिहारी ओ जमाना बदला जाए पासवान का ब्रम तूटा और वापस आगए बूटा विहार की स्थिति की पासवान का ब्रम तूटा और वापस आगए बूटा उखर गया अब की बिहार में लालू जी का खूटा रबरी बना रही तरकारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुल सेगे वलियारी यो जमाना बदला जाए कि लालू बोले सीम रहकर नौनौ बच्चे जाए अटल बी आरी पीम होकर बाप नहीं बन पाए और अगली पंती दक्षिन की हो है याटल बी आरी पीम होकर बाप नहीं बन पाए अम्मा बन गई एक कुलारी यो जमाना बदला जाए के खो कुल सेगे वलियारी यो जमाना दुबारा पढ़ने से यार व्या थोड़ी हो जाएगा है कि लालू गोले सीम रहकर नो नो बच्चे जाए अटल बी आरी पीम होकर बाप नहीं बन पाए अम्मा बन गई एक कुलारी यो जमाना बदला जाए देखो कुल से की बलियारी यो जमाना बदला जाए अपनी बीबी नहीं सुआती दूजी पर लल चाए सर्वेस अस्थाना को समर्पित कुछ पंपना जाए ये इसकी किसमत है ब्यार के समय भी नहीं पुला था ये अजीब प्रेम है ये बोतल बहुत काम आती है जिन्दगी में साथ ये बोतल बहुत काम आती है बच्चा पैदा होता है पैदा होते ही उसके मूँ में दूब की बोतल इस्कूल जाने लगता है तो पानी की बोतल लेके जाता है लगता के और बड़ा होता है तो दोस्त लोग बियर की बोतल पकड़ा देते हैं और थोड़ा बड़ा होता है तो दोस्त विस्की बोतल पकड़ा देते हैं विस्गी जादा हो जाए तो गुलुकोस की बोतल है और गुलुकोस की बोतल जब काम करना बंद नहीं करती तो खून की बोतल चड़ानी पड़ती है और जब खून की बोतल भी बेकार हो जाती है तो अंत्र में गंगाजल की बोतल है यह बोतल पर बोतल माले जोड़ता हूँ कि अपनी बीबी नहीं सुहाती दूजी पर ललचाएं अगर मोनिका मिल जाए तो सबत लिंटन बन जाएं लेकिन मिलती नहीं वेचारी ओ जमाना बदला जाएं वेको पुर्जीगी वलिहारी ओ जमाना बदला जाएं अंतिम पंकिया मैं आप सब के लिए पढ़ता हो जिस मन से आपने मुशारा सुना है कभी सम्मेलन सुना है कि लंदन देखा पेरिस देखा और देखा मरी का मगर ये महमूदाबाद के आगे सब कुछ лागा फीका अपने लिए बदा दो तारी ओ जमाना बदला बैट ने ने पढ़ेंगे आप बैट जाईए डाक्टर सुनीन जोबी से दर्खास है कि वो एक रचना होता है मैं बहुत बहुत आभार आपने बहुत मन से सुना और बहुत प्यार मुहब्बत की बात हो गई इससे पहले मैं सुचता हूँ राजिमी छोड़ता हूँ और थोड़ी देर मुहब्बत पे आता हूँ एक भाई ने इधर यू करके सुल्मान खान स्टाइल में अपनी इशर्ट फेकी थी हाँ आए आगे लोग सुझाओ देते हैं आदमी को यहां बहुत सारे लोग ऐसे बैठे हैं पिछले दिनों मैं बाबा रामदेओ जी के यहां गया एक कभी समिलन किया था वहां मलीका शेरावत भी आई थे मैं सोचता रहा क्या कहा होगा मलीका शेरावत ने बाबा रामदेओ से मलीका जी का नाम सुनकर जो बुजर्गों के चेहरों पे रौनक आई है मैं बताता हूँ क्या कहा होगा व्यंग आपकर पहुंचे मलिका जी ने कहा होगा बाबा आपने लुंगी लगाई पूरे देश में पुरसिधी पाई गांधी जी ने लंगोटी लगाई पूरे संसार में पुरसिधी पाई बाबा मैं पूरे ब्रह्मान्ड में नाम कमाना चाहते। लोग सुझाओ देते हैं कि आदवीं को प्रेम करना चाहिए, महबत करनी चाहिए और ऐसे ऐसे लोग सुझाओ देते हैं जिनकी खुद की शाधी भी नहीं उरी होती है और उनकी तो छोड़ो उनके बाद की भी शादी दूए वो कहते हैं मैं तो कहता हूँ प्रेम एक ऐसा रोग है जिसमें न एलो पैथी काम आती है न होम्यो पैथी काम आती है बस सिम पैथी काम आती है कि अंधे हमें शेहर का रस्ता बता रहे हैं अंधे हमें शेहर का रस्ता बता रहे हैं लंगडे हैं जो वो हमको चलना सिखा रहे हैं वो हमको महबत की पोथी पढ़ा रहे हैं और एक पंक्ति में भर पूरा हास हाथ फिर खुले कि वो हमको महबत की पोथी पढ़ा रहे हैं जो अपनी प्रेम का से राखी बंधा रहे है जो अपनी प्रेम करता है पड़ी मुश्किल होती है क्या मुश्किल होती है चार पंक्रियां देखें आप मुश्किल क्या होती है प्रेम क्या है आशुओं में डूबी मेरे प्यार की कानी भीतर से है बुड़ापा बाहर से है जवानी तेरी नजरे कैसे मिलाए जानी कि नजरों से तेरी नजरे कैसे मिलाए जानी तेरी दाएं आखकानी मेरी वाईं आखगाने तेरी दाएं आख मैंने कुमार विस्वास से पूछा मैंने का भाई बड़ा कवी बनना चाता हूँ क्या करूँ बले बड़े कवीयों की किताबें पर हूँ मैं बच्चन जी की मदुशाला लाया पढ़नी शुरू की बच्चन जी चल बसे काका आससी की किताबे लाया पढ़नी शुरू की काका जी भी चले गए कल शाम को में कुमार विश्वास के घर गया मैंने का कुमार भाई आपकी कोई पुष्टत पढ़ना चाहता हूँ यह बहुत तेज आदमी अंदर गया और पत्नी की उठा लाया बोला इसे पढ़ो वो भी कविताएं लिखती है मैं समझ गया कि अगला पत्नी से कितना प्रेम करता है मैं मोबाईल पे बात कर रहा हूँ बोला किस से बात कर रहा हूँ मैंने का बीबी से बोले आधे गंटे हो गया बीबी से बात मोबाईल पर मैंने का मेरी थोड़ी है यह प्रेम से हाथ से निकालने की सिती है ओगाना आता है रात भाई तेरी आखे जुकी जुकी तेरा चेहरा खिला खिला मगर जब चेरे पर हाथ फिराया तो धाई सोगरा उन फेरें लबली मिगा ये प्रेम में मुश्किले क्या क्या है मैं एक गीत पढ़ता हूं और अगर आपको लगे कि ऐसे संबोधन ऐसे अंतर आपने प्रेम में कभी सुने नहीं तो एक एक संबोधन एक अंतर पर आपके ठा आपके मस्ति आपकी तालियां चाहता हूं प्रेम से हास निकालता हूं और ओगीत परता हूं कि मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है खेल प्रिये तुम एमें फस्ट डिवीजन हो मैं हुआ मैं ट्रिक खेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्य नाम लेते ही बाबा उठ खड़े हुए येतना भी मुश्किल नहीं है बाबा लेकिन जाईए पता नहीं आदमी कब 20 से अचानक इस से कोई भी उठता है तो दूख होता है कभी को अच्छा है मैं अंतर बता है कि तुम फोजी अपसर की बेटी मैं तो किसान का बेटा हूँ तुम रबडी खीर मलाई हो मैं तो सत्तू सपरेटा हूँ तुम एसी घर में रहती हो मैं पेड के नीचे लेटा हूँ तुम नई मारूती लगती हो मैं स्कूटर लंबरेटा हूँ इस तरह हैं अगर हम चुप चुप कर या पसमें प्यार बढ़ाएंगे तो एक रोज तेरे डैडी अमुरीस पुरी बन जाएंगे सबहदी पसली तोड मुझे भिजवा देंगे वो जेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है खेल प्रिये तुम अरब देश की घोडी हो मैं हूँ गदहे की चाल प्रिये तुम दीवाली का बोनस हो मैं भूखों की हर ताल प्रिये तुम हीरे जड़ी तस्तरी हो मैं अलमुनियम का थाल प्रिये तुम चिकन सूप बिरियानी हो मैं कंकरवाली दाल प्रिये तुम हिरन चोकडी भरती हो मैं हूँ कछुए की चाल प्रिये तुम चंदनवन की लकडी हो मैं हूँ बबूल की चाल प्रिये मैं पके आमसालट का हूँ मत मारो मुझे गुलेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है ये पंतियां आप याद करने और घर में इस्तिमाल करने कभी जगड़ा नहीं है कि मैं शनी देओ जैसा कुरूप तुम को मलकंचन काया हो मैं तन से मन से कासी हूँ तुम महा चंचला माया हो तुम निर्मल पावन गंगा हो मैं जलता हूँ आपतंगा हूँ तुम राज धात का शांती मार्चु मैं हिंदू मुसलिम धंगा हूँ तुम हो पूनम काता जो महल मैं काली गुफा आजनता की तुम हो बरदान विधाता का मैं गलती हूँ भगवन्ता की तुम जट विमान की सोभा हो मैं बस की ठेल अंपेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है ठेल प्रिये तुम नई विदेशी मिकसी ओ मैं पत्थर का सिलबटा हूँ तुम एके सेंतालिस जैसी मैं तो एकदेसी कट्टा हूँ तुम चतुररा बड़ी देवी सी मैं भोला भाला लालू हूँ तुम मुक्त शेरनी जंगल की मैं चिडिया घर का भालू हूँ तुम व्यस्त सोनिया गादी सी मैं बीपी सिंग साथाली हूँ तुम हसी माधूली दिक्षित की मैं पुलिसमेन की गाली हूँ गर जेल मुझे हो जाए तो दिलवा देना तुम बेल प्रिए मुश्किल है अपना मेल प्रिए ये प्यार नहीं है कि मैं धाबे के धाचे जैसा तुम पांस सिटारा हो तल हो मैं मुए का देसी ठर रा तुम रेड लेवल की वोतल हो तुम चित्रहार का मधुरगी तुम एक सिदर्सन की जाड़ी हूँ तुम विश्व सुन्दरी सी महान मैं ठली आचाप कबाड़ी हूँ तुम सोनी का मोबाइल हो मैं टेली फोन वाला चोंगा तुम मचली मान सरोवर की मैं सागर तटका हूँ भोंगा दस मंजिल से गिर जाओंगा मत आगे मुझे धकेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है खेल प्रिये कुछ राजनी सेंतर सुनाता हूँ कि तुम जया पर्दा की सारी ओ मैं शेखर वाली डाढी हूँ तुम सुसमा जैसी विदुशी ओ मैं ललू लाले नारी हूँ तुम जया जे टली सी को मल मैं सिंग मुला या मुसा कथोर तुम हेमा माली निसी सुन्दर मैं बंगारू की तरैंपूर तुम सत्ता की महरानी हो मैं विपक्ष की लाचारी हूँ मैं अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है वो बार बार हाजिरी इसलिए लगा रहे हैं कि भी मुझे बत भूल जाना लेकिन दोस्त मैं आप से कहता हूं कि तुम्हारी शान घट जाती की गुस्सा या रुत्बा घट गया होता जो गुस्से में कहा तुमने वही हसकर कहा होता यह आवाज उदर से ना लगाएं तो ज़्यादा अच्छा है मैं शुरू होना चाहता हूं सब लोग सुनना चाहते हैं एक बार बताएं मुझे तालियों से बस अब्योधान नहों जो कुछ भी कहना है वो बाद में कहलेंगे लेकिन फिलाल मैं आपके सामने हूं लोग कहते हैं वाट्सॉप आ गया ट्विटर आ गया इंस्टाग्राब आ गया फेस्बूक आ गया कविताएं कौन सुनता है कोई आके यहां देखे राम लीला का यह पावन मंच नौरात्री के इस परवपर सुरुवात में हम यहां हैं कविता सुनने वाले कितने सारी लोग यहां सालीमार भाग में हैं मैं कविता की दस पंक्तियों में पैरवी करता हूँ क्योंकि इस समय तक जो लोग बैठे हैं और आधनिया रेखा जी बैठी हैं तो निश्चित तोर पर कविता कुछ न कुछ सुनना चाहते हैं मैं पैरवी करता हूँ सबसे पहले दस पंक्तियां पढ़ता हूँ कि वो कविता थी जिसने गोरी को शब्दबान से मारा था वो कविता थी जिसने गोरी को शब्दबान से मारा था वो कविता थी जिसके स्वर में दिनकर जी ने हूंका रहा था वो कविता है जो मानस बनकर घर-घर गाई जाती है वो कविता है जिसको गाकर आरती सजाई जाती है समर्थन कमजोर नहीं होना चाहिए वो कविता है जो मानस बनकर घर घर गाई जाती है वो कविता है जिसको गाकर आरती सजाई जाती है वो बंदे मातरम कविता थी सब गोरे आग बबूले थे वो कविता थी जिसको गाकर से नानी फांसी जूले थे, ये कविता मंदिर में जाकर गाओ तो भजन बन जाती है, दरवारों में जाकर गाओ कविता चारन बन जाती है, रंगों के बीच अगर गाओ कविता होरी बन जाती है, मा का स्वर मिल जाता है तो कविता लोरी बन जाती मत पूछो कविता की उलान ये स्वाभिमान बन जाती है और एक पंक्ति में कविता का जो सम्मान हिंदुस्तान में है वो कहीं दुनिया में नहीं है मैं सिद्ध करता हूँ आप तालिया बजाना कि मत पूछो कविता की उलान ये स्वाभिमान बन जाती है कविता ही है जो सवा अरब का राष्टगान बन जाती है ये राष्ट कहीं न सो जाए रातों में जागा करते हैं इसकी खुशाली की खातिरिये मननत मागा करते हैं ये मीर कभीरा सूरा के वंसा जिनका बंदन करिये और दोनों हाथ उठा करके कभीयों का बंदन करिये वाव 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 क्या कहने है रोक्टर साथ तो बहुत मन से आप बैठे हुए हैं छोटे-छोटे बच्चे भी बैठे इस समय तक वह बहन की विदाई हो रही तो छोटा वाला भाई दोड़ के बाप के पास गया बोला पापा पापा दीदी रो रही जीजा जी नहीं रो रह तो बाप ने समझाया बेटा दीदी तो केवल गेट तक रोएगी जो लोग समझ रहे हैं वो तालियां बजा रहे हैं बाकी लोग समझने की कोशिश कर रहे हैं यह मुझे रावन बता दिया चेतंगी जितनी बारिस आजकल हो रही है गुजरात से मैं अभी लोटा हूँ नहीं डूबा डूबाना पड़ेगा जलाने की जलाने की वजाए डूबाने की नौबत आजाएगी इतनी बारिस हो रही है रावन को कोट जाना पड़ा जजने कहा गीता परहांत रखके खसम खाओ जो कहोगे सच कहोगे सच के सिवा कुछ नहीं कहोगे रावन ने कान किताबों में फोटो रखती हैं सलमान खान का विराट कोली का बाद में इनकी शादी किसी जेठालाद से हो जाता है साुधान रहना चाहिए देखो अभी मानिया सोनिया जी वो चितंब्रा मची से मिलनें तिहार जेल गए लाटके आई तो बच्चों को पूछा चारा लोगों 여िक इसमयुगों। यह देखो असली बाजबाई की पैचान यह कोई बात नहीं देखो मैं तो किवाल अनंद देने आया हूँ मैं चार पंक्तिया सुनाता हूँ ताल से सुनोगे तो और अच्छा लगेगा केचिरिवाल जी की यहां सरकार है आप अनंद लेना सारे परिवर्तन लोग सबाद चुना हुआ वहां से चार पंक्तियां हसी की निकालता हूँ सब लोग प्रधान मंत्री बनना चाहते थे हुआ क्या कि माया की जो हसरत थी वो प्यासी चली गई वन टू थ्री फॉर ऐसे करेंगे कि माया की जो हसरत थी वो प्यासी चली गई वन टू थ्रे अभी भी कुछ लोग ऐसे ही बैठे हैं जैसे पहले थे इतने कवी सुनने के बाद इन में कोई परिवर्तन नहीं आना मैं इन से कहता हूँ जो हाद बांद के बैठे हैं कि पसीने की करो पूजा गरीबी भाग जाएगी जरा सा मुसकरादो बदनसीबी भाग जाएगी जो चेहरे पर हसी होगी पडोसन गाल चूमेगी आप बैया ने ताली बजाई है पहली बार इससे इनके चरितर का भी पता चलता जो चेहरे पर हसी होगी पड़ो संगाल चुमेगी जो मू लटका के बैठोगे तो बीबी बाग जाएगी कि माया की जो हसरत थी वो प्यासी चली गई जीती तो इस उम्रती की उदासी चली गई मोधी के फिर से आने से ये फाएदा हुआ केजरिवाल की खासी चली गई परिवर्तन तो हुए हैं, ऐसा नहीं अगर ये तालियां दसकुना कर दो तो मैं आपका आनंद सो गुना करने का वादा करता हूँ जिनको ज्यादा अच्छा लगा करें, वो हाथ उठा के तालियां बजाएं, जिनको कम अच्छा लगें, वो हाथ नीचे कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इधर वाले वीसी प्रोग्राम में हैं न, आदमी विपच्छ से भी कुछ मतलब नहीं है, कुछ लोग विरोध में चाते हैं, मेरे परोज में बित रहते हैं, गावतो वो रोस अबेरे रेखा जी, लोटा लेकर निकलते हैं, मैदान की तरफ, तो मैंने उनसे कहा कि भी, तुमारे घर में भी सोचा ले बना है, और अनुदान से बना है, फिर यह आप लोटा लेकर रोज सुबो क्यों जाते ह गोले जोगी जी हम विपक्ष में हैं ना, तो यह यहां विपक्ष मत दिवाई, उत्तर प्रदेश में योगी जी की सरकार आई, उन्होंने एंटी रोमियो स्कॉट लागू किया, मैंने उनसे पूछा भई एंटी रोमियो क्यों बनाया, तो उनका जवाब सुना, सियासत से के समंदर में उतरने नहीं दूँगा, के चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूँगा, मैं भूब की गलियों से गुजरने नहीं दूँगा, इक रोमियों से योगी जी ने बात ये कही, जो मैंने ना किया, तुमें करने नहीं दूँगा, जो मैंने ना किया, जिन्दा बात और चार सुना लूँ मैं, और चार सुनाू. मेरे मतलब की तालियां भी हैं नहीं, मैं. नया कानून मना मोटर वेखल, वहां से टैनी निकालता हूं. कि जयादा की, सब लोग ताल दे सकते हैं, गा सकते हैं, मैं समापन का कभी हूं, इसके बाद कोई और मौका नहीं मिलेगा आपको ऐसे करने का, ताली बजाने का यहाँ कि ज्यादा की जरूरत थी पे थोड़ी खरीद ली, रोटी नहीं मिली तो पकोड़ी खरीद ली बढ़ते हुए चालान के आलात देखकर, हमने तो कार बेंच के गोड़ी खरीद मोदी जी ने नोट बंदि की, मैंने उससे भी जी निकाली कि मर्दों के लिए मोदी जी कथीम निकालो मिठा तो बहुतो चुका नमकीन निकालो अच्छा किया जो नोट बदल डाले आपने बीबी को बदलने की भी स्कीम निकालो इस मामले पे पूरा भारत एक है कोई बदल नहीं है मैं एक हास्रे का गीत पहले पड़ देता हूं मोदी जी की सरकार दुबारा आई तो मैंने एक गीत को थोड़ा सा परिवर्थित करके आपके सम्मुक प्रस्तूत करता हूं अरे विपक्ष यह सब एक ही पक्ष है यह चाहें विपक्ष में हो चाहें पक्ष में हो भारत तो सबका पक्ष है ना तिरंगा तो सबका पक्ष है ना यह भी भारत के ही है इनका भी जंडा तिरंगा ही है यह भी हमारे ही लोग है कोई अलग नहीं है आनंद लो मैं भी किसी प कि सारे दलों में मचा है हाहा कार रसिया जो हम के सुनोंगे तो ज़्यादा मज़ा आएगा और अधी लाइन हमारे साथ गा भी सकते है कि सारे दलों में मचा है हाहा कार रसिया फिर से मोदी ने बना ली सरे कार रसिया ये लाइन सब किये congo race के लोगो यह मत सुनना का ये भी बाजपा वाले है बाजपा वाले है लेकिन हाँ कोई बाजपा थी कोई बाजपा थी अच्छे कामों के लिए सब बाजपा वाले की हो जाओ बुरे काम हो तो चानज इधर चले जाओ कि सारे दलों में थाल से सुने, सारे दलों में मचा है हाहाकार रसिया, फिर से मोदी ने बना ली सर, कॉंगोरेस के लोगो, जो बोया वो भोगो, राहुल बाबा चुइंगम खाओ, बैठके देखो पोगो, कोई बुराई के है उसमें, मैं भी देखता हूँ पोगो, मेरे बच्चे भी देखत कि कॉंगोरेस के लोगो, जितना तालिया उतना अनंदी दर्स है, कि कॉंगोरेस के लोगो, जो बोया वो भोगो, राहुल बाबा चुइंगम खाओ, भैटके देखो पोगो, सिंधिया दिग्गी राजा, बजगया सब का बाजा, चिदम बरम से कहें सोनिया, लुंगी डां दिखा जा, एक पंक्ति पर समर्थन देना, पूरा चुनाव एक पंक्ति पर था, कि चिदम बरम से कहें सोनिया, लुंगी डांस दिखा जा, यूवरा जो कोले डूबा चौकिदार रसिया, फिर से मोधी ने बना ली सर, जोरदार रसिया, सोच रहे हैं अन्ना, सूख के हो गय गन्ना, धरना देते देते देखो सीयम बन गया मुन्ना, धरना देते देते देखो सीयम बन गया मुन्ना, खाली फिरे का धया, डूब गई है नया, चंद्रा बाबू आंध्रा में करते हैं धया धया, धया, चंद्रा बाबू एक पंक्ति पर फिर आनंद लेना, कि गायल नागिन जैसी ममता की फुपकार रसिया फिर से मोदी ने पना ली सर जोरदार रसिया तेजस्वी कुसवाहा दोनों हो गए स्वाहा यार कि तेजस्वी कुसवाह तालियों में वो गर्वाट नहीं है जो मुझे आनंद कि तेजस्वी कुसवाह दोनों हो गए स्वाहा हार गया गटबंधन माया करती करंदन खुशिस्म्रती रानी रोय सोनीया रानी ऐसी चाल चली की सारे हो गए पानी पानी जो सी अडवानी को भेज दिया हरी द्वार रसिया जो सी अडवानी अब यह कोंग्रेस इँने ताली ब अरिद्वार रसिया, फिर से मोदी ने बना ली सरकार रसिया, अमरीका था खीजा, आजी लोटे हैं, कि अमरीका था खीजा, नहीं दिया था बीजा, अब कहता है जी जा जी आ कर खा जाओ पीजा, अब कहता है जी जा जी आ कर खा जाओ पीजा, ये गुजराती भाया, ऐसा द कि नुट की बंदी करके भी ये 300 सीटें लाया नोट की बंदी और अगली पंक्ति पर आत उठाना आनंद देखना कि नोट की बंदी करके भी ये 300 सीटें लाया अब की नस्बंदी करने को है तुआ अब की नसबंदी करने को है तैयार रसिया फिर से मोधी ने पनाली सर जोरदार रसिया अमिष्या हकी माया ऐसा लठ गुमाया जीना ठोक के तीन सो सत्तर का कर दिया सफाया वो गए गाल गुलाबी मिल गई देश की चाभी जंता कहती मोदी भाईया घरले आओ बाबी एक छोटा मोदी कर दो तया जरूरत है एक चोटा मोदी कर दो तैयार रसिया वर्ना लालू जी से ले लो एक उदार रसिया फिर से मोदी ने बना ली सरकार कर दोस्तों बेठेंगे तो एक कविता और सुना देंगे और मेरा निवेदन है कोई जाए नहीं बाबू बैठो ना कश्मीर पे बहुत जवादस कविता लिखी है अभी आपने नहीं सुनी होगी एक हफ्ता पहले हम लोग बनारस में थे और इस कविता ने जो जादू किया है मैं चाहता हूँ कि यहां के लोग भी सुने एक कश्मीर पे बहुत सार्थक कविता है उससे हम समापन करेंगे आज के कारिकरम का पांच मिनट की कविता है एक बार सब मिलकर तालियां बजाईए और सुनिये बजिए आज की आखरी प्रस्तूती है धारा 370 खतम हो गई है ल कश्मीर से बात करना चाहता हूं समर्थन करना तो सत प्रस्षत करना सब के हाथ करना क्योंकि मैं बहुत उमीद से सुना रहा हूं कि शायद मैं कहीं सकारात्मक बात आप तक पहुचाता हूं कि सारी दुनिया ये समझती थी, तु अकेला है, कश्मीर से बोलता हू, थुड़ा सा सयोग देंगे तो मुझे भी अच्छा लगे जा, कि सारी दुनिया ये समझती थी, तु अकेला है, भाई दैशत का तुने दर्द बहुत जोला है, लहू से बर्फ का रंग लाल नजर आता था स्वर्ग में रह के भी कंगाल नजर आता था स्वर्ग में रह के भी कंगाल नजर आता था दूर जो करती थी धारा का इशारा न रहा तेरा हम दर्द अब वो चांद सितारा न रहा तेरा हम दर्द उठे हुए आथों को सल्यूट करता हूँ ये कविता को जिन्दा रखने वाले लोग ही कि तेरा हम दर्द दो पंतियों पर सब के आथ उठे एक बार कि तेरा हम दर्द अब वो चांद सितारा न रहा आजा चल में तीरंगे के छुपा लू तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगा लू तुझको मेरे कश्मीर ये लाइन आप सब गए आजा चल में तीरंगे के छुपा लू तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगा लू तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे पूरा कश्मीर उतारता हूँ साब कि वैश्णों देवी के जैकारे लगा करते हैं कश्मीर क्या है? सारा सुंदर ये आप तक पहुचाता हूँ कि वैश्णों देवी के जैकारे लगा करते हैं रिसी कशप यहीं आसीस दिया करते हैं यहीं बरफानी अमरनाथ रहा करते हैं कष्ट सहने को ही रगुनाथ बसा करते हैं संकरा चारे ओकलहन की निशानी भी है जगमगाता हुआ डल जील का पानी भी है हर तरप चाई हुई इसके घटा मंगल की रहमतें बिखरी हुई आज भी हजरत बल की गोद में अपनी अकीदत से उठा लू तुझको मेरे गजमीर कलेजे से लगालू तुझको मेरे कश्मीर कले जेसे लगालू तुझको चप चपे पे यहां फूल खिला करते हैं चप चपे पे तेरे फूल खिला करते हैं ऐसे परवत हैं फलक से जो मिला करते हैं आसमानों से यहीं बर्फ गिरा करती है गंद के सर की हवाओं में फिरा करती है हजा पुरान यहां से वो के बागान भी हैं सौल पश्मीन खुश्क मेवे यो पकवान भी है सब प्यार दिखलाई पड़े सब कुशिकारों की तरें अमन का नूर नजर आए सितारों की तरें स्वर्ग से बढ़ के भी नायाब बना दूं तुझको मेरे कश्मीर कलेजे से लगा लूं तुझको मेरे कश्मीर कलेजे जरूरी बंद पढ़ता हूँ सुनना कि निशात बाग के फूलों की कसम खाते हैं रेखा जी समर्पित करता हूँ आपको कि निशात बाग केवल एक सतर सालों में एक ऐसा प्रधान मंत्री आया जिसने तीन सो सतर हटाने की लिशात बाग के फूलों की कसम खाते हैं जो निभाएये हैं वसूलों की कसम खाते हैं वहाँ दैषत का कोई नाम नहीं होगा अब जागे थोड़ा वहाँ दैशत का कोई नाम नहीं होगा अब हूजी लशकर कभी पैगाम नहीं होगा अब हाई अब दुल्ला ने तोड़ा है तेरा मनसूबा तुझको आबाद न कर पाई तेरी महबूबा उर्यत जैसे ना अब लोग दुरंगे होंगे हर तरफ सिर्फ ती रंगे ही ती रंगे होंगे सदा आबाद रहे तू ये दूआ दू तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगालू तुझको कि चैन देंगे तुझे मुहमागी मुरादें देंगे तुझको पत्थर नहीं हाथों में किताबें देंगे वाँ! क्या कहने है? वाँ! चैन देंगे यही बात कहनी चाहिए आज कश्मीर से कि चैन देंगे तुझे मुहमागी मुरादें देंगे तुझको पत्थर नहीं हाथों में किताबें देंगे जो भी उजड़े उन्हें आबाद किया जाएगा कश्मीरी पंडितों को हक दिलाया जाएगा जोपड़ी मुझको हवेली की तरें लगती है तेरी बेटी मेरी बेटी की तरें लगती है जोपड़ी मुझको हवेली की तरें लगती है तेरी बेटी मेरी बेटी की तरें लगती है मेरी धरती तेरी धरती पे हैं इंसान सभी हिंदू मुसलिम नहीं भारत की हैं संतान सभी एक तावाला यही राग सिखा दूं तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगालू तुझको आजा चले में तीरंगे के छुपालू तुझको एक बार सब खड़े होके इसको साथ कहेंगे मेरे कश्मीर कले जैसे लगालू तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगालू तुझको मैं बहुत शुक्र गुजार हूं और बहुत बधाई भी देता हूं इस मेराथन मुशायरे और कभी सम्मिलन के लिए जो विश्व रिकॉर्ड बनाने का संकल्प लिया नदीम साब ने संजय भाठी जी ने और सिकंदर हयात गड़बर भाई बैठें हिंदी उर्दू के नाम इस डेस पर हैं दादरी में निश्चित एक बड़ा इतिहास लिखा जा रहा है मैं आप तक पहुचने की कोशिश करता हूं बात पहुच जाए मेरी तो फिर आपकी तालिया आपका शोर आपकी महबतें भी यहां तकानी चाहिए मैं हसाने का काम करता हूं मुस्कराहते बाता हूं दुनिया में और कहता हूं कि भीड में दुनिया के पहचान बनाए रखना घर में खुशियों की इक दालान बनाए रखना अपने होटों पर यह मुस्कान बनाए रखना और इस दिल में हिंदूस्तान बनाए रखना उत्तर प्रदेश में अभी सरकार ने बंते ही ऐलान किया कि एंटी रोमियो इसकॉट लागू किया जाए महबत करने वाले प्रेम करने वालों को पकड़ा जाए उनको बंद किया जाए मैंने मुक्हमंतरी महोदे से पूछा कि ये ऐलान आपने क्यों किया ये कानून क्यों बनाया उनका जवाब सुनना मेरी बात आप तक पहुँच जाए तो मैं सियासत से हसी कैसे निकलती है ये आप तक पहुचाता हूँ योगी जी ने जो जवाब दिया मुझे एंटी रोमियों पर उस पर मैं कुछ बोलता हूँ कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूगा ये उनका जवाब है आप सब चाहें तो मुझे ताल के साथ भी सुन सकते हैं कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूगा हाँ मेरे साथ हैं कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूँगा महभूब की गलियों से गुजरने नहीं दूँगा महभूब की गलियों से गुजरने नहीं दूँगा इक रोमियों से योगी जी ने बात ये कही जो मैंने ना किया तुमें करने नहीं दूँगा जो मैंने ना किया तुम्हे करने नाल के साथ सुनेंगे तो और अच्छा लगेगा और यह समर्थन आप दस गुना कर दें तो मैं आपके आनंद को सो गुना करने के बादा करता हूँ दिल्ली की सरकार आई दिल्ली की सरकार जब केजरी वाज जी की आई तो मैंने फिर चार पंक्तियां कहीं सुनना आप राजनी से स्यासत से हसी कैसे निकलती है कि धरने पे बैठ बैठ के धन नंतरी हुए कुछ लोग समझ रहे हैं तालियां बजा रहे हैं मैं उनका शुक्र गुजार हूँ बाकी तक भी मेरी बात पहुचेगी कमाल का देश है हिंदुस्तान बहुत अद्बुत देश है सो नंबर डायल करो पुलीस आती है सो रुपे दो चली जाती है अद्बुत देश है दिवारों पर लिखना मना है ये बात भी दिवार पर ही लिखके बतानी पड़ती है देश में रहना है आधार बनवा लो नहीं रहना है उदार ले लो मोधी जी ने कहा न खाऊंगा न खाने दूंगा तो विजाई मालिया निरवोधी पेक करा के ले गया बात आप तक कहुंचे तो बताना धरने पे बैठ बैठ के धन नंतरी हुए वाँone, two, three, four धरने पे बैठ बैठ के धन नंतरी हुए वो आम आदमी के हरदय तंतरी हुए हम चीक चीक करके संतरी न बन सके वो खास खास करके मुख्य मन्तरी रहे कि किस किस के दिल में लोग यहां कब से बसे हैं आलो कुनाथ नाना के सब पेंच कसे हैं यह देख करके खुश हुए इमरान आसमी सारे बुजर्ग लोग ही मीटू में फसे हैं सारे बुजर्ग लोग ही मीटू अच्छा लग रहा है तो मुझे बताएं आपके हाथ उठें मुझे बताएं कि आप तक बात पहुँच रही है एक और ताजा घटना पर सुनाता हूँ मैं बहुत ताजा ताजा कहता हूँ कि एक दिन उन्हें दुनिया बड़ी रंगीन मिलेगी हर्मोनियम बजाएंगे तो फिर बीन मिलेगी जो लोग बुड़ापे में जो लोग जवानी में भजन गाया करेंगे उनको ही बुड़ापे में जैसलीन मिलेगी उनको ही बुड़ापे में जो लोग अभी भी उदास बैठे हैं उनके लिए मैं कहता हूँ कि पसीने की करो पूजा गरीबी भाग जाएगी जरा सा मुस्करादो बदनसी भाग जाएगी जो चेहरे पर हसी होगी पडोसन गाल चूमेगी जो मू लटका के बैठोगे तो बीबी भाग जाएगी इस देश में कहां तनाव हो जाए कहां जगड़ा हो जाए कुछ पता नहीं सा मैं बनार सकेया तो पंडित आपस में लड़ रहे मैंने एक से पूछा कि भई पंडित हो कि आपस में क्यों लड़ रहे हो तो दूसरे ने बताया कि जब इसे पता था कि मैं लेसन और प्याज नहीं खाता हूँ तो मैंने चिकन में डालने की जरुवत क्या था तब मैंने कहा कि नौरात का ब्रत छोड़ के रमजान हो गए खुश्बू लगा के इत्र की दूकान हो गए इसलाम में है चार बीबियों की इजाज़त ये सुनते ही पंडिजी मुसल्मान हो गए आनंद दुआ मैं असाने का काम करता हूँ क्योंकि मुल्ला के ना पंडित के अर्मान में रहता हूँ साहिब मैं गरीबों के इमान में रहता हूँ पूछा जो मैंने रब से अपना पता बता दे बोला कि मैं लोगों की मुस्कान में रहता हूँ वाह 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 क्या कहना राक साब 19 का चुनावाने वाला है एक संकेत मेरा समझे ये अवाम कि ऐसा नहो की रंग में ये भंग जमा दे आपकी खामोशी में मुझे मज़ा नहीं आए रहा कि ऐसा नहो की रंग में ये भंग जमा दे इस बार एलेक्सन में न चुना ही लगा दे लगता है नोट बंदी जी अश्टी को देख कर ये जेटली मोदी को केटली न थमा दे नोट बंदी की नोट बंदी से भी हाँ से सुनना साओ कि मरदों के लिए मोदी जी कि थीम निकालो मीठा तो बहुत हो चुका नमकीन निकालो अच्छा किया जो नोट बदल डाले आपने बीबी को बदलने की भी स्कीम निकालो वाहाहाहाहा अरे असल में असल में देखिए मैंने जिस भरोसे पर बड़े भाई से गुदारिश की थी और जैसे उन्होंने मेरी बात की लाज रखी माफ कीज़े आपने उस तरह से सुना नहीं एक बार जरा मुझे बताओ कि डाक्टर सुनीर जोगी को सुनने के लिए माहूल कैसा होना चाहिए ये ये माहूल चाहिए अरे वाव वाव मुझे कुछ और हुक्म हुए है बड़े शायर बड़े कवी समंच पे है मैं रंग बदलना चाहता हूँ तमाम बुज़र्ग यहां बैठे हैं नबाशाहों की दौलत से अता होती है रहमतें सिर्फ बरस्ती हैं उन्हीं लोगों पर जिनके दामन में बज़र्गों की दुआ होती है इंसान क्या जिसमें की स्वाभिमान नहीं है वो गीत क्या जिसमें की कोई तान नहीं है मंदीर की मूर्थियों तक पहुचाता हूँ स्वागत है कि बेटिया भगवान का सबसे बड़ा बर्दान है वो चीजें पढ़ता हूँ जो कहीं विश्यों के इस्थर पर कोडेबल हो कि हम बेटियों के लिए भारत क्या सोचता है कि बेटिया भगवान का सबसे बड़ा बरदान है बेटियां घर की पुरानी खिर्कियों को खोलती है बेटियां घर में हो तो घर की दिवारें बोलती है बेटियों ने घर का हरदम नाम ही रोशन किया है वक्त पर बनकर के मीरा जहर का प्याला पिया है हाथ में तलवार लेकर लक्षमी बाई बनी है इंदिरा बनकर समूचे वीशो के यांगे तनी है, मदर टेरेसा बनी करुणा का सागर हो गई है, जाके नासा में सितारे आस्मा में बो गई है, ऐस बन सौंदर इसे सारे जहां को जित लाईं, साहिना बन खेल के मैदान में भी किलकिलाईं, मूर्ख है जो बेटियों को बेटों से कम तोलते हैं, बाप की पगड़ी है, मा का रेश्मी परिधान है, बेटिया भगवान का सबसे बड़ा बर्दान है, मैं कुछ कते पढ़ता हूँ, कुछ मुक्तक पढ़ता हूँ, आप तक पहुँच जाये बात तो मुझे बताना, कि हमारे हाथ में जो फूल है, पत्थर न हो जाए, यहावा अनी चाहिए आपकी वहाँ से, मैं थोड़ा सा अपना रंग बदलता हूँ, कि हमारे हाथ में जो फूल है, पत्थर न हो जाए, मुहले की किसी बेवा का दामंतर न हो जाए तरक्तों को अगर काटो इजाजत लो परिंदों से कि अपना घर बनाने में कोई बेघर न हो जाए और पिता की उम्र के लोग बैठे हैं आपको आपके पिता की यादों तक ले चलता हूँ चार पंग्तिया आप तक पहुँचें कि समंदर मा की ममता की भी गहराई न छूपाया क्या कहना क्या कहना डग्साब और आगे की दो पंग्तिया अगर अच्छी और सच्छी लगे तो सब की हाथ उठा अगर दुआएं भी चाहता हूँ कि समंदर मा की ममता की भी गहराई न छूपाया अजारों छंद लिख तुलसी की चौपाई न छूपाया मुझे बच्पन में पापा ने छुआई थी जो कादों से जाजों से भी उड़कर मैं वो उंचाई न छूपाया वाह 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 जाजों से भी उड़कर मैं वो उंचाई न छूपाया हिंदुस्तान कहां है कहीं गीता महकती है कहीं कुरान जिन्दा है यह हम संस्कृति का देश है हासे हिंदू मासे मुस्लिम तब कहीं देश एक होता है कि कहीं गीता महकती है कहीं कुरान जिन्दा है भले हों चीथड़े तन पर मगर ईमान जिन्दा है अमीरों की तो नजरों में वो पेरिस और लंदन है किसानों और मजदूरों में हिंदुस्तान जिन्दा है एक और बुराई हमारे घरों में आने लगी है मैं इशारा करता हूँ कि गरीबी बेबसी दो सो रुपए में डाल लेती है मुसीबत कैसी भी हो खुद को ऐसा धाल लेती है पिताता है गरीब इन्सान सर पर बाप को मा को अमीरी प्यार करती है तो कुटे पालने इश्वर कहा है बगवान कहा है सब धर्म अपना अपना पता बताते है एक पता इस फकीर का भी सुनना शायद आपको ठीक लगा कि जिसे ख्वाबों में पाना हो नरीम भाई इतनी महिनत किये आपने इस मुशायरे कभी समिनन को विश्य लेबल पे पहुँचाने के लिए मैं पूरे पांडाल से चाहता हूँ कि इस बार इतना बड़ा काम जो हिंदुस्तान क्या दुनिया में कई हुआ नहीं उसके लिए इन सब लोगों के लिए एक बार तालिया बजाएं पूरा पांडाल एक बार निश्चित तोर पे हम एक इतिहासिक छण में है कि जिसे ख्वाबों में पाना हो वो सो जाने से मिलता है मेरा चहरा शहर के एक दीवाने से मिलता है क्या कहना क्या कहना कुछ लोगों के हाथ बने थोड़ा सा दिल को तकलीफ होती है शायरी की मैं फिल्मे आप बैठे है कि जिसे ख्वाबों में पाना हो वो सोजाने से मिलता है मेरा चहरा शहर के एक दीवाने से मिलता है वो जिसको ढूडते फिरते हैं मंदिर और मस्जिद में वो खोजे से नहीं मिलता है खोजाने से मिलता है वाँ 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 कि जिसे कितने लोग सुनना चाहते हैं मुझे बताएं हाथ उठागे कि जिसे ख्वाबों में पाना हो वो सो जाने से मिलता है मेरा चहरा शहर के एक दीवाने से मिलता है वो जिसको ढूडते फिरते हैं मंदिर और मस्जिद में वो खोजे से नहीं मिलता है खोजाने से मिलता है वाह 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 कविता मिशन भी बन सकती है प्रोफेस्टन के साथ साथ कविता मिशन कैसे बनती है शायरी मिशन कैसे बनती है मैं चार पंगतियां पहुचाता हूँ आप तब पहुचे है संजे भाई कि निवेदन है किसी इनसान का कल्यान कर देना क्या कहना फिसके बच्चे ने फिस से पूछा कि मां हम लोग पानी में क्यों रहते हैं जमीन पर क्यों नहीं रहते हैं फिसने का बेटा हम लोग फिस है ना इसलिए पानी में रहते हैं जबीन पर तो सेल्फिस रहते हैं तब कहना पता है कि निवेदन है किसी इनसान का कल्यान कर देना है जिसकी जिन्दगी अभी शाप वरदान कर देना अगर हस्रत है अपने बाद भी संसार को देखो तो सांसें बंद हो जाने पे आँखें दान कर देना और हर सरकार कहती है कि भुरुह अत्या मत करो बेटी बचाओ बेटी परहो बेटियों का समान करो लेकिन कभी किस तरहें बात कहता है स्वागत स्वागत ने सबसे अच्छा मेरे पास है वो दो पंक्तियां मैं सौपता हूं दादरी को कभी भूले से गर्भ में तुम मार मत देना वो पेटी मारने वालों से बेटा चहींगा वह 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 बहुत बहुत शकूरिया दाधरी बहुत बहुत सुक्रिया है मैं सच बताथा हूँ कविता क्विता शायरी की जरूरत क्यों है एकि भाः ही। लोग मरते रहते हैं, लोग फोटो खीच के चले जाते हैं उसे फेस्बूक पे डालते हैं कि एक्सिडेंट हुआ, उन्हें बचाने की कोशिचे बहुत कमलोग करते हैं हम रोज मंदीर जाते हैं, रोज पूजा करते हैं भगवान से कुछ कहना चाहते हैं, लेकिन भगवान भी मुझसे कुछ कहना चाहता है, मैं एक गीत के दो बंद पढ़ने की अजाज़त चाहता हूँ, लीक से अठके थोड़ा पढ़ने का मेरा मन हो रहा है, नहीं राक साब, आप अपनी मर्जी से तो जो पढ़ना है वो पढ़िये, एक गीत की बहुत फरमाईश है, सेक्ड़ों लोगों के फोन और मैसेज मेरे पास आ चुके हैं, मुश्किल है अपना मेल प्रिये जो आपका बहुत शाकार गीत है, उसके लिए बहुत सारे लोगों में फरमाईश की हुई है, तो आप अपनी मर्जी से पढ़के उसको जरूरे एक बंद पढ़ना है उसका, मैं ये पहले दो बंद पढ़ना चाहता हूँ, जो कुछ मैं अलक लीक से हटके कहना चाहता हूँ, फिर जैसा आपका हुक्म, इश्वर हमसे क्या कहना चाहता है, शायद कुछ लोगों को अच्छा ना लगे, लेकिन मेरे कथे पे एक बार जरूर विचार करिएगा, अगर आपके खून में एक बूंद भी सम्वेदना है, तो आप थ्ल हो जाएंगे, ये मेरा वदा है, दावा है, कि कहा है मुझे से इश्वर ने, सुनना साब, समर्चन क करना तो एक एक आदमी की शरकत चाता हूँ, कि कहा है मुझे से इश्वर ने, कि सब को जा के बतलाना, मैं मंदिर में नहीं हूँ, आज मंदिर में नहीं आना, तुम्हारे घर के पीछे ही, मलिंसी एक बस्ती है, जहां पर जिंदगी महंगी है, लेकिन मौत सस्ती है, जाग तुम्हारे घर के पीछे ही, मलिंसी एक बस्ती है, जहां पर जिंदगी महंगी है, लेकिन मौत सस्ती है, वहीं पर एक बेवा दाने दाने को तरस्ती है, जो भूखी रात को सोए तो इंसानों के हस्ती है, उसी के साथ बैठा हूँ, जो फुरसत हो तो आ जाना, अगर मुझ तुम्हारे तुम्हारे जाना, अगर मुझा उससे मुहबत है, गले उसको लगा जाना, जो परसाद लाए हो उसे आकर खिला जाना, में मंदीर में नहीं हूँ, शहर का बीच चोराहा, दूसरा दश्य देखना, शहर का बीच चोराहा, जहाँ शोरूम होते हैं, जहां फुट पाथ पर ठक करके रिक्षे वाले सोते हैं वहीं इस्कूल के बाजू में लाला जी का होटल है कई बच्चे शहीदों के वहां का प्लेट धोते हैं उन्हीं के साथ बैठा हूँ जो फुरसत हो तो आ जाना अगर मुझसे मुहबत है गले उनको लगा जाना किताबे दे के उंगली ठांके स्कूल ले जाना मैं मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर में नहीं आना वाँ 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 यह वो जरूरी बाते थी जो मैं कहना चाहता था कहीं न कहीं लोगों के भीतर सम्वेदनाएं बनी रहे कहीं न कहीं ये मुहबतें बनी रहे एक हुक्म हुआ है गीत के लिए मुझे नदिम फरुक साहब ने कहा है उस गीत के घुमिका में मैं दो मुक्तक पढ़ता हूँ प्रेम भी बहुत सचाता है साहब प्रेम में भी बहुत आनंद है चार पंक्तियां में पहले पढ़ता हूँ स्वागत विरोधा भास देखना साब प्रेम में कि अंदेह में शहर का रस्ता बता रहे हैं वाह वाह विरोधा भास देखो आप कि अंदेह में शहर का रस्ता बता रहे हैं लंगडे हैं जो वो हमको चलना सिखा रहे हैं वो हमको महबत की पोथी पड़ा रहे हैं और एक पंक्ती में हाथ से हो तो सब के हाथ खुले हैं कि वो हमको महबत की पोथी पड़ा रहे हैं जो अपनी प्रेमिका से राकी बनदा रहे हैं वाँ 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 क्या कहना क्या कहना रोमंटिक पत्नी कहता है गोरी तेरे नेना जादू भरे धार्मिक पत्नी कह देती है ओम जे जग्दी सरे प्यार में क्या क्या मुश्किल होती है लोग सुझाओ देते हैं कि आदमी को प्यार करना चाहिए महबबत करनी चाहिए और ऐसे ऐसे लोग सुजाओ देते हैं जिनकी खुद की शादी भी नहीं हो यह होती और उनकी तो छोड़ो उनके बाप की भी शादी नहीं होती तब मैं कहता हूँ कि है आशों में डूबी मेरे प्यार की कहानी भी तर से है बुड़ापा बाहर से है जवानी नजरों से तेरी नजरें कैसे मिलाए जानी तेरी दाई आखकानी मेरी बाई आखकानी तेरी दाई आखकानी यह प्यार की मुश्किले हैं एक लड़की प्यार में मेरी तकदीर हो गई मैं राज़ा बना वो हमारी हीर हो गई खत इतने मैंने प्यार के इजहार में लिखे कि वो रद्धी बेच बेच के अमीर हो गई इस गीत के लिए नदीम भाई कह रहे है बहुत लोगों तक वो पहुँचा है अगर आपको लगेगी प्रेम में ऐसे संबोधन ऐसे अंतर आपने कभी सुने नहीं तो एक एक अंतर पर एक एक संबोधन पर आपका प्यार आपकी दुआएं चाहता हूँ स्वागत कि मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है खेल प्रिये तुम्हें में फर्स्ट डिवीजन हो मैं हुआ मैं ट्रिक खेल प्रिये क्या कहना तुम एसी घर में रहती हो मैं पेड़ के नीचे लेटा हू तुम नहीं मारूती लगती हो मैं इस्कूटर लंब रेटा हू इस तरह अगर हम चुप चुप कर आपस में प्यार बढाएं ये तो एक रोज तेरे डेड़ी अमरी सपूरी बन जाएं सबादी पतली तोग मुझे भिजवा देंगे वो जेल प्रिये मुश्किल है अपने अमरी प्यार अंतर सुनना कि तुम अरब देश की घोड़ी हो मैं हूँ गदहे की नाल प्रिये ये अंतर आप याद कर लें और शादी शुदा लोग घर में आर्थी की जगे इस्तिमाल करें कभी जगड़ा नहीं हो सकता है कि तुम अरब देश की गोड़ी हो मैं हूँ गदहे की नाल प्रिये तुम दीवाली का बोनस हो मैं भूखों की हर ताल प्रिये तुम हीरे जड़ी तस्तरी हो मैं अलमुनियम का थाल प्रिये तुम चिकन सूप बिरियानी हो मैं कंकर वाली दाल प्रिये तुम हिरन चोकड़ी भलती हो मैं हूँ कछ्वे की चाल प्रिये तुम चंदनवन की लकड़ी हो कि यहार वाओ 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 Lord मुझे कुले लुप्रिये मुश्किला है अपना मेल लिप्रिये ये क्यार वाओ तुम नई विदेशी मिक्सी हो मैं पत्थर का सिल बटता हूँ तुम एके से तालिस जैसी मैं तो इकदेशी कटता हूँ तुम चतुररा बड़ी देवी सी मैं बोला भाला लालू हूँ तुम मुक्तशेरनी जंगल की मैं चिर्याघर का भालू हूँ तुम विस्त सोनिया गादी सी मैं अमर सिंग साथाली हूँ तुम हसी माधूरी दिख्षित के मैं पुलिसमेन की गाली हूँ गर जेल मुझे हो जाए तो दिलवा देना तुम बेल प्रिये मुश्किल है ये मैं ढाबे के ढाचे जैसा तुम पास के कारा हो तल हो मैं महुए का देसी ठर्रा तुम रगले बल की बोतल हो तुम चित्रहार का मधूर गीत मैं कर्शिदर्सन की जाड़ी हूँ तुम विस्सुंदरी सीमान मैं ठिलिया चाफ कबारी हूँ तुम एपल का मॉबाइल हो मैं टेली फोन वाला चोंगा तुम मचली मान सरोवर की मैं सागर तटका हूँ गोंगा दस मंजिल से गिर अब भारत में उतारो तुम देल में चले जाएं अची बात है अब बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ आपको हिंदी दिवस की अंतराश्ट्री हिंदी समिती का एक ऐसा उच्छो नहीं हिंदी का बहुत सो इसकी चर्चा पूरे भारत में नहीं पूरी दुनिया में है कि हिंदी दिवस ऐसे कारिकम जो जुंदी अंतराश्टी समीती करती है अधाणियन अंदार जी या अधाणियन आलोग जी और इससे सब चुड़े हुए दोगों शांगीता जी बहुत से लोग हैं जिनके नाम में दूँगा तो बेरे काविपाट का समय जाएदा अच्छा उ और चाहता हूं आप एक बार तालिया बजाता हुए अधार विश्चित तोर से जो आने वाला समय है वो दुनिया के लिए हिंदी का समय है और जुरुस्तान का समय है आज ये को पॉजिटिव रहना चाहिए जैसे गजिन सुगन की जी बहुत पॉजिटिवाद में अभी हम वोटल में सूप पी रहते सूप में मक्खी पर वे बने गाजें भाई आपके सूप में मक्खी पड़ी बुले पड़ी रहे जो सुचुरी कितना पी लेगा आजमी वो पॉजिटी बहना है मेरे स्वागत में आपने लोगोर तालिया में गये हैं लेकिन इससे तो पहले वाली ठीक है ऐसा गड़ी आप तक गए हैं यात्रा हम करते रहे हैं हर्ट से ठाक आप जाए पिछिए आपके दोनों हाथ सभीयों के साथ होने चाहिए बहुत है और जो लोग इदर स्क्रीन के कवितात आनंद ले रहे हैं उनसे भी मैं कहता हूं कि मैं केवन सुनने लाइक नहीं देखने लाइक नहीं आप अज़र में इदर से देखेंगे तो आपको जाधा आनंद लाइगा तो अच्छा है इतनी धूरी नहीं है इतनी आपने बना स्रेश्ट का वेबाद किया पर उनकावी सम्मान करें बहुत बढ़ी पर इसके बाद हमारे डॉक्तर सुरंड दूबे लेक डाइमंड काले रणी में भी खुश्चूर्ती हो सकती है या आप उनके देख सकते हैं अस्टना पांडा की उन्होंने भी बहुत अच्छा सुनाय मैंने उनसे कहा इतना अच्छा लिखती हो इतनी सुन्दर लिखती हो कैसे उन्हीं मुझे इस वर में अपने हाथों से बनाया और मने कहा मुझे का दूबल से डूबल दूब इसकता इसलिए मैं अपने साथ जाए हो हो जो लोग समझ जाए हो वो ये बताए है और जिन्दगी के लिए बीजरूरी है और जिंदगी के लिए बी जरूरी है इस पर जिर निशेट पिपन हो समझेगे ने बताएं कि खोल लेते ही तो यारोंके साथ कि आपके हाथों में तबी लोग पहते हैं तालिया मैजाओ इसलिए के चैने आपके साथ की चिंता है और आप जो देनी नहीं बज़िबाटिशक की चुपता है इसले जेल रिंचे से कभी कविता परोएं किसी में चाय पानी करें तो इस ये फिरबाट अब दाना भी नहीं जाता कि दर के लोग भी खाएंगे लेकिन और बढ़ियां जो कहां कराव हो जाएं हर्देवें जिदन देखो अपने अपने भी लोग जैस्ट मस्क कोई खा रहा है कोई स्प्रीन में देख रहा है बादियां आपस में बात कर रही हैं इतनी मैलाएं सुपैक्शन हों ये पी ये गास कर दो बात करने की जुक्ति जिदनी शंपा मैलाओं में हैं पूरी दुनिया में किसी और तो मैलाएं आम के बेल के मेंचे अलोगी बात कर रही हैं और उक च्छे आम लगे हुँए काफे देर बात कर रही हैं तो एक काम कच्छय बिंगिया है उन्हों मेलाइं इसकी तरह देखनी मोड़ी ये कैसे किता क्योंकि दा तो आंग से आवाज आई कि मैं पग दिया है अगी जाओं जाओंगा जब मुझे लगेगा तर्देरे साथ पर दें ले रहा है कि दें मैं आंगे बैठे लुगने से कभी संपेनल बहुत शत्रा होता है कि जादा आगे जादा बहुत क्वेश्चर कर्झार दिख दॉक है依ान तो उनक्षण कर रखाता है हाग這樣的 कॐलों कि बड़े अधिकारी क्या है कि अथा कि 서울omi ते कि अंचिया। में बहुत अच्छा प्रबंदाद कर रहे है और भी खुश लाइए मेरी पूर्ड़ी लिए पूर्ड़ी लिए ठाए कि जब जब मैं अच्छा कान करूंगा ऐसी बिद्न बाद आए उसे आपकी व्यवस्था करी मेरी अब व्यवस्था ना बचाए लेकिन मुझे अध्यास है ऐसे लोगों को बहुत भन्यवाद देता है कि आज के समय में कोई किसी को पानी पहने दाए थोड़ा सा ध्यान भंग होता है और कुछ नहीं है आंगे बैठे लोग तालियां गम बजाते हैं उल्लास में तब रहते हैं वो तालियां तब बजाते हैं जब पीछे वाले ताली बजाते हैं हसके नियुक्त अगर प्रोफियां कोई खास बार कोई ले चलो अपन भी थोड़ा सा यह कौन लोग आंदे बैठे बढ़े बढ़े प्रोफेसर बढ़े डॉक्तर बढ़े बढ़े दोख अगर अगर दस पैसे बजुएं किसी बारे में किसी मज़ूर किसांसे पूछो कितनी बैसे बढ़े साइंटिस्स से पूछो बुंदी गिने का यह नहीं वो टांगे इनी शुरू करें कि उसे यह दिखाना है कि मैं ज्यादा सहा लिखाओ और आम उसे समझ भूश के आपरेज देख के कांदर पार तांगे गिने का और तांगे गिनने के बाद चार का भाग देगा इ अगर कहीं वो लाउनगानी की तरह और ज्यादा पहा लिखा हुड़ा जाए तो गूगर सर्च करके तेंट्पों करें कि घयस्के इतनी पालियों और गलती से वे चांग फूट नहीं तो आपको बताएगा कि भ्यसाम नो दसम्रों साथ पांच जैसे हैं तो पुझे नीचानी वजया समझ आता हूं जो नसम्दो का पर अजा ना पर नहीं के नाविट नावन खाला जैंगे वन नार्फिया जो तुटित अपस के लगए मैंने गांदीत हों कि आपस के कूं लड़ा है वह तो दूसरे ने बताया जब इसे पता था कि नैसे नौर के कारे में खाता हूं तो मैंने चिकन में डालने की दुखान हो गए इसलाम में है चार वीडियों की इजाज़र यह सुनते ही पंडिकी मुसल्मा में तक श्राठी प्रेस आखते है। सुट्सывать usódल्मा में वाय तो में तो में अग dabu सुने की जडिने तुट्रे मारी हां बाहूने नियुक्ता अगरल इनला आधर निम्रानी का जगे यए यग हाद सिबितिता दोए अब रहा है नहीजव गनाधे कंदिक गे इस पहली recycling और पहली बार सब्सक्राइब गया थी बहुत सुन्दर साली को देखा बहुत सुन्दर साली देखी तो साथ से बहुत जगरा किया जगरा किया अब बुस्त लोग हसने हैं यह बेखिये जो हसी है वह आपके इस वास्त का डारोबीटर अप्टा जेर साथ बैठेए अगर आप तो आप पीवार हैं यह बहुत जल्दी है तो आपके अगर देखते रों कुंसा आदमी नहीं हसना है अच्छा कर लोग इसका प्रुग्राम प्रुग्राइब बहुत असान तरीका है यह समझने के लिए यह नई उमर की लड़किया वालिश के जमाने में किताबों में फोटो रखती हैं सल्मान अच्छान का विराज प्रुली का ताथ में इनकी शादी किसी के च्छालाज से हो जाए है इसा अधूर देश है इसा होता है इंदुस्तान में ऐसा कु jouri में मैं नेरे बाया सव्मधान के खाल एजति तो मस्धिक कर थित हो कि मश्री के सोरूम में जा क्लिस्त तो रुपाइक है अधा इनकर में वापस वावपस मानूश हो कि लौट रहा था तो मेरे मिल गया हिनुस्तानि कादियां क्यां दी बुले हां कसे मैंने का बैसाथ दो रुपे डेना मरस्दीज दानी लिए उन्होंने मुझे चार उपे लिए उन्हें पे लेगे लिए अ कि अ अ आपके बच्छर था तो वो क्या है कि मेरे कमरे में बहुत सारे बच्छर थे और बच्छर और मेरा कूल पीते लेकिन जैसे ही मेरी शादी भी सारे बच्छर मेरा कमरा फोड़ते तो वो आपके में बच्छर उपकड़ के पुछा कि भई वापस क्यों जा रहे है मुझे छोड की जा रहे है तो उसने का यहां लोग तो तंप्रेवी थे लेकिन पैदाओं की जो शक्ती है इस्वर ने उने दी वहादूर पती पत्री पाइटी में डस्ट थे खाने पिने में आराम तो पती दोस्तों के साथ ख़़ाता तो पती ने उसे कि इशारे से पुड़ाया है तो पत्री ने का वापस जा मैं जो उम्मिली की पावर चेक्ट है तो जितने यहां पत्री बैसे हैं जिबर में एक उता हिंको यह जोड़ी हुआ है तो प्रेवी हसाने का जान करता है भाशा बताती साहब आजकर वियार में किसी लोग भरो करो मैंने फोन किया तो आपने फोन लगाया है वह अभी रुपता है खाने के जस्त तो प्रक्रा फूरी देरे इसे हास निकालता हूं बहुत सारे रंगों में राजनीत के बीच भी रहता हूं फुरी फुरी जल्कियां देता हूं कर दो मेरे साथ ताल के साथ सुनेगे तो और मैंने पहाँ कि पसीने की करो पूजा गरीपी भाज जाएगी जरा सा मुश्करादों बद्वसीवी भाज जाएगी कि आपके अपके तुरा होता है आपके तमान उप्राइब साथ के घर परिवार तोस्त सब आपकी एक मुश्करा करते हैं तो ने लगता है सब फिक चाहिए इस पसीरे की कुरुटा गरी भाज जाएगी जरासा मुश्करादों बद्रसी भाज जाएगी जो चेहरे पर हसी होग कि परोशन डाल चुपेगी जो मुझ लटका के बैठोगे तो भीवी भाज जाएगी इसकी आदमीं के साथ को पहना नहीं चाहिए मैं दिल्ली ने हूँ पेजरी वाली की सरकार जब आई तो मैंने चार पंदिया थे आप आनंद लेना मैं करता चुरू करता हूं सब पाउगे सकते हैं आठीटा इंदा सकते हैं मैं इसको बहुत्सों को आज सिका बला उप्सों बनाते जाना चाहिए और मेरा धावा है मैं सब्सक्राइब अभी मैंने फ्रूरी कहा है और बढ़िया वाला तो मैंने सुना ही नहीं नहीं हुआ है शुरू आप करता हूं कि धारने पे बाएक बाएसिके घंदंतरी हुए कि धारने पे बाएक बाएक कि घंदंतरी हुए और चीक चीक करिके संतरी न बन सके और घंदंतरी हुआएक Magic चीक कचे घंदंतरी न बन सके वो रहाएक के बाएक करते भसके one मेरी तक्दीर हो गई मैं आजा बना वो हमारी हीर हो गई तब इतने मैंने प्यार के जहार में लिखे वो रज्दी बेच देच देच के अभी हम आप प्री लाइन आप हमरे साथ जा दी सकते हैं और वो जो ऐसे बजाते हैं उसे ताली में भीनुना कहते हैं तो जुल्दू ना बचाएं यह जहां से खुलेगी हैं तो खुलेगी जुल्दू नहीं कि अपका शेश कुलेगा तो यहां तो वे कोई से स्वामी रामजी देखा रामजी आप जाणते हैं ते यानि आद्मी ने पत्नी वो फट्रजली के मैगी खरीद के लाएं नूडल्स जो बैगी पर करने के बाद रामजी उपी ने मुझे बोड़ी ने मैगी जो निकाली है वो खरीद के लाई एं कै अब बाद प्रेमी का पूल जाना चाहता है वने का बूल जाओ उसका नाव निया जा रहा है पर देखेत नाओ रहा है तो मंदिल गया और मंदिल जाते हुए विखारी बेटे रहते हैं तो वे विखारी को मैंने सोगर नोट दिया तो उसमें का बगवान कुभारी जोडी सलावत रखें पुरा ने बाद है लेकिन मैंने का मैं तो अभी कुआ रहा हूं उने पुलों की जोड़ी की बाद है तो अभी सर्थ कनाओ पाल के चूँ बैचाते हैं हर आदी जाता है तुछरे को पनाओ लेके चला है हर आदी बिल्कुल ऐसे ही दुखी आद्मी बैचे साथ अगर क्या तेंसर है बोले तेंसर यह है कि यह दुनिया खतल हो जाएगी मैंने का अगर क्या जाएगी तुम्तों पूब जोड़ी तुम्त इत्ता हो जाएगी मैंने को बिल्कुल दूशाख जाएगा वह सबसे आखरी में बनेगा उसको लेकितान है और बने खेंगे जाते हैं घगवान के समभी घुर्वान के प्रूफ भी मेरे खैचही है और जीना चाहता है जिना जीना चाहते हैं जी आboy और में इना और से नपनी दूटे को भाराज लागर कन दूटा है कि अंगे लिए का इंद्धान को एंसी अंगे प्रक्ते की बाराद देखते हैं मैंने कहा कि मुल्ला के ना पंदित के अर्मान में रहता हूँ साहिब मैं गरीबों की इमान में रहता हूँ उच्छा जो मैंने रख से अपना पता बता दे बोला कि मैं दोगों की मुश्कान जरू अचान साथी है साथ मुझे जब सम्मान मिला अपसीरी तो दुर्गों ने कहा कि मिठाई खिलाओ जगे-जगे मशीने लगे हैं एक दपाव रिंदी में सुनने के लिए फला जरू है आप वोसी भुगत है भारत में भी यह हो गया है कि मैंने मिठाई के लिए अजजी रां को फोल लगाए तो आवा जा वासीन की रिकोट है अजऑ नए अपका स्वाग्या ठान था है, मिठाई के लिए एकतबाएं रियोणी की ध्याक मुझे मीठाई की खिला तो पिरावा जाई लड़ू के लीए एक तम आए दिविके लिए आएं यटी की लिए नड़ू के लिए दोबाएं जणिभत दबाएं मुझे लड़ू choice जये थे मने फिर लेक कुष्ण मने वाला बटन दबा दिया फिरावा जाई उजह वी जु ठीकिन है कि मोटी चूर के लड़़्ू के दो दबाएं और में में प्रपला ने एक दबा दिया तिराव आज दिलोके दो दबाएं और ऑभी वह गलति से लेकिन वाला बचन मैंने का यह पुर्त के पांस मिटमी फोन आ गया किसी महीला अपने असली वाली महीला है। मैंने का मैडम मैंने तो कोई फोन किया है। हम घर में नौ भाई बैंने बड़े वाले से बात करने की दीर में अधिया है। प्रेम उसे चार पंगिया सुनाता हूँ आखी लाइन आप गाएंगे तो भी अच्छा लगे। प्रेम अलग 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 ज़ती को होता है तो उसकी भाषा अलग अलग अब मन लिए ये प्रेम किसी सर्दार जी को हो उनकी भाषा देखा। कि ये दिल तुम्हारे प्यार में हम हारे मिलेंगे। कि ये दिल तुम्हारे प्यार में हम हारे मिलेंगे। कर रहर को प्यार में हम गाने म्येद्व इंदे मुद्ध रूति साघ्वल सफ़कार दे रेरे साफे हुई तो भर में पंच髋 प्यार द्रना हुई तो स्क्राऊंदे भुरुद्वारे कि पहले तो जा रही तिजन लगी ये सेट में जब मुझे लगेगा कि आप ठकने लग गए तो मैं थुड़ा समझे लुगा कि पहले तो जा रही तिजन लगी ये सेट में मैं हल चमाता फिर लहाता तूखी रेत में जब से हुआ है प्यार लग रहा है इस तरह तुम बन के भैस दुग गई हो कि पाशा का ने तो मुझे दुगजी ने पूछा सुरें दुगजी लें किस से बात कर रहा है मैंने का वीबी से बोले आजे में हो के इक वीबी से बात बने का हाँ मेरी फुट है कि यह लोगी है चुछा कि बोले पकी इस सब नहीं करती हैं का मुझे करने करते हैं मैं कभी तो क्या करो मैंने का तुछ मच करो दो चार जरूर पकाई मैं तो मैंने इन से का मैंने का आज देखिए अच्छा एक गूरा था वाँ तो मैंने गाए फुरेंजी बिल्कुल आपके जो बटबेटरी जी शगल है बिल्कुल आप पर गई तो इन्होंने मुझे का आज ही दे बोलो या लोक्रानी का है मेरी घर को से माइए तो प्यार का सिल्सिला चल रहा है मैं चार फंपिया और सुना था सब्जी वादे वो प्रेम हो जाए हो सकता है कुसी को ही हो सकता है उसकी वाशा देखिए कि चाहत का तेरी हर घरी अंदाजा रखूगा अभी मैंने बढ़िया वाला दीश भूख कि चाहत का तेरी हर घरी अंदाजा रखूगा चाहत का तेरी हर घरी अंदाजा रखूगा इस दिल तक ना हर घरी अंदाजा रखूगा यह वाट कई तेरी कास सब भी बाने में पानी चिरख-चिरख के तुझे ताला रखूगा को से सब्सक्राइब पानी चिरख-चिरख तुझे अंदाजी मैं बोलू घरी नहीं कि आये अब देखिये मदूद जी बैठे ही हमारे आदरनी अससे मदूद इनको मारून हो जाए कि आई हो उड़ा पे में ये मन मीत की तरह आई हो उड़ा पे में मन के मीत की तरह इस उम्मुर में लगती हो शीला जीत की तरह कि आई हो पुढ़ा पे में मन के मीत की तरह इस उम्मुर में लगती हो शीला जीत की तरह मैं कर हूँ मेरी जान कोई बाबा नहीं हूँ कि मैं कर हूँ मेरी जान कोई बाबा नहीं हूँ परकार तर्मुंदा मैं हनी तरी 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 जान कोई पर नहीं हूँ हूँ हमारे यहां योगी जी की सरकार जबाई तो रोने ओंटी रोमियों इसकोट चाए पता ही होगा उस से भी मैंने खास बिकारा था मैंने उसे सूषाक अब ही अपने यह आपने यह प्हूं चलाया है रूजिव फिर मील revolutionary scholar तो उनका जबाब हो कि बादा जो कर लिया है वो तेजर है जैतों पतरसामा मैं लगाना का रहा है वो तर्म्या गाना का रहा है जैतुर मैंने जव्यों जबाब है कि महभूबू की गलियों से गुजरने नहीं दूगा महभूबू की गलियों से गुजरने नहीं दूगा चाहत के जमाने से गुजरने नहीं दूगा चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूगा महभूबू की गलियों से गुजरने नहीं दूगा इक्रोनियों से योगी जी ने बात ये कही जो मैंने ना किया तुने करने नहीं कुँँगा जो मैंने ना किया तुन रखता बेठे और सारे दॉक्तर या हो दॉक्तर को प्रेम हो जाएं जी बादा जो कर लिया है वो तुझ से निभाओंगा तु है करीब दिल के नहीं भूल पाओंगा इत्ड़ निकास बात ये कही शादी के बाद भी तुझे सिस्टर भुला लग ने लोगों को अश्शा लग रहा है शाल नियों पाओंगा लेकिन अम्हें घर्शार कुंए आप्छार कंटियां और सबसे अच्छा आप आर चीदी में उसलाब है कामर्शियर बार कुछ सीडी और किपावे हैं हमारी और मैं तो खेर एक जैसा पताया दंडाल भी रहे ये गरीब अनाश बच्चों का कुछ काम करता हूं तरस्च चलाता हूं पैसे मेरे खब नहीं जाता हूं ये जो है वो सब उसी ट्रस्ट में जाता हूं उसी पैसे लिए बढ़े खने ये काम भी पता है कि मैं अचा काम करता हूं और बड़ी सचाई से करता हूं तो आप कुछ בी लेके जाएंगे तो ये आप ते ये जाए हैं और हशी के लिए तो ही आप अपने लिए लीजे लीजें गोस्तों के लिए?" सब कुछ आपके लिए हसी बरी मुस्व कि दिल में फाबों के ताजिये सजा के रखे हैं ठाके आपकी ठाके बचा के रखे हैं जी में आता है कि पूछू हसाने वालों से ये अपने आशू कहां पर सुखा के राए मशीने के खशाकी ये साथ द्रश्ची होनी चाहिए आपकी है कि हैंसी कहां से मिल रही है वेट हमारे दिप्र विदेश गए अमेरिका आगे मशीन खरीद के लाई जूर पोट उपने पर घपड़ आपी थी मशीने आगे हैं पर तर्तनाम करें कि पहले दिन ही बच्चे ने का पापा पेट में दर दूरा है स्कूल नहीं जाओगा मसीन चाहती है और तो बैची कौन हो तो बाप ने समझाया कि बेटा जूट नहीं बोलते हैं जब मैं तुम्हारी उमर का था तो कभी जूट नहीं बोलता है मसीन कि नहीं है इसमें उस बाप की पूठ लिया जो लाया था मसीन को मसीन है इपनी देर में मां बोल पड़ी है बोले आप पड़ी गया है बेटा किसका है हर जगे हसी है मुझे यह लुकाप रखे और फिकेशन यह सी दिखती है है इसमें भी है है हो सब्सक्रांगा हूँ एक दोस्तानी अदमी छाइने लाद मी अ एक अमेरी कभी रेस्टोन है तो कि अदिस ने कपी किसी दा पड़िएक काइनीज ने कॉफी पीके उल्टा कफ दिया, इंडुस्तानी ने सोचे आप अपकुछ अब दिजाइन बना तो उसने टेरा करके रखा, ऐसे ठिका जा, मुस्किल से ठिका, लेकिन ठिका दिया, तो दोनों ने देखा, तुम ने टेरा क्यों रखा, तो उसने पहले तुम बता और तुमने सीधा क्यों रखा, और तुमने उल्टा क्यों रखा, हम पहले क्यों बनाएं, इंडुस्तान का आदमी बहुत सोच समझ के बांगे, जीनिय साथ, तो अमेरिकर ने का भी मुझे और कॉफी चाहिए, इसलिए मैने सीधा रखा है, चाइनीज ने का भी मुझे और हिंसित फाव के आदि जा biggest ने के चाहिए, उसलिक है, मुझे जवाब दिया मुझे अगर आपको गर हो इसे दो हिंसी हो आदि जाए, भी मुझे में जवाब दिया, बने बता बता क्यों ने चिरा कृटा, हिंस्ती ने जवाब दिया, भाईया, इसलिए प्रेदा रखा क्यो हो तो दे रोटा हो तो रहे हैं जिनके हाथ हो तारी बजा दो नहीं हो जो कि शब्द है कि यही शब्द है जो आप तक जाते हैं और आपके भीतर से हसी निगाए हमको यक्तिंग निकरते हैं हम कोई अपकी गुलूदी निकरते हैं ऐसा कुछ बोलते हैं कि वहां बैठे आख्री आदि के पास सशी आती है यह शब्द कीता कर यह हिंदी कीता कर यह कविता कीता कर देख ताली रही अच्छी वादगी कविता बड़ी चीज है कविता कौन सुनता है मैं उन्हें बताना चाहता हूं यहां के अमेरिका में दस्वाराइक उन्हें और हजार कुलोईटर दू आता डैलस में देखें कि तक आप हूं इस सम्मेलन को देखिए इसके आंगे बड़े बड़े आई स्टार कोजिनों के सम्मेलन मैं समस्ता हूं कि इसक्यार यह कुछ नहीं है जो अंतरगास जी हिंदी सम्मेलन गुआया इतनी की चार्यार सुखे अक्से लोगों जैसे लोग एक साथ करी जूटे नहीं बड़ी आसानी से शावियों में एकने सजी धजी लोग नहीं में कि रहे है ऐसा लगों कि देखों बिल्कुल यह समझ लीजिए फोरा सा उम्मर का ऐसा नहीं और नहीं गूले ही लगते है इतनी सजी धजी शुदी मैं तो जब नीचे उतर की आया कि मैंने का ऐसा तो नहीं है कि इसी की बारात में आया है लेकिन संच में पूजा का काम एक आराधना का काम है मैं मदूदी हमारे अध्यक्स है मैं दस पंक्या पहले मुझे ध्यान आ गई मैं कविता की तैर्वी करता हूँ जो लोग कविता के समझदार लोग है और मैं दो महीने भी आया था किष्णी हिंदी हिंदी सस्किय कारिक्रमों में अंतर आश्टी हिंटी सहिरों में संझीव अत्रवाल जी बैठे हैं हमारे निएसा पैठे हैं हमारे घरमकाल जी सबस्शिर वाहदूर जी सब लोग यह बैठे जिनके धरों का मैंने नमक भया है जिनके ह़रों से मुझे स्नेय Lynda निला हुष्टन से बहुत दो गए हैं, मैं इस मौके पर इंसमव कर्ता हूं। कविता क्या है वो कविता की जिसने बोरी को शब्दबान से मारा था तो कविता है जो मानस बनकर घरघर गाई जाती है वो कविता है जिसको गाकर आपकी सजाई कविता है जिसको गाकर आपकी सजाई जाती है वो कविता है जिसको गाकर सेनानी खासी जूले पे ये कविता मंदिर में जाकर गाओं को भजन बन जाती है जरवारों में जाकर गाओं पन जाती है रंगों के बीच अगर गाओं कविता होनी बन जाती है माका समधी का जीतना संवान मैं आफ्यां जैना अगया है मैं बताता हूं संधाइद मैं पता हूं म mehr patHub बन पूछो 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 क्विता की उडान ये स्वाभिमान बन जाती है तो सवा सो क्रोन लोग सव्धान की मुद्णा ने खड़े हो जाते हैं यह पूछो कविता की उलान यह सौभिमान पन जाती है करिता हीए जो और अरफ का नासिवान बन जाती है यह राष्ट कहीं ना सो जाए रातों पें जाना करते हैं इसके घुशाली की खातिर हम वन्नत माधा करते हैं यह दीर कभीरा सुला के वंसदिन का वंदन करिए और दोल करने के लिए गीत पढ़ता हूं इस दौर में और उसके बाद नंग लेंजी को सुने के चुद्ध हासिता गीत है ने तनाव ना लेता है लादेता है कोई लेना देना लेता है यह लादो की पर अच्छी सब्सक्राइब करता है कि मैं तनाव से मुख रहता हूं बूसरे को भी इतने कम लोग तुझे बहुत कम मिलते हैं कम में बहुत सारे हैं यहां कि मेरी तुसूर हो मैं तो यहीं कहने वाला था है अगर आप गोंगों के तुम नहीं क्या भूल नहीं को मुछ सच बता रहा हूं आपको पैरी चीज तो ऐसा लगना किसे पूरा हिंदुस्तान यहां लगंगला पांट के लोग हैं लगलग आशाजार थिलो एक नखने सारी दोते किका संटे में वते हैं बंड़े संवें तब कभी समय लोगें थे जाविक रओं दो लें पर वक्त्यार से सोह और ताफ दे रहे हमें यशा सब्सक्राइब पांडों के साथ को इसलाज पीजो कर तो एक जी जो नाइक है आपकों को बादेवें कि घर को कुशने की पर यहारी वारा ना बदला जाए यहारावाई जीट है, रोज इसमें संभूतों रहते हैं और समोते हैं, जब तर सारे दी बजाएंगे तो यही लाइन दो आता है, तर दीकतिया खड़ी हमारी ओ जर्भाना बदना जाए, धर्णा देते देते देको सीयम बंगयमुना अन्ना रादे गर्मे बैदे कुस रहे हैं तर दीकतिया खड़ी हमारी ओ जर्भाना बदना जाएंगे तो यही लाइन दो आता है, अलू जी का निकल गया दी वहला बिहार ले तोड आलू जी का निकल गया दी वाला, नितीस बाबू बढ़ गए हैं बीजेपी के नगला रोए विसागी महतारी योजा जो नर्तारी नहीं पीचते उनको की बेनाच जो ज्यादा तारी पीचते उनको की बेनारी जो ज्यादा तारी पीचेगा हम होगे यापारी की बाबू बढ़ गए येको की सिंगी मदिहारी योजा बादा दगलादाए समकभियों की इचा सोता तारी भूप बजाएं सब कभियों भी इप्षा सो ताथ आजी भी भब जाएं और निपाफा जीए भिना संयों जब किसकना जाएं जब किसकना जाएं चलते करवें हमें विखारी योगा बिर्गो बिर्गी मदियारी योगा कि मेरी करिताद तुने बिना जो बीच में उठकर जाएं मेरी कर्फात में बिना जो जीच में उठतर काई राम करें वो अपने घर में गुसा पूसी पाए पराम करें वो अपने घर में गुसा पूसी पाए पूमे उनकी लुटिया तारी तारामा जेपो पुरसी की बलिहारी यो दवाना बदरा जाए कहता जिसके होकर राहू लगादी पुरे अकेले और दिखी जय अंचत निकले आसा रांगे चेले और दिखी जय अंचत निकले आसा रांगे चेले तरी पुरापे में बीमारी यो दवाना बदरा जाए जेदों पुरसी की बलियारी बापु आसा राम सोच तेरा धेमा आजाए अच्पी अच्छाए कि बापु आसा राम सोच तेरा धेमा आजाए बाबा राम रहीम जेले में हनी हनी चिलाए तेरा जिकला बंता दारी ओ सभाना बदला जाए तो उसमें सम्मान वाप्ची का दौर सुनू हो गया वापस प्रॉडा को गया है तो मेरे वुष्ट किसंदे मुझे भी बताने के वापस कखें, मुझे वापस कखें, मैं दिगा मुझे जुगाव दिन वोडिया प्रेका लेकिन मैंने जवाब दिये, तुम जवाब पर हमका चमर्कन चाहता हूँ, सब का अभी भी मुझे मुझे बदा नहीं है, आएगा तुनिके, मैं सब को बिल्कु उगा लुगा हूँ, आप दिस्चिंत रहे, टाइम खुड़ा कम है, क्योंकि लोपियं गंदे में तो बिल मैंने जो तरीका निकाले, इकले खट बोला कि तुम भी पुरसकार लोटा दो, मैं बोला कि जो टोटे हैं समुझ को दिद्वादो, मैं जो बादी सोटे हैं समुझ को दिद्वादो खाली है, पूरी अलमारी के, इनको दिल्कु बलिहारी ओ जवादा बदला जाए, तर्वी कज्या धरी हमारी ओ जवादा बदला जाए, जब कर मैं सुरे तुवे जी को देशता हूँ, ये पंशी मुझे आ रहा थी, कि मोदी और ट्रंप का दुनिया में फैला हंगामा, मोदी और ट्रंप का फैला दुनिया में हंगामा, लेकिन आज हमारे संगने पैसे हैं ओबामा, में आज हमारे संगने पैसे हैं, ओबामा ही लिकी एकरिता से जाए, आपकी हाल में जाए, बेपो तुनिया की बनिहारी ओ जवाना बदला जाए, मोदी जी ने नोटबंदी की, बड़ी हिंमत का जाए है, मैं उससे बड़ी हिंमत का काम बताना चाहँआ, आपको लगे क्यों होना चाहिए, तो समख्ण देए, कि मोदी जी फिर नोट के बंदी से हिंमत जितला दो, कासमेर से धारा 370 ही हतला दो, कि वोटी जी जे धोड़ी के बंदी से इंपर दिखला जो कासमेड से धारा की इंसो सक्तर ही हटवादो पर्दा हो जुसमत पर आजिको अज़ा कि मोदी जी फिर नोट और दूसरा तरीका भी आपको अच्छा लगा कि पाकिस्तान में हिंदुस्तान की जिन्दाबाद करा दो मोदीरा हुल की शाथी इस्लाम भाद करा दो आप क्या घुज़रों के ने साथे बनाए गए हैं जूशी बनाती प्रिया हैं कि पाकिस्तान में हिंदुस्तान की जिन्दाबाद करा दो मोदीरा हुल की शाथी इसलाम भाद करा दो जिसमन से आपने सुना है मैं दो बंदो और परता हूं अभी का पूरे अमेरिका मेरा हूं डैलस जब जब आता हूं मेरे भी करे अलग जब जा रहा हूं कि दन न देखा तेरी सदेखा देख लिया अमुरी का मगर आगे डैलस के आगे सब कुछ लागा फीका मेरे भी कर दो तारी ओ जालना बढ़ा जाए भारत जिस्चों कुण बन जाए ऐसी अलग जडा दो भारत जिस्टों कुम्रू बन जाए ऐसी अलग जडादो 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 अब तो आपके असली हाथ तो छोड़ो प्राष्टिक वाल एक हाथ भी ठर्ट चुके है लेकिन सच में बड़ा अधूत और बहुत इसमरणी है कारकम किया है आपने और जो दूसरे दौर में लोग बचते हैं वही असली लोग हो है जो थोड़ा हसने थोड़ा तमाशा देखने रवस्ता देखने या खाने पीने वाले हैं वो सब निकल गए अब लोग बचे हैं वो सब अच्छे लोग है विने जी और रमता जी सब लोग परे ये पुरी की पुरी यूस्टन की प्रिम बैठी है चार जी वागो शवतने जी शंगेता जी अर्म जी अमारे लाग्साथ सब लोग पर पेचाने पेचाने लोग अठागें तब ही मैं सोच वड़ा था कि सीजिया इतनी कम क्यों पर रही हैं तो यह जब असी की बात है अब यह सब लोग हैं जिनका इसने मुझे विला है शब्दों से ही आज से निकालना होता कुछ ऐसा पहना होता है कि आज के होता है हसी आए लेकिन बहुत धीर बंधीर शायरी कर दी सज्टा जी में भी और लगवग चानिस मिजट करने के बाद उससे कहा है कि पांच मैं तो सबेरे पांच वजे तक पॉपने दी कि आए तो कल भी जाती होता है मैं तुछिश करता हूं कविता के भेर सारे गंग मेरे पास भी है बहुत सारे अलरस फोपोई अधीर मैं समझ नहीं पा रहा हो कि मैं कि वह रसा हो या पैंग भी हुए आप उसना चाहते हैं तो शाइरी सुनना चाहते हैं जैसा आपका मन हो मैं सक्की मान भरने की कोशिश करता हूँ हम हस्ते हस्ते जिदा देंगे कि फिराल मैं शाइरी जहां से खतम की हमारे बंकर गाई ने से मैं शुरू करता हूँ साइरी में वावा करनी होती है वावा वावा क्या ते दिया है? बhale कुछ नए कहा रहा है लेकिन वावा की अगरूरी है वावा तो जैसे हवन करते है न तो बात में स्वहाद हो जाय है मंत तो जो यह पर को याद हो जए है और दो लोग चले गए अब इनकी बाबा तालियों की जिम्मेदारी भी आत्वी करते हैं कि हमारे हाथ में जो फूल है पत्थर न हो जाए मुहले की किसी बेवा का दामन पर न हो जाए दरखतों को दरखतों इजाज़त लो परिलों से कि अपना घर बनाने में कोई बेघर न हो जाए एक शेर पहुँचाता हूँ एक कताब कर और आपके पिता की यादों तक आपको ले चलता हूँ कि समंदर माती ममता की भी गहराई न छूपाया हजारों छंद लिख तूपाया मुझे बच्पन में बापा ले चुआ ही ती जो काधों से जहाजों से भीउलकर मैं वो हुँचाईद इसा अभी लगता है कि जिन कंदों वर हमने वैचकर बचपन उदारा है वो कंदे उस जहाजों से उस आसमान की हुचाईद से कही बड़े उचे कि जहाजों से भ्यूड कर रहे हो मुँचाई न छूपाया इश्व कहा है अल्ला कहा है रगवान कहा है सब धर्वक्ति अपनी याच्छा करते हैं इस फकीर इस करवकार की लिए पता आपकर पुचाता है कि जिसे फ़गों में पाना हो वो सो जाने से मिलता है कि मेरा चेरा शहर के जागना सकते हाँ कि मेरा चेरा शहर के एक दीवाने से मिलता है वो जुसको भूरते पिरते हैं मंदिर और मस्जिद में वो खोजे से नहीं मिलता है तो जाने से मिलता है वाव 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 वो फोजे से नहीं मिलता है, वो फोजे से नहीं मिलता है, वो फोजे से नहीं मिलता है, वो जाने से मिलता है, चार पंतियां और कहता हूँ, कविता समा सुधार का भी कामी गलती है, इस तरह की भी बहुत सारी पंतियां मैंने कही हैं एक वानीगी के तोर प कि निवेदन है किसी इनसान का खल्यान कर देना है जिसकी जिन्दगी अभिशाथ वो बरदान कर देना अगर हसनत है अपने बाल भी संसार को देखो तो सांसे बंद हो जाने प्यांखे दान कर देना तो सांसे बंद हो जाने पे आँखे दान कर देना और चाहता हूं घंता जी ने भूर अध्या पे बहुत अच्छी कर देना मैं एक पंग्ती में तमाम सरकारे जो कहती है करनिया धनियो जिना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ एक पंग्ती में मैं ब्रुमत्या कर देना आप बोलता हूं कि वो अपने कैमरे से जिंदगी के सीन लेता है वो अपने कैमरे से जिंदगी के सीन लेता है वो अपने चाहने बालों के दुखडे बीन लेता है कभी फूले से बेडी जगोले तुमार मत देना वो बेजी मारनेवारों से बेटा चीं है और ये जो हमारा संगम है ये जो मिलन है उसके नाम कहता हूँ कहिं हाँ कि तुम्हारे संग पर बीते हो जिंदा बाद हो जाए कि हमारी आख में जो पाब है आबाद हो जाएं जो पल बीते तुहारे संग जिन्दाबाद हो जाएं कि हम दोनों बने संग मिलाबाद हो जो जाएं बहुत सारी रंग है कि विता कि एक रंग मैंने ये भी कहा जब मैंने वो पच्चों की संसा सुनों की वो भी एक संवेदना का रंग है एक टुकडा सुनाता है कई बार मंदिर जाने के राह में बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो पीछे चूट जाते हैं जो मंदिर जाने से ज़्यादा जरूरी होते हैं उन कामों की याद में कहीं दिलाई हैं एक दो बंदा पूशनाता है अलग देवर उपरता है मुल्ला ने गीता पर्णी तो सबको सद्मा हो गया हम गए मस्जिद तो हम पर भी मुगद्मा हो गया नफ्रतों के दौर में चौपाय भी बाटे गए गाई हुदू हो गई बच्रा में और उनको पता ही नहीं कि वह क्या होती तो यह जो नफटों का दौर है जो सम्वेदन इंदा का दौर है एक्सिडेंट होता है सब्सक्राइब लोग आते हैं उसका मुझाइब उठाके बाग जाते हैं परस निकालके बाग जाते हैं कि कहा है मुझे सईश्वर में कि सबको जाके बतलाना कहा है मंदिर में नहीं हूं आज मंदिर में नहीं आना क्या वात है कि जो पर साथ लाए हो उसे आकर खिला जाना मैं मंदिर में नहीं हो आज मंदिर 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 नहीं हो होटल है कई बच्चे शहीदों के वहां कप्लेट धोते हैं उन्हीं के साथ बैठा हूँ जो खुर्सक हो तो आ जाना अगर मुझसे मुहबत है गने उनको लगा जाना किताबें देके उंगली ठांके इसकूर ले जाना मैं मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर में आना मंदिर में नहीं हूँ बड़ी लंबी कविता के कुछ अंस्त है जो बहुत सारी चीजें हमसे बाते करना चाहती है और हम उनको सुन नहीं बात है तो यह संवेद रहें जीजित बची रहें इसको तोशिश भी कविता को करनी है हमें भी करनी है लेकिन मैं थोड़ा सा परताम ह तो चार कंथिया में दूसरे जन जाता हूँ बहुत गंभीर स्वाइब बहुत अच्छाई में कवितार को लेगे आप से जहीं बार जोगा आज़ा आपके लिए बहुत सुन परताम है कि मुकदर में किसी के हूरे और हम्भूर होते हैं क्या वाज़ भाब वाब कि मुकदर में किसी के हूरे और हम्भूर होते हैं हमारे फाब रोटी के भी चकना चूर होते हैं जवासर हर्द पर वोई खाके भी गुम्नाव रहते हैं सियासतार चूते खाके भी मशूर होते हैं और ये लई उमर के लड़ों का संगत क्या है कि मेरी चाहत की लाइन पर ये सैटिंग कौन करता है उनका जो धरदर कि मेरी चाहत की लाइन पर ये सैटिंग कौन करता है मेरी बॉलों पर ये छुप छुप के बैटिंग कौन करता है तुम अपने पोनकारी चार्ज जब मुझसे कराती हो तो आधी रात को तुमसे चैठी कौन करता है तो आधी रात को या मैं तो अपने बाबु मैंने को इतनी शांदार जैके कुद नहीं केवन पहनते हैं हमें भी पहना है सच में बता रहा है बार बार सुप्री जी लाते हैं एक दो बढ़िया संदर सी जैए के घंटियों को ते जहां सकता है गजें जी ने जो पहन रखीओ कि मोधी जी ने नोट बंदी की उस नोट बंदी से भी हास मैंने काल सकता है मोदी जी की नोट बंदी से कि मरदों के लिए मोदी जी कथीम निकालो मीखा तो बहुत हो चुका नम्खीन निकालो अच्छा कि आजो नोट बदल डाले आपने बीबी को फदलने की बीस कि पूचिति लिए कि मोदी जी की सरकार मैंने था या जैसे गरीबा महान के लिए आतरास्क्रीस असके इतने लोग मोई हैं उनसे हसी निकालना है बैसे इतने हैं कि वो मारा जो सकते हैं कि दुबेजी ने ऐसी कविता सुनाई मुझे उससे भी हासी दिख रा दुबेजी ने सुनाया कि उमर्जी का शेरावर थोड़ी देर के लिए बाबा राम ने उजी से योग सिखने गई और सुपामी राम ने उजी कि एक आंक खुल नहीं नहीं तो मैंने दुबेजी को आग कि कौन और इसका तो हो गया बनता था रसी या रूपी नोगेश की कितने लागी के रच्टे ने के बाद रावु शनी ने रावु गांधी को पत्त लिखा रैंट रिएस तुबेजी बहुत इतना नुक्सान को अंभी किसी कर दिखता है कि कान और इसका तो हो गया बनता था रसी या रसी या उलू रच्टे नोगो जिपाली ने बढ़ा है रखाओ ले सुझो रहो तो तुरी वे वो सुझा दोगो हाँ जो खाली बढ़ा है वो फिर बढ़ा है इपाम रेसके गोगो गोगो यावो फोगो राहुल बाबा ती नम खाओ बैठके देखो फोगो राहुल बाबा ती नम खाओ बैठके देखो फोगो कलमान थैडाजा बढ़ गया सबका बाजा विदं बièrement से कहें सोनिया धुर्की डंस दिखा जा विदं बरह से कहें सोनिया धुर्की डंस दिखा जा तुन्हे गिखो गया मौदि सर्तार रस्रिया तेको मोदी में बजानी सरकार रसिया लोड़ार रसिया सोच रहे हैं अन्ना जूप के हो गर कंदा मुझको जरने पर बैठा कर स्रीयम मुझ गया गिंदा किसी सुनकी बानी रोई सोई या गानी ऐसी चाल चली की सारे हो गए पानी पानी जो सिर्वानी को खेट दिया हरिद्वार रसिया तेको मोदी में बनाली सरकार रसिया कावंग रे सिकातो हो गया बनता थार रसिया तेको मोदी में बनाली सरकार रसिया जो रुदार रसिया जे गुजराती पाया ऐसा गाउं चलाया जा पानी को गीता देकर बुलेट पे रिले आया धबराए ओबामा बनना जाए सुदामा ऐसा ना हो पैंक दार के पहना दे पाजा दुपया डॉलर पर हो जाए ना सभा रसी या अक्ते को मोदी ने बना ली सेर आप मने तुपया रसी या दूर्पार रसी या खरी चीन की कदिया भूबन जै इन दिदिया अक्तमन कर भी दो कर दो अक्ते क्या आठी सोच रहा है था उप्लाओं में कि खरिशी कि किया दूबन जाए लुटिया गोतो समय चंगू मन्लू होती है छैपिया मियापिला बंदखलू कि मियापिला बंदखलू हमें कि समझो उद्लू पासवीर की जगैं मिलेगा बाबा जी का चिलू शेरों से रांगे है बहु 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 बेकार रसिया देरों लोटी में बढाली सरकार रसिया जोड़तार रसिया अमनी का था ठीजा नहीं दिया था भीजा अब कहता है जी जा जी या तर्खा जाओ पीजा राम देव की माया ऐसा पेख गुभाया तेरे गुमा कर धौंगरेश का तो कर दिया सपाया रहे श्वा देशी का प्रतार रसिया और बेच रहे बंगन अचार रसिया देखो वोदी में बढाली सरकार रसिया अदिमन बखाओं गायत प्री और गया कहती गंगा भया अब तो जागो भारत माता करती गया गया हो गए गाल गुलाबी मिल गई देश की चाभी जनता कहती मोदी भया घर ले आओ खाओं एक चोटा मोदी कर दो गया रसिया और ना लालूजी से ले लो दिखुआ रसिया देखो मोदी ने बनाई जोरिदार जसिया जोरिदार जसिया कॉंगरे सिपाक्तों हो गया रसिया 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 नहीं कविता का एक मुक्रा सुनाता हो तो मैंने बन चुके लिए कि ओ नीली छत्री वाले दुआएं है इस पुरा है दुस्तान करें कि ओ नीली छत्री वाले इस दुनिया के रखवाले करना है इतना कर दे खुशियों से छोड़ी भर दे दुनिया में सम्मान रहे जनगरमन का दान रहे वो गंपर मुश्कान रहे और दिल में हिंदुस्तान रहे कि सर्दार जी ने आपको ऐसा कौन सा करशन दिख रहा है कि देश ने भी पीछा चुडा लिया आपको पीछे लगए कितने लोग मुझे सुनना चाहते हैं बार दोनों हाथ उठा कर मुझे बताएं अब इन्हें तालियों में तब्दिल करें कभी सम्मेलन कैसे सुना जाना चाहिए यह अब तक मुझे लगा नहीं मंच की भी सभागिता चाहता हूं जेहन जी बहुत कविता प्रेमी हैं और बहुत मन से बैठे हैं इस नौजमान की तरफ केवल परदेश नहीं बलकि पूरा देश देख रहा है इंदुस्तान को ऐसे ही नोजमानों की आवश्यक्ता है मैं भी कोई बुढ़ा नहीं हुआ है मेरी भी आवश्यक्ता है मैं चार पंग्तियां चोधरी साब के लिए सबसे पहले पढ़ता हूं और दीरे दीरे में हास्रेका कविन हो तो मैं बहुत सारे रंग कविता के आपके बीच ले कवियों के पास कोई हर्मोनियम तबला नह दे रहा आ नहीं बहुत चुक्त शनदार मन से आफ सुनरे हैं ये जिंधा दिली इन के लिए मैं कहता हूं कि किसी गीता से ना कुरा स्यदyu हो हुती है ना बाश्चाहों की दोलत स्याहा होती है रह हमतें सिर्फ बरस्ती है उन्हीं लोगों पर जिनके दामल में कि चुनाओं के परिणाम आ चुके हैं जो ओना था हो चुका जिनको रोना था वो रो रहें बाकी लोग सपत लेने में लगे होगे कि चौधरी साहब को देखा तो भारती ये परिधान मिला ये जो पुर्ता धोती टोपी ये परिधान आजकल नहीं दिखाई देता है महानगरों में तो बिल्कुल बेज़ाई सबकी ताल हो ऐसा सुने आप अगर जिन्दाबाद से ज्यादा है आप ताली बजाएंगे तो हमे जौधरी साहब को देखा तो भारती ये परिधान मिला उनके राज में सदा किसानों को सच्चा संवान मिला उनके राज में अगर लगेगी कभी सच कह रहा है तो फिर मोबाइल थोड़ी देर छोड़ता है इसे भी भी कि उनके राज में सदा किसानों को सच्चा संवान मिला उनके राज में सदा किसानों को सच्चा संवान मिला दोती कुरता तोपी जैसा सादा वेश नहीं मिलता उनके अंतर मन में हर दम हिंदी हिंदुस्तान मिला उनके अंतर मन में हर दम हिंदी हिंदुस्तान नई पीडी को उन जैसी सादगी उन जैसी इमानदारी और उन जैसा किसान का और एक आम आदमी के प्रेम का जो भाव है तो सीखेने की जरूरत है आज चोदरी साथ एक पाट साला की तरह है इस विद्याले का कारकम है तो हमें उ बहुत कुछ सीखने की जरूरत है और यहां जो गातावरन है वो पूरा गफूरा उनके रंग में रंगा हुआ है मैं चार पंग्तियां और कहता हूं किसान लोग यहां बैटरें आशीम भाई ने भी बहुत पास किसानों पर चार फंग्तियां कहता हूँ जो बिलकुल ताजा में बैठकर मॉबाईल पे लिख रहा है सुनना परताब भाई कि किसान वग्त की रफ़तार बदल सकता है किसान वक्त की रफ़तार बदल सकता है आए अपनी पे जीत हार बदल सकता है किसान अपनी ताकत जिस दिन समझ जाएगा दो पंक्तियां आगे वाली समालना कि किसान वक्त की रफ़तार बदल सकता है आए अपनी पे जीत हार बदल सकता है खुदकुशी करते समय आग से जो टपका हो वो एक आशू भी सरकार बदल सकता है तो किसानों के आशूओं को आसानी से नहीं लेना चाहिए सरकारों को समझना चाहिए कि जिस देश के किसान की आखों में आशू होंगे वो देश कमी खुशाल नहीं रज़े लाजस्थान बदल गया बाबुजी बिल्कुर नहीं हिंदुस्तान भी बदलेगा इस्षिंत्रों सब बदलेगा मैं तो बनारस गया कहां जगड़ा हो जाए कहां बवाल कुछ पता नहीं तो पंडित आपस में लड़ रहे हैं मैंने एक से पुछा भई पंडित हो कि आपस मे क्यों लड़ रहे हूं तो दूसरे ने बताया कि जब इसे पता था कि मैं लेसन और प्याज नहीं खाता हूं तो मेरे चिकन में डालने की तो चोटा वाला भाई दोड़ के बाड के पास किया बुला पापापापा दीदी रो रही जीजा जी नहीं रही है तो बाप ने समझाया कि बेटा दीदी तो केवल गेट तक रुए जीजा जी को तो जिंदगी भर रो नहीं रही है नौराथ का वरच्छ हरादमी अपने है तो सबसे पहले देखता है कि हमारे शेर का नाम तो नहीं पिकल गया रात में आपको मैं बता दू सची गटना है मेरे मित्रा जी उन्होंने दो महीने पहले जेन भाई ट्रेन का कंफर्म टिकट लिया कंफर्म टिकट आजमगर से इलहाबाद वाजमगर का युद्या हो गया इलहाबाद का प्रियाग हो गया मिस्रा जी भी नटिकट हो गया कहा जाए नवराप्त का व्रत छोड़ के रमजान हो गये पुश्बू लगा के इत्रकी दूकान हो गये इसलाम में है चार बीगियों की इजाजत ये सुन्टे ही पड़ित की मुसल्मान हो गये हार के संग कभी जीत भी मिल सकती है लगे रहो तो प्रभू की प्रीथ भी मिल सकती है कई बाबा तो इसलिए धुनी रमाये हैं किनी भक्तों में हनी प्रीथ भी मिल सकती है हर आदमी अपने जुगार उत्तर प्रदेश में मैं तो राजनीश से भी हसी लिकालता हूँ कैसे निकलती है मैं बताता हूँ बस सब लोग ताल देना आनन से सुनना कोई तनाव नहीं जो कुर्सियां खाली रह गई हैं उनकी तारियों की जिम्मेदारी भी आपके पंदों पर नहीं उमर की लड़कियां आजके किताबों में फोटो रखती हैं सल्मान खान का विराट ओली का बाद में इनकी शादी किसी जेठाल से हो जाती है उत्तर प्रदेस में आते योगी जी ने जो है वो एंती रोमियो स्कॉट बनाया प्रेम पर प्रतिबंद प्रेम नहीं करने देंगे बताया ना आप सक को मैं पूसा बही अंठी रोमियो क्यों बनाया जवाग सुरना और हंस्ते अंस्ते सुरना कोई तनाओ का मामला नेकगा योगी जी ने जो बताया मुझे कि क्यों इन्ती रोमियो लगाया सुना मंच वाले लोगों पी दाद दे सकते हैं असा है ज़ादा पड़े लिखे हो तो भी दे सकते हैं तो ठीक टोपते है में कुळी अबि तक सरकार ने ऐसा किया नहीं आगे पता है पे अंगे तो पुए यान तो पुता बढ़े किसी पे लग सकता रहा है भी टोब आः एंटी रोमियों क्यों लगाया के चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूंगा मैंने कहा था ताल के साथ सुनना आप तो ऐसे बैठ के जिए से खुट तो मुगले आज़ाम और कुझी अनार करने से के चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूंगा मैं भूब की गलियों से बुजरने नहीं दूँगा इक रोमियों से योगी जी ने बात ये कही जो मैंने ना किया तुमें करने नहीं दूँगा जो मैंने ना किया तुमें करने नहीं अगर ये तारियां आप दस गुना कर दो खमाल थी बात है, ये जंदा दिली इस उवर में, खमाल है, दुबारा पढ़ता हूँ इसी मूट से सुनना, के चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूँगा, मैं बताओंगा, के चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूँगा, मैं भूबू की गलियों से गुजरने नहीं दूँगा, लिक्रोमियों से योगी जी ने बात ये कही, जो मैंने ना किया तुमें बरने नहीं दूँगा, जो मैंने ना किया तुमें, अभी जी इनो लोग हाथ बैठे हैं पीछे वो सुनने कि पसीने की करो पूजा गरीबी भाग जाएगी जरा सा मुस्करादो बदनसीबी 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 भाग जाएग अब दद्दू प्रसन्द हुए जो चेरे पर हसी होगी पडोसन गाल चुमेगी जो मुझ लटका के बैठोगे तो बीबी बाग जाएगा कि डुख्या आदमीं के साथ कोई रहना न trap चाहता दिली में खेजरीवाल जी की सरकार आई आपको पता है के घैजरीवाल जी बोले डिली हमारे हवाले कर दो 24 घंटे प्रीक कर दूँगा मने गा दिल्ली पुलिस भी आपके बारे में यही माई कर रही है पुलिस तो कमाल की है जाब इंदुस्तान कमाल का देश है सो नंबर डायल करो पुलिस आती है सो रुपए दो चली जा दूँगा यहां की बात में बिल्कुल नहीं क क्याणाखा नखाओंगा नखाओनेदूगा तो लोग पेप कराकर धेगे आनद्रे चिद्रिवाजी की सरकार बनी फिर 4 पंटिया सैंत की धरने बैट बैट के धननंत्री हुए वनट तो स्वेडागश याद रगाद कि धरने पे बैट के धननंत्री हुए जब तक सारे नह कि धरने पे बैट बैट के धन नंतरी हुए कि धरने पे बैट बैट के धन नंतरी हुए वो आम आदमी के हरदय तंतरी हुए हम चीक चीक करके संतरी न बन सके वो खास खास करके मुख्यमंतरी हुए वो बोले बुरस्टा चार कर दो क्यों खतम कर दें बड़ी मुश्किल में कि नहीं होसकता आदालत में दो वकिल किल बहस कर रहा है। अदालत में दो वकील बहस कर रहे हैं बोले ज़साब कानून की किताब के पेज नंबर 15 के आधार पर मैं अपने मुख्चिल को बाइजद बरी करने की दर्खास देता हूँ तो ज़साब ने कहा कानून की किताब पेश की जाए किताब आई तो ज़साब ने फुरन पेज नंबर 15 देखा इशारा था कि कानून की किताब के किसी धारा के आधार पर नहीं पेज नंबर 15 के आधार बाइजद बनी किया जाए तो ज़साब ने पेज नंबर 15 देखा तो 2000 के 10 नोट रखे नोट बंदी के बाद की लखना है ने ने नोट अच्छे लेगे दो दो हजार के गुला भीवा लेगे लेगे समर्थन करना पीशे तक है के क्वेख दो हजार के दस नोट रखे थे जब साफ को अच्छे लगे मुश्कराते हुए किताब दराज में रखी और काव अकिल साथ इसी तरह के दो सबूत और पिंस किये जाएं आज है कि अपने कहने का तरीका है कभी को अपने कहने का तरीका आप पाते सब इसी में चुपी हुए है आप तक पहुंच जाए तो आप आनंद लेना रास्ता निकालो जिंसे ताली नहीं बज़ रही वो भी रास्ता निकालना पड़ेगा वर्ना यह परताब तो दीच में खूद परे रहा हुआ है मैं बता रहा हूँ आपको मैं ट्रेनिंग दे रहा हूँ मैं इसके पहले वाली और जैन जी का आप बिल्कुल इस चिंतरों जैन जी कहीं नहीं जाएंगे इतने बड़ी आदमी है इ काम करता हूं क्योंकि मुल्ला के ना-पंडित क्यारमान में रहता हूं सहिब मैं गरीबों के इमान में रहता हूं पूछा जो मैंने रब से अपना पता बतादे बोला कि मैं लोगों की बुस्कावत हैं बहुत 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 कि ऊखुए ही किसी का जो खरा था कहीं खोटा तो नहीं है जिसको बड़ा समझे थे वो छोटा तो नहीं है जब भी कोई बुजर्ग भजन गाने लगता है लगता है कहीं ये भी जलोटा तो नहीं है लगता है कहीं ये भी जलोटा आनंद लेना लोकसवाद चुनाओ आने वाले है इशारा समझ जाए तो सब के हाथ उठे एक बार जो मैं कहना चाहता हूँ पांच राज्यों के चुनाओ पयाम आए आप इशारा समझना कि ऐसा ना हो कि रंग में ये भंग जमा दे इस बार एलेक्षन में न चुना ही लगा दे लगता है नोट बंदी जी अस्ती को देखकर ये जेटली मोधी को केटली को आपकर इसाब की देखो बहुत बर्या संचालन किया आदरी ये इसाब इतना अच्छा संचालन किया है लगे मैं प्रणाम करता हूं ये सब रवस्था को देते जाओ नहां सब देतो नहां सब उनको जभीर जी को तो ये चोटे नोग मेरी पेमेंट देने में अशानी जाएगी और अगली बार और भी बड़ा कभी सम्मेला नो एक बार आप हाथा के तालिया बजाएं बावना कि ये है लोगों में की आयोजन होने चाहिए और अच्छे होने चाहिए और जो कुछ भी मदद करनी है वो इस ट्रस्ट को करिए चौदरी साहब की इस मृतियों में जो भी काम किया जाए उनके लिए करिए हमारे उपर भी सब उनी किछाया है या की भावना है उसके लिए लेना है वह हमारे भाई को दीगिए ताकि और अच्छे बड़े आयो जाए सुन्ना मोदी जी ने नोट बंदी की मैंने उससे भी हसी निकाली मुझे तो हर जगे हसी दिखती है बुरा मत पांड़ा हसाना कोई बुरा काम नहीं है रास्ता निकालो तो निकलता है वो फिल्म लेक्र जब विहार पहूंची तो विहार के लोगों ने मुक्हिमंत्री को चिठ्छी लिखी कि मानिया मुक्हिमंत्री महोदे मितिश कुमार जी जब पदमावति का पत्मावत करके परतिबंद हट सकता है तो आप एक बार शराभ का शर्वस करके देख ले को जाएमातर की कि मर्दों के लिए मोदी जी कथीम निकालो कि मर्दों के लिए मोदी जी कथीम निकालो मीठा को बहुत हो चुका नमकीन निकालो अच्छा किया जो नोट बदल डाले आपने बीबी को बदलने की भी इसकी मिकालो वाँ और तो बदलने की भी इसकी माँ करता हूं अबुजी मैं पर्राम करता हूं आप भेंग से रखियो यही प्यार है यही आशिर्वाद से बड़ा कोई आशिर्वाद दूसरा हो रहा है वह जैन जी के साथ होने चाहिए नौजवान के साथ मेरी पहली बार शादी हुए टर्शन में मत रहो देखो फिरा पहली बार शादी हुए मैं पहली बार सासुराल गया तो बहुत सुन्दर साली को देखा बहुत सुन्दर साली देखी तो सास से बहुत जगड़ा किया बहुत जगड़ा किया मैंने का जब आपके घर में रस्मलाई थी तो मेरे को तही करता हूं मेरे घर नंगी बेटी ने जनम लिया तो मैंने कहा कि मेहदी कुमकुम रोली का तेवहार नहीं होता उसका आंगन हरदम सुना सुना रहता है जिसके घर में बेटी का होता हूं क्या बात है बेटी और बेटे में अंतर क्या होता है मैं एक परिती का अंतर बताता हूं कि इस धर्थी पर मात तो शक्ति का मान नहीं जा सकता है नर के मन से नारी का सम्मान नहीं जा सकता है बेटा घर में हो तो बेशक चूला ठंडा रह जाए बेटी घर हो तो भूखा मेहमान नहीं जा सकता है हमने उन बेटियों को मारना जलाना शुरू कर दिया सहा फिस के बस्चे ने फिस के पूछा कि मां हम लोग पानी में क्यों रहते हैं जमीन पर क्यों नहीं रहते हैं तो फिस ने कहा बेटा हम लोग फिस है ना इसलिए पानी में रहते हैं जमीन पर तो सेल्फिस रहते हैं कई बार मैं कविताओं को पूजा की तरह लेता हूँ पूजा जैसी एक कविता का एक अगी सुनाता हूँ पहले आपको मेरे ध्यान में आ गया मैत्रशक्ति को बैठे देखकर कि बेटियां भगवान का सबसे बड़ा बरदान है बेटियां भगवान का सबसे बड़ा बरदान है बेटियां घर की पुरानी खिर्कियों को खोलती है, बेटियां घर में हो तो घर की दिवारे बोलती है, बेटियों ने घर का हरतम नाम ही रोशन किया है, वक्त पर बनकर के मीरा जहर का क्याला पिया है, हाथ में तर्वार लेकर लक्षमी बाई बनी है, इंदीरा बनकर समूच प्रश्य विश्यों के आगेतनी हैं, मदर टेरेशा बनी करुणा का साधर हो गई हैं, जाके नासा में सितारे आस्पा में भो गई हैं, ऐस बन सुंदर इसे सारे जहां को जीतलाईं, सायना बन खेल के मैदान में भी खिलाईं, सुनलता मंगेश कर सुर्के समंदर डोलते हैं, अरे मूर्ख है जो बेटियों को बेटों से कम तोलते हैं, बाप की पगड़ी हैं, मातरे श्मी परिधान हैं, बेटियां भगवान का सबसे बड़ावर्दान हैं, पूरा इतिहास परता हूँ एक बंद में लंभी का विता हैं, कि पदमिनी बनकर के जोहर की कला दिखला हैं, पत्य के प्राणों के लिए यमराश से ठकरा गई हैं, मुर्ख काली दास ने विद्योतमा से बुधिपाई और इक रतना वली ने राह तुल्सी को दिखाई, गारगी ने विद्योता से ज्यान को आगे बढ़ाया, और सीता ने जहां को धरम पतनी का बताया, एक राध शक्ति का वर्दान बद कर चा रही हैं, बेटियां ही हैं जो सारी सर्चिपों महका रही हैं, बेटियां धर्ती का गौरों हैं, बेटियां भगवान का सबसे बड़ा वर्दान हैं, हम घर की महिनाओं का बेटियों का बच्चियों का सम्मान करें तब कहीं हमारे घरों में ख कुछ चाहता ही नहीं कि मैं कुछ अच्छा करूँ सुधार का मामला बड़ा खतरना है हमें वो हाथ दिखा रहा किसमें गड़ी नहीं कमाल का सरदार है मैं आपको बता कमाल का सरदार यह प्रताब भौजदार जहन भाई रात को बारा बजे यह आदमी खिड़की पे खड़ा हो गया और खिड़की पे खड़े होके रात को बारा बजे जो कविता लिखी उससे बढ़िया कविता नहीं हो सकती आनन दिखी रात को बारा बजे क्या लिखा रात को बारा बजे खिड़की से सड़क पर देखा तो सड़क पर कोई नहीं था क्या बढ़िया कविता है अग कमाल का दिखा दो तीन दो तीन बंद में आज से सुना रहे हसना चाहते हैं ज़्यादा ग्यान की दरवत तो नहीं है नहीं दुनिया में जो गठना हैं गठनाओं का एक चित्रहार दिखाता हूं ठागों के लिए आप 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 करता हैं के देखो कुरशी की बलिहारी हो जमाना बदला जाए ediyorum क्यों बाबु जी यी ताली बजा रहा है यह हमारे समर्षण में बॉक्राफ। बें लग ठया आगे हमेरे माले वाले क्या करता है इतना एफ्टो दुखी कही आप मिल गई आपको पता है बड़ा हो के फोटोग्राफर कौन मनता है वही जिसे बच्पन से ही दूसरों के घर में ताक जाते हैं आनंद लरी चोटी-चोटी बाते हैं ने बुरा बत बाता है कि देखो कुर्सी की बलिहारी ओ जमाना बदला जाए करदी खटिया करी हमारी ओ जमाना बदला जाए दरना देते देते देखो सीयम बन गया मुनना अन्ना राले गण में बैठे चूस रहे हैं गणना सारे चेले हुए मदारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुर्सी की बलिहारी ओ जमाना बदला जाए इस चुनाव में भीजे पीका निकल गया दीवाला राहुल बाबा जूम के गाते उलाला उलाला पन्या पड़ गया कमल पे भारी ओ जमाना बदला जाए देखो गुरसी की बलियारी जो लोग आथ बांग के बैठे हैं उनके लिए कुछ पंक्तियां पढ़ता हूँ कि जो नरताली नहीं पीटते उनको पीटे नारी सुद्ध हास अब आथ उठा के बजा रहे हैं इनती देर से में सेरा था कि जो नरताली नहीं पीटते उनको पीटे नारी जो ज़्यादा ताली पीटे गान होंगे आप हारी फीटो शर्मा और तिवारी ओ जमाना बदला जाए देखो यह जो लोग उठके जा रहे हैं जिनके लिए भी कुछ कहता हूँ कि मेरी कविता सुने बिना जो भीच में उठकर जाएं आनंद लेना कि मेरी कविता सुने बिना जो भीच में उठकर जाएं राम करे वो अपने घर में गुसा पोसी पाएं कोई जाना चाह रहे है किराम करे वो अपने घर में गुसा पड़ो सी पाएं ढूबे उनकी लुटिया धारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुर्सी की बलियारी ओ जमाना बदला जाए पेता लिसके हो कर रहु लगांदी फिरे अकेले और धी विजय अंकल निकले आसा राम के चेले लगी बुड़ापे में बीमारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुर्सी की बलियारी ओ जमाना बदला जाए अच्छा लग रहा है तालियां बजा कर बताओ कि सच में अच्छा लग रहा है कि देखो कुर्सी की बलियारी ओ जमाना बदला जाए इस दुनिया में पैसे की माया है अलख निरंजन सुद्विंग पर रहा हूं बाई प्रताब फोर्दार अजाद बाई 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 सादू संत भी बेच रहे हैं चवन प्रास अमंजन निर्मल बाबा की बलियारी ओ जमाना बदला जाए कर दी खटिया करी हमारी ओ जमाना बदला जाए कि जनता पूछ रही मोदी जी पंद्रा लाक न आए पैसा ना देना था तो फिर खाते क्यों खुलवाए पैसे ना देने थे तो फिर खाते क्यों खुलवाए जुमलों से कर गए और हुशियारी ओ जमाना बदला जाए खाएंगे ना खाने देंगे ये साइन कलप उठाया इसलिए तो पै करा कर भाज गए सब भाया कैसी कीboarding चूकी दारी ओ जमाना बदला जाए गर्दी कटिया खड़ी हमारी ओ जमाना बदला जाए लंडन देखा पेरिस देखा देख लिया अमुरीका बहुत सारी बाते की जा सकती है लेकिन जिसमन से यहां बिल्कु सादे लोग शौल ओड़े हुए जिने ये भी कुछ लोगों को नहीं मालूम पता भाई की कविता पे तालीबी बजानी चाहिए इतने सुझे है जिन्दगी में मैंने पहली बार देखा तुम्हारा सात्मा चक्कर है इतने में आदमी का ब्याव हो जाओ करना का गुम रहां सर्डार यहां बैठा तुम्हार गुम हुआ है यह व्यादा मैं कर्ना rejoice मैं सारी दुनिया में जाता हूं जर्दभाई बहुत सारे देशों में लेकिन जिस मन से रहा बहानगरों में धन कविता सुनता है लोग पैसा दे देते हैं कविता नी सुनते हैं लेकिन यहां बरौत में मैं जब भी आता हूँ या बागपती स्चेत्र में हर ग्रामीर स्चेत्र में मन कविता सुनता है तालियां भले ना बजाएं लेकिन मन ही मन उनके भीतर कविता पहुंस दी कि लंडन देखा पेरी से देखा देख लिया अमरीका लेकिन आज बड़ोत के आगे सब कुछ लागा फीका अपने लिए बजाए दो तारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुर्सी की बल्यारी ओ जमाना बदला जाए कर दी खटिया खरी हमेरी भीड में दुनिया के फैचान बनाए रखना गर में खुश्यों की एफ़्णा बनाए रखना अपने होधों पर ये मुस आपके होधों कर हमेशा मुस्कान रहे और दिल में हिंदुस्तान रहे यही मैं कामना करता हूं यही प्रातना करता हूँ और करम को आगे बहाता हूँ भाई अजास सत्रू यहां राजस्थान से आए राजस्थान का आदमी कमाल का आदमी अभी अभी सरकार बदली है तो कॉन्फिडेंस में ज़्यादा है राजस्थान अभी मैं जैसल वेर गूमने चला गया तो मैंने बाबु जै देखा कि रेत पे उट पे बैठके गूम रहा था एकी सवारी है वाई तो टोपी पड़ी नीचे तो मैं उट से उत्रा और मैंने टोपी उठाई तो मुन्डी दिखी आदमी की तो मैंने थोड़ी रेत हटाई तो आदमी कमर तक दिखा तो मैंने और रेत हटाई तो और आदमी दिखा मैं और रेत हटाने लग गया तो आदमी बोल पड़ा अरे बोले भाई साथ हाथ से काम नहीं चलेगा घर से फावडा लेके आओ क्योंकि मैं भी उट पर बैठा हूँ अगर मोनिका मिल जाए तो सब क्लिंटन बन जाए लेकिन मिल दी नहीं में जारी ओ जमाना जेगो गुर्जिगी बलिहारी ओ जमाना बदला जाए लालू बोले सीम रहे कर नो नो बच्चे जाए लालू जी तो इतना भवी राज नहता है खाने पीने के मामले में कि गोबर को सुनकर बता सकते हैं कि भैस्ट्यूमर की तो लालू राजिवीत का हास कि लालू बोले सीम रहे कर नो नो बच्चे जाए अकल भी आरी पीम होकर बाप नहीं बन पाए अम्मा बन गई एक कुवारी ओ जमाना बदला जाए देखो गुर्जी आज विदे जिवस है इस पर वो को आप मना रहे हैं मैं एक टिपणी करता हूं सुप्रिम कोर्ट के आदेश के बाद भी अफजल को अब तक फासी नहीं हुई चोटा भाई लटका दिया बड़ा भाई पहले था उसको मौका देना चाहिए था मैं उस जेल में गया जहां अफजल बंद है जेलर ने कहा जोगी जी अफजल का वजन बढ़ रहा है मैंने का गलत बात है आतनक वादियों का वजन बढ़े किसका फोटो उसके कमरे में लगा रख रहा है बोले जी सरदार मनमुहंस कि मैंने का एक बार नरेंद्र मोधी कर लगा तो अंडर बेट शुरू होगा मैं ठिकपड़ी करता हूँ आज दिजे दिवस के औसर पर जिसने संसर पर हमला करने का चुर्म किया कि मैं ठिकपड़ी करता हूँ मुझे नहीं पता कि आपका कितना समर्थन होगा लेकिन मैं पमार जी जैसे बड़े कभी को बंग्तियां समर्पित करता हूँ अशोक चारण के लिए आप समर्थन करें तो आपके हाथ उठेंगे तो यह आवाज दुनिया तक जाएगी की देश चाहता है कि सजा हुई फासी की और अधिया धूरे मन से समर्थन मत करना साथ कोई नहीं बोलता है केले कवी हैं जो सरकारों के खिलाब बोलने की हिम्मत करते हैं कि सजा हुई फासी की अफजल की फाई निपटा दो जो अफजल का पक्छ ले रहे उनको भी लटका दो भारत माता है एक बार सबके हाथ उसे जाए मेरे कफन पर सजा हुई फासी की अफजल की फाई हिपटा दो जो अफजल का पक्छ ले रहे उनको भी लटका दो भारत माता है दुखियारी यो जमाना बदला जाए देखो कुर्सी मैं सारी दुनिया में जाता हूँ बहुत सारे देशों में बार बार जाता रहता हूँ जिस मन से आपने आज कविताएं सुनी है हम लोग चर्चा कर रहे थे कि अनराई लोग है अलोग जी कह रहे थे बच्चे हिंदी नहीं जानते बच्चे हिंदी के पात्रयाले हिंदी के ल ये परंपड़ा देश में नहीं होनी चाहिए कि भारत में हिंदी नहीं आती लोग जिस मन से आपने कभी समिलन को सुना है मैं आप के लिए कुछ पंक्तियां पढ़ता हूँ मैं समर्पित करता हुआ कि लंदन देखा पेरिस देखा देख लिया अमुरीका लंदन देखा पेरिस देखा देख लिया अमुरीका एन आराई कॉम्प्लेक्स के आगे सब कुछ लागा फीका अपने लिए बजा दो तारी योज़ा बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आभार बहुत बहुत शुक्रिया चार पंक्तियां पढ़ता हूँ भी इतने बुजर्ग लोग परिवार के लोग बैठे हैं कि इनसान क्या जिसमे की सौबिमान नहीं है वो गीत क्या जिसमे की कोई तान नहीं है मंदिर की मूर्तियों से दुआ माबाप से बढ़तर कोई भगवान है हम अपने बुजर्गों का माबाब का समान करना सीखे और धीर में दुनिया के पैचान बनाए रखना घर में खुशियों की इक्तालान बनाए रखना अपने होटों पे ये मुस्कान बनाए रखना और इस दिल में हिंदुस्तान बनाए रखना वो हिंदुस्तान जो दिलों में बनाय रखने का काम करते हैं वो देश के बड़े कभी हरियों पमार की होते हैं उनकी किताबें हैं उनकी कैसिट सीडी शायद आगे हैं जो भी उनकी सीडी से कैसिट से कमाई होती है कभी समयलन से वो सब वो गरीब बच्चों को पढ़ाने के लिए मदद करते हैं और अच्छी बादा देश में ऐसे काम होने चाहिए और पीछे वीडियो सीडी हैं वो गरीब बच्चों को गोद लेते हैं मैंने का भाई साथ थोड़े दिन के लिए हमें भी ये अच्छा है लेकिन ये उनका समर्पन है शादी नहीं की परिवार नहीं बसाया पूरा देश उनका परिवार है हम सब कभी जितना प्रेम वो करते हैं एकलोते कभी हैं बड़े कभीयों में जो नई पीड़ी को बहुत प्रेम करते हैं बहुत आगे बढ़ाते हैं और कानून के प्रोफेसर है कानून की सबसे बड़ी दिग्री होती है लन्डी जस्था वो कियोंने की आपने लन्डी पे एक ताली नहीं बजाई तब मैंने कहा भाई साथ इससे बढ़िया आप बीड़ करने बीड़ लोग ज़्यादा जानते हैं ओज कियों ऐसे कभी हैं जो जहां से चाहें वहां से सुरू हो सकते हैं उनका जो स्वर है उनका तेवर है मैंने कहा ना लाखों के लोग उन्हें प्रेम करते हैं मैं एक टिपड़ी करता हूँ कि पैसर साल की आजादी में पंद्रा सोला प्रहान मंत्री हो गए लेकिन दूसरा हर यूम पमार पैदा लिए उनका कद इतना है दिन कर के वो ऐसे वनसज है कि उनके लिए किसी लालबत्य किसी तंगे की ज़रुत नहीं है वो जिस गारी में मैठ जाते हैं वो गारी अपने आप लालबत्य के महत्तो जैसी हो जाए यह उनका कद है मेरा सहयोग किवल तालियों से ठाकों से करें आवाज तो बोलने के लिए मैं अकेला काफी हूँ लेकिन आप मिश्चिंत रहें कि मैं आपको कविता से, शायरी से, ठाकों से पूरा भर दूँगा अलागि मैंने इतने कम लोगों में वैवो कभी कविताय नहीं सुनाई लाखों लोग होते हैं, बड़े-बड़े कविसमिलन होते हैं, बड़े उत्सो होते हैं लेकिन आएक टिपड़ी करता हूँ लखनो इस तहजीब की नगरी में कि जब हम लाखों लोगों के सामने कविताइं पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है जैसे हम कौरों के सामने कविता सुना रहे हैं कौरों संख्या में अधिक थे ज़्यादा थे लेकिन जब लोग कम हैं और अच्छा सुनते हैं बीच बीच में तो ऐसा लगता है कि जैसे हमें पांड़ों के सामने कविताएं पढ़ने का मौका मिल रहा है इससे ज़्यादा चमचा गिरी मैं आपकी करनी से जिनके हाथ अभी मी बने हुए है उनके लिए एक शेर पढ़ता हूँ वो जिन्दगी के लिए भी जरूरी है और मैफिल के लिए भी जरूरी है ओपन हार सरजरी के बाहर एक बोर्ड लगा था जिस पर एक शेर लिखा था ओपन हार सरजरी के बाहर लिखा था कि खोल लेते दिल अगर हसबोल कर यारों के साथ जिनके हाथ अभी भी बने हैं वो सुन लें कि खोल लेते दिल अगर हस बोल कर यारों के साथ तो हमें ना खोलना पड़ता यूँ और जारों के साथ उनलास में बैठो आनंद में बैठो अब कोई तनाव है लिए मिल्कुल तनाव मैंने मैं तो भाई साथ भी एक सुफ़े पे तीन ठसने की जरूत थी नहीं मैं जानता हूं मैं संकर समझता हूं आदमी का अब वो आनंद में थोड़ी बैठ है वो कष्ट में बेचारे और मैं हाथ से कभी हूं किसी को कष्ट में देख नहीं सकता आप अगर चाहें तो मेरा आसन ले सकते हैं जैसे स्वामी प्रसाद मोरिया जी के जानने के बाद भाई साथ ने उनकी कुरसी फोर रही है या कुरसी को छोड़ना नहीं चाहता बस मौका मिले इतनी प्रेम की बातें हुए सुमझी बैठी हैं बहुत बड़ी आगीत सुनाया उन्होंने मैंने उनसे पूछा इतना अच इस अगेंगा ने प्रेंट से डाउनलोड इसाथ बनाया है यहलँ लकल हुए मैंने का एक बल्ब लगाना हो तो कितने लखनवियों की ज़ुरत होगी बुद्द 19 माने एक बल्ब लगाने में 1819 बोली हाँ यह लखनव है एक बल्ब लगाएगा बाकी 17 कहेंगे वावा बहुत अच्छा संचालन कर रहे हैं बहुत प्यारा नौजवान है ना बदाई देता हूं प्रेम की बहुत सारी बाते हुए हलांकि एंटी रोमियो स्कॉट यहीं से वह पड़ रहे थे ना कि वह थेली पर नाम होना चाहिए मैंने का ठाने में भी होना चाहिए योगी जी ने आते ही पहला फर्मान जारी किया प्रेम पर प्रतिबंद एंटी रोमियो स्कॉट जो कुटे हैं उनसे पूछो जो कुटे हैं उनका क्यों उन्हें विचारों को पार्क से नफरत हो गई हो मैंने चार पंकियों में वो शब्द दिये उसे मैंने पूछा योगी जी से की एंटी रोमियों क्यों लागू किया तो उनका जवाब सुनना सब ताल से सुनेंगे तो अच्छा लगेगा जो लोग मोबाइल पर रिकॉर्ड कर रहे हैं वो मोबाइल रख के सुने मेरा करूंगा कि मुझे कितनी देर और क्या सुनाना है योगी जी से एंटी ओमियों पर मैंने पूछा उनका जवाब मैं ताजा ताजा लिखता हूं कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूंगा मुझे जब लगेगा कि आप बहुत अच्छा सुन रहा हैं तो मैं बहुत अच्छा वाला सुना हूँ अभी मैं भी प्रियास कर रहा हूँ मैं भी प्रैक्टिस कर रहा हूँ आप भी सोच रहे हैं पता नहीं कैसे सुनाएंगे दोनों असमंजस में चार पंक्तियों के बाद दोनों का असमंजस खतब हो जाए कि चाहत के समंदर में उतर ने नहीं दूगा जब तक सारे ताली नहीं बजाएंगे मैं यही लाइन दोडाता हो चाहत के समंदर में उतर ने नहीं दूगा मैं बूबू की गलियों से गुजरने नहीं दूँगा मैं बूबू की गलियों से गुजरने नहीं दूँगा चाहत के समंतर में उत्तरने नहीं दूँगा इक रोमियों से योगी जी ने बात ये गही जो मैंने ना किया तुम्हे करने नगी तुम्हे करने नगी तुम्हे और आगे बढ़ी मैं कुछ लोग खुद को मुगले आजम और मुझे नारकल की समझ रहे हैं ये नहीं उमर की लड़कियां कॉलेश के जमाने में किताबों में फोटो रखती हैं सल्मान खान का विराट कोली का बात में इनकी शादी किसी ये ठालाद से हो जाए अगया क्या कि ये जो मेरी जब हैली बार शादी ही और वे पहनी बार मज़ी शावाल गया तो कह सुंदर शाली को देखा ने बहुत सारे सब्सक्राइब स्ट्राइब निती तो अगी अपने जुगार में हार गें संग सब्सक्राइब मिल सकती है पर कहीं रहा था कि आप कश्ट में बैठा है करिता ऐसे ही लिखता हूँ मैं तो आपके भीतर क्या है अगर दिल ना पड़ सके चेरा ना पड़ सके तो कभी किस बाद के लिए मुझे तो और आदमी की मुस्कान भी बताती है कि खिस्याद वाली है याने को दो जलता है असने की मुस्कान भी मैं असाने का काम करता हूँ को कि मुल्ला के ना पंडित के अर्मान में रहता हूँ मुल्ला के ना पंडित के अर्मान में रहता हूँ साहिब मैं घरीबों के इमान में रहता हूँ उच्छा जो बने रब से अपना पता बता दे बोला कि मै इसे लिए मैं लोगों को हसाने की कोशिश करता हूं डिकात हो के पनाओ देने के लिए रिस्ते दाह इंहीं हराग्सरी लिए टृट सब्सक्रास का सांगे है पीए तुट में पूल को पुली चाहिए है कि दाउंग लिखना मना यह बात कि दिवार पर इलिक्क्य बताने कर सब्सक्राइब कर दो सकती है लगे रहो तो क्रभू की प्रीट भी मिल सकती है कई बाबा को इसलिए धुनी रमाये यही बटों में अधिया माशान बदलीए समय बदल रहा है नवराथ में का प्रेट छोड के रमडान हो गए खुश्पू लगा के एकर्की दुकान हो गए इसलाम में हैं चार विप्लों की इसादत ये सुन्तर इंपडिक जी मुसल्मान हो अपी दुदान हो गाई कि यह पार आपने बोर लगा रख्था है कि मारे आप बैट में सोले पर्डोल मिलता है तो मेरा नंबर आये तो फालिगा मैं दिनी से होया हूं के जरी बाइटी कि जड़ार है आप जानते कैसे मुख्य मंत्री बने जब वो बने तो चारपंगिया मने वहां से लिकानी प्रेम बनाए रखी जितना समर्थन बनाएंगे उतना आणद बनाता चाहिए कि दरने पे बैट बैट के थन नंत्री हुए तो लोगात बादे में इसदार कर रहा हूं दरने पे बैट बैट के थन नंत्री हुए हम चीक चीक करके संतरी न बन सके वो खास खास करके मुख्य बन सके हम चीक करदे हुए कि जिह वाजए नंगा दिल्ली पुलिस दो जिन को हमको लेड अंधिक कर दे को मने का दिल्ली पुलिस पीन अहीं पानँ कर दे हुए कि अब दो आफ एई आफ दो आफ दो अब दो रहें वस्ताचार को पत्र दों कि विस्किल से नोंने पाल पूस कर बढ़ाएं और आसादी से खथम हो बहुत नहीं सकता है उलानों के ता हूं अधालब न्यों वकील दूस कर रहे हैं जसाग कानून की मरीजसे करने को दर्खास मिनला कर देता हूं जसाब कानून की किताब की पेज़ दुषूं की लिखा था वकील ने चाहर कि पेज़ नमबर 15 का का पारे कियो लेखाथ और पहली Wag 09C कि अन्हें पीछे कि लोगों वोगों हजार के दसनों रखे थे दस साथ में ने मुश्कराते हुए कितार राज में रखती और का वकीर साह इसी तरह के दो सबूत और पिस पीजिए आए कि अचार में अपने पहर जमा रखे समय बदल रहा है साब हमारे बुदूर्ग लोग पैठे हैं कि मेरा नाम करेगा रोशन जगमे मेरा राज दुदारा तुझे चन्ना कहूं या सूरच सुना होगा आपने गाना मेरे पिता जी ने गाना गाया बेटा कहता है बड़ा नाम कर पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा हमारे बच्चे कह रहे हैं बादू तो सेहत के लिए हाली करें लिए कि अधा पांडेजी से अच्छानत लगा चस्ता मत लगाया अगरो बश्वत दिखते हो नहीं लगा होगा तुम बश्वत कर दिखते हो अधा आ अजिए नोट बंद कि मैं चार मंतिया नोट पर दिश्यास मिकालता हूँ आज सब्सक्राइब कि मरतों के लिए मोधी जी कथी मोधी कालो कि मरतों के लिए मोधी जी कथी मोधी निकालो निकालो अच्छा किया जो नोट बदल डाले आपने कि विए को बदलने की विश्के ले जितने लोग पाली बजा रहे हैं सबकी भावना में समझ सकता है प्रेम में भी हाथ से चुपा हुआ है प्रेम अगर जो व्यक्ति प्रेम करता है उसकी भाशा अलग अलग होती है जिस तरह कि उसके उसका तुशे सर्थ होता है जया उसाइब कुछ चाऊइब करता हुआ जार पंकिया फ्रेम स्कार्णा ये तो वक्या तुमत्य प्रेम करता नियुक है इसे देशंगे समालता है पाकिस्तान को बिड़ना है हमारत ने कि ने किन कुछ खाते पी तेरो वरना कमाने थे आउआइब आ जया द्रेग करता है अप्षिवार अच्छा ब्राना तो मैंने का इस उमर में इतनी उल्जाए लगाने कि अवश्यक्ता है तो हश्च पुष्ट लोगों के जुम्हें सुपु तुक्तु खौपियों स्याद्याना उखाधी करें में कि तो हरज़े हसी रिखती है अधियं है तो मंदिर गया पार विखाणी डे पयादे विए सो रुपए उनको दी तो विखाणी द्रूआ दी वह बाबुजी तुमारी जोडी सलाबन रहे लेकिन मैं तो भी मुवारा हूं ले बाबुजी मैं चक्तनों की जोडी की बात था कि एक लड़की प्यार में नेरी तकदीर हो गई एक लड़की प्यार में मेरी तकदीर हो गई मेरा जावना वो हमारी हीर हो गई थक इतने मैंने प्यार के जहार मेली के वो रदी बेच बेच के अबीर हो गई वो रदी प्रेम ये प्रेम अगर किसी सर्दार जी को हो जाए अले गलत व्यक्ती को प्रेम हो उसकी भाषा देखना हो सर्दार जी को उसको प्रेम हो जाए उनकी भाषा देखना ये दिल तुमारे प्यार में हम हारे मिलेंगे अब इमने बढ़िया वाला नहीं सुरू किया एक ये दिर तुम्हारे प्यार में हम हारे मिलेंगे बत्मेदीरो की सागे चतकारे मिलेंगे शादी हुई तो घर में पंच प्यारे मिलेंगे और ना हुई तो शाम दे गुरु द्वारे यही होना यह प्रेम किसी किसान को हो जाए और उसकी भाषा देगा कि पहले तो जा रही थी जिन्दगी यसे तुमें मैं है चलाता फिर रहा था सुखिरे तुमें जब से मिली हो तुम तो लग रहा है इस तरह तुम मैं के मैं सुखिश जई हो तुम तो प्रेट में पारिया थोड़ी बढ़ाते चलो तुमें और अच्छी चलाता यह प्रेम किसी सब्सी वाजे को हो जाए उसकी राशा देगा कि चाहत का तेरी मैं सदान दाजा रखूँगा चाहत का तेरी मैं सदान दाजा रखूँगा इस दिल का खुला हर घरी दर बाजा रखूँगा यह बात कहीं पर मिकास संजी वाले ने पामी चिलक चिलक तुझे ताजा रखूँगा अब वह सारे गीतों के लिए वोलिया दिश्ट दिया गया है, मैं क्या सुना हूं इस तो गुदा में हूं, लेकिन मैं लखनोग में हूं, बहुत प्यारे लोग, मैंने सब कुछ सुना लेकिन आपकी तरफ से कोई पढ़ी, कोई अभधर बात, कुछ निए सुनी है इसके लोग नहीं होते हैं, इस तरह से लखनोग की लोग, मैं लखनोग पर एक नजम पढ़के आपसे जिदा चाहूं का भाद, इसके पहले, आप जिस चितने देर हूं, आप आनंद में ढूबेंगे, अभी ताम ली चीगे साथ, राज साब बड़े शायर, और बड़े शायर, आप लाज साब को बहुत क्यार करते हैं, और हम सब भी उनको बहुत धिल से लगाते हैं, अस्वस्तता के बाद भी हो आपके फ्रेंगे, लोग तो बनी बाद, और नवर साब का से रहे धी कलंदर संगे मरमन के मकानों में नहीं मिलता, संगी महिनों का जो रिस्ता है कि तुमत बंगे द्रुदय की दुखाने विलता छाथ शायर, रिस्ता आपके साभिश्ता यहाँ दिखाई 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 है, कविता बड़े लोग से कहते हैं, वर्श्टॉप आ गया, टिकर आ गया, प्री लोग यह वैक्षित दिखाना चाहता हूं इस फिर अधिए इस अधिए लोग इसने पूरी को सब्सक्राइब नियुक कर देखिए वन्तर अधि ओदि वन्तर क्रें वन्तरम वर इंदाव धिसको की सब्सक्राइब अबने सिद्री बंद्र विच अगर मुत्यम बनघी ओरन में दर्मारों निर्ण के बीच मिण वर्य》 कि है मने क्सव दिल जाता है तो पिंपास मीमृ bé México टव्यूर। सबून wealtho कंता की के इसनुट शॉपी बैंगे एक यह जो सवावपा धार्श्यान हो नहीं पीरड्र कंता ही हैं सवा थरो ओ causal का रश्यान में गौज़े कर सब दीद दोaci है नया सब sì रातों में चागा करते हैं इसकी कुछाली की खाती लिए बंदन बागा करते हैं ये मीर कवीरा सुद्रा के बंसा इनका बंदन करिए और दोनों हाँ उफा करके कविता आजिने अज़िता बड़ी पाउंची बड़े लोग मिलते हैं बड़े-बड़े बड़े-बड़े वजीर मिलते हैं मंत्री मिलते हैं लेकिन मैंने का रास्ता हुआ कि सब शेंशाह जब अपनी अपनी कप्रों में होंगे हम समय सिंदू के अंतर में गहरे पानी पैठी होगे सदिया भी इते सुल्तानों के नामों निशा नहीं होगे हम जरगर बंद किताबो इसके अक्षर को ब्रह्मत आजाता है यह अपनी मरता देए वह शब्ड के सादत है हम लोग ठाके जिना भी दुनिया के जिए जरूरी है यतने तनाव के बैचे लोग शाधी जिबान को तनाव प्रभब होता है अगो तनाव जीमन में तनाव ही तनाव इसके लिए थोड़ जानी आसर बस इतना समझ लिए संफास की गोली है और अजानी के बाद भी मेरी किस्मत पर फूर नहीं बस भाले पत्री तो गाय जैसी है पस साले को अच्छा पाए अजानी काच्छा जब मैं बैचलर था और मेरे कमरे में बहुत सारे मच्छा थी वो मेरा खून चूशते रहे तेकिन जिसने मेनी शादी भी सारे मच्छा छोड़ उसके चाने लागा तो मैंने पगार के पुचा मनेदा भी ये छोड़ की की तार है वड़ी हम लोग तो पर आगेगी कुछ पर से काचुछ शादी शुदा है उसके पहचान है कि युसका मनल शुट लख कर दो कोई पंदी शुदा है उसकी पहचान है कुछ इसका अच्छी नहीं हो पाते है रिवात बुलवास की पंतिया एक इत की भूमिका में लेत की जोटाबास फिल्म में आया है उना किश्किती मुश्किल है कुछ थोगों ने पहां हो जिए मैं उसकी भूमिका में दो तो तो यह रखता है कि नहीं और अच्छी होगे जो चले गए वो चीटी चले गए अच्छे वावना जाखती है कि जो बैठे है वो अच्छे ही हो कि अन्दे हमें शेर का रस्ता बता रहे हैं जो वो हमको चलना सिखा रहे हैं वो हमको महबत की पोथी पड़ा रहे हैं जो अपनी प्रेमिका से राखी पड़ा रहे हैं जो अपनी प्रेमिका से राखी पड़ा रहे हैं यार जो होता है मुश्किल जोती है मैं चार अभूं छीं does क्या है आंसुमें नूबी मेरे प्यार की आई झांई भीतर से है बुडआ पार से है जवानी नजरों से तेरी नजरें कैसे निलाएं चानि और आटी गर अ कि नजरों से तेरी नजरें कैसे मिलाएं जानी तेरी नाहिया किकानी क्या है कि मेरी चाहत की लाइट पर यह से कि कौन करता है मेरी बालों पर चुप चुप के मैं कि पौन करता है तो अपने फोन का रिचार्ट उससे कराती है तो अधीराथ को तुप से यह चेक दिन करता है अगर में क्या क्या मुश्किले होती है लोग प्रेम करते हैं शादी दिए अगर आपको लगें ऐसे अंतर ऐसे संबोधन आपने कभी सुने ना मुश्किले में सुनाता हूँ फिल्म में नहीं लिए गए अइसे मैं सुनना जैसे संबोधन आपक कथा हूँ पूरे मुश्किले है अपना मेल प्रिये ये क्यार नहीं है क्यों प्रिये तुम ये में बस्चटी बीजन हो मैं हुआ मैं क्यों प्रिये मुश्किले है अपना मेल प्रिये ये क्यों तार नहीं है क्यों अंतर देना कि तुम फाउजी अप सरगी बेठी मैं तो विसान का बेचा वी तुमरा बड़ी की रम लाई है हो मैं तो सत्रू सपुरेटा तुम एसी घर में रहती हो मैं भेर के पीचे लेके लेकावी तुम नहीं मां दरदी हो मैं स्कूत अफुरन ग्रेटा सबांती पसली तोर मुझे भिजवा देंगे वो जेर प्रिये मुश्किन है अपना बेल बेल कार आग आई अरे गरे दो रहाती तुम सारम अदेश की गोड़ी हो मैं उत्तदहे की चाज़ी यंतर आप याद करने हो यंतर क्या आप्ति की जगे इश्दमाग करने कि अधर तुम करूर याद करनो बाभी को अंतर आप यहां भी देख सकते हैं आदी लाइन आप शुबंदुवे को देखकर सुनें और आदी लाइन पांगे जीन देखकर वो अंतर सब्सक्राइब में यहीं समाज में यहीं से मने उठाए कि तुम अरमदेश की गोडी हो मैं उंक रहे की नाद प्रिये तुम दीवा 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 बोनस हो मैं भूपों की हर ताल प्रिये कोई फस्कालिक संदली में तालिए ने शुप मिरियानी हो मैं감 मिराबी दालिए कमें हिरतो पर भरति मों में हूं कछ्वे सालिए तुमय चंदर ना मिलतरी हो में हूं Crown ऑडिकी जाल किया मैं पाके हमसाद इका हुं मतमारो अभॉजे बुले प्रिये आपना बैल प्रिये स्युगता कासुंग अटाध कासु सुगता हुं हमसी दे उजेसादू पत्मभ रोग कचन का लाओं मैं तर्से मनसे थासी हुं तम महा चला माया हो कुम निरमल पाउन गंदा हो, मैं चलता हु आपकन्दा हूँ, तुम राज धात का शान्ती मार्चु मैं हिंदू-ुम्स्रीमता हूँ, तुम ऋुपुनम का ताज पहल मैं काली कुफा अधन ताजी, तुम हो वरधान विदात्था का मैं अधन दी हूँ, कि अपने पिशोपा हो नहीं देशी हो मैं पत्थर का सिलबता कि मैं एके सैकाली सिदेशी मैं तो इक देशी कच्चा हो कि मैं जागा लादी हूँ तो मिश्क सोनिया गादी से मैं अमर सिंद साखाली हूँ कि महसी ना एक जादी हूँ तर जेल मुझे हो जाए तो दिलबाते ना तुम बेल ये बुश्किल है अपना है कि मैं धावे के नाचे जैसा तुम पास सितारा हो तन मुझे का देशी थर ना तुम रट लेवल की हो तन मुझे पहार का मदूलीत मैं कसी धरसर की जारी हूँ तुम दिस्व सुन्दरी सी महान मैं खिलिया छाप कबारी हूँ तुम एपल का मोबाइल हो मैं तेली फोन भाला चोगा मैं मच तुम अचली माल सरोवर की मैं साधर ततका हूँ गोगा दस मंजिल से गिर जाओंगा मत आगे मुझे न देल प्रिये मुष्क्रा है अपना भेल प्रिये तुम शंत्रमारी सित्वा कि तुम जया पुर्णा की सारी हो मैं शेकरवादी डाली हूँ कि तुम सुस्मा जैसे की दुशी हो मैं लक्तू लाला नारी हूँ कि तुम जया जेक टीसी को मल मैं सिंग उडायम साधतो कि तुम हेमा माली से सुंदर मैं बंगालों की तरेवो कि संता की महरानी हो मैं बच्छ की लाचारी हूँ कि तुम संता की महरानी हो मैं बच्छ की लाचारी हूँ कि तुम हूमाया और मताजी मैं वारा अकन् लिहारी हूँ कि तुम सथ सथ की सुंदर्ता हो मैं उत्यार की जेक ये मुश्किल है अपना भेव ये कि अप्षित आई नावे मुष्टिन है ने पस्क्तिन नीजन हो में उड़ा में दिए मुष्टिन है कि कि अप्ष प्षित आई कि अप्षित है आद उखाके मुझे बताना अधिया बता दिखिए परूंसें लगी इसे बाद पूदर में चोटे बागूं को ने बहुत अच्छा दार है जो बहुत अच्छा देशा इसे इस अच्छे मैंने समा स्यवा करते है भाला इंचानल खिला पूदर पूदर गरा सामसेवा कि इस लिए कि रोट अभग वाला अच्छा देशार नाद रूदर मोदीघी की सर्कार भी को मैंने एक आस्सेव शुंता है और अनन्द के लिए मैं आपको सुनाता हूं कही दो प्रित्रों ने मुझे टास्ट राने करिया वस्वत आनंद का दीथ है ये वाज्या नेशना है किसी पार्टी की तरफ से दिक हो जाए और मैं पार्टी का हूँ भी देख आनंद करें अध। कि कॉंगरेस का तो हो गया बटता थार रसिया कोई कॉंगरेस का वह थोड़ी देर प्रस्तिक्ता करें अधूर पाली तो जालों फिल्माई को यहां तो लोक्त पेस्विधा है लांकि कॉंगरेस के इतनी सीटे भी नहीं आई इतने नारूंजी के बच्चे हैं आनद करो आपक कि मैं कॉंगरेस का इतना वुषपऩा थार रसिया है आदिवा नाको वह थो कॉंगरेस के लोगो जो बटता थार रसिया क्वोदी मोदी में बनागी सर्चार रसिया कॉंग़ेस के लोगो जो वो याओ भोगो, राहुर बाबाची हम खाओ, बयोट्य देखो भोगो, अगर समर्थों जयादा मुलावें, तुम्हें वोडनी बोलना चाहता हो, तुम्हें इदर बाले लोग तुदा खांगों से, शादू बाबाबा मार्यार दियो बैठे तुम्हें, मैं प्राम करता यह दिखनी रहा है कि कौन कहां क्या है, कि कॉंगरेस्ट के लोगो, जो बो याओ भोगो, राहुर बाबाच लिंगन खाओ, बैठे देखो लोगो, कनमारी ऐ राचा, बज गया सबता बाजा, चितंबर्व से नहें सोनिया, लूनी डांस दिखाजा, तुम्हें डुगों ग जोड़ना लिसालि, जोड़ना रशिया, सोच रहे हैं अन्ना, सूप के हो कए गंदा, सूप के हो कए गंदा, मुझको धर में परवैठा कर सीदम पन गया पुन्दा, कि अन्ना, सूप के हो कए गंदा, मुझको धर में परवैठा कर सीदम पन के गंदा, कुसी इसमती ही राणी, रोए सोन का राणी, ऐसी चाल चली की सारे हो गय पावी पावी, जोसी अगवानी को धेग दिया हरुकार रसिया, देखो मोधी ने पनानी सेविकार रसिया, गुर्यूतार रसिया, ये बुजराती भाया, ऐसा नाओ चलाया, जापांई को गीता देकर प्रेट प्रेट रसिया, ये गुजराती भाया, ऐसा नाओ चलाया, जापांई को गीता देकर प्रेट प्रेट आया, धबराये गुबामा, बनना चाय सुदामा, अइसा ना अउपने उतार के पहना देल पादा जामा खरी चीन की घपिया, डूबन जाए लुगिया, वो तो समय चंगू मंगू, वो यह है चंगू मंगू, नेरे एक मितर चाहिना गए, एक लड़की पसंद आगे, वो शाधी करके आगे, चाहिना गए, यह उचे महीने में मरनी तो रो रहे थी दादाजी ने समझाया मेटा होत कि खड़ी चीन की घपिया, दूबन जाए बुठिया, वो तो समय है चंगू मंगू, होती है छेपिया, मिया मिला बनलू, हमें न सम्झो गुलू, पताया है कश्मीर बागने तो फूरा कश्मीर चीज़, गलखिलों की तरफ से जवाब देता, आपके हाथ जवाब, कि मिया अधिया बनलू, हमें न सम्झो गुलू, का समीर की जगए बाबादी का धुलू, शेरो के आगे है खौंखंखंखंपिक का रसिया, देखर मोदी ने बनाली सर्मा, जो नुतार रसिया, अमरीका था जीजा, नहीं दिया था भीजा, अपके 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 करना है, जीजा जीया, करका जायो पीजा, बनाली ०िया, इसो बेट कोमा कर पर दो שका तो कर दिया, अब हो कर रहे श्वादी सी का प्लचार रसिया, बिर्पों मोदी ने मिनाली सर्मा था जिखर मोदी ने बनाली सर्मा, भात जो या जो मोद उड्या ऊटीॉ, जीवाँ जो मुर्दा अ लश्या आ अम बदापत्राइि कायं जर देखेए कहती गंधा मखिए कायं जरल्दी एन देखेए कहती गंगा मखिया वीजाव कौत अब डो जाओ और जर्ड़ शॉल प्रवां जागो अब तो जागो अब तो जागो भार्टमादा कर्ति देखिया तईया दो गेला गुलाभी निटेश की चाभी जनता कहती होती है ते इत दो प्रदो कोर्द आए हुआ है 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 तो आपके जोड़ी कर दो तक है आला रसियां बंग नारूटी से लेलो इक पुदार आपके लेलो निहार रसियां डेखो नोती में बना नी श्रीडार नारूटी लेलो इक पुदार कि यह बहुत सारे फ्लेवर्स थे कोई जाई यह गी फ्रेम से हाँ से निकले राजी से हाँ से निकले समाज से हाँ से लाए लेकिन मैं कुछ मेरे दिल की कुछ पाते करके आपसी बीधा चाओ का राज साव यहां मेठें तो मेरा भी मन करता है कि उसको शाहिरी करूं कुछ कृश्षा जघ्या परकर शैद आपको अच्छा लगेगा मैं बस्भारा करो कि जा तुमन अच्छा लगेपा तो हुपिनीस पच्छा कर दे जा और उसके बाद रहा जी के मूच पर आपको को तो बीयू प्रताने आपको पता निको बाबाबा करने होती है है भले तो अच् मुकद्दर में किसी के गुवरे और अपूर होते हैं, हमारे ख्वाब रोटी के भी चकना चूर होते हैं, हमारे ख्वाब रोटी के भी चकना चूर होते हैं, सियासर्दार चूते खाके भी विश्चूर होते हैं, हमारे हाथ में जो फूल है पत्थर नहों जाए, महले की किसी बेवा का दामतर नहों जाए, आप तरक्तों को अगर काटो इसासत लोग परिंदों से, अपना घर बनाने में कोई नहों जाए, अपना घर बनाने में कोई के घर नहों जाए, इससे बढ़िया सुनाता हूँ, मुमारे तवाम बुद्रों लोग बैठें, आपको आपके पिता की यादों तक ले चलता हूँ, रासा आपको सबसे अच्छा हूँ, नाथ थोड़ी कम मिल नहीं है, कि समंदर मां की ममता की भी गहराई न छूपाया, हजारोचंद लिख तुल्शी की चौपाई न छूपाया, हजारोचंद लिख तुल्शी की चौपाई न छूपाया, मुझे बच्पन में पापाने छूपाई थी जो काथों से, जहां जो से ब्युलकर मैं वहुचाई न छूपाई न टूपाई न छूपाई न छूपाया, है न इश्वर्मुआइए न न एक पता मैं बताता, कि जिसे फावों में पानाम हों में वह सोजाने से मिलता है, जिसे अपागों में पाना हो, वो सोजाने से मिलता है, मेरा चेहरा शहर के दीवाने से मिलता है, वो जिसको भूडते फिरते हैं मंदिर और मस्यन में, वो फोजे से मिलता है, मेरा चेहरा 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 चाहिए। इक पंदी का अधुलत प्रता हूं बेतियों के लिए देटीर अश्याना सैंकल के, कि वो अपने कैमरे से जन्दगी के सिहन लेता है, वो अपने कैमरे सेजन दिए के सीन लेता है वो अपने चाहने वालों के दुख़ड़े बीन लेता है कभी भूले से बेटी घंड में तुमार मत देना वो बेटी मारने वालों से बेटा चीन लेता प्रफिता है मेदी को पूर होनी का त्योहार नहीं होता रक्षा बंधर के चंदर का प्यार नहीं होता उसका वाने घदम सुना सुना रहता है जिसरे घदमें बेटी इता है बेटीयौ घर्वान का सब्स्ícioरा शची बेटीया है पुश्याई को खोती है बेटीयां घर्में होतों घर्म की दिवाली बेटीयों स्य 메ंत परबहर कर के लीना थेर। हमें कामी महीं पैनीय क्रभाई कर वे नक्ष मुषमियों बॉर्ग है जो पेट्रियों को बेट्र से कम कोते हैं। प्राणों के लिए अब्राश से टकड़ा गई है और इक रतना वदी में विद्वता से ज्यान को आगे बढ़ाया और सीता ने जहां को धर्म पतनी का बताया एक राधा के बिना है क्रिश्वता की साथ मा बग्तिरस को बढ़ावन देता है इता हुआ है जारी कि देवी बनी है किसा भुण के और ने महीं पतागी है और तुर्दा शेक्त का वर्दान के चाली है विद्वादा साथिस्थिता कर्दू मना ते लिप्रदूं के वहां आखनेब ते नमारे सब्र आपनी भाशा से प्रेम करें, आपनी राश से प्रेम करें, हम पर्यावरानों को बचाएं, हम आपने माईलाओं का प्रेटियों का समान करें, आपने बुजर्गों का मतापिता का समान करें, क्योंकि इसी क्या आपान है आपकी आशीशनुदी दुएएट क्योंकि किसी की इपसे नगरा जयादा हो धिये न भास्याओ कि टोलर शेर्थ वुटिये हरे सिटेंगाई प्रष्टियें विल्गवपा यह के ता मनली पुझा इंसान क्या दिस्वें कि फादमार नियुक्त प्रवाद में है। मंदिर की मुर्तियों से दुआ मागने वालों मावाब से बरकत है। यह अमारे ट्रूप नहीं कर सकते हैं, तो तुनिया में किसी तीरत का कोई फायदा आपको मिले हमालाब। मेरा मन तो था कि मैं एक लखनव पर में ताजा कुछ दिखा है। वो राज साम बैठें वो पड़े शायर है, मेरा मो है कि कुछ सब दून तक पहुचे है। ठाके तो मैं बहुत लेर यह काम करता है। यह आप साथ होले है। हाँ, यह आप ही एक ती लोगियों के साथ है। सब लिखे हैं भागू, लेकिन कभी की अपनी सिमाये हैं, कहता है तो बन पाता है। पर कहें दे कोई तरह कूछ है, अब बहुत रखता है। अम्मे योगी जी पर दूगा, आप जी भागू, आप बहुत अच्छा है। मैं जान्ताव बाभूजी आप की इच्छाय कभी खतम नहीं है। क्योंकि अच्छाय कट्ब हो गई होती ही तो आत्मिया सर अब अच्छाय करता हूँ कि आप प्रहें योगी जी पर रही लिखाए। क्याद साप को भी सुनना है। मैं लखनौ में वह इसलिए लखनौ की नजब की कॉपी आके सांदे रही। मैं देखकर परता हूँ क्योंकि मुबाइल में ही और लखनौ आया उन्होंको मैं समर्वित करता हूँ। क्या साथ कि हजारों शहरों में उंचा खराना लखनौ का है। कि पहली बार खराओं के दाग देना तो दिल खोल के देना मुझे लगे कि मैंने लखनौ में लखनौ पर पढ़कर कोई दखती दे। कि कि हञारों शेरों में हुचा धराना लखनवु का है जमाना लखनवु का था गजब के रोग होते थे यलक पैचान फीट आए नवाभी दौर में इसकी निरानी शांथी टैने वो मेले और तमाशेते की दुनिया होस्कूती थी दमक्ती जगमदा तीसी अवक्ती शाम होती थी नवावी शहर है जिसको की लक्षमन में बसाया था यही अजर्ट महले होस्णा अपना दिखाया था यही बेगम ने गज़्दों की समा जम कर चलाई थी यही बारातरी में शा यहाजर्ट में जिबर्वों की कतारे जन्मगाती है यही पर शाम को जन्द की हुरे मुष्कराती है गिलोरी पांग की खाकर यही आशिक पहते है यही आकर भुदूर्गों की खायरती हुब आँ इसे तरियाओं की खायरते हैं यही आखर बुदूर्गों की खायविखिन सब्सक्राइब यही बारता आए गए जाताए पत्राइद हुआ तरुक जैन्माट गोज़ुआए जाते गृत्यों की आशिकरात्गों की जान्द की तरुक्वायाँ और यही पर जाएदिव किनारे अभी गोगती के हैं अनुमान का मंदिर किनारे वोगती के अभी है अनुमान का मंदिर अदब तैजी मुट्फद की पहुसी आदकारे हैं हुसाइनाबाद में विक्री हुसेन आदकारे हैं सरापत है सदाकत है यहां इमानदारी है उनर देखो यहां अभी चिकन की दस्तकारी है अभी तक इस शहर का एक जल्वा नवाबी है कि हिंदुस्तान से बाहर तरक पुंगा कवावी है बताओ बात का ऐसा की भी और देखा है यहीं अम्बेदकर उद्यान नुहिया पार खुता है नवाबों के शहर की आदभी शाही कहानी है पुरामे दौर से लेकर अभी तक राज ठानी है सुनो जोगी यही पर एक अध्मिस्तान बस्ता है मिया इस अभणों में पूरा देखा अध्मिस्तान बहुत बहुत शुक्रिया नमस्ता शहिए अध्मिस्तान कई लोग बहुत मुस्तेद होकर बैठ रहे हैं कईयों की तो गोद में जूतेश परनत रहे हैं यह बहुत अच्छी सुरक्षा पर वस्ता है और उन पुलिस कर्मियों का मैं बहुत आभारी थी जिन्होंने उधर का कुछ बल्बा शांत किया और खुद भी शांत हो गए वरना मैं तो उत्तर प्रदेश में ये खाकी वर्दी देखे आंखें तरस गई थी महराज क्योंकि जब से हां आई जी पांडा ने उतार लिया मैं तब से जब ये किसी खाकी वर्दी पुलिस वाले वो देखता हूं मैं समझ जाता हूं ये खाकी वर्दी में गोपियां भूम रही है वह बहुत अच्छा है लेकिन आपने अच्छा काम किया एक साहब ने मुझे देखकर सीटी बजाई है हो सकता है काफी पहले वो बजाना चाह रहे थे देखी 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 ली ली मैं आपके सौंदर बहुत हो प्रणाम करता हूं लोग काफी संख्या में हैं और ऐसे बैठे हैं जैसे बैठने ही आए चलिए मैं आपसे दूरता हूं और चार अंतियां करता हूं कहुत सारी प्रेम महबत की बात हुई सुमन दूबे बहुत बढ़िया सुना के गई और हमारे जिया सहाद मैं तो हासे बैठे का शायर अगर प्रेम को शब्द दूँ तो चार पंतियों आप तक पहुचाता हूं हासे बैठ का शायर प्रेम को क्या शब्द देगा कि इश्क में इतने कुएं हैं मुझे मालूम न था इतने ही काफी है बात कुएं से शुरू हो रही है कि इश्क में इतने कुएं हैं मुझे मालूम न था तेरी उल्फत में धुएं हैं मुझे मालूम न था तेरे काधे पे मैं सर्रक के शाम बैठा था और एक पंक्ती में हाथ से आया हो तो जूम जाएं आगे से पीछे पर बैठा किश्क में इतने कुएं हैं मुझे मालूम न था तेरी उल्फत में धुएं हैं मुझे मालूम न था तेरे काधे पे मैं सर्रक के शाम बैठा था तेरी जुल्फों में जुएं हैं हम मुझे बाजों बैठा यह सर्वेजस खाना बैठा है तेरे बाज जुएं ओडर बहुत बढ़ाई देता हूँ भाई बर्मा जी हमारे इधर बैठे हैं और में बढ़ी सहाब बढ़ी हा का दिसमेलन मुशायरा आपने किया है और बड़े नाम यहां बैठे हैं वसीम बरेलवी सहार प्रहात इंदोरी जी और इधर कुमार विस्वास आसी शेनल और सर्वेज भाई मैं दिल्ली से आया हूँ आपके बीच राजनीत की नगरी से चार पंतियां राजनीत के नाम पढ़ता हूँ पिछले दिनों यहां बहेंजी की सरकार थी आप सब जानते हैं उन्हें अटल जी ने अपना दिल्ली से समर्थन दिया था उस समर्थन पर मैंने चार पंतियों में एक टिपणी की थी और टिपणी आप तर पहुचाता हूँ राजनीत से हास निकालता हूँ आपके जोली में डालता हूँ और पहुचे बाद तो आपका समर्थन ले कि मैंने का हाटल जी आपने ये सोचा कैसे कमल उपे हाथी की सवारी होनी चाहिए कि मैंने का हाटल जी आपने ये सोचा कैसे कमल उपे हाथी की सवारी होनी चाहिए मनु आदियों ने बड़ी देर में विचार किया भाज़पा और बसपा में आरी होनी चाहिए आटले जी बोले ये तो देश की परंपरा है नर के मुकाबले में नारी होनी चाहिए और अंतिम पंति में तर्क लगे कोई के खात समर्थन करें कि आटले जी बोले ये तो देश की परंपरा है नर के मुकाबले में नारी होनी चाहिए कि देश की कमान को कुवारा है समाल रहा उत्तर उपर देश में कुवारी होने चाहिए कि अधिया कि अधिया कि यह सब बस्पा वाले हैं बर्मा जी बहुत खामोस बैठें ऐसा कुछ नहीं हो आप बिश्चिंत रहें और अब तो साब ना कुवारा है ना कुवारी है एक सरदार जी की बारी है नई सरकार आई मैंने टिपणे की कि संसद में बागी मंत्रियों पर हंगामा हो रहा है लोग तंत्र का ड्रामा हो रहा है आपस में चल रहे हैं जोरदार मत भेग और उदर मन मोहन सिंग सोनिया जी से पूछ रहे हैं कि मैडम पगड़ी नीली बांग है सकें ये राजनीतीयी विडमना है राजनीती एक वियापार बन चुकी है कैसे कैसे लोग आते हैं कैसे परचार करते हैं मैं परचार का छंदेक का आपको सुनाता हूं किस सपावा ले बोले की मुलायम जी को लाया हूँ मैं कैसे परचार हुए होंगे निकाये चुनाओं किस सपावा ले बोले की मुलायम जी को लाया हूँ मैं बस उपा में मायासी दिवानी देख लीजिए माल बिक रहा है खामोशी से मत सुनों देखो साब मुझे खामोशी में पढ़ने की आदत नहीं है पिछले दिनों मैं मुंबई गया सहाब मैं कविताएं सुना रहा हूँ एक आथमी बिल्कुल हस नहीं रहा है मुस्करा नहीं रहा है बिल्कुल भाई साथ की तरह मैंने का वैसाब मैं असाने की कोशिस कर रहा हुगा आप हसी नहीं रहे बोले खुद क्यों हसूँ बड़ा आदमी हुँ अमीर हुँ आदमी रखये हुए फिर मैंने का आप ताली भी नहीं बजा रहे है मैं समझता हूँ आप लोग इतने अमीर न हो जाएं बात पहुंचे तो आपका समर्खन आना चाहिए कि सपावाला बोला कि मुलायम जी को लाया हूँ मैं बसुपा में माया सी दिवानी देख लीजिए और जनता दल बोला कि मैं दल दल में फसा हूँ लालू बी पीसी कोई मिशानी देख लीजिए कांगरेसी बोला कि वी देशी माल लाया हूँ जी तांगरेसी बोला की विदेशी माल लाया हुजी एक बारे इटली की रानी देख लीजिये तांगरेसी बोला की विदेशी माल लाया हुजी एक बारे इटली की रानी देख लीजिये अभाजी पाई बोला डवानी देख लीजिये या बार बार राजा हिंदुस्तानी दे खलींगी है राजनितिक पार्टियों के चुनावचिन से एक्षन सुनाता हूँ कि मैंने एक बालीका से हाथ मिलाने को कहा वो बोली कि भाग जा तू कांगरे से आई ही और सांसे गुमान से तू साइकी से गुमता है ऐसा लगता है तू सपा का अनुयाई मैंने कहा फूलो देखे प्रिये मत भूल करो राबरी बनाने की कसमों तुझे खाई हूँ और एक पंक्ति एक पाईटी को समर्पित करता हूँ उसके चरित्र को आप समझ जाएं तो बताएं वो इसारा कि मैंने कहा फूलो देखे प्रिये मत भूल करो राबरी बनाने की कसमों तुझे खाई है फूलो देखते ही वो कुमारी बोली ब्रमुचारी शादी तो करेगा नहीं तू तो भाजी पाई उसके बाद से जब भी कोई कुमारा आद्मी मुझे दिखाई देता है मैं समझ जाता हूं यह उसकी हो नहीं गई और या फिर यह भाज पाई राजनीती में कैसे कैसे लोग आ गए सहाब सब लोग इतने पढ़े लिखे नहीं आते लोग वर्मा जी की तरह मुझे तो बताया गया बहुत पढ़े लिखे हैं लेकिन कैसे कैसे लोग राजनीती में आने लगे मैं तो दिल्ली रहता हूं संसत की स्थितियां देखता हूं शुद्ध व्यंग आप तक पहुचाता हूं कली भै आपको समप्पिर करता हूं कि कोई यहां डाकूली यह चाकू है लडाकू कोई जीत के चुनाओ नाओ जैसे तन जाते हैं धूल में खेले न कभी भूलू से ही स्कूल गए बिना पढ़े लिखे सिक्षा मंत्री बन जाते हैं मैंने कहा बिये बिना पिये रखते हैं आप पिये बिना कैसे फाईलों को निपटाते हैं अध्य जीवन की सर्वसेश्ट पंकि पढ़ता हूं आप सबके सामने जो कविता समझने वाले लोग है वो एक पंक्ति के ब्यांग को पहचाने कि मैंने कहा बिये बिना पिये रखते हैं आप पिये बिना कैसे फाईलों को निपटाते हैं वे बोले कि का महामंगुठे से मैं समझ रहा हूं बिल्कुल बिल्कुल कई लोग दुबारा पढ़ने के लिए कह रहे हैं मैं समझ गया यह सब सप्लीमेंटरी से पास हुए होगा मैं एक दीट पढ़ देखता हूं हमें की थोड़ी सुप़ए देश और दुनिया में क्या-क्या घटनाएं घटी उन घटनाओं के एक चित्रहार आपको दिखाना चाहता हूं गीत के साथ आप सब की तालियों की ताल होगी तो अनंद आएगा दो-तीन तालियों के लिए बहुत भेने बाता हूं मैं गीत पढ़ता हूं और भरपूर आने दिले आप कि देखो कुरुसी की बलिहारी ओ जमाना बदला जाए करदी खटिया खड़ी हमारी ओ जमाना बदला जाए कि देखो कुरुसी की बलिहारी ओ जमाना बदला जाए हुआ फील गुड फेले अटल जी हो गए पानी पानी भारत उदय करतले डूबा कहते हैं एडवानी इटली वाली पढ़ गई बारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुरुसे की बलिहारी ओ जमाना बदला जाए पहले अमोरी का रहता था सबसे एंखा एंखा और फिर एक बार हात उठें कि पहले का रहता था सबसे एंखा एंखा लेकिन उसकी छाती पर जबसे लाद लद बैठा बहुत बढ़े वाद है बहुत अच्छा है बहुत बढ़िया बहुत पसंदता हुए मुझे इन्होंने माला पहना ही मुझे तो याद आता है कि इसी तरह अगर पुरुस पुरुस को वर माला पहना ही तो परिवार नियोजन के सब मसले अलो जाए कि पहले अमुरी का रहता था सबसे एंठा एंठा लेकिन उसकी छाती पर जब सेला दिल्लद बैठा करता फिरता सबसे आरी ओ जमाना बदला जाए देखो पुरुसे की वल्यारी ओ जमाना जो लोग हाथ बानके बैठे हैं अभी भी उनके लिए कुछ पंकियां परता है कि जो नरताली नहीं पीटते उनको पीटे नारी कि जो ज़्यादा ताली पीटेगा हम होंगे आभारी पीटो शर्मा और तिवारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुरुसे की वल्यारी ओ जमाना बदला जाए सब कवियों की इच्छा सोता ताली खूब बजाए और लिफाफा दिये बिना सईयों जखी सपन जाए पाइब आप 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 वह यहां अधियों कि इसनगा वार्मा जी बहुत कोने में बैठें उपिद्धा आप कि सब कवियों की इच्छा स्रोता ताली खूब बजाएं और जहां ऐसा हो जाता है वहाँ इस कुमार विश्वास की हालत क्या हो जाएं कि सब कवियों की इच्छा स्रोता ताली खूब बजाएं और लिफाफा दिये बिना सईयों जखिसक न जाएं कभी से कर दें हमें विखारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुल से के वलिहारी ओ जमाना बदला कई लोग बीच बीच में उठ रहे थे साथ कभी इदर से कभी उदर से मैं ये पंतियां पढ़ता हूँ और दावे के साथ कहता हूँ कि किसी की उठने की हिम्मत हो ये सुनने के बाद तो मैं उसकी हिम्मत देखना चाता हूँ और अपने कहने के सलीगे पर आपकी दाथ देखना चाता हूँ कि मेरी कविता सुने बिना जो बीच में उठ कर जाए कि मेरी कविता सुने बिना जो बीच में उठ कर किता जी खत्रे में पड़ जाएंगे कि मेरी कविता सुने बिना जो बीच में उठ कर जाएं राम करे वो अपने घर में गुसापलो सी पाएं कोई जाना चाह रहा है बाई साब तो कह रहे हैं अपन सबेरे तक नहीं जाएंगे कि राम करे वो अपने घर में गुसापलो सी पाएं दूबे उनकी लुटिया थारी ओ जमाना बदला जाए पासवान का ब्रम तूटा और वापस आगए बूटा बियार की स्थितिया कि पासवान का ब्रम तूटा और वापस आगए बूटा उखर गया अब की बियार में लालू जी का खूटा रबडी बना रही तरकारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुल सेगे वलियारी ओ जमाना बदला जाए कि लालू बोले सीम रहकर नो नो बच्चे जाए अटल बी आरी पीम होकर बाप नहीं बन पाए अम्मा बन गई एक कुलारी ओ जमाना बदला जाए के खो कुल सेगे वलियारी ओ जमाना कि लालू बोले सीम रहकर नो नो बच्चे जाए अटल बी आरी पीम होकर बाप नहीं बन पाए अम्मा बन गई एक कुलारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुरुसे की बलियारी ओ जमाना बदला जाए अपनी बीबी नहीं सुाती दूजी पर लल चाए सरवेस अस्थाना को समर्कत कुछ पंक है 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 कि ये इसकी किसमत है ब्यार के समय भी नहीं पुला था है प्रेम यह बोटल बहुत काम आती है जिन्दगी में सब्सक्राइब यह बोटल बहुत काम आती है बच्चा पैदा होता है पैदा होते ही उसके मूह में लूब की बोतल इसकूल जाने लगता है तो पानी की बोतल लेके जाता है लगता के और बड़ा होता है तो दोस्त लोग बियर के बोतल पकड़ा देते हैं और थोड़ा बड़ा होता है तो दोस्त विस्की बोतल पकड़ा देते हैं विस्की जादा हो जाए तो गुलुकोस की बोतल है और गु मैं जोड़ता हूं कि अपनी बीबी नहीं सुहाती दूजी पर लल चाएं अगर मोनिका मिल जाए तो सबत लिंटन बन जाएं लेकिन मिलती नहीं वेचारी ओ जमाना बदला जाएं देखो पुर्जिगी वलिहारी ओ जमाना बदला जाएं अंधिम पंकिया मैं आप सब के लिए पढ़ता हूं जिस मन से आपने मुशाहरा सुना है कभी सम्मिलन सुना है कि लंदन देखा पेरिस देखा और देखा मुरी का लंदन देखा पेरिस देखा और देखा मुरी का मगर ये महमूदाबाद के आगे सब कुछ लागा फीका अपने लिए वजा दो तारी ओ जमाना दो दो मैं बहुत बहुत आभार आपने बहुत मन से सुना और बहुत प्यार मुहब्बत की बात हो गई इससे पहले मैं सोचता हूँ राजिनी छोड़ता हूँ और थोड़ी देर मुहब्बत प्याता हूँ एक भाई ने इधर यू करके सल्मान खान स्टाइल में अपनी इशर्ट फेकी थी हाँ आए आगे लोग सुझाओ देते हैं आदमी को यहां बहुत सारी लोग ऐसे बैठे हैं पिछले दिनों मैं बाबा राम्देओ जी के यहां गया एक कविसमिलन किया था वहां मलीका शेर अब अब बाबा राम्देओं से मलीका जी का नाम सुनकर जो बुज़र्गों के चेहरों पे रौनक आई है मैं बताता हूँ क्या कहा होगा व्यंग आपकर पहुचे मलीका जी ने कहा होगा बाबा आपने लुंगी लगाई पूरे देश में प्रसिद्धी पाई गांधी जी ने लंगोटी लगाई पूरे संसार में प्रसिद्धी पाई बाबा मैं पूरे ब्रम्हान ने नाम कमाना चाहते हैं, लोग सुझाओ देते हैं कि आदमी को प्रेम करना चाहिए, मोहबबत करनी चाहिए, और ऐसे ऐसे लोग सुझाओ देते हैं, जिनकी खुद की शादी भी नहीं होती है, और उनकी तो छोड़ो उनके बाद की भी शादी भी होती है, वो कहते हैं, मैं तो कहता हूँ प्रेम एक ऐसा रोग है, जिसमें न एलो पैथी काम आती है, न होम्यो पैथी काम आती है, बस सिंपैथी काम आती है, ऐसे लोगों के लिए मैं चार पंक्तियां पढ़ता हूँ विरोधावास की, जो उल्टी सीदी सलाह देते हैं, कलेम से, प्रेम से हास निकालता हूँ, अंधे हमें शहर का रस्ता बता रहे हैं, लंगडे हैं जो वो हमको चलना सिखा रहे हैं, वो हमको महँबत की पोथी पढ़ा रहे हैं, जो अपनी परेम करता है, पड़ी मुश्किल होती है, क्या मुश्किल होती हैं चार पंक्तियां देखें, आप मुश्किल क्या होती हैं प्रेम पर, कि ऐए आशुओं में डूबी मेरे प्यार की कानी भीतर से है बुढ़ापा बाहर से है जवानी नजरों से तेरी नजरे कैसे मिलाएं जानी और एक पंगति क्या टेक्निकल प्रॉब्लम है कि नजरों से तेरी नजरे कैसे मिलाएं जानी तेरी दाएं आख कानी मेरी वाईं आख गाने तेरी दाएं आख मैंने कुमार विश्वास से पूछा मैंने का बढ़ा कभी बनना चाता हूँ क्या करूं बले बड़े कवियों की किताबें परो मैं बच्चन जी की मदुशाला लाया पढ़नी शुरू की बच्चन जी चल बसे काका आससी की किताबे लाया पढ़नी शुरू की काका जी भी चले गए कल शाम को में कुमार विश्वास के घर गया मैंने का कुमार भाई आपकी कोई पुस्तक पढ़ना चाहता हूँ ये बहुत तेज आदमी अंदर गया और पत्नी की उठा लाए बोला इसे पढ़ो वो भी कविताएं लिखती है मैं समझ गया कि अगला पत्नी से कितना प्रेम करता है मैं मोबाईल पर बात कर रहा हूँ बोला किस से बात कर रहा हूँ मैंने का बीबी से बोले आधे गंटी हो गया बीबी से बात मोबाईल पर मैंने का मेरी थोड़ी है ये प्रेम से हाथ से निकालने किसीती है ओगाना आता है रात भाई तेरी आखे जुकी जुकी तेरा चेहरा खिला खिला मगर जब चेहरे पर हाथ फिराया तो धाई सोगरा उन फेरें लबली मिला ये प्रेम है प्रेम में मुश्किले क्या क्या है मैं एक गीत पढ़ता हूँ अगर आपको लगे कि ऐसे संबोधन ऐसे अंतर आपने प्रेम में कभी सुने नहीं तो एक एक संबोधन एक एक अंतर पर आपके ठाके आपकी मस्ति आपकी तालियां चाहता हूँ प्रेम से हास निकालता हूँ और ओगीत परता हूँ कि मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है खेल प्रिये जिया साथ प्रेम में क्या मुश्किल है मैं बताता हूँ हास के माता से कि मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है खेल प्रिये तुम ए में फस्ट डिवीजन हो मैं हुआ मैं ट्रिक फेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नाम लेते ही बाबा उट खड़े हुए येतना भी मुश्किल नहीं है बाबा लेकिन जाईए पता नहीं आदमी कब बीज से अचानक कि तुम फोजी अप सर की बेटी मैं तो किसान का बेटा हूँ तुम रबडी खीर मलाई हो मैं तो सत्तू सपरेटा हूँ तुम एसी घर में रहती हो मैं पेल के नीचे लेटा हूँ तुम नई मारूती लगती हो मैं स्कूटर लंबरेटा हूँ इस तरह अगर हम छुप छुप कर आपस में प्यार बढ़ाएंगे तो एक रोज तेरे डैडी अमुरीस पुरी बन जाएंगे सबहती पसली तोड मुझे भिजवा देंगे मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है खेल प्रिये तुम अरब देश की घोडी हो मैं हूँ गदहे की चाल प्रिये तुम दीवाली का गोनस हो मैं भूखों की हड़ ताल प्रिये तुम हीरे जड़ी तस्तरी हो मैं अलमुनियम का थाल प्रिये तुम चिकन सूप बिरियानी हो मैं कंकरवाली दाल प्रिये तुम्हें हिरन चोकडी भरती हो मैं हूँ कछुए की चाल प्रिये तुम्हें चंदनवन की लकडी हो मैं हूँ बबूल की चाल प्रिये मैं पके आमसालत का हूँ मत मारो मुझे गुलेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है फेल प्रिये ये पंतिया आप याद करने और घर में इस्तिमाल करें करी जगणा नहीं वे allt कांपी जैसा कुरूप तुमको मल कंचन काया हो मैं तन से मन से कासी हूँ तुम महा चंचला माया हो तुम निर्मल पावन गंगा हो मैं जलता हूँ आपतंगा हूँ तुम राज धात का शांती मार्चु मैं हिंदू मुस्लिम धंगा हूँ तुम हो पूनम काता जो महल मैं काली गुफा आजनता की तुम हो वरदान विधाता का मैं गलती हूँ भगवंता की तुम जट विमान की शोभा हो मैं बसकी ठेल और पेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है ठेल प्रिये तुम नई विदेशी मिक्सी ओ मैं पत्थर का सिलबटा हूँ तुम एके सेंतालिस जैसी मैं तो एकदेसी कट्टा हूँ तुम चतुररा बड़ी देवी सी मैं भोला भाला लालू हूँ तुम मुक्त शेरनी जंगल की मैं चिडिया घर का भालू हूँ तुम व्यस्त सोनिया गादी सी मैं बीपी सिंग साथाली हूँ तुम हसी माधूरी दिख्षित की मैं पुलिसमेन की गाली हूँ गर जेल मुझे हो जाए तो दिलवा देना तुम बेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये चार नहीं है कि मैं ढाबे के ढाचे जैसा तुम पांस सितारा होटल हो मैं मुए का देशी ठर रा तुम रेड लेवल की वोतल हो तुम चित्रहार का मधूरगी तो मैं किसी दरसन की जाड़ी हूँ तुम विश्व सुन्दरी सी महान मैं ठली आचाप का बाड़ी हूँ तुम सोनी का मोबाइल हो मैं टेली फोन वाला चोंगा तुम अचली मान सरोवर की मैं सागर तटका हूँ घोंगा दस मंजिल से गिर जाओंगा मत आगे मुझे धकेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है खेल प्रिये कुछ राजनी से अंतर सुनाता कि तुम जया प्रदा की सारी हो मैं शेखर वाली डाढ़ी हो तुम सुसमा जैसी विदुशी हो मैं ललू लाले नारी हूँ तुम जया जे टली सी कोमल मैं सिंग मुलाय मुसा कथोर तुम हेमा माली निसी सुन्दर मैं बंगारू की तरेंपूर तुम सत्ता की महरानी हो मैं विपक्ष की लाचारी हूँ और अंतिम पंति पर आगे से पीछे तक भरपूर समर्थन चाता हूँ कि तुम सत्ता की महरानी हो मैं विपक्ष की लाचारी हूँ तुम हो ममता जै ललिता से मैं क्वारा अटल बिहारी हूँ तुम हो ममताजे लली ताजे मैं क्वारा अतल भिहारी हूँ तुम संसर की सुन्दरता हो मैं उतियार की जेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है बार-बार हाजिरी इसलिए लगा रहे हैं कि मुझे बत भूल जाना है लेकिन दोस्त मैं आप से कहता हूं कि तुम्हारी शान घट जाती की गुस्सा या रुत्बा घट गया होता जो गुस्से में कहा तुमने वही हंसकर कहा होता यह आवाज उदर से ना लगाएं तो ज़्यादा अच्छा है मैं शुरू होना चाहता हूं सब लोग सुनना चाहते हैं एक बार बताएं मुझे तालियों से बस अब्योधान ना हो जो कुछ भी कहना है वो बाद में कह लेंगे लेकिन फिलाल मैं आपके सामने हूं लोग कहते हैं वाट्सोप आ गया ट्विटर आ गया इंस्टाग्राम आ गया फेस्बूक आ गया कविता हैं कौन सुनता है कोई आके यहां देखे राम लीला का यह पावन मंच नौरात्री के इस परवपर सुरुवात में हम यहां हैं कविता सुनने वाले कितने सारी लोग यहां सालीमार भाग में हैं मैं कविता की दस पंक्तियों में पैरवी करता हूं क्योंकि इस समय तक जो लोग बैठे हैं और आदर्णिया रेखा जी बैठी हैं तो निश्चित तोर पर कविता कुछ न कुछ सुनना चाहते हैं मैं पैरवी करता हूँ सबसे पहले दस पंक्तियां पढ़ता हूँ कि वो कविता थी जिसने गोरी को शब्दबान से मारा था वो कविता थी जिसने गोरी को शब्दबान से मारा था वो कविता थी जिसके स्वर में दिनकर जी ने हूंका रहा था वो कविता है जो मानस बनकर घर-घर गाई जाती है वो कविता है जिसको गाकर आरती सजाई जाती है समर्थन कमजोर नहीं होना चाहिए वो कविता है जो मानस बनकर घर-घर गाई जाती है वो कविता है जिसको गाकर आरती सजाई जाती है वो वंदे मातरम कविता थी, सब गोरे आग बबूले थे, वो कविता थी जिसको गाकर से नानी फासी जूले थे, ये कविता मंदिर में जाकर गाओ तो भजन बन जाती है, दरवारों में जाकर गाओ कविता चारन बन जाती है, रंगों के बीच अगर गाओ कविता होरी बन ज जाता है तो कविता लोरी बन जाती है मत पूछो कविता की उलान ये स्वाभिमान बन जाती है और एक पंक्ति में कविता का जो सम्मान हिंदुस्तान में है वो कहीं दुनिया में नहीं है मैं सिद्ध करता हूं आप तालिया बजाना कि मत पूछो कविता की उलान ये स्वाभि में जागा करते हैं इसकी खुशाली की खातिर ये मननत बागा करते हैं ये मीर कभीरा सूरा के वंसार जिनका बनन करिये और दोनों हाथ उठा करके कभीयों का बननका कर disturb तो बहुत मन से आप बैठे हुए है छोटे छोटे बच्चे भी बैठे इस समय तक वो बहन की विदाई हो रही तो छोटा वाला भाई दोड़ के बाप के पास गिया बोला पापा पापा दीदी रो रही जीजा जी नहीं रो रही तो बाप ने समझाया बेटा दीदी तो केवल गेट तक रोएगी वाह जो लोग समझ रहे हैं वो तालियां बजा रहे हैं बाकी लोग समझने की कोशिश करें ये मुझे रावण बता दिया चेतन जी इतनी बारिस आचकल हो रही है गुजरात से मैं अभी लोटा हूँ आज दमन से जितनी भेंकर बारिस गुजरात उत्तर प्रदेश और मद्द्प पाद अच्छे रावण को कोट जाना पड़ा जज ने कहा गीता परहांत रखे खसम खाओ जो कहोगे सच कहोगे सच के सिवा कुछ नहीं कहोगे रावण ने कान पकड़ लिए बोला मीलोट जिंदगी में एक बार सीता परहांत रखा था पूरा खांदान खत्म हो गया अब मैं किसी गीता विता प्यात रखने वाला नहीं हूँ यह नई उमर की लिखिया लेखा जी कॉलेश के दमाने में किताबों में फोटो रखती है सलमान खान का विराट कोहली का बाद में इनकी शादी किसी जेठालाद से हो जाता साउधान रहना चाहिए देखो अभिमानीया सोनिया जी जी ऑस alguém जी से मिलंए तिहार जेल्ट के आइं तो बच्छों ने पूछा राउल जी ने प्रियंक जी ने कि मम्नी आपको जेल जाके मिलने कि क्या जबरत थी चितंब्रम जी से सोनिया जी कि बेटा अगर मैं नहीं जाओंगी तो कल को हम लोगों से मिलने कौन आएगा तालिया कमजोर है आपके अच्छी बात पोचे देखो समझदार वाली बात अच्छा है जिंदा बात क्या कहने यह देखो असली वाजपाई की पैचान यह कोई बात नहीं देखो मैं तो किवाल ऐनंद देने आया हूँ मैं चार पंग्तिया सुनाता हूं ताल से सुनोगे तो और अच्छा लगेगा केजरीवाल जी की यह सरकार है आप अनंद लेना सारी परिवर्तन लोग सबा चुना हुआ वहां से चार पंग्तिया हसी की निकालता हूँ सब लोग प्रधान बंत्री बनना चाहते थे हुआ क्या कि माया की जो हसरत थी वो प्यासी चली गई वन टू- único ऐसे करेंगे कि माया की जो हसरत प्यासी चली गई वन डू थ्रे अभी भी कुछ लोग ऐसे बैठें जैसे पहले थे इतने कभी सुनने के बाद इनमें कोई वैंगे बैठे हैं कि पसीने की करो पूजा गरीबी भाग जाएगी जरा सा मुझा दो बदनसीबी भाग जाएगी जो चेहरे पर हसी होगी परोसन गाल चुमेगी अब भैयाने ताली बजाई यह पहली बार इससे इनके चरित्र का भी पता चलता है कि जो चेहरे पर हसी होगी पड़ो संगाल चुमेगी जो मू लटका के बैठोगे तो बीबी बाग जाएगी कि माया की जो हसरत थी वो प्यासी चली गई जीती तो इसम्रती की उदासी चली गई मोधी के फिर से आने से ये फायदा हुआ दिली में के जुरिवाल की खासी चली गई परिवर्तन तो हुए हैं ऐसा नहीं अगर ये तालियां दस गुना कर दो तो मैं आपका आनन्द सो गुना करने का वादा करता हूँ जिनको ज़्यादा अच्छा लगा करें वो हाथ उठाके तालियां बजाएं जिनको काम अच्छा लगे वो हाथ नीचे कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है इधर वाले वीसी प्रोग्राम में हैं आदमी विपक्ष से भी कुछ मतलब नहीं है कुछ लोग विरोध में रहने ही चाहते हैं मेरे परोज में बित रहते हैं गाउतों वो रोज सबेरे रेखा जी लोटा लेके निकलते हैं मैदान की तरफ तो मैंने उनसे कहा कि भी तुमारे घर में भी सोचाले बना है और अनुदान से बना है फिर यह आप लोटा लेके रोज सुबो क्यों जाते हो गोले जोगी जी हम भी पक्ष में हैं ना तो यहां भी पक्ष मत दिवाई उत्तर प्रदेश में योगी जी की सरकार आई उन्होंने एंटी रोमियो स्कॉट लागू किया मैंने उनसे पूछा भई एंटी रोमियो क्यों बनाया तो उनका जवाब सुना सियासत से हसी कैसे निकलती है मैं इशी के लिए मैं सूर हूँ योगी जी से एंटी रोमियो पर मैंने पूछा उनका जवाब सुना कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूँगा कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूँगा मैं बूब की गलियों से गुजरने नहीं दूँगा इक रोमियों से योगी जी ने बात ये कही जो मैंने ना किया तुमें करने नहीं दूँगा जो मैंने ना किया क्या बात है जिन्दा बात और चार सुना लू मैं और चार सुनाओ मेरे मतलब की तालियां भी हैं नहीं मैं नया कानून बना मोटर वेहिल वहां से असी निकालता हूं कि ज्यादा की सब लोग ताल दे सकते हैं गा सकते हैं मैं समापन का कभी हूँ इसके बाद कोई और मौका नहीं मिलेगा आपको ऐसे करने का ताली बजाने का कि ज्यादा की जरूरत थी पे थोड़ी खरीद ली, रोटी नहीं मिली तो पकोड़ी खरीद ली, बढ़ते हुए चालान के आलात देखकर, हमने तो कार बेच के गोड़ी खरीद। कि मर्दों के लिए मोदी जीक थीम निकालो, मीठा तो बहुतो चुका नमकीन निकालो, अच्छा किया जो नोट बदल डाले आपने, बीबी को बदलने की भी स्कीम निकालो इस मामले पे पूरा भारत एक है, कोई मतलब नहीं है, मैं एक खास्य का गीत पहले पढ़ देता हूँ, मोदी जी की सरकार दुबारा आई तो मैंने एक गीत को थोड़ा सा परिवर्तित करके आपके सम्मुख प्रस्तूत करता हूँ, अरे विपक्ष है सब, एक ही पक्ष है यह चाहे है विपक्ष में हो जाहें बच्राइप भारत तो सबका पक्ष है न तिरंगा तो सब का पक्षे है न वहीं, कि इनका भी जंडा तिरंगा ही है यह भी हमारे ही लोका को या लग नहीं है आनन्द students में भी किसी प्रीड है का व्यक्ति नहीं हूं और हों भी तो कोई गलत बात नहीं अपना अनन लो मैं तो केवल हसाने के लिए आप से बातें कर रहा हूं लाकी तनाओ बिल्कुल मुझा एक आद लाइन बिल्कुल कि सारे दलों में मचा है हाहा कार रसिया जो हमके सुनोंगे तो ज्यादा मज़ा आएगा और अधी लाइन हमारे साथ गा भी सकते है कि सारे दलों में मचा है हाहा कार रसिया फिर से मोदी ने बना ली सरे कार रसिया ये लाइन सब किये कॉंगोरेस्ट के लोगो ये मच सुनना ये भी बाजपा वाले हैं लेकिन हाँ कोई बात नहीं कोई बात नहीं कि अच्छे कामों के लिए सब बाचपा बाले ही हो जाओ बूरे काम हो तो चाहिए लिए फिर चले जाओ सारे दलों में मचा है हाहा कार रसिया फिर से मोदी ने बना ली सरे कोई बुराई किया उसमें, मैं भी देखता हूं पोगो, मेरे बच्चे भी देखते हैं कि कांगरेस के लोगो जितना तालियां उतना अनंदी दर्स है कि कांगरेस के लोगो जो बोया वो भोगो राहुल बाबा चुइंगम खाओ भैट के देखो पोगो सिंधिया दिग्गी राजा बजगे असब का बाजा चिदम बरम से कहें सोनिया लुंगी डांस दिखा जा एक पंक्ती पर समर्थन देना पूरा चुनाव एक पंक्ती पर था कि चिदम बरम से कहें सोनिया लुंगी डांस दिखा जा यूवर आजो कोले डूबा चौकीदार रसिया फिर से मोधी ने बना ली सर जोरदार रसिया सोच रहे हैं अन्नाम सूख के हो गए गन्नाम धर्ना देते देते देखो सीयम बन गया मुन्नाम खाली फिरे का धयाम डूब गई है नयाम चंद्रा बाबू आंध्रा में करते हैं धया धयाम चंद्रा बाबू एक पंक्ती पर फिर आनंद लेना कि चंद्रा बाबू आंध्रा में करते हैं धया धया गायल नागिन जैसी ममता की फुपकार रसिया फिर से मोदी ने पना ली सर जोरदार रसिया तेजस्वी कुसवाहा दोनों हो गई स्वाहा यार कि तेजस्वी कुसवाह तालियों में वो गर्बाट नहीं है जो मुझे अनंद कि तेजस्वी कुसवाहा दोनों हो गई स्वाहा हार गया गट बंदन माया करती करंदन खुशिस्मती रानी रोए सोनिया रानी ऐसी चाल चली की सारे हो गई पानी पानी जो सी अडवानी को भेज दिया अरिद्वार रसिया पिर से मोदी ने बना ली सर कार रसिया अमरीका था खीजा आज ही लोटे हैं कि अमरीका था खीजा नहीं दिया था बीजा अब कहता है जी जा जी आकर खाजाओ पीजा अब कहता है जी जा जी आकर खाजाओ पीजा ये गुजराती भाया ऐसा दाओं चलाया नोट की बंदी करके भी ये तीन सो सीटे लाया नोट की बंदी और अगली पंक्ती पर हाथ उठाना आनन्द देखना कि नोट की बंदी करके भी ये थीन सो सीटें लाया अब की नस्व बंदी करने को है तयार रसिया फिर से मोधी ने पनाली सर जोरदार रसिया अमिशा हकी माया ऐसा लठ गुमाया अमिशा हकी माया ऐसा लठ गुमाया जीना ठोक के तीन सो सत्तर का कर दिया सफाया वो गए गाल गुलाबी मिल गई देश की चाभी जनता कैती मोधी भाईया घर ले आओ बाबी एक छोटा मोधी कर दो तयार रसिया फिर से मोधी ने बनाली सर दोस्तों बेठेंगे तो एक कविता और सुना देंगे और मेरा निवेदन है कोई जाए नहीं बाबू बैठो ना कश्मीर पे बहुत जवादस कविता लिखी है अभी आपने नहीं सुनी होगी एक हफ्ता पहले हम लोग बनारस में थे और इस कविता ने जो जादू किया है मैं चाहता हूँ कि यहां के लोग भी सुने एक कश्मीर पे बहुत सार्थक कविता है उससे हम समापन करेंगे आज के कारिकरम का पांच मिनट की कविता है एक बार सब मिलकर तालियां बजाईए और सुनिये बजिए आज की आखरी प्रस्तूती है धारा 370 खतम हो गई है लेकिन हिंदुस्तानियों को हम सब को कश्मीर से किस भाशा में बात करनी चाहिए मैं कुछ बोलना चाहता हूं कश्मीर से बात करना चाहता हूं समर्थन करना तो सत प्रस्षत करना सब के हाथ करना क्योंकि मैं बहुत उमीज से सुना रहा हूं कि शा कि सारी दुनिया ये समझती थी तू अकेला है। सब लोग लहू से बर्फ का रंग लाल नजर आता था दूर जो करती थी धारा का इशारा न रहा तेरा हम दर्द अब वो चांद सितारा न रहा। आजा चल में तिरंगे के छुपा लू तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगा लू तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगा लू तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे पूरा कश्मीर उतारता हूं साब गोरो सुनना कि वैश्णों देवी के जैकारे लगा करते हैं कश्मीर क्या है सारा सुन्दर आप तक पहुचाता हूं। बैश्णों देवी के जैकारे लगा करते हैं रिसी कश्यप यहीं आसीस दिया करते हैं यहीं बरफानी अमरनाथ रहा करते हैं कश्ट सहने को ही रगुनाथ बसा करते हैं संकरा चारे ओकल्हन की निशानी भी है जगमगाता हुआ डल जील का पानी भी है हर तरफ चाई हुई इसके घटा मंगल की रह्मतें बिखरी हुई आज भी हजरत बल की रहमतें बिकरी हुई आज भी हजरत बलकी गोद में अपनी अकीदत से उठा लूँ तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगा लूँ तुझको तालियां कमजोर हैं कुछ लोग हमोस मेरे कश्मीर कले जैसे लगा लूँ तुझको चप्पे चप्पे पे यहां फूल खिला करते हैं ऐसे परवत हैं फलक से जो मिला करते हैं आसमानों से यहीं बर्फ गिरा करती हैं गंद के सर की हवाओं में फिरा करती हैं है जा फुरान यहां से वो के बागान भी हैं सौल पश्मीन खुश्क मेवे पकवान भी हैं सब प्यार दिखलाई पड़े सब को शिकारों की तरहें अमन का नूर नजर आए सितारों की तरहें स्वर्ग से बढ़के भी नायाब बना दूं तुझको मेरे कश्मीर कलेजे से जरूरी बंद पढ़ता हूं सुनना कि निशात बाग के फूलों की कसम खाते हैं रेखा जी समर्पित करता हूं आपको कि निशात बाग केवल एक सतर सालों में एक ऐसा प्रधान मंत्री आया जिसने 370 हटाने की हिम्मत की वा सल्यूट करता हूं भारत के इस हिम्मत के लिए निशात बाग के फूलों की कसम खाते हैं जो निभाए हैं वो सूलों की कसम खाते हैं वहाँ दैशत का कोई नाम नहीं होगा अब जागे थोड़ा वहाँ दैशत का कोई नाम नहीं होगा अब हूजी लशकर कभी पैगाम नहीं होगा अब हाई अब दुल्ला ने तोड़ा है तेरा मनसूबा तुझको आबाद न कर पाई तेरी महबूबा तुझको आबाद न कर पाई तेरी महबूबा हुर्यत जैसे नाब लोग दुरंगे होंगे हर तरप सिर्फ तीरंगे ही तीरंगे होंगे सदा आबाद रहे तू ये दुआ दूँ तुझको की चैन देंगे तुझे मुहमागी मुरादेन देंगे तुझको पथर नहीं हाथों में किताबें देंगे वाँ! वाँ! चैन देंगे यही बात करनी चाहिए आज कश्वीर से किचाइन देंगे तुझे मुह मागी मुरादें देंगे तुझको पत्थर नहीं हाथों में किताबें देंगे जो भी उजड़े उन्हें आबाद किया जाएगा कश्मीरी पंडितों को हक दिलाया जाएगा जोपड़ी मुझको हवेली की तरें लगती है तेरी बेटी मेरी बेटी की तरें लगती है मेरी धर्ती तेरी धर्ती पे हैं इंसान सभी हिंदु मुस्लिम नहीं भारत की हैं संतान सभी एक तावाला यही राग सिखा दू तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगा लू तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगा लू तुझको आजा चल में तीरंगे के छुपालू तुझको मेरे कश्मीर कले जैसे लगालू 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 तुझको मेरे कश्म पल्प लिया नदीम साब ने संजय भाठी जी ने और शिकंदर हयात गडबर भाई बैठे हैं हिंदी उर्दू के बड़े नाम इस डैस पर हैं दादरी में निश्चित एक बड़ा इतिहास लिखा जा रहा है मैं आप तक पहुंचने की कोशिश करता हूँ बात पहुंच जाए मेरी तो फिर आपकी तालिया आपका शोर आपकी महबते भी यहां तक आनी चाहिए मैं हसाने का काम करता हूँ मुस्कराहतें बातता हूँ दुनिया में और कहता हूँ कि भीड में दुनिया के पहचान बनाय रखना घर में खुशियों की एक दालान बनाए रखना अपने होटों पर ये मुस्कान बनाए रखना और इस दिल में हिंदुस्तान बनाए रखना उत्तर प्रदेश में अभी सरकार ने बंते ही ऐलान किया कि एंटी रोमियो स्कॉट लागू किया जाए महबत करने वाले प्रेम करने वालों को पकड़ा जाए उनको बंद किया जाए मैंने मुख्यमंतरी महोदे से पूछा कि ये ऐलान आपने क्यों किया ये कानून क्यों बनाया उनका जवाब सुनना मेरी बात आप तक पहुँच जाए तो मैं सियासत से हसी कैसे निकलती है ये आप तक पहुचाता हूँ योगी जी ने जो जवाब दिया मुझे एंटी रोमियो पर उस पर मैं कुछ बोलता हूँ कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूँगा ये उनका जवाब है आप सब चाहें तो मुझे ताल के साथ भी सुन सकते हैं कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूँगा मेरे साथ हैं कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूँगा महभूब की गलियों से गुजरने नहीं दूँगा मैं भूब की गलियों से गुजरने नहीं दूँगा इक रोमियों से योगी जी ने बात ये कही जो मैंने ना किया तुमें करने नहीं दूँगा जो मैंने ना किया तुमें करने नाल के साथ सुनेंगे तो और अच्छा लगेगा और यह समर्थन आप 10 गुना कर दें तो मैं आपके आनंद को 100 गुना करने के वादा करता हूँ दिल्ली की सरकार आई दिल्ली की सरकार जब केजरी वाज जी की आई तो मैंने फिर 4 पंक्तियां कहीं सुनना आप राजनी से स्यासत से हसी कैसे निकलती है कि धरने पे बैट बैट के धन नंतरी हुए कुछ लोग समझ रहे हैं तालियां बजा रहे हैं मैं उनका शुक्र गुजार हूँ बाकी तक भी मेरी बात पहुचेगी कमाल का देश है हिंदुस्तान बहुत अद्बुत देश है सो नंबर डायल करो पुलीस आती है सो रुपए दो चली जाती है अद्बुत देश है दिवारों पर लिखना मना है ये बात भी दिवार पर ही लिखके बतानी पड़ती है देश में रहना है आधार बनवा लो नहीं रहना है उदार ले लो अधार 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 ना खाऊंगा ना खाने दूंगा तो विजय मालिया नीरों मोधी पैक करा के ले गया बात आप तक पहुंचे तो पताना के धरने पे बैट बैट के धननंतरी हुए वा वन तू थरी फोर थरने पे बैट बैट के धननंतरी हुए वो आम व आदमी के हरदे तंतरी हुए हम चीक चीक करके संतरी न बन सके वो खास खास करके मुख्य मंतरी कि किस किस के दिल में लोग यहां कब से बसे हैं आलो कुनात नाना के सब पेच कसे हैं ये देख करके खुश हुए इमरान हासमी सारे बुजर्ग लोग ही मी टू में फशे हैं सारे बुजर्ग लोग ही मी टू पर सुनाता हूँ, मैं बहुत ताजा ताजा कहता हूँ कि एक दिन उन्हें दुनिया बड़ी रंगीन मिलेगी हर्मोनियम बजाएंगे तो फिर बीन मिलेगी जो लोग बुड़ापे में जो लोग जवानी में भजन गाया करेंगे उनको ही बुड़ापे में जैसलीन मिलेगे उनको ही बुड़ापे में जो लोग अभी भी उदास बैठे हैं उनके लिए मैं कहता हूँ कि पसीने की करो पूजा गरीबी भाग जाएगी जरा सा मुस्करादो बदनसीबी भाग जाएगी जो चेहरे पर हसी होगी पडोसन गाल चूमेगी जो मूँ लटका के बैठोगे तो बीबी भाग जाएगी इस देश में कहां तनाव हो जाए कहां जगडा हो जाए कुछ पता नहीं सा मैं बनार सकेया तो पंडित आपस में लड़ रहे मैंने एक से पूछा कि वही पंडित हो कि आपस में क्यों लड़ रहे हो तो दूसरे ने बताया कि जब इसे पता था कि मैं लेसन और प्याज यह नहीं खाता हूँ तो मैंने चिकन में डालने की जरुवत क्या था तब मैंने कहा कि नौरात का ब्रत छोड़ के रमजान हो गए खुश्बू लगा के इत्र की दूकान हो गए इसलाम में है चार बीबियों की इजाज़त यह सुनते ही पंडित जी मुसल्मान हो गए आनंद दूआ मैं असाने का काम करता हूँ क्योंकि मुल्ला के ना पंडित के अर्मान में रहता हूँ साहिब मैं गरीबों के इमान में रहता हूँ पूछा जो मैंने रप से अपना पता बता दे बोला कि मैं लोगों की मुस्कान में रहता हूँ वाह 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 क्या कहना राक साब उननीस का चुनावाने वाला है एक संकेत मेरा समझे यह अवाम के ऐसा नहो की रंग में ये भंग जमा दे आपकी खामोशी में मुझे मज़ा नहीं आए रहा कि ऐसा नहो की रंग में ये भंग जमा दे इस बार एलेक्सन में न चुना ही लगा दे लगता है नोट बंदी जियस्टी को देख कर ये जेटली मोदी को केटली न थमा दे नोट बंदी की नोट बंदी से भी हाँ से सुनना साओ कि मारदों के लिए मोदी जी के थीम निकालो मीठा तो बहुत हो चुका नमकीन निकालो अच्छा किया जो नोट बदल डाले आपने बीबी को बदलने की भी स्कीम निकालो वाँ आहाहाहा अरे असल में असल में देखिए मैंने जिस भरोसे पर बड़े भाई से गुदारिश की थी और जैसे उन्होंने मेरी बात की लाज रखी माफ कीज़े आपने उस तरह से सुना नहीं एक बार ज़रा मुझे बताओ कि डाक्टर सुनीर जोगी को सुनने के लिए माहूल कैसा होना चाहिए ये ये माहूल चाहिए मुझे कुछ और हुक्म हुए है बड़े शायर बड़े कवी समंच पे है मैं रंग बदलना चाहता हूं तमाम भुजर्ग यहां बैठे हैं मैं कहता हूं किसी गीता से ना कुरां से अधा होती है ना बादशाहों की दौलत से अता होती है रहमतें सिर्प बरस्ते हैं उन्हीं लोJack पर जनके दामन में बजरगों की दूआ होती है इनसान क्या जिसमेए किस्वाभ इमान नहीं है वो गीत क्या जिसमेए कि कोई तान नहीं है मंदिर की मूर्तियों से दुआ मागने वालो माबाप से बढ़कर कोई भगवान नहीं कहीं सम्वेदनाएं इतनी मैलाएं बैठी हैं बेटियां बैठी हैं मैं चार पंक्तियां इनके लिए कहता हूँ कि महदी कुमकुम रोली का तिवहार नहीं होता महदी कुमकुम रोली का तिवहार नहीं होता रच्छा बंधन के चंदन का प्यार नहीं होता उसका आंगन हरदम सुना सुना रहता है जिसके घर में बेटी का उतार नहीं हो बेटी और बेटे में अंतर क्या है कि इस धर्ती पर मात्रशक्ति का मान नहीं जा सकता है नर के मन से नारी का सम्मान नहीं जा सकता है बेटा घर में हो तो बेशक चूला ठंडा रह जाए बेटी घर हो तो भूखा मेहमान नहीं जा सकता है हमने उन बेटियों को मारना जलाना शुरू कर दिया सहाब कहां तक पहुँच गई हमारी संस्कृती तब मैंने बेटियों के नाम कुछ पंक्तियां लिखी वह आप तक पहुचाता हूँ कि बेटियां भगवान का सबसे बड़ा बर्दान है वो चीजें पढ़ता हूँ जो कहीं विश्यों के इस तर पर कोडेबल हो कि हम बेटियों के लिए भारत क्या सोचता है कि बेटियां भगवान का सबसे बड़ा बर्दान है बेटियां घर की पुरानी खिर्कियों को खोलती है बेटियां घर में हो तो घर की दिवारें बोलती है क्या कहना क्या कहना वा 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 आस्मा में बो गई हैं, ऐस बन सौंदर इसे सारे जहां को जीत लाईं, सायना बन खेल के मैदान में भी किल किलाईं, सुन लता मंगेस कर सुर के समंदर डोलते हैं, अरे मूर्ख है जो बेटियों को बेटों से कम तोलते हैं, बाप की पगड़ी है, मा का रेश्मी परिधान है बेटिया भगवान का सबसे बड़ा बर्दान है, मैं कुछ कते पढ़ता हूँ, कुछ मुक्तक पढ़ता हूँ, आप तक पहुँच जाए बात तो मुझे बताना, कि हमारे हाथ में जो फूल है पत्थर न हो जाए, मैं थोड़ा सा अपना रंग बदलता हूँ, कि हमारे मैं जो फूल है पत्थर न हो जाए, मुहले की किसी बेवा का दामंतर न हो जाए, तरक्तों को अगर काटो इजाजत लो परिंदों से, कि अपना घर बनाने में कोई बेघर न हो जाए, और पिता की उमर के लोग बैठे हैं, आपको आपके पिता की यादों तक ले चलता हू चार पंक्तियां आप तक पहुँचे हैं, इस्तक् effectiveness, कि समंदर मा की ममता की भी गहराई न छूपाया, हजारों चंद लिख तुलसी की चौपाया, कि या सहाई न चूपाया, मुझे बच्पन में पापा ने छुआई थी जो कादों से, जाजों से भी उड़कर मैं वो उंचाई न छूपाया हिंदुस्तान कहा है? कहीं गीता महकती है कहीं कुरान जिन्दा है यह हम संस्कृती का देश है हासे हिंदू, मासे मुस्लिम तब कहीं देश एक होता है कहीं गीता महकती है कहीं कुरान जिन्दा है भले हों चीथड़े तन पर मगर इमान जिन्दा है क्या कहना, क्या कहना जागे दादरी एक बार मेरे साथ कि भले हों चीथड़े तन पर मगर इमान जिन्दा है अमीरों की तो नजरों में वो पेरिस और लंडन है किसानों और मजदूरों में हिंदुस्तान जिंदा है एक और बुराई हमारे घरों में आने लगी है मैं इशारा करता हूँ कि गरीबी बेबसी दो सो रुपए में डाल लेती है क्या कहना मुसीबत कैसी भी हो खुद को ऐसा ढाल लेती है पिठाता है गरीब इनसान सर पर बाप को मा को अमीरी प्यार करती है तो कुटे पाल लेती है इश्वर कहां है बगवान कहां है सब धर्म अपना अपना पता बताते है एक पता इस फकीर का भी सुनना शायद आपको ठीक लगा है इर्शाद कि जिसे ख्वाबों में पाना हो नरीम भाई इतनी महनत किये आपने इस मुशायरे कभी समिनन को विश्व लेबल पे पहुचाने के लिए मैं पूरे पांडाल से चाहता हूँ कि इस बार इतना बड़ा काम जो हिंदुस्तान क्या दुनिया में कहीं हुआ नहीं उसके लिए इन सब लोगों के लिए एक बार तालियां बजाएं पूरा पांडाल एक बार निश्चित तोर पे हम एक इतियासिक छण में हैं कि जिसे ख्वाबों में पाना हो वो सो जाने से मिलता है मेरा चहरा शहर के एक दीवाने से मिलता है कि जिसे ख्वाबों में पाना हो वो सो जाने से मिलता है मेरा चहरा शहर के एक दीवाने से मिलता है वो जिसको ढूडते फिरते हैं मंदिर और मस्जिद में वो खोजे से नहीं मिलता है खोजाने से कितने लोग सुनना चाते हैं मुझे बताएं हाथ उठागे जिसे ख़ाबों में पाना हो वो सो जाने से मिलता है میरा चहरा शहर के एक दीवाने से मिलता है वो जिसको ढूडते फिरते हैं मंदिर योर मसजिद वो खोजे से नहीं मिलता है को जाने से मिलता है कविता मिशन भी बन सकती है प्रोफेशन के साथ साथ कविता मिशन कैसे बनती है शायरी मिशन कैसे बनती है मैं चार पंक्तियां पहुचाता हूँ आप तब पहुचें संजे भाई किन वेदन है किसी इनसान का कल्यान कर देना क्या कहना फिस के बच्चे ने फिस से पूछा कि मां हम लोग पानी में क्यों रहते हैं जमीन पर क्यों नहीं रहते हैं फिस ने का बेटा हम लोग फिस है ना इसलिए पानी में रहते हैं जमीन पर तो सेलफिस रहते हैं तब कहना पता है कि निवेदन है किसी इनसान का कल्यान कर देना है जिसकी जिंदगी अभिशाप वरदान कर देना अगर हस्रत है अपने बाद भी संसार को देखो तो सांसें बंद हो जाने पे आँखें दान कर देना आखे दान कर देना और हर सरकार कहती है कि भुरुण अत्या मत करो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटियों का सम्मान करो लेकिन कभी किस तरह बात कहता है स्वागत स्वागत ने चार पंक्तियां पढ़ता हूं और आखरी पंक्ति पर दादरी का जनमत संग्रह देखना च कैमरे से जिंदगी के सीन लेता है वो अपने चाहने वालों के दुखडे पीन लेता है कभी भूले से बेटी गर्भ में तुम मार मत देना वो बेटी मारने वालों से बेटा चीन बाह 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 बा पेस्बुक पर डालते हैं कि एक्सीडेंट हुआ उन्हें बचाने की कोशिशें बहुत कम लोग करते हैं हम रोज मंदिर जाते हैं रोज पूजा करते हैं भगवान से कुछ कहना चाहते हैं लेकिन भगवान भी मुझसे कुछ कहना चाहता है मैं गीत के दो बंद पढ़ने की इजाज़त चाहता हूँ लीक से हटके थोड़ा पढ़ने का मेरा मन हो रहा है आप अपनी मर्जी से तो जो पढ़ना है वो पढ़िये एक गीत की बहुत फरमाईश है सेक्ड़ों लोगों के फोन और मैसेज मेरे पास आ चुके है मुश्किल है अपना मेल प्रिये जो आपका बहुत शाकार गीत है उसके लिए बहुत सारे लोगों ने फरमाईश की हुई है तो आप अपनी मर्जी से पढ़के उसको जरूरे एक बंद पढ़ना देगा मैं ये पहले दो बंद पढ़ना चाहता हूँ जो कुछ मैं अलग लीक से हटके कहना चाहता हूँ फिर जैसा आपका हुक्म इश्वर हमसे क्या कहना चाहता है कुछ जरूरी काम हमें पूजा तक जाते जाते छूट जाते हैं हमसे इश्वर क्या कहता है साहिद कुछ लोगों को अच्छा ना लगे लेकिन मेरे कथ्षे पे बार जरूर विचार करिएगा अगर आपके खून में एक गूंद भी सम्वेदना है तो आप थिल हो जाएंगे ये मेरा बदा है दावा है कि कहा है मुझे से ईश्वर ने सुन्ना साथ समर्खन करना तो पूरे मन से करना कि कहा है मुझे से ईश्वर ने कि सब को जा के बतलाना मैं मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर में नहीं आना सुन्ना साथ सिर्कत करना तो एक एक अदमी की शिर्कत चाता हूँ कि कहा है मुझे से ईश्वर ने कि सब को जा के बतलाना मैं मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर में नहीं आना तुम्हारे घर के पीछे ही मलिंसी एक बस्ती है जहां पर जिंदगी महंगी है लेकिन मौत सस्ती है जागे जागे दादरी एक बाद तुम्हारे घर के पीछे ही मलिंसी एक बस्ती है जहां पर जिंदगी महगी है लेकिन मौत सस्ती है वहीं पर एक बेवा दाने दाने को तरस्ती है जो भूखी रात को सोए तो इंसानों के हस्ती है उसी के साथ बैठा हूँ जो फुरसत हो तो आ जाना अगर मुझसे मुहबत है गले उसको लगा जाना कि जो परसाद लाए हो उसे आकर खिला जाना मैं मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर में नहीं हूँ शहर का बीच चोराहा दूसरा दश्य देखना शहर का बीच चोराहा जहां शोरूम होते हैं जहां फुट पात पर ठक करके रिक्षे वाले सोते हैं वहीं इस्कूल के बाजू में लाला जी का होटल है कई बच्चे शहीदों के वहां का प्लेट धोते हैं उन्हीं के साथ बैठा हूँ जो फुरसत हो तो आ जाना अगर मुझसे मुहबत है गले उनको लगा जाना किताबें दे के उंगली ठान के स्कूल ले जाना मैं मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर में नहीं आना मैं मंदिर में नहीं हूँ वाँ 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 वो जरूरी बाते थी जो मैं कहना चाहता था कहीं न कहीं लोगों के भीतर संविदनाएं बनी रहें कहीं न कहीं यह मुहबदें बनी रहें एक हुमुआ है गीत के लिए मुझे नदूर्चा फरुक स earn ने कहा है उस गीत के घुमिका में में दो मुक्तक पढ़ता हूं प्रेम भी बहुत सता है साथ प्रेम में भी बहुत आनंद है चार पंक्तियां में पहले पढ़ता हूँ स्वागत विरोधा भास देखना साब प्रेम में कि अंदेह में शहर का रस्ता बता रहे हैं वाह वाह विरोधा भास देखो आप कि अंदेह में शहर का रस्ता बता रहे हैं लंगडे हैं जो वो हमको चलना सिखा रहे हैं वो हमको महबत की पोथी पढ़ा रहे हैं और एक पंक्ती में हाथ से हो तो सब के हाथ खुले है कि वो हमको महबत की पोथी पढ़ा रहे हैं जो अपनी प्रेमिका से राकी बनदा रहे हैं वाँ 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 क्या कहना क्या कहना रोमंटिक पत्नी कहता है गोरी तेरे नैना जादू भरे धार्मिक पत्नी कह देती है ओम जे जगदी सरे प्यार में क्या क्या मुश्किल होती है लोग सुझाओ देते हैं कि आदमी को प्यार करना चाहिए महबबत करनी चाहिए और ऐसे ऐसे लोग सुजाओ देते हैं जिनकी खुद की शादी भी नहीं हो यह होती और उनकी तो छोड़ो उनके बाप की भी शादी नहीं होती तब मैं कहता हूँ कि है आशों में डूबी मेरे प्यार की कहानी भी तर से है बुड़ापा बाहर से है जवानी नजरों से तेरी नजरें कैसे मिलाए जानी तेरी दाई आखकानी मेरी बाई आखकानी तेरी दाई आखकानी यह प्यार की मुश्किले हैं एक लड़की प्यार में मेरी तकदीर हो गई मैं रांजा बना वो हमारी हीर हो गई ख़त इतने मैंने प्यार के इजहार में लिखे कि वो रद्धी बेच बेच के अमीर हो गई इस गीत के लिए नदीम भाई कह रहे है बहुत लोगों तक वो पहुंचा है और एक फिल्म आई थी अभी उन्रा कश्यप की मुक्का बाज उसमें वो गीत भी था मैं उस गीत के कुछ बंद पढ़ देता हूँ और मैं गानता हूँ आप ठक गए हैं बहुत सुनते सुनते कुछ लोग नहीं ठके हैं वो केवल हाथ हिला के बता रहे हैं कि वो नहीं ठके हैं यह अच्छा है एक जीत सुनाता हूँ अगर आपको लगेगी प्रेम में ऐसे संबोधन ऐसे अंतर आपने कभी सुने नहीं तो एक एक अंतर पर एक एक संबोधन पर आपका प्यार आपकी दुआएं चाहता हूँ स्वागत अंतर देखना कि तुम फोजी अब सरकी बेटी मैं तो किसान का बेटा हूँ क्या कहना तुम्रा बड़ी खीर मलाई हो मैं तो सत्तू सपुरेटा हूं तुम एसी घर में रहती हो मैं पेड़ के नीचे लेटा हूं तुम नहीं मारूती लगती हो मैं स्कूटर लंबरेटा हूं इस तरह अगर हम चुप चुप कर आपस में प्यार बढाएं ये तो एक सबादी पतली तोड मुझे विजवादे ये वो जेल प्रिये मुश्किल है ये प्यार अंतर सुनना कि तुम अरब देश की घोड़ी हो मैं हूं गदहे की नाल प्रिये ये हाथ से कमी का संदर वरलन है ये अंतर आप याद कर लें और शादी शुदा लोग घर में आरती की जगे इस्तिमाल करें कमी जगड़ा नहीं हो सकता है कि तुम अरब देश की घोड़ी हो मैं हूं गदहे की नाल प्रिये तुम दीवाली का बोनस हो मैं भूखों की हर ताल प्रिये तुम हीरे जड़ी तस्तरी हो मैं अलमुनियम का थाल प्रिये तुम चिकन सूप बिरियानी तुम्हिरण चौकरी भरती हो मैं हूझज़ए की चाले प्रिय तुम्हें चंदन्वन की लकडी हो मैं हूझज़ Dashies मैं पके आमसालग घुम मतमारो मुझे गुलेल प्रिय मुश्किल है अपना मेल प्रिय ये प्यार नई ले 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 लिस लगे तुम नई विदेशी मिक्सी हो मैं पत्थर का सिलबटा हूँ तुम एके सैंतालिस जैसी मैं तो इकदेशी कटा हूँ तुम चतुररा बड़ी देवी सी मैं भोला भाला लालू हूँ तुम मुक्तशेरनी जंगल की मैं चिर्याघर का भालू हूँ तुम विस्तसोनिया गादी सी मैं अमर सिंग साथाली हूँ तुम हसी माधूरी दिख्षित के मैं पुलिसमेन की गाली हूँ गर जेल मुझे हो जाए तो दिलवा देना तुम बेल प्रिये मुश्किल है कि मैं ढाबे के ढाचे जैसा तुम पास्कितारा होतल हो मैं महुए का देसी ठर्रा तुम रे डिलेबल की बोतल हो तुम चित्रहार का मधूर गीत मैं कर्शिदर्सन की जाड़ी हो तुम विस्व सुन्दरी सीमान मैं ठिलिया चाफ कबाड़ी हूँ तुम एपल का मॉबाइल हो मैं टेली फोन वाला चोंगा तुम मछली मान सरोवर की मैं सागर तटका हूंगा दस्मंजिल से गिर जाओंग मत आगे मुझे धकेल प्रिये मुश्किल है कि भारत में उतारों तुम देल में चले जाते हैं इसे लगों है तुम मैं बहुत बहुत बढाई देता हूं आपको लिवत दिवस की अंतरश्ट्री हिंदी समिती का एक ऐसा उसा उस्व नहीं भी का बहुत शोप इसकी चर्चा शुरे भारत में नहीं पुरी दुनिया में हैं कि यसा थुंदी दिवस ऐसे कालिकम जो लिव अंतराश्टी समीधी करती है अधरनीय नंदाल जी या जरनीय आलोग जी और इससे सब चुड़े हुए लोगों शांगीता जी बहुत से लोग है इनके नाम में लूगा तो बेरे काविपाश का समय जाएगा मैं उन सब का बहुत अभिननन करता हूँ और चाहता हूँ आप एक बार तालिया बजाता हूँ विश्चित तौर के जो आने वाला समय है वो दुनिया के लिए हिंदी का समय है और जिरुस्तान का समय है आद्मी को पॉजिटिव रहना चाहिए जैसे गजन सुगन की जी बहुत पॉजिटी बात में अभी हम वोटल में सूप पी रहे थे तूप में मक्खी पड़ गई मने गजन भाई आपके सूप में मक्खी पड़ी बुले पड़ी रहे जो सुसुरी कितना पी लेगी आद्मी को पॉजिटी बढ़ना चाहिए मेरे स्वागत में आपने जो घंजोर तालिया बढ़े हैं लेकिन इससे तो पहले वाली ठी ऐसा गड़ लगे कि आप ठक गए या च्या हम करती रहे हैं हरक से ठक आप जैने पिछिए कि आपके दोनों हाथ कभियों के साथ हमें चाहिए जो लोग दर स्क्रीन के कवितात आनंद ले रहे हैं उनसे भी मैं कहता हूं कि मैं केवन सुनने लाइक नहीं देखने लाइक नहीं तो अच्छा है इतनी भूरी नहीं है इतनी आपने बना रखी अपनी अपनी चोईस की बात होती है जो इसकी नहीं भी बहुत श्यांदार श्रेश्ट का वेपाट दिया इसके बाद हमारे डॉक्टर शुरंड लुदुबे लेग डाइमंड आप काले रखी में भी खुश्चूर्ती हो सकती है या अपने देख सकते है अच्छना पांडा की उन्होंने भी बहुत अच्छा सुनाया मैंने उनसे कहा इतना अच्छा लिख्ती हो इतनी सुन्दर लिख्ती हो कैसे उन्हीं मुझे इश्वर में अपने हाथों से बनाया है और यह मैंसेज के हाथ अपने साथ चाहता है जो लोग अभी बार्ण के रहे हैं उनके लिए शेयर पड़ता हूँ तो शेयर मैंशिल के लिए भी जरूरी है और जिन्दगी के लिए भी जरूरी ओपन हार सरदरी के बार एक बोर्ड लगा था जिस पर शेयर देखा तो शेयर जो याद आपके हाथों में कभी लोग एक अन्यवाज बैजाओ इसलिए कि उन्हें आपके बास की चंटा है और आप दीनि नहीं बनिवाटी सक्षिक्ता है इसलिए जहर जिए जिनींके से कभी कभिता परोएं किसी में चाय पारी को वें इसलिए पिल्भत अब लाना भी मैंने जाता कि इदर के लोग भी ठैट है लेकिन को और बढ़िया जो कहां कराव हो जाए हर्देवे जिदन देखो अपने अपने भी लोग जैस्ट मस्त कोई खा रहा है कोई स्प्रीन में देख रहा है बादिया आपस में बास कर रही है इतनी मैलाएं सुब बैटने मुझे भी एकाश कर रही है बात करने की जूंती चितनी छंपता मैलाओं में हैं पूरी दुनिया में किसी और अलोगी बात कर रही थी और वो कच्छे आं लगे हुए तो आपके देर बात करने देने तो एक आम कच्छे ही बिर गया इस दोनों मै आपकेल मैं कर दो जाओंगा जब मुझे लगेगा सब देरे साथ अरुने सब्सक्राइब अजया अगे बैसे योगों से कभी सते में को बहुत शत्रा होता है ज्यादा आगे ज्यादा बॉधिक लोग है रहत पैसा होता है यांट करे भी बहुत दिक है तो हमने परिक्षन कर रखा है आंगे बैठे दोग कौन से होते हैं बड़े-बड़े अधिकारी होते हैं यह किसमें मल आगा इस प्रयम से होते हैं यह बहुत अच्छा प्रबंदाश कर रहे हैं और भी खुश लाइए कि मैं अच्छा कांग करूंगा ऐसी बिद्न बाद आए उसे आपकी व्यवस्था करी मेरी अभी व्यवस्था ना बढ़ता है लेकिन मुझे अध्यास है ऐसे लोगों को बहुत ध्यवाद देता है कि आज के समय में कोई किसी को पानी कहने लाइए थोड़ा सा ध्यान भर्व होता है और कुछ नहीं है आँगे बैठे लोग तालियां गम बजाते हैं उल्लास पे तब रहते हैं वो तालियां तब बजाते हैं जब पीछे वाले ताली बजाते हैं हसके निपक्षित अगर अगर दस पैसे बज़ियों किसी बारे में किसी मज़ूर किसां से पूछो कितनी बैसे बज़िए तो मुंदी इंगे बता देगा कि आप दस पैसे बज़िए लेकिन किसी आप विद्वान से पूछो मैंद के प्रोफिसर से पूछो बड़े साइंटिस्ट से पूछो मुंदी गिने गए ने वो टांगे की भी शुरूब है कि मैं ज्यादा पहा लिखाओ और आम इसे समझ भूछ के आपरे देख के कांदर करें तांगे गिने करें और तांगे गिनने के बाद चार का भाग देगा हिवाई देख को और अगर नहीं वो राउल गानी की तरह और ज्यादा पहा लिखा विखा विखाओ तो गूगर के सर्च करके तैंक्व करें कि भैस के इतनी तांगे होगे और गलती से विखांग फूट गई तो आपको बताएगा कि भाई साब नो दसम्रों साथ पाथ जैसे हैं कि अब कर दो दो नहीं तालीनी वाजाते में समझ जाता हूं यह विखांगे तो आपको आपको नहीं नहीं खाता हूं तो मैंने चीकन में डाले की दबद है कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कि नौरात का पर छोड़ के अंजान हो गए नौरात का हो गए खुश्बू लगा के इत्र की दुगान हो गए इस्लाम में है चार वीडियों की इजाज़र यह सुनते ही पढ़िकी मुसल्वार्ण कि अब कि अब कि अब ने को ने जफ्यर्ण जाखा अब क्रीच लेड कि वह सुने की जगे पूल लगा रखा है यहां बाइट लेगिले सुने परर्लों मिलता जगे जगे हां सविकराम अब भाइन ओकर नहीं हुए अब वही आपके चाली बजारें तो दही बढ़ें तो अब यह जो अब इस लोग हस नहीं रहें यह जो हसी है वह आपके स्वास्त का डरोमीटर है अप्तर जेर साथ बैठें हैं पास्त का डरोमीटर है अगर आप हसने ही रहें ऐसे ही बात करें तो या तो आप बीमार हैं यह बहुत जल्दी है तो अगर देखते रहो कौनसा आदमी नहीं हस रहा है आपके बढ़ लोग इसका प्रुगर्ण चुनुर्ण है बढ़ा आसान तरीका यह समझने के लिए यह न प्रुगर्ण का विराज प्रुली का ताथ में इनकी शादी किसी के छादार से हो जाए है इसा अगूर देश है बढ़ा मज़ेदार देश की सो नंबर डाइल करो पुलीस आती है सो रुपे दो चलिया है बहुत सुमित हैं ऐसा अगूर देश है होता है हिंदुस्तान में जबा भुछे इन्वर्सरी थी तो मरसेडीज करीघी थी मुझे को में मरसेडीज के सोरूम में तो दो रुपए कम पड़ गया है मैंने कमपनी वारों से का मैंने का दो रुपए कम हैं डेलिवरी दे तो खोड़े नहीं कपनी कदिंड़ी कर दे आने का बेड़ी मर्सदीश दो भी देने करें कि और पस मानुस हो के लौकर रहा था तो मेरे एक वित्र मिल गए हिंदुस्तान काजिया क्यार दी कि उन्हें किसे मैंने का वैसाथ दो रूपे देना मर्षदीश दानी है उन्होंने मुझे चार रूपे दिये मेरे लिए पूर आप अज़र कि अज़र कि अज़र को है तो बोगा है कि मेरे कमरे में बहुत सारे बच्छर थे और पूर पूर पीटे पूर चूशते ते लेकि जैसे ही मेरी शादी भी सारे बच्छर मेरा कमरा छोड़ते हैं तो बहुत आपके में बच्छर को पकड़ के पुछा कि भई वापस क्यों जा रहे हैं मुझे छोड़ की जा रहे है तो उसने काश यहां लोग तो तंप्रे भी थे लेकिन पैदाओं की जो शक्ती है इस्वर ने उने दी वह जो पती पत्री पाइटी में दस्ट थे खने पिने में अराम सो पती दोस्तों के साथ ख़राता तो पत्री ने उसे इशारे से पुड़ाया तो पत्री ने का वापस जा मैं जो उबली की पावर चेखें प्रेव भी हसाने का चान करता है भाशा बत्री पिर बे जो ने से लिगा ने फोन किया तो पूल प्रिपा को आपने फोन लगाया है वह अभी गुपता है का ने दिश्ट मैं प्रेव से हास निकालता हूं बहुत सारे रंगों में राजनीत के बीच भी रहता हूं फुरी फुरी जल्कियां देता हूं कर दो मेरे साथ काल के साथ सुनेंगे तो और अच्छा लगेंगे मैंने का कि पसीने की करोपूजा गरीपी भाज जाएगी जरा सा मुष्करात बदमसीवी भाज जाएगा आपके हसी प्राइब साथ के घर तरिवार दोस्त सब आपकी एक मुष्करात पर गुबार करते हैं या फस्ते हैं तो नहीं लगता है सब ठीक चाल रहा है इस पसीने की करोपूजा गरीपी भाज जाएगी जरा सा मुष्करात बदमसी भी भाज जाएगी जो चेहरे पर हसी होगी प्रोशन जाल चुनेगी जो मूलत का के मैठोंगे तो भीवी भाज जाएगी मैं दिल्ली ने हूँ पेजरी वाली की सरकार जब आई तो मैंने चार पंदिया है आप आनंद लेना मैं करता चुरू करता हूं सब काल दे सकते हैं आठीटा इंदा सकते हैं मैं इसको बहुत सो को आज सिका बला उपसो बनाते जाना चाहिए और मेरा दावा है मैं आपको बित्रू लचाब हुआ अभी मैंने फूरी का और बढ़िया वाला तो मैंने शुनाओ ही नहीं नहीं हुआ है शुरू आप करता हूं कि धारने पे बैच बैच के धन नंतरी हुए कि धरने पे बैच बैच के धन नंतरी हुए वह आदमी के धन नंतरी हुए हम चीक चीक करके संतरी न बन सके वह खास खास करके हुए कर बंचरी हुए कि एक लग की त्यार में मेरी तकदीर हो गई मैं आचा बना दो हमारी जीर हो गई मैं आचा बना दो हमारी जीर हो गई कभे इतने मैंने क्यार के जहार भेखे वो रज्दी बेच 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 बाद बाद आख नी लाइन आख हमरे साथ दा दी सकते और वो जो ऐसे बजाते हैं उसे ताली देख निनू न कहते तो जुर्ण का ना बचाएं यहां से खुलेंगे हैं तो खुलेंगे बिंदूने के अपका शेट कुल से खुलेंगे अब यहांतों में क्योंद से खुलेंगें प्रफिश्य निकालें वो खरीद के लाइएं तो अब और जोगें भी ओना चाहिए जाएं तो अब रही हमेशा केंशन में बच्छा रिल्कुल ऐसे एक विद्र मेरे टैसल में बैटाएं ऐसे एक मित्र मेरे बैटेंटेंगें और रहांतों वह मैं दो मंदिल गया अजिनी जाता है वन्हान की पोटेंशल देग जा जा थे ने बंगिया और मंदिल जाते हुए बिधारी बैड़े रहते है तो वे किले सवाक नोड दिया तो उसने का वाखोरा को पारी जोरी सलामत रख्या पूरा नहीं पार निगे मैंने का मैं तो भी कु तो बेचेंगे। हर आदमी जाता है तुछरे को पनाउन लेके चलाँखा है। हर आदमी। बिलकुल। ऐसा ही दुखी आदमी बैठे साथ है। गर क्या दिल्सन एब लिए या एक दिन ये दुनिया खत्व हो जाएगी मुने का उप्र जाएगी। पत्युक्त हो गुञांगी। नहीं एक दिन दिन आख़ चले जाएगे जो सबसे आखरी में मनेगा। उसको लेके पूंगी। हां कि आधनी लिए के रजी जांते ही होगी है न कुद्ध करद दिंगा करता है ही न कि it was मैं ठोटे की बाराट करके मना चाहता हूं द्रबहान में कहां यह निया रखाई आज कि आखाँ लिए पर लाज की हम्री सभीर का जो भौत सव है उसके च्छों को चाहें वह कविताय का च्छण हो चाहें वह भासिपा च्छण हो चाहें देशवक्ति का च्छण हो पूरी शिद्द से जी बिल्कुले सारा चणाव छोड़के नेश मैं करते हूं मैंने कहा कि मुल्ला की ना-पंदित की अर्मान में रहता हूं मुल्ला के मा कंदित की अर्मान में रहता हूँ, साहिब मैं गरीबों की इमान में रहता हूँ, उचा जो मैंने रख से अपना भखा बता दे, बोला कि मैं लोगों की मुश्वान ज़रू अचा असाथी है साहँ, बुझे जब समान मिला अपना भशी दो लोगों ने कहा जिए मिठाई खिलाओ जगे जगे मशीने लगें एक दपाव और घंदी में सुनने के लिए भलग जरू है, आप बोगत भारत में भी यह हो गया है, मैंने मिठाई के लिए अल्दीराम को फोन मिठाई के लिए 2 ली फिर आवा जाईल जेजरू के लिए नट्व के लिए दो दब आए और सो किलो के लिए तीन दबाएं वो गलती से मेरे तीन वाला बटन दब जा है मैंने का यह तो लपला हो जा है मैंने रिशीवर ही रफ लेकिन वह पलट के पांच मिट में फोन आ दिया किसी महिला अपने असली वाली महिला है कि अधिराम से बोल वहीं हूं अभी अभी आपके हां से सो किलो लग्यों को ओडर दिया गया है माल तयार है कहां भीज़वाएं हमें हासे कभी हूं आनंद लेना आप आप समझ चाहें मैंने का मैडम मैंने तो कोई फोन किया नी हम घर में नौ भाई बहने बड़े बादे से बाद करने के दिए बेगी लागा अधाओं तो कि अबड़े से बाद करने कि ये बेगए और जब कर्मे आदम मिने दवाची चाहे आप अधे कम्रूद आप आप और वादां इसक्राइब करदां करीक्रा सब्सक्राइब लगा है राहा है प्रेंग कर देखंगे जिए सुनाता हूँ आखी लाइन आप कहाएंगे तो भी अच्छा लगे प्रेम अलग अलग ब्यक्ति को होता है तो उसकी भाषा अलग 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 भा हम मां लिए ये प्रेम किसी सर्दार जी को हो उनकी भाषा लेगे कि ये दिल तुम्हारे ल्यार में हम खारे मिलेंगे से मिका को लिखेजिए आशा़ कि ये दिल तुम्हारे प्यार में हम हारे मिलेंगे मत के दिरोती साग में चक कारे मिलेंगे प्रणाइन आप चीए और सुनिए किसान को प्रेंग हो जाए अब उसकी भाशा ने कि पहले तो ढारी की जिन्दगी ये सेर में जब मुझे लगेगा कि आप ठकने लग गए हैं तो मैं फुरा समशन कि पहले तो जा रही थी जिन लगी ये सेत में मैं हल चलाता फिर लहाता तूखी रेत में जब से हुआ है प्यार लग रहा है इस तरह तुम बन के भैस दुख गई हो तुम बन के भैस दुख गई हो तुम बन के भैस दुख गई हो कि मैं मुझाइले बात कर रहा है तो मुझे दुगजी ने पूछा सुरेट दूबेजी लेकि किस से बात कर रहा है बने का दीवी शे बोले आजे मैं यह को पूछा चोंका वर्तन सा मुझे करने सकते हैं मैं सब्सक्राद सब्सक्राइब मैं जोड़नाक तो मैंने समक्रान है तो मैंने का लिवल प्राद म Nep auf तो प्यार का सिल्सिला चल रहा है मैं चार फंदिया और सुना था सब्जी वादे वो प्रेम हो जाए उसकी भाषा देखते है कि चाहत का तेरी हर घरियन दाजा रखूंगा कि चाहत का तेरी हर घरियन दाजा रखूंगा इस दिल पतला हर घरियन दाजा रखूंगा यह वरत कई तेरी है का से सब्जी वाले में पानी चीरख चीरख के तुझे ताजा रखूंगा लुख पानी चीराइब चीराइब तुझे आजये बोलिये नहीं काईये मैं बोलूगा आप तालीब जाएंगे असेंगे तालीब जाएंगे फड़े होके बजाएंगे बेच के बजाएंगे अब देखिए मदुद जी बैठे ही हमारे आदनी असस्ते मदुद इनको मावनों हुटा है अच्छी लाइन आप गया करिया अनन्द है कि आई हो उठापे में यह मन मीशती तरा कि आई हो पुरहा पे में मन के मीशती तरा इस उम्मर में लगती हो शीला जीत तरा कि आई हो पुरहा पे में मन के मीशती तरा इस उम्मर में लगती हो शीला जीत तरा मैं कर हूँ मेरी जान कोई बाबा नहीं हूँ कि मैं कर हूँ मेरी जान कोई बाबा नहीं हूँ पर क्यार तंदा मेहनी प्रीत तरा प्राइब दिए और सुनाता हूँ हमारे यहां योगी जी की सरकार जबाई तो रोने एंटी रोमी ओष्पोर्ट सब्सक्राइब पता ही होगा उससे भी मैंने खास से बिकाना था मैंने उसे फूशा कि भी आपने ये आपने चलाया है इंटी रोमी तो उनका जबाब हूँ कि वादा जो कर लिया है वो तो दुतरसा मामना है लगाना का रहा हूँ तभी आपके बना जबादा योगी जी का जबाब हूँ कि महभूंगों की गलियों से गुजर ले मैं महभूंगों की गलियों से गुजर ले नहीं दूगा चाहत के जमाने से गुजर ले नहीं दूगा चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूगा मैं भीबू की गलियों से गुजर ले नहीं दूगा इक रोगी जी ने बात ये कही जो मैंने ना किया तुने कर ले नहीं दूगा जो मैंने ना किया तुन राक्ता बेठे और सारे राक्तर या वो दूगर को प्रेम हो जाए तुने कि वादा जो कर लिया है वो तुझ से निभाओंगा वादा जो कर लिया है वो तुझ से निभाओंगा तु है करीब दिल के नहीं खूल पाओंगा इत्टर फेमिका से बात ये कही शादी के बात भी तुझे सिस्टर भुड़ा अच्छा लग रहा है कि इतने लोगों को अच्छा लग रहा है काद बाता लेकिन अच्छा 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 है और सबसे अच्छा है अच्छा सीडी में उपल लग है कामर्सियर ठ्रेश तार्टू सीडी और किताबे हैं हमारी और मैं तो खैर एक जैसा पताया दंडाल भी रहे ये गरीब अनाश दच्छों का कुछ फाम करता हूं ट्रस्च चलाता हूं पैसे मेरे खब नहीं जाना यह जो है वो सब उसी ट्रस्ट में जाता उसी पैसे पैसे और अपने लिए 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 सब कुछ आपके लिए हजी बड़ी मुश्कित जाती है दिल में खाबों के ताजिये सजा के रखे हैं ठाके आपकी ठाके बचाके रखे हैं जी में आता है कि पूछों हसाने वालों से अपने आशू कहां पर सुखा कराएं मशीने के ख़शाप्टी ऐसा दस द्रश्ची होनी चाहिए आपकी कि हसी कहां से मिल वही है हमारे देटर विदेश गए अमेरिका आगे मशीन खरीद के लाएं जूट पूट उपने पर खपड़ मांती जी मशीने आगें पर तुमाम करेंगी पहले दिन ही बच्चे ने का पापा पेट के दर दूरा है स्कूल नहीं जा होना मशीन जाती ही आर तो बैची कौण होगा बस मशीन ओन हुए और उसने एक बच्चे को तवाट दिया तो बाप में समझाया कि बेटा जूट नहीं बोलते हैं जब मैं तुम्हारी उमर का था तो कभी जूट नहीं बोलते हैं इसमें उस बाप की उठीया जुदाया था नशीन को नशीन है इतनी देर में मां बोल पड़ी है बोले आप पड़ी गया है डेटा किसका है हर जगे हसी है मुझे ये लुकाप रखे और फिकेशनी हसी दिखती है किसमें बिए Shtipar herum ऐस एक हिंदुस्तानी आजमी जौ्चाने राजमी इसमें यंशेजीख काहिक सिटा की हिंचा के। चैनिमें तैबस्तानी ने हम ह्यें ने कॉपे और सकते बासे इसड़ बने तो उसने का पहले तुम बताओ तुमने सीधा क्यों रखा और तुमने उल्टा क्यों रखा हम पहले क्यों बढ़ा है। इंदुस्ताइब का आद्मी बहुत सोच समझ के राद है। जीनियसाथ। तो अमेरिकर ने का भी मुझे और कॉफी चाहिए। महने सीधा रखा है। चाइनियसमे का आद्मी और काफी बहुत आए। तुम मताओ तुमने के रहाती है। लेकिन अभ इंदुस्ताणी फंस लिया। कि मैंने जवाब दिसके अगर आपगो को सबस्टानि आई नहीं है कि तौफ़ी साला हिन imagineHEA भाट जि 1200 आपगो कि अदने नियुकर तरह जाब दिया उसम्हें अगर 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 आपको एंधुस्तानि हुले वले बता-बता हुने प्रेदा नहीं रखा हिंदुस्तानी ने जवाब दिया इसलिए प्यारा रखा कि हो तो देज उटा हो तो रहे हैं आप अप जिनके हाथ हो तानी बजा दो नहीं हो इस तो इस दो कि शब्द है कि यही शब्द है जो आप तक जाते हैं और आपके भीतर से हसी निकाएं हमको यक्तिंग नहीं करते हैं हमको इनकी बुलूधी नहीं करते हैं ऐसा बोलते हैं कि वहां बैठे आउमीरा बास हसी हाथ है यह शब्द की्टा करूद्थ और यह हिंदी की ताकर चालिय कर तो की अच्छी वां, कविता बड़ी चीज है लोग उससे कहते हैं कुछ पूप आ गया कविता कौन सूरता है मैं उन्हें बताना चाहता हूँ या के अवेरिका में दस्वारा 15,000 कुलोईटर दूरा तर डैलस में देखे कि तर्टा कौन सुर्ण इस सम्मेलन को देखिए इसके आमें बड़े-बड़े आइस्टार कोजिनों के सम्मेलन मैं समस्ता हूँ कि इसके आड़े कुछ नहीं है जो अंतरगास्टी हिंदी सम्मेलन इसके लोगों जैसे लोग एक साथ करी जूटे नहीं बड़ी आसानी से शादियों में एकने सजे दजे लोग नहीं में पिल्कुल ये समझी जिए फोरा सा उम्मर का ऐसा और नहीं भूले ही लगते हैं कि इसी की बाराथ में लेकिन संच पे कूजा का काम है मैं मदूद्धी हमारे अठ्यक्स है मैं दस पंक्यां पहले मुझे ध्यान आगी मैं कविता की पैर्वी करता हूं जो लोग कविता के समझदार लोग है और मैं दो महीं ने भी आया था किष्णी हिंदी संची अधिव अतरल में आचकी इस है ने से संजीव अतरबाद जी मैं नहीं पैठे हैं हमारे खस्स थृफ्वादी सम्सिरव पांजि सब लोग यह बैठें इनके घरों का मैंने नमक खाया है जिनके घरोसे मुझे स्नेह मिला है संगीता जी बहुत लोग है और हुस्तन से बहुत हो रहे हैं मैं इस मौके पर दूसर का भी बहुत आफ़ार्यक्ष करता हूँ उन्होंने दो महिने ये कमी नहीं नहीं सूस होने दी कि अंगा इंगा से बाहर है उनके फ्रेल विटार्यक्ष करता हुए है सम्ने के लिए दि कंस्षा मिली दरें दे कुछ मते हैं परप्फु जो बहुत प्यार से उनने अपराश्यक्त हैं हमें बहुत वर शूप्रया है और कभिता अंगी करते हुए इस अश्पंचियां सुपा मुधन, आ और परन, कि अँघ, कभी कोई कहले कि क्या देती है उनको मैं रखाता हूं जाए जिसके शुर्णे दिंकर जी में हुटा रहा था वो कविता है जो मानस बनकर घरघर गाई जाती है वो कविता है जिसको दाकर आपकी सजाई जाती है कि वो कविता है जिसको दाकर आपकी सजाई जाती है वो बंदे बातरम कविता की सब गोरे आप बूले पे वो कविता है जिसको दाकर सेदानी नासी जूले पे सब्सक्रमीं हिंदीग काविताब का जितना संमान भारत में है बन सब्सक्राइब जो जिसकी दूरी मजिश्की हो जाती है तो सब्सक्राइब लोग सौधान की मुद्राने खड़े हो जाते हैं इसकी खुशाली की खातिर हम मनत मादा करते हैं लोग सब्सक्राइब करें और दोनों हांद खातर के घुंदी का चंदन हो और अंग में आपके मस्तरपा जागों का चंदन करने के लिए एक दीत पढ़ता हूं इस दौर में और उसके बाद नाम का देंदी को सुनेगा चुद्ध स्वासिता ने तनाव ना लेता ना देता है लोगों कोई लेना देना यह लादो को अच्छी दढ़े पता है कि मैं तद्रहों से मुख रहता हूं पूसरे को भी मुख रहता हूं एक ऐसा घीज सुनाता हूं जो एक एक लाइन में आपको उसमें ठाके मिलेंगे और खूब सारी हसी मिलेगी आप मेरे साथ रहे हलाकि मै लोगों के सामने कविता पढ़ने का आदी हूं इतने कम लोग दिए बहुत कम मिलते हैं तर्फ बहुत सारे यहां के अप मेरी तो सुनों मैं तुन यह कहने वाला था है कि अधर आप दो दोगे तुम नहीं क्या होनों मुझे सबता रहा हूं आपको जैनी चीज तो ऐसा लग रहा जिसे पूरा हिंदुस्तान यहां बैठा है अलग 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 प्रांत के लोग है अलग अलग आशाजाद के लोग है अलग अलग लोग एक लगू भारत हमारे सा कि इतनी सारे लोग मारत में बढ़े कभी समयलों में कि मात पचासे जार लोग तो हमें इसा लग तब वह प्रहया हैं लेकिन जालों बहुत प्यार शेहरा हैं और दर होता है अम्हें अज़ार देख प्रह भी आऊज मनी करती हैं तो तो हैसे वाधा रहर में अमकों को इससे लगा चंटा दीन है आपकी तर्णी से आपको शुरू करता हूँ एक दीट जो जाकों का दीट है आपकी ताज का दीट है आपको दीट है कि देखो कुरसी की पर हाई यो जमाना बदला जाए यह जारावाई दीट है रोज इसमें संदूरते रहे और समोते हैं देखो कुरसी की पर हाई यो जमाना बदला जाए तर्दी कख्या खड़ी हमारी यो जमाना बदला जाए धर्ना देखे देखो सीयम बंगयमुना दिली दर्ना देखे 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 को सीयम बन गयमुना अन्ना रादे गर में बैदे तूस रहे हैं दना अन्ना रादे गर में बैदे तूस रहे हैं दना सारे चेरे हुए मदारी यो जमाना बदला जाए यो जमाना बदला जाए अन्ना अन्ना बदला बादे हैं दीजेपी के नंगला रोए वी साथी महतारी यो सुपा को जमाना याद देखो खोर्सी वालिहारी यो सुपा को तारी नहीं पीचते उन्हों पीटे नारी जो ज्यादा तानी पीटेगा हम होगे या भारी की जो ज़ाएं प्रिम बबजाएं और निपापादी ए दिला संयो जब किसक न जाएं चंते दोने हमें भिकारी ओभादाएं कि अब पुखे मेरे बीच में तो यह पंत्रियां सुनकर जाने की इंबत कर सके तो उसकी इंबत एक ना कि मेरी करिता तुले बिना जो बीच में उठकर जाएं मेरी करिता तुले बिना जो बीच में उठकर ताएं राम करे वो अपने घर में बुखा पोसी पाएं रूमे उले की रुखिया तारी यो ताराम जेको तुलसी की बलिहारी यो तावाना बदला जाएं कहता जिसके होकर राहू लगादी पुरे अकेले और दिखी जय अंसकर निकले आसा राम के चेले और दिखी जय अंसकर निकले आसा राम के चेले लगी बुखा पे में बीमारी यो तावाना बदला जाएं देजों की बलियारी बापु आसा राम सोच तेरा धेमा आजाएं बापु आसा राम सोच तेरा धेमा आजाएं बापा राम रहीम जेले में हनी हनी चिलाएं बापा राम रहीम जेले में हनी हनी चिलाएं इसलाएं ने कलावंता धालियों सब्हाना बदला जाएं बीदो की जिए बाप दो को तुड़ने की मर्यारी यो संहाना बदला जाएं मुझे जब आक उसमान मिला तो उसमय सम्मान वाप्ची का तार तुलू हो गया लोगों पूर्पस कर देंको क्यों मैंने को दूस्च किसं के मित्रों कि मुझे भी घृताने को पूर्पस कर दो कि मैंने का मुझे जुबाव के पोड़ी मिला है लेकिन मैंने जुबाब दिये जुबाब कर चमर्कन चाहता हूं सब का अभी भी मुझे मुझे मजा नहीं आए आएगा तुरिदे मैं सब को बिल्कु उगा लुगा आपने बढ़ने आप दिस्सिंत रहे ओलओंस भी के मनें जोटन ही तुम फ़्य हम लेखत बोडा टीति फडु इसका दोकी कि अफे तुम भी पुरसकार लोटा दो हुआ है यहाष्पधव मधए ढंताली 你ा चाहिं हैं सब्सों के दवादों खाली है फूरी अलमारी इनको जिल्जी की बलिहारी यो जवाना बदला जाए तर्भी कजिया धड़ी हमारी यो जवाना बदला जाए जब जब मैं सुरे सुवेजी को देखता हूँ ये पंजी मुझे आ रहा थी कि मोदी और प्रम्प का दुनिया में फैला हंगामा मोदी और प्रम्प का फैला दुनिया में हंगामा लेकिन आज हमारे सजने बैते हैं ओबामा में आज हमारे सजने बैते हैं ओबामा ही लिखी है करता से जाए मोदी जी फिर नोट के बंदी से हिम्मत बितला दूँ कासपीर से धारा दी से हिम्मत बितला दूँ कि मोदी जी फिर नोट के बंदी से हिम्मत बितला दूँ कासमीर से धारा के इन सो सब्सक्तर ही हमादों पर जाओ घृता है हुग पर लिजित पहलू और दूसरा तरीका भी में बटाता है है जो काफ़ी असान है इंदुस्तान की जिन्दा बाद करादो, मोदेरा हुल की शाथी इस्लाम बाद कराद। इंदुस्तान की जिन्दा बाद करादो, मोदेरा हुल की शाथी इस्लाम बाद कराद। जिसमन से आपने सुना है ना दो बंदो और पक्ता हूं अमुलीका पूरे अमेरिका में आऊ हूँ डैलस जब जब आता हूँ कि लंद न देखा तेरी सबेखा देख लिया हमुलीका मगर आगे डैलस के आगे सब कुछ लागा फीका मगर आगे डैलस के आगे सब कुछ लागा फीका आपने दिये बजादो तारियो जोड़ाना बजला जाए भारत जिस्टो कुम्रूबन जाए ऐसी अलब जड़ादो भारत जिस्टो कुम्रूबन जाए ऐसी अलब जड़ादो भारत जिस्टो कुम्रूबन जाए ऐसी अलब जड़ादो अब तो आपके असली हाथ तो छोड़ो प्राश्चिक वाल एक हाथ भी ठंच लेकिन सच में बड़ा अधूत और भॉबिस मरणी है कारकम किया है आपने और जो दूसरे दौर में लोग बचते हैं अब बच्छे तो वो सब अच्छे लोग हैं विने जी और रंपा जी आपके यह पुरी की यूश्टन की पीम बैठी है चाजी वागु वागु शपने जी शंगेता जी अरुड जी हमारे लाख्षाथ तब पुरे जी सब तरब रहे पैचाने लोग अठते हैं तब ही मैं सोच वादा कि सीज़ें इतनी कम क्यों प्यूंट रही प्रिमत नहीं बदाक इसलिए लेकिन यह सब लोग है इसमें मुझे बिला है शब्दों से ही आज से निकालना होता है कुछ ऐसा कहना होता है कि आज के ओको पे हसी आये लेकिन बहुत बहुत वह दीर शायरी कर दी करूदी और लगब्बद चानिस पड़ने के पाद उससे कहा कि पांच मिनट पे खटक गो फ्लाइट पर निकाल तो मैं पांच तो ने तो सबेरे पांच वजे तक नपने तो इस क्याइट तो कल भी जाती होगी। मैं पुशिश करता हूँ। कविता के धेर सारे गंग मेरे पास भी है। बहुत सारे colors वोगें। मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि मैं कि वाद अधसा हूँ या गंग भी हूँ। मैं सक्की मान भरने की कोशिश करता हूँ। हम हस्ते हस्ते जिदा देंगे कि फिराल मैं शायरी जहां से खतम की हमारे बंकरकाई ने मैं शुरू करता हूँ। शायरी में वावा करनी होदी है, वावा वावा क्या पहर दिया है। बहले कुछ नहीं कहारा। लेकिन वावा कि डरूरी है। वावा तो जैसे हमन करते हैं तो बात में स्वाद होते है। मंत्र फुर्य पर्ण को याद होते हैं पंदी जी ने काया श्राइब तो स्वावा श्राइब कि हमारे हाथ में जो फूल है पत्थर न हो जाए अहाँ बावा लगे की पहुंच रही है कि हमारे हाथ में जो फूल है पत्थर न हो जाए मुखले की किसी पेवा की दामन तर न हो जाए दरक्तों को अदर काटो इजाज़त लो परिनों से एपना घर बनाने में कोई बेघर न हो कि अपना धर बनाने में कोई बेखर न हो जाए एक शेर पहुंचाता हूँ एक कताब कर और आपके पिता की यादों तक आपको ले चाजता हूँ कि समंदर मा की ममता की भी गहराई न छूपाया जहाजों से भी उलकर न है वो जाए न चाहिना अपके पिता हूँ अजिन कंदों पर हमने बैचकर बश्कन बुदारा है वो कंदे उस जहाजों से उस आस्मान की मुचाई से कही बड़े उचता है कि जहाजों से भी उलकर न है वो मुचाई न छूपाया इश्व कहा है अल्ला कहा है रगवान कहा है सब धरवक्ति अपनी याच्छा करते हैं इस फकीर इस करबकार की लिए पता आपकर पुचाता है कि जिसे फ़वों में पाना हो वो सो जाने से मिलता है मिला चेहरा शहर के एक दीवाने से मिलता है मिरा चेहरा शहर के जागना सकते हाथ कि मिरा चेहरा शहर के एक दीवाने से मिलता है वो जुसको भूरते पिरते हैं मंदिर और मस्जिद में वो खोजे से नहीं मिलता है तो जाने से मिलता है वो जाने से मिलता है, वो जाने से मिलता है, वो जाने से मिलता है, चार पन्तियां और कहता हूँ, कविता समा सुधार का भी कामिगर्दी है, इस तरह की भी बहुत सारी पन्तियां मैंने कही हैं एक बानीगी के तोर पे, चार पन्तियां कहता हूँ, कि निवेदान है किसी इनसान का कल्यान कर देना जिसकी जिंड़गी अभिशाप वो बरदान कर देना अगर हसुरत है अपने बार भी समसार को देखो तो सांसे बंजो हो जाने फियांखे दान कर देना तो सांसे बंद हो जाने पे आखे दान कर देना और चाह पंकिया कहता हूं घंता जी में भून अध्या पे बहुत अच्छी करता लिखिए मैं एक पंकिया में तमाम सरकारे जो कहती है करनिया धनियो जिना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ एक पंकिया में भून अध्या पे आखे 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 बोलता हूं में गुछे तुमार मत देना वो बेंजी मारनेवारों से बेटा छी है. कहीं आद कि तुछारे संग पर बीते वो जंदाबाल हो जाएं। कि हमारी आख में जो पाब है आबाद हो जाएं जो पल बीते तुहारे संग जिन्दाबाद हो जाएं अगर इंक बाद दुमुझ से पहवत से रहे मिलो तो हम दोनों पने संग हम मिलाबाद के ला खाल ला mat सेर से भी शायरी निकलती है दिन्दाबाद बहुत सारी रंग है कविता कि एक रख मापना इन्हें मैंने यह भी जाने के राह में बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो पीछे छूड जाते हैं जो मंदिर जाने से ज्यादा जरूरी होते हैं उन कामों की याद मैं बिलाईएं एक दो बंदा फुरुता था अलग देवरी करता है इश्वर हमसे क्या कहना चाहता है कि कहा है मुझे सही इश्वर ने पिकार करना तो पूरे मन से मर्दी हुई संवेधनाओं को जीद रखने का काम तो भी होता है मुल्ला ने गीता पर्णी तो सबको सजमा हो गया हम गए मस्जिद तो हम पर भी मुगदमा हो गया नफ्रतों के दौर में चौपाइब भी बाटे गए गाई हुदू हो गई बच्रा में और उनको पता ही नहीं क्यों क्या होगी तो यह जो नफ्रतों का दौर है जो संवेधन सममेदनाओं को जीवित करने का नाम भछाये रखने का नाम कच मुझे बताना कि कहा है मुझ सईष्वर में कि सब को जा कि बतलाना कहा है मुझे से इश्वर में कि सब को जा के बतलाना मैं मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर में नहीं आना में नहीं है लेकिन मौत सस्ती है वहीं पर एक बेवाद आने दाने को तरस्ती है जो भूखी रात को सोए तो इंसानों प्यास्ती है उसी के पास बैठा हूँ जो फुर्सक हो तो आजाना अगर मुझे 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 उसको लगा जाना कि जो पर साद आए हो उसे आकर खिला जाना मैं मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर में नहीं हूँ कि शहर का बीच चौरा जहां शोरूम होते हैं जहां फुट पॉट पर ठक्र के विक्षे वाले सोते हैं वहीं जिस्कूल के बाजू में पंडिल जी का होटल है कई बच्चे शहीदों के वहां का प्लेट धोते हैं उन्हीं के साथ बैठा हूँ जो खुर्सत हो तो आ जाना अगर मुझसे मुहबत है गलेव उनको लगा जाना किताबें दे के उमली ठांके इस तूर ले जाना मैं मंदिर में नहीं हूँ आज मंदिर में नहीं हूँ मंदिर में नहीं हूँ बड़ी लंबी कविता के कुछ अंस्त है जो बहुत सारी चीजें हमसे बाते करना चाहती हैं और अब उनको सुन नहीं बाते तो यह संवेव रहें जीजित बची रहें इसको तोशिश भी कविता को करनी है हमें भी करनी हैं लेकिन मैं थोड़ा सा परताम हूँ कि मैं हसाने वाला करती हूँ तो चार पंटिया मैं दूसे रखन प्याता हूँ कि मखार में किसी के हूरे और हमूर होते हैं है हमारे वाप रेटी के वी चकना होती हैं हमारे भाब रोठी के भी चकना चूर होते हैं जवासर हर्द पर वोई खाके भी गुमनाव रहते हैं सियासतार जूते खाके भी मशूर होते हैं और ये लई उमर के लटों का संगत क्या है कि मेरी चाहत की लाइन पर ये से कि कॉन करता है कि मेरी चाहत की लाइन पर ये सेटिंग कौन करता है मेरी बॉलों पर ये छुप छुप के बैटिंग कौन करता है तुम अपने पोन का रीचार्ण जब मुझसे कराती हो तो आदी रात को तुम से चेटिंग कौन करता है पुद नहीं केवन पहनते हैं, हमें भी पहनते हैं, सच में बता रहा हूं, बार बार सुपने जी लाते हैं, एक दो बढ़िया सुन्दर सी जैके, कम्यों को देखे जाँ सकता है, गजें जी ने जो पहन रख्यों, मैं तो आज मुझे भी दी उन्होंने, लेकिन मैंने चाहा क मैं तो यहाँ की वापस ना बार मार ले बीच के, तो एक दो हम आपना कोट पहनी की आ रहा हूं, चाहा दूतिया ओर सुनाता हो, मोधी जी ने नोट बंदी की उस नोट बंदी से भी हाज सू, मैंने अगा जी हर गटने अस हाज से हाज से निकाल सकता हूं, ओर दी की नोट मैंने मोरीजी को पदलने की इस Danskut मौदी जी की सरकार करें, तो मैंने एक हास्यी की, जैको मौदी जी जैसे करिबा माम ज़कित उसे जो अंतराश्क्री इसकर पर इतने लोग कोई हैं, उनसे हसी निकालना बहा अखिंकार है, बाद इतने हैं कि वो मारा जोचत है, दुबे जी ने ऐसी कविता सुनाई, मुझे दुबे जी ने सुनाया कि उमर्जी का सेरावर्थ थोड़ी देर के लिए बाबा राम जी जी से योग सिखने कहीं तो और सुपामी राम जोची की एक आंख खुल नहीं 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 तो मैंने दुबे जी को आगाज किया मैंने का ये बात अगर उनके पक्ये बक्तों ने कि एक छोटा साधीर बोदी जी पर और फिर फिर प्लोज करता हूं कि कौन और इसका तो हो गया बनता थार रसिया कि कौन और इसका तो हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया हो नहीं आग जो में जाए कौन और इसका तो हो गया बनता थार रसिया कौन और इसके लोगो कौन और इसके लोगो गोगो या वो खोगो राहुल बाबा तीसलं खाओ बैठ्क रसिया कौन और इसके लोगो 2 दर इसके लोगो कौन ना नत्यछत राजा बढ़ गया सब्ता वाजा फिदम बार मुसे कहे सों लिजा दू की डंस शिखाया विदंबाम से कहें सुनिया दूंकी डंस दिखा जा तुमें को गया मौनी सर्थार रसिया तेको मोदी में पजाली सर्थार रसिया जोलतार रसिया सोच रहे हैं अन्ना जूप के हो गर कंदा मुझको घरने पनब्खा कर सीय मुझन गया मुदा पिसी सुनिया रामी रोई सोई या गानी ऐसी चार चली की सारे हो गए पानी पानी जोशी गजवानी को देख दिया रसिया बेगो मोधी मे बनाली से रे रशीया अधे गुजे ना की खाया ऐसा दौंचलाया जापानी को भीता दे कर देखे ले अत्र जापानी को गापानी को पीता देकर बुलेट फिर आया जबराए ओबामा बनना जाए सुदामा ऐसा ना हो पैंक दार के पहना दे पाजा गुपया दॉलर पर हो जाए ना सभाव रसिया हक्ते को मोदी ने बना ली सर खरी चीन की ख़दिया जूबन जाय इत्रिपिया अक्रमन कर देशी सोच रहा था उक्ते को इसलिए अवला रिल्किया केसा जाओ कि धर ममला करें उसला अमिसा जाओ कि हारी सर्गारी पलट जाए कि खरी चीन एंडिया विया अगर दुबन तुर्वाया तो बहुत लोगों ने अभी शाओ को चित्रि लिखी कि भाई शादी वाला भी तो आते हो या कि खरिशी की किया दूबन जाए लुपिया वो तो समय चंगू मन्लू होती है छैपिया मिया पिलावन दखलू मैं जवाब देता हूं आपकी तब कि मिया पिलावन दखलू हमें के समझो उठलू पासमीर की जगन मिलेगा बाबा जी का चिलू शेरों से रांगे है बहु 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 बेकार रसिया के रोग मोदी में बढाली सरकर रसिया जोड़ता रसिया अमरी का था ठीजा नहीं दिया था ठीजा अब कहता है जी जा जी या कर खा जाओ ठीजा अब कहता है जी जा जी या कर खा जाओ प्रीजा राम देव की माया ऐसा पे गुभाया ते गुमा कर भॉंकरे सिका तोकर दिया सपाया अब तो जागो भारत माता करती गहिया तहिया अब तो जागो अब तो जागो भारत माता करती गहिया तो गए गाल गुलाबी मिल गई देश की काभी जनता कैती मोदी भैया घरले आओ खाभी एग चोटा मोदी करती गहिया रसिया अब तो जोटा मोदी करती गहिया रसिया और ना लालूजी से ले लो गुला रसिया देखो मोदी ने बनाई सेरिकार रसिया जोरिदार रसिया मैं आपी छे लाई ही से अभी अभी मैंने मंच पे नई कविता का एक मुखरा लिखाए नई कविता का एक मुखरा सुनाता हूँ जो मैंने मंच पे लिखाए कि ओ नीली छत्री वाले करना है इतना कर दे खुशियों से छोडी भर दे दुनिया में सम्मान रहे जनगरमन का दान रहे ओ गुंपरमुस्कान रहे और दिल में हिंदुस्तान रहे ओ नीली वाले इस दुनिया के अप्षण दे लिखाए से एक बार दोनों हाथ उठाकर मुझे बताएं अब इन्हें तालियों में तब्दिल करें कभी सम्मेलन कैसे सुना जाना चाहिए यह अब तक मुझे लगा नहीं मंच की भी सभागिता चाहता हूं जहन जी बहुत कविता प्रेमी हैं और बहुत मन से बैठें इस नौजमान की तरफ के बल परदेश नहीं बलकि बूरा देश देख रहा है इंदुस्तान को ऐसे ही नोजमानों की आवश्यक्ता है मैं भी कोई बुड़ा नहीं हुआ हूँ मेरी भी आवश्यक्ता है मैं चार पंक्तियां चोधरी साब के लिए सबसे पहले पढ़ता हूं और दीरे दी कि हमारे बैठे हैं इश्वरी ने शतायू करे दिर्धायू करे क्योंकि हर पंती पर वो खड़े होकर दात दे रहा है बहुत शुक्त शांदार मन से आफ सुन रहे हैं ये जिन्दा दिली इनके लिए मैं कहता हूं कि किसी गीता से ना कुरां स्यादा होती है ना बाश्याहो की दोना स्याता होती है रह्मतें शिर्फ वरस्ति है उन्हीं लोगों पर जिनके दामल में बजर्गों की धुआ होती है तो बस इन बजर्गों की दुआएं सरपर बनी रहे हैं यही कहना चाहता हूँ चोधरी साहब को यादव में रखियेगा ध्यान में और मेरी पंग्ति लेने में लगे होगे कि चौधरी साहब को देखा तो भारती परिधान मिला यह जो पुर्ता धोती टोपी यह परिधान आजकल नहीं दिखाई देता है महानगरों में तो बिल्कुल बेता है सबकी ताल हो ऐसा सुने आप अगर जिंदाबाद से ज्यादा है आप ताली मिला चौधरी साहब को देखा तो भारती यह परिधान मिला उनके राज में सदा किसानों को सच्चा सम्मान मिला उनके राज में अगर लगे कि कभी सच कह रहा है तो फिर मोबाइल थोड़ी देर छोड़ते हैं इसे भी दिखिए कि उनके राज में सदा किसानों को सच्चा सम्मान मिला उनके राज में सदा किसानों को सच्चा सम्मान मिला दोती कुरता तोपी जैसा सादा वेश नहीं मिलता उनके अंतरमन में हर दम हिंदी हिंदुस्तान मिला उनके अंतर मन में हर दम हिंदी हिंदुस्तान नई पीडी को उन जैसी सादगी उन जैसी इमानदारी और उन जैसा किसान का और एक आम आदमी के प्रेम का जो भाव है तो सीखेने की जरूरत है आज चोदरी साफ एक पाट साला की तरह है इस विद्याले का कारकम है तो हमें उ बहुत कुछ सीखने की जरूरत है और यहां जो वातावरण है वो पूरा गपूरा उनके रंग में रंगा हुआ है मैं चार पंक्तियां और कहता हूं किसान लोग यहां बैठे हैं आशिम भाई ने भी बहुत पाट किसानों पर चार पंक्तियां कहता हूं जो बिल्कुल ता जिस दिन समझ जाएगा दो पंक्तियां आंगे वाली सिमाणना कि किसान वक्त की रफ्तार बदल सकता है, आए अपनी पे जीतार बदल सकता है, खुदकुशी करते समय आथ से जो टपका हो वो एक आशो भी सरकार बदल सकता है। वो एक आशू भी सरकार बदल सकता है तो किसानों के आशूओं को आसानी से नहीं लेना चाहिए सरकारों को समझना चाहिए कि जिस देश के किसान की आँखों में आशू होंगे वो देश कमें खुशाल नहीं रहे है लाजेस्थान बदल गया बाबुजी बिल्कुर नहीं हिंदुस्तान भी बदलेगा इस्चिंत्रों सब बदलेगा मैं तो बनारस गया कहां जगड़ा हो जाए कहां बावाल कुछ पता नहीं तो पंडित आपस में लड़ रहे हैं मैंने एक से पूछा भई पंडित हो कि आपस मैं थोड़ी देर हसाता हूं आपको पताब भाई बहुत बज़दार आधमी है खसी के जादूगर आधमी है लेकिन मैं थोड़ी देर इस व्यस्चता में जहन जी के छेरों पर भी मुश्कान लाना चाहता हूं जहन बएखना बहुत ज़रूरी है ये नई उमर के बच्चे बैठे चोटे-चोटे बच्चे वो बेहन की मिदाई हो रही तो चोटा वाला-जाँ दोड के घुए जीजा जी नहीं रो रहे हैं क्या तो बाप ने समझाया कि बेटा दीधी तो केवल गेट तक रहे हैं कि जीजा जी पो तो जिंदगी भर रो नहीं रहे है हुआ हैं इविभ को तो रो नहीं है नोरात का वरच हर आदमी अपने जुगार में लगे हैं इंडुस्तान तो हर आदमी अपना काम देखना चाहता बताया गया है यहां तो उत्तरप्देश का आदमी सुबह उत्ता है तो सबसे पहले देखता है कि हमारे सेर का नाम तो नहीं बिकल गया रात में आपको मा बतादू सची कटना है मेरे मित्रा जी उन्होंने दो महीने पहले जैन भाई-ट्रें का कण्फर्म टिकट लिए है कण्फर्म टिकट आजमगर से इलहाबाद को में अजमगर का योद्या हो गया इलहाबाद का प्रियाग हो गया इलुसरा जी किन्या cutter हो गया इसलाम में है चार बीजियों की इजाज़त ये सुन्चई पंडिकी मुसंगा नोग है हार के संग कभी जीत भी मिल सकती है लगे रहो तो प्रभू की प्रीथ भी मिल सकती है कई बाबा तो इसलिए धुनी रमाये हैं कि इनी बगतों में हनी प्रीथ भी मिल सकती है हर आदमी अपने युगा है उत्तर प्रदेश में मैं तो राजनीश से भी हसी लिकालता हूं कैसे निकलती है मैं बताता हूं बस सब लोग ताल देना आनन से सुनना कोई तनाव नहीं जो कुर्सियां खाली रह गई हैं उनकी तारियों की जिम्मेदारी भी आपके पंदों पर नई उमर की लड़कियां आजकेल किताबों में फोटो रखती हैं सल्मान खान का विराट कोली का बाद में इनकी शादी किसी जेठागाल से हो जाती है उत्तर प्रदेश में आते योगी जी ने जो है वो एंटी रोमियो स्कॉट बनाया प्रेम पर प्रतिबंद प्रेम नहीं करने देंगे पताया ना आप सक को मैंने पूछा बढ़ी एंटी रोमियो क्यों बनाया जबाब किना और हंसते हंसते सुनना कोई तनाव का मामला नही योगी जी ने जो बताया मुझे कि क्यों एंटी रोमियो लगाया सुनना मंच वाले लोग की दात दे सकते हैं ज्यादा पढ़े लिखे हो तो भी दे सकते हैं असा थोड़ी है कि पढ़े लिखे लोगों को तालिया बजाने में कोई प्रतिबंद है अभी तक तो सरकार ने इसा किया नहीं आगे का तो पता है मुझे आगे तो प्रतिबंद किसी पर भी लग सकता है सुनना के चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूंगा जवाब सुनना एंटी रोमियो क्यों लगाया के चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूंगा चाहत के समंदर में उतरने नहीं द कि चाहत के समंतर में उतरने नहीं दूंगा मैं भूब की गलियों से बुजरने नहीं दूंगा इक रोमियों से योगी जी ने बात ये कही जो मैंने ना किया तुमें करने नहीं दूंगा जो मैंने ना किया तुमें करने नहीं अगर ये तारियां आप दसकुना कर दो तो मैं आपका आनन्द सोगुना कर सकता मैं दुबारा पढ़ता हूं ताल के साथ सुना बाबुजी जंदा बाथ इश्वरापको सो साल का उमर और आगे था खमाल की बाथ है ये जंदा दिली इस उमर में खमाल है कि चाहत के समंतर में उतरने नहीं दूँगा मैं भूब की गलियों से गुजरने नहीं दूँगा लिक्रोमियों से योगी जी ने बात ये कही जो मैंने ना किया तुमें बरने नहीं दूँगा जो मैंने ना किया तुमें अभी जी जो लोग हाथ बांगे बैठे हैं पीछे वो सुन लें कि पसीने की करो पूजा गरीबी भाग जाएगी जरा सा मुस्करादो बदनसीबी भाग जाएगी हसते हुए लोग नहीं मिलते आज का कि पसीने की करो पूजा गरी भी भाग जाएगी जरा सा मुस्करादो बतसी भी भाग जाएगी जो चेरे पर हसी होगी परोसं गाल चुमेगी अब दद्दू प्रसंद हुए जो चेरे पर हसी होगी परोसं गाल चुमेगी जो मूँ लटका के बैठोगे तो बीबी बाग जाए कि रहे दुखी आदमी के साथ कोई रहना नहीं चाहता है दिल्ली में केजरीवाल जी की सरकार आई आपको पता है केजरीवाल जी बोले दिल्ली पुलिस हमारे हवाले कर दो 24 गंटे ठीक कर दूँगा दिल्ली पुलिस भ कुल नहीं कर रहा हूं कि कमाल का देश है दिवारों पर लिखना मना है ये बात भी दिवार पर ही लिख के बतारी पड़े देश में रहना है आदार बनवालों नहीं रहना है उदार ले लिए मोदी जी नहीं का नखाऊंगा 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 तो लोग पैप करा क आनंदर जाना केद्रीवाजी की सरकार बनी फिर चार पंगिया सो है कि धरने पे बैट बैट के धननंतरी हुए रहते हैं जब तक सारे नहीं बजाएंगे में दोरा कि धरने पे बैट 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 बाट बढ़ा कटी नहीं ऐसा ना कि धरने पे बैट बैट के धननंतरी हुए वो आम आदमी के हरदय तंतरी हुए हम चीक चीक करके संतरी न बन सके वो खास खास करके मुख्य मंतरी हुए वो बुले ब्रस्टा चार खतम कर दो क्यों खतम कर दें बड़ी मुश्किल से तो पाल्ट बोस्के बढ़ा किया है और आसानी से खतम भी नहीं हो सकता साथ मैं एक उदारण देता हूं के वालासी के लिए आसानी से खतम नहीं हो सकता अदालत में तो वकील बहस कर रहे हैं यहां की बात नहीं है अदालत कहीं और की दिए अदालत में दो वकील बहस कर रहे हैं बोले जासाथ कानून की किताब के पेज नमबर 15 के अधार पर मैं अपने मुख्त को बाइस्दद बरी करने की दर्खास देता हूं तो जब सामने का कानून की किताब पेश की जा, किताब आई तो जब सामने फुरन पेश नमबर 15 देखा, इशारा था कि कानून की किताब के किसी धारा के आधार पर नहीं, पेश नमबर 15 के आधार, बाइजद बनी किया जाए जाए, तो जब सामने पेश नमबर 15 देखा तो 2000 तो हजार के दस नोट रखे नोट बंदी के बाद की लखना है ने नोट अच्छे समर्थन करना पीशे तक है के के कि रखे थे जब साफ को अच्छा लगे मुश्कराते हुए किताब दराज में रखी और कावची साथ इसी तरह के दो सबूत और पेस्किये जाए अरंद करण सोटे को रही है यह यह घ्रत करेंसं इसका अद्राइब में आप देंसे नीघ्ल राश्टा निकालना पढ़ेगा वरना यह परताब तो बीच में खूद पढ़ेगा मैं बता रहा हूं आपको मैं ट्रेनिंग दे रहा हूं मैं इसके पहले वाली और जैन जी कहीं नहीं जाएंगे इतने बड़िया आद्मी है इतने बड़िया कविता प्रेमी है कि सब कभीयों को सुने बगएर व पंड़ित के अरमान में रहता हूं साहिब मैं गरीबों के इमान में रहता हूं पूछा जो मैंने रभ से अपना पता बता दे बोला कि मैं लोगों की मुष्खांद वाह क्या पात है अ चार पंक्तियां और सुनना आप आनंद लेना, आनंद लेना, जद्दू बहुत मन से आप सुनने हैं, मैं आपको बहुत बहुत प्राम करता हूँ। आनंद लेना, लोकसभा चुनाओ आने वाले हैं, इशारा समझ जाएं, तो सब के हाथ उखें एक बार जो मैं कहना चाहता हूँ। पंदी जी अस्ती को देखकर, ये जेटली मोदी को केटली लेना है, ये जेटली मोदी लेना है। एक बोट तो बाजपा का जया। आनद बाज़ा जाएं ऐगे बाज़ा जाएं वह जाएं, बहुत ब़्या संचालन किया आधरणी जाएं आई जाएं आइस आई जाएं इतना अच्छा संचालन किया है। और अगली बार और भी बड़ा कभी सम्मेलन हो एक बार आप हाथ उठा के तालियां बजाएं भाउना के लिए यह भाउना है लोगों में की आयोजन होने चाहिए और अच्छे होने चाहिए और जो कुछ भी मदद करनी है वो इस ट्रस्ट को करिए चौदरी साब की समर्तियो अगली मनें उससे भी हसी निकाल लीजोगे तो हर जगें हसी दिखती है बुरा मत मांढों हसाना कोई बुरा काम में नहीं रास्ता निकालो तो निकलता है वो फिलम आई एक पदमावती संजेलीला भंसाअली की उसपर प्रतिबंद लग गया तो सैंजेलीला भंसाली ने जासता निकाला पदमावत्वी का पदमावत्व कर दिया प्रतिबंद हाट दिया लेकिन लिखा जब बीहार कऊची तो बीहार के लोगों ने मुख्यमंध्री को चिठल लिखि laughed इस रहा है तो आप भी एक बार ऐसे ऐसे किसे देखो चुतिवन नहीं ना चाहिए देखो आनंद लो कि मर्दों के लिए मोदी जी कथीम निकालो ज्यादा सवै नहीं लूँगा मैं आप बिल्कुल इस चिद्र है कि मर्दों के आपके पास होगा मेरे पास थोड़ी कि मर्दों के लिए मोदी जी कथीम निकालो मीठा तो बहुत हो चुका नमकीन निकालो अच्छा किया जो नोट बदल डाले आपने बीबी को बदलने की भी इस चीम निकालो इस ते बड़ा कोई आशिरवाद उसरा हो यह अशिरवाद यह सारे हाथ जो है वह जैन जी के साथ होने चाहिए नौजवान के साथ मेरे के साथ है जब मेरी पहली बार शादी हुए आशियूं मना रहोड़े शप्रा पहली बार ससुरा है कि तो सास से बहुत जगड़ा किया बहुत जगड़ा किया मैंने का जब आपके धर में अशमलाई ति तो मेरे को दही बड़ा कक्राए आनन्द लें लें इतनी बेटियां बैठी है मैं इन सब का बिननन करता हूं मेरे घर नंगी बेटी ने जन्म लिया तो मैंने कहा कि महदी कुमकुम रोली का तेवहार नहीं होता मैंने बहुत रंगों की कविदाएं लिखी है एक रंग ये भी दिखाता हूं जो लोग शायरी सुनने वाले कविता सुनने वाले लोग हैं उन तक भी पहुंच था हूं महदी कुमकुम रोली का तेवहार नहीं होता रख्षा बंधन के चंदन का प्यार नहीं होता उसका आंगन हर्दम सुना सुना रहता है जिसके घर में बेटी का होता हूं कॉमाद कर दोwash щदिन वागर हो तो भूखा महाद हमने उन बातुइव को मारना जलना शुरू कर दिया साहङ फिस के बस्के ने फिस के पूछा माँ हम लोग पानी में क्यू रहते हैं जमीन पर क्यू नहीं रहते तो फिस ने कहा बेटा हम लोग फिस है न इसलिए पानी में रहते हैं जमीन पर तो सेल्फिस रहे कई बार मैं कविताओं को पूजा की तरह लेता हूँ पूजा जैसी एक कविता का एक ही सुनाता हूँ पहले आपको मेरे ध्यान के आ गया मात्र शक्ति को बैठे देखकर कि बेटियां भगवान का सबसे बड़ा बरदान है बेटियां भगवान का सबसे बड़ा बरदान है बेटियां घर की पुरानी खिर्कियों को खोलती है बेटियां घर में हो तो घर की दिवारे बोलती है बेटियों ने घर का हरतम नाम ही रोशन किया है वक्त पर बनकर के मीरा जहर का क्याला पिया है हाथ में तर्वार लेकर लक्षमी बाई बनी है इंदिरा बनकर समूचे विशो के आंगे तनी है मदर टेरेशा बनी करुणा का साधर हो गई है जाके नासा में सितारे आस्पा में बोगई है ऐस बन सौंदर इसे सारे जहां को जीतलाई सायना बन खेल के मैदान में भी खिल खिलाई सुनलता मंगेस कर सुर्के समंदर डोलते है अरे मूर्ख है जो बेटियों को बेटों से कम तोलते है मूर्ख है जो बेटियों को बेटों से कम तोलते है बाप की पगड़ी है माता रेश्मी परिधान है बेटियां भगवान का सबसे बड़ावड़ान पूरा इतिहास परता हूँ एक बंज में लंबी कविता है कि पदमिनी बनकर के जोहर की कला दिखला गई है पदमिनी बनकर के जोहर की कला दिखला गई है पत्के प्राणों के लिए यमराश से ठक्रा गई है मुर्ख काली दास ने विद्योतमा से बुधिपाई और इक रतना वली ने राह तुल्सी को दिखाई गारगी ने विद्धता से ग्यान को आगे बढ़ाया और सीता ने जहां को धरम पतनी का बताया एक राधा के दिना है कश्र का किस्षा धूरा बत्तिरस को प्रान देता एक मीरा का तमूरा सरस्वती जी आज जग मे ग्यान की देवी बनी है लक्षमी जी सारी दुनिया के कुवेरों पतनी है और दुर्गा शक्ति का वर्दान बद कर चा रही है बेटिया ही हैं जो सारी सरस्षिकों महका रही है बेटिया धर्ति का गौरों हैं बेटिया भगवान का सबसे बड़ा वर्दान है हम घर की महिलाओं का बेटियों का बच्चियों का सम्मान करें तब कहीं हमारे घरों में खुशाली आ लिया सरदार से पुछा क्या पढ़ना है तो इसने का ये भी बेकारी पढ़ना है ये ती तो चाहता ही नहीं कि मैं कुछ अच्छा करूँ सरदार का मामला बड़ा खतरना थे हाँ गड़ी तो नहीं हमें कमाल का सरदार है ये प्रताब फोजदार ज Gaussian भी रात को बारा बजे ये आदमी खिरकी पे खड़ा हो गया और खिरकी पे खड़े होके रात को बारा बजे जो कविता लिखी उससे बढ़िया कविता नहीं हो सकती है आनंद की रात को बारा बजे क्या लिखा रात को बारा बजे खिर्की से सड़क पर देखा तो सड़क पर कोई नहीं था क्या बढ़िया कविता है अगली ना इन पे ठाके देना बोले रात को बारा बजे खिर्की से सड़क पर देखा तो सड़क पर कोई नहीं था और सड़क पर जाकर देखा तो खिर्की पर कोई नहीं था कमाल का दिखा दो तीन दो तीन बंद में आज से सुना दे असना चाहते हैं ज्यादा ज्यान की दरवत तो नहीं है दुनिया में जो गटनाएं गटनाओं का एक चित्रहार दिखाता हूँ ठागों के लिए आपी आओ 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 कि देखो कुरसी की बलिहारी ओ जमाना बदला जाए कि बाबु जी ताली बजा रहे हैं यही हमारे समर्संग में हैं बाकी सब ग्रोध में लग रहे हुचे कि देखो कुरसी की बलिहारी आगे माले लोग बैचो क्या कर ले इतने दुखी क्यों हुआ है मुमफनी मिल गई और क्या कि देख साइज रहो देखो आनंद में रहो फोटोग्राफर नहीं सुधर साथ इनकों तो बस केवल मेहनत करने वाला दिखी नहीं रहा है कि देखो कुरसी की बलिहारी ओ जमाना बदला जाए करदी खटिया करी हमारी ओ जमाना बदला जाए धरना देते देते देखो सीयम बन गया मुन्ना अन्ना राले गण में बैठे चूस रहे हैं गणना सारे चेले हुए मदारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुर्सी की बल्यारी और जमाना बदला जाए इस चुनाव में भीजे पी का निकल गया दीवाला ताजा ताजा कलीवाला है भाप उट रही है भाप निकल रही है जादा पाश हाथ मतना ना जल्वी सकते है कि इस जुनाव में भीजे पी का निकल गया दीवाला राहुल बाबा जूम के गाते उलाला उलाला पंजा पड़ गया कमल पे भारी ओ जामाना बदला जाए देखो गुरसी की बलियारी री जो लोग आत बांध के बैठे उनके लिए कुछ फंक्तियां पड़ता कि जो नर्टाली नहीं पीटते उनको पीटे नारी जो ज़्यादा ताली पीटे गाम होंगे आप आरी पीटो शर्मा और तिवारी ओ जमाना बदला जाए कि मेरी कविता सुने बिना जो भीच में उठकर जाएं आनंद लेना कि मेरी कविता सुने बिना जो भीच में उठकर जाएं कोई जाना चाह रहा है किराम करे वो अपने घर में गुसा परोसी पाएं डूबे उनकी लुटिया धारी ओ जमाना बदला जाए देको कुर्सी की बलियारी ओ जमाना बदला जाए पहता लिसके हो कर रहु लगांदी फिरे अकेले और धिक विजय अंकल निकले आसा रांग चेले लगी बुड़ापे में बीमारी ओ जमाना बदला जाए देको कुर्सी की बलियारी ओ जमाना बदला जाए अच्छा लग रहा है तालिया बजा कर बताओ कि सच में अच्छा लग रहा है कि देको कुर्सी की बलियारी ओ जमाना बदला जाए इस दुनिया में पैसे की माया है अलख निरंजन कि इस दुनिया में पैसे की माया है अलख निरंजन सादू संत भी बेच रहे हैं चवन प्रास ओ मंजन कि देको कुर्सी की बलियारी ओ जमाना बदला जाए कर दी खटिया करी हमारी ओ जमाना बदला जाए कि जनता पूछ रही मोदी जी पंद्रा लाक न आए पैसा ना देना था तो फिर खाते क्यों खुलवाए लॉजिक तो है तालिया बजा के समर्शनों ना जीए परिवादि कि पैसे ना देने थे तो फिर खाते क्यों खुलवाए जुमलों से कर गए होशियारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुर्सी की बलियारी ओ जमाना बदला जाए खाएंगे ना खाने देंगे ये संकल्प उठाया इसलिए तो पैक करा कर भाग गए सब भाया कैसी की ए चुकीदारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुर्सी की बलियारी ओ जमाना बदला जाए करदी कटिया करी हमारी ओ जमाना बदला जाए लंडन देखा पेरिस देखा देख लिया अमुरीका बहुत सारी बाते की जा सकती हैं लेकिन जिसमन से यहां बिल्कु साधे दोग शौल ओड़े हुए जिने ये भी कुछ लोगों को नहीं मालूम पता भाई की कविता पे तालीबी बजानी चाहिए इतने सुझे हो जंदगी में मैंने पहली बार देखे तो तुम्हारा सातमा च करें गिसमन से इसमन div Div भाईनगरों में धन कविता सुनताय लोग पैसा दे देते कविता दूता Sanskrit लेकिन हर…? ब्ली आता हूं या बात्पति स्चेत्र में हर ग्रामीर्स शेत्र में मन कविता सुमाए तालियां भले ना बजाएं लेकिन मन ही मन उनके भीटर कविता पहुंसती मैं आपको कुछ बंक्यां समगतीबर तरंता हो कि लंदन देखा पेरिस देखा देख लिया अमरीका लेकिन आज़ बड़ोत के आगे सब कुछ लागा फीका अपने लिए बजाए दो तारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुर्सी की बलियारी ओ जमाना बदला जाए करदी खटिया करी हमारी बहुत बहुत धन्यवाद और अन्तिम चार पंग्तियां कहता हूँ कि भीड में दुनिया के फैचान बनाए रखना घर में खुश्यों की इक दालान बनाए रखना अपने होटों पर ये मुस्कान बनाए रखना और इस दिल में हिंदुस्तान बनाए आपके होटों कर हमेशा मुस्कान रहे और तिन में हिंदुस्तान रहे यही मैं कामना करता हूँ यही प्रातना करता हूँ और करम को आगे बहाता हूँ भाई अजास सत्रू यहां राजस्थान से आए राजस्थान का आदमी कमाल का आदमी है साथ अभी अभी सरकार बदली है तो कॉन्फिडेंस में जादा है राजस्थान अभी मैं जैसल वेर भूमने चला गया तो मैंने बाबु जे देखा कि रेत पे उट पे बैठके गुम रहा था एकी सवारी है वार तो टोपी पड़ी नीचे तो मैं उट से उत्रा और मैंने टोपी उठाई तो मुंडी दिखी आदमी की तो मैंने थोड़ी रेत हटाई तो आदमी कमर तक दिखा तो मैंने और रेत हटाई तो और आदमी दिखा मैं और रेथ हटाने लग गया तो आदमी बोल पड़ा अरे बोले भाई साथ भाद से काम नहीं चलेगा गर से फावडा लेके आओ क्योंकि मैं भी उट पर बैठा हूँ तेज नराइन को समर्पित कुछ पंकी ऐसी है नहीं कि समर्पित तो करनी पड़ेगी और शिद्ध करता हूँ एनराई लोग बैठें कि अपनी बीबी नहीं सुहाती दूजी पर ललचाएं अगर मोनिका मिल जाए तो सब क्लिंटन बन जाएं लेकिन मिल दी नहीं विजारी ओ जमाना जे गोगुर्से की बलिहारी ओ जमाना बदला जाए लालू बोले सीम रहे कर नौनौ बच्चे जाए लालू जी तो इतना भवी राज नेता है खाने पीने के मामले में कि गोबर को सुन कर बता सकते हैं कि भैस क्यूमर कि तुनी है कि लालू राजिवीत का हास कि लालू बोले सीम रहकर नो नो बच्छे जाए अकल भी आरी पीम होकर बाप नहीं बन पाए अम्मा बन गई एक कुमारी ओ जमाना बदला जाए देखो कुर्जी आज विदे गिवस है इस पर वो को आप मना रहें मैं एक टिपनी करता हूँ सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद भी अफजल को अब तक फासी नहीं हुई चोटा भाई लटका दिया बड़ा भाई पहले था उसको मौका देना चाहिए था मैं उस जेल में गया जहां अफजल बंद है जेलर ने कहा जोगी जी अफजल का वजन बढ़ रहा मैंने का गलत बात है आतंकवादियों का वजन बढ़ है किसका फोटो उसके कमरे में लगा रख रहा है बोले जी सरदार मनमुहन संजी मैंने का एक बार नरेंद्र मोदी का लगा दो अंडर बेट शुरू हो जा है मैं टिकपड़ी करता हूँ आज दिजे दिवस के आउसर पर जिसने संसर पर हमला करने का चुर्म किया तमाम राजनेता कहने लग गया कि साब हजल को फासी नहीं होनी चाहिए बेनी प्रसाद बर्मा तक ने कहा कि नहीं फासी नहीं वो कुम्बत कह दे दो चमादान दे दो किसी प्रदेश के मुख्यमंत्री तक ने कहा तब मैं टिपड़ी करता हूँ मुझे नहीं पता कि आपका कितना समर्थन होगा लेकिन मैं पवार जी जैसे बड़े कभी को बंक्तियां समर्थित करता हूँ अशोक चारण के लिए आप समर्थन करें तो आपके हाथ उचेंगे तो यह आवाज दुनिया तक जाएगी की देश क्या चाहता है कि सजा हुई फासी की और अधिया धूरे मन से समर्थन मत करना साथ कोई नहीं बोलता है केले कभी हैं जो सरकारों के खिलाब बोलने की हिम्मत करते है कि सजा हुई फासी की अफजल की फाई निपटा दो जो अफजल का पक्छले रहे उनको भी लटका दो भारत माता है एक बार सबके हाथ उचे जाए मेरे कफन पर सजा हुई फासी की अफजल की फाई निपटा दो जो अफजल कापक चले रहे उनकों भी लटका दो भारत माता है दुखियारी यो जमाना बदला जाए देखो कुरसी मैं सारी दुनिया में जाता हूँ बहुत सारे देशों में बार बार जाता रहता हूँ जिस मन से आपने आज कविताएं सुनी हैं हम लोग चर्चा कर रहे थे कि अनराई लोग है अलोग जी कह रहे थे बच्चे हिंदी नहीं जानते बच्चे हिंदी के पात्रयाले हिंदी के लेख्षों को नहीं जानते आज के बाद आलोग जी आप यह बच्चे यही बच्चे हि हिंदी सिखेंगे यही बच्चे चाहेंगे किंदी की क्भुताओं में अगर इतना रस है नहां परंपड़ा देश में नहीं होनी चाहिए कि भारत प्रहुत हिंदी नहीं आती लो जिसमंच से आप में कभ difference परता हूं मैं समर्कित करता हूँ कि लंडन न देखा पेरिस देखा देख लिया अमरीका लंडन न देखा पेरिस देखा देख लिया अमरीका एन आर आई कॉम्पलेक्स के आगे सब कुछ लागा भीका आपने लिए बजा दो तारी योज़ा बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत शुक्रिया चार पंकियां पढ़ता हों रही इतने बुजर्ग लोग परिवार के लोग बैठे हैं कि इनसान क्या जिसमे की स्वाविमान नहीं है वो गीत क्या जिसमे की कोई तान नहीं है मंदिर की मूर्तियों से दूआ मागने वालो माबाप से बढ़कर कोई भगवाने हम अपने बुज़र्गों का माबाप का समान करना सीखे और भीड में दुनिया के पहचान बनाए रखना घर में खुशियों की इक्तालान बनाए रखना अपने होटों पे ये मुस्कान बनाए रखना और इस दिल में हिंदुस्तान बनाए रखना वो हिंदुस्तान जो दिलों में बनाए रखने का काम करते हैं वो देश के बड़े कभी हरियों पमार की होते हैं उनकी किताबें हैं, उनकी कैसेट सीडी शायद आज भी होती है, तबी समयलन से उस सब वो गरीब बच्चों को पढ़ाने के लिए मदद करते हैं, और अच्छी बात है, देश में ऐसे काम होने के, और पीछे वीडियो सीडी है, वो गरीब बच्चों को गोद लेते हैं, मैंन लेकिन ये उनका समर्पन है, शादी नहीं की, परिवार नहीं बसाया, पूरा देश उनका परिवार है, हम सब कभी जितना प्रेम वो करते हैं, इकलोते कभी हैं, बड़े कभीों में जो नई पीडी को बहुत प्रेम करते हैं, बहुत आगे बहाते हैं, और कानून के या आप बीड करने, बीड लोग ज़्यादा जानते हैं, बोच कि वो ऐसे कभी हैं, जो जहां से चाहें, वहां से सुरू हो सकते हैं, उनका जो स्वर है, उनका तेवर है, मैंने कहा ना लाखों के लोग उन्हें प्रेम करते हैं, मैं एक टिपड़ी करता हूँ, कि 65 साल की आ सज़ हैं, कि उनके लिए किसी लालवत्ती, किसी तंगे की ज़रुत नहीं है, वो जिस गारी में मैठ जाते हैं, वो गारी अपने आप लालवत्ती के महत्तो जैसी हो जाते हैं, यह उनका कद़ है, यह हैं। लाखों लोग होते हैं, बड़े-बड़े कविसमिलन होते हैं, बड़े उत्सो होते हैं, लेकिन मैं एक टिपड़ी करता हूँ लखनो इस तहजीब की नगरी में, कि जब हम लाखों लोगों के सामने कविताएं पढ़ते हैं, तो ऐसा लगता है जैसे हम कौरों के सामने कवित पढ़ने का मौका मिल रहा है. इस से ज्यादा चमचा गिरी मैं आप्ती करनी साथ. जिनके हाथ अभी भी बने हुए हैं, उनके लिए एक शेर पढ़ता हूँ, जिन्दगी के लिए भी जरूरी है, और मैंफिल के लिए भी जरूरी है. open heart surgery کے باہر एक board लगा था जिस पर एक share लिखा था open heart surgery के बाहर लिखा था कि खोल लेते दिल अगर हसबोल कर यारों के साथ जिनके हाथ अभी भी बने हैं वो सुन ले कि खोल लेते दिल अगर हसबोल कर यारों के साथ तो हमें ना खोलना पड़ता यूँ अउजारों के साथ उन लास में बैठो आनंद में बैठो अब कोई तनाव है नहीं मिल्कुल तनाव मैंने मैं तो भाई साथ भी एक सुफे पे तीन ठसने की जरूद थी नहीं मैं जानता हूं मैं संकर समझता हूं आदमी का अब वो आनंद में थोड़ी बैठ है वो कष्ट में बेचारे और मैं हाथ से कभी हूं किसी को कष्ट में देख नहीं सकता आप अगर चाहें तो मेरा आसन ले सकते हैं जैसे स्वामी प्रसाद मौरिया जी के जाने के बाद भाई साथ ने उनकी कुरसी फोर रही हिंदूस्तार या कुरसी कर छोड़ना नहीं चाहता बस मौका मिले इतनी प्रेम की बाते हुएं सुमन जी बैठी हैं बहुत बड़ी आगीज सुनाया उन्होंने मैंने उनसे पूछा इतना अच्छा लिखती हो इतनी सुन्दर दिखती हो कैसे इश्वर ने मुझे अपने हाथों से बनाया है और मने का मुझे क्या Google से डाउनलोड रहा यह बनाया यह लखनव है मने का एक बल्व लगाना हो तो कितने लखनवियों की जुरत होगी एक बल्व लगाने में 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 एक बल्व लगाएगा बाकी सत्रा कहेंगे वावा हुजूर क्या बल्व लगाया तो मुझे वह वावा हुजूर दिखना भी चाहिए कि दिखना चाहिए राज जी क्यों मूर्ट तक मैं आपको लाना चाहता हूं बहुत अच्छा संचालन कर रहे हैं भाई कारती के बहुत प्यारा नौजवान है ना बदाई देता हूं प्रेम की बहुत सारी बाते हुई हलांकि एंटी रोमियो स्कॉट यहीं से पड़ रहे थे ना कि वो अधेली पर नाम होना चाहिए मैंने का ठाने में भी होना चाहिए योगी जी ने आते ही पहला फर्मान जारी किया प्रेम पर प्रतिबंद एंटी रोमियो स्कॉट जो कुटे हैं उनसे पूछो जो कुटे हैं उनका पूछो उन्हें बैचारों को पा मैंने पूछा योगी जी से कि एंटी रोमियो क्यों लागू किया तो उनका जवाब सुनना सब ताल से सुनेगे तो अच्छा लगेगा जो लोग मोबाइल पर रिकॉर्ट कर रहे हैं वो मोबाइल रख के सुने मेरा यूट्यूब चैनल है योगी जी वाव सब्स्ट्राइ कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूंगा कि मुझे जब लगेगा कि आप पहूत अच्छा सुने रहे हैं तो मैं बहुत अच्छा वाला सुना हुगा कि अभी मैं भी त्रयास कर रहा हूं मैं भी प्राक्टिस कर रहा हूं आप भी सोच रहे हैं पता नहीं कैसे सुनाएंगे दोनों असमंजस में चार पंक्तियों के बाद दोनों का असमंजस खतब हो जाए कि चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूगा जब तक सारे ठाली नहीं बजाएंगे मैं यही लाइन दोडाता रूँगा चाहत के समंदर में उतरने नहीं दूगा मैं भूबू की गलियों से गुजरने नहीं दूँगा मैं भूबू की गलियों से गुजरने नहीं दूँगा चाहत के समंतर में उत्तरने नहीं दूँगा इक रोमिलों से योगी जी ने बात ये गई जो मैंने ना किया तुम्हें करनों नगी तुम्हें और आगे बढ़े मैं कुछ लोग खुद को मुगले आजम और मुझे अनारकल सब्सक्राइब इन नहीं बड़ी हैं नहीं उमर की लड़कियां कॉलेज के जमाने में किताबों में फोटो रखती हैं सल्मान खान का विराट कोहली का बाद में इनकी शादी किसी के ठालाज से हो जाए मेरी जब पहली बार शादी हुई और वह पहली बार में जी सब्सक्राइब गया तो बहुत सुंदर साली को देखा मैंने बहुत सुंदर साली देखी तो सास से बहुत खड़ा किया बहुत खड़ा किया बहुत खड़ा किया मैंने का जब आपके घर में सब्सक्राइब थी तो मेरे को